नश्कार दोस्तो में Foods for seven दिशाट में कि वाला इंग्लिश वर्जनिवर्जन में आपका लिखा हुआ है और हंदी म् mortar में समझाया हुआ है जुतने भी Puis पीचेस के एक्जाम है पीचेस के एक्जाम में मतलब चाहें कोई भी पीचेस बीपीचेस पहसटवा यूपीट्र पलसी के जितने एक्जाम है मंडी परिश्यद लोवर पीचेस अलावा धाई-कोटे-आरो तो इसमें क्या है इसमें आपको एक जनुरी अगर आप जो भी लेंगोज आपको समझ में आए तो वह आप देख सकते हैं इससे बेटर जो है यूटूब में कोई ऐसा नहीं दे सकता है इतना कॉंप्रिश्यव यूटूब में लोग सोचते हैं कि नहीं पढ़ाए नहीं सकती हमारा जो एम है यूटूब के वीडियो से ही भी आपका सिर्फिल करोना है और बिश्चर जेंग अलो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत श्वागत एक बर फिसे पर्टिकुलर वीडियो में लोग इंग्लिश वर्जन का पूरा करेंट अफेर देखेंगे जनवरी मंत का 28 तारिक तक का पूरा इंग्लिश वर्जन का वीडियो करने का मतलब यह है कि यहां पर लिखिवी चीज़ें भी आपको मिलेंगी इंग्लिश में और एक्स्प्लेशन तो मेरा हिंदी में होता है और जिसको पूरा हिंदी वर्जन का वीडियो देखना है वो कल अपलोड कर दिया गया था आप उसको जाकर कर देख सकते ह हिंदी वर्जन का मतलब यह है कि लिखी स्लाइडें भी आपको भी लेगी हिंदी में ही देवनागरी स्क्रिप्ट में और मेरा एक्स्प्लेनेशन तो वैसा ही है जैसे आज रहेगा चली हम लोग शुरुवात करते हैं आप जानते हैं Study for Civil Services के और भी बहुत सारे packages आते हैं उने सभी के बारे में आप जानकरी प्राप्त कर सकते हैं प्रिलिम्स का बैच हमारा चल रहा है UPPCS Mains का लगाता है डेली यहां पर answer writing करवाई जाती है और आपको individual feedback भी दिया जाता है इस given number पर आप टेलिग्राम कर सकते हैं वरना एक और number है जिस पर आप directly call भी कर सकते हैं आप जाता जानकरी जाकर करके प्रात कर सकते हैं चलिए अब शुरुआत करते हैं बिना देर किये पहला हमारा question लेंगे जिरल निनॉन इसके बारे में हमने बात किते हिंदी वर्जन में भी यह क्या चीज है question same to same रहेंग यह इसलिए भी ज्यादा यहां पर खतरनाक रहा क्योंकि यह नमी के बिना भी अनाजों को बरबात कर सकता है इसलिए जर्चा में रहा था फंगल टॉक्सिंग इंफेक्टिंग सीरियल से अगर कि यह पूछे किस फंग किस फंगस से आता है तो भी आप पता होना चाहिए य इस से आता है फ्यूजेरियम मोल्ड से बढ़ते हम लोग आगे अगला मारा कॉस्चन है कि विच कंट्री है रिसेंटली डिकलेड शुगर के इन यूस एज देर नैशनल ड्रिंक यानि कि राश्ट्री पे के रूप में नैशनल ड्रिंक के रूप में इनमें से किस देश ने गन्य के रस को गोशित किया है तो सर्प्राइजिंगली पाकिस्तान ने गन्य के रस को अपना राश्ट्री पे गोशित कर दिया ठीक है इसमें बहुत सारे कॉम्टीटर्स थे यहां पर रसना वगएरा मतलब उनके यह जो भी होता है वाबजा वगएरा लेकिन पाकिस्तान ने चुना है शुगर केंग जूस को ऐसा नैशनल ड्रिंग हमारे यहां पर भारत में को यह इसा नैशनल ड्रिंग अभी नहीं आया है मैंने पहले भी डिस्कस करा हुआ है कि मैंस सिंगल टाइटल हो आपका और विमेंस सिंगल टाइटल हो यह दोनों जरूर पूछ जाते हैं मिक्स डबल्स आप से कभी नहीं पूछा गया आज तक ना कभी पूछ जाएगा और आपका डबल्स वाले भी मुकाबले नहीं पूछ जाते हैं ठीक है तो Man Single किस ने जीता है? नौँआक जोको विच्न जीता है और हराया किसको है? हराया गया है राफिल नडाल को राफिल नडाल और इन्होंने final खेला था Mr.Nameen Chawla ने मिस्टर नमीन चावला अगर आपसे पूछे हमारे CEC कौन है चीफ एलेक्शन कमिशनर कौन है तो यह है श्री सुनील अरोडा पहले यह एसी थे एलेक्शन कमिशनर अब यह बन गए हमारे CEC चीफ एलेक्शन कमिशनर पहले ओपी रावत हुआ करते थे अब वो नहीं है ठीक ह लेटेस्ट पॉइंट्पेट पे हैं यह आ सकता है श्री सुनील अरोडा हमारे समय CEC है चीफ इलेक्शन कमिशनर इमिनेंट राइटर गीता मेहता डिकलाइन डिकलाइन टूए अब यह अभी पदम आवार्ड दिये गये थे उसमें पदमिश्री डिकलाइन कर दिया है वह किस फेमस परस्नालिटी की सिस्टर है वह नवीन पठ्णायक की बड़ी बहन है ठीक है कौन गीता मेहता आगे बढ़ विनर रहे हैं साइना नहवाल, फाइनल नहां था कर लीना के साथ, कर लीना पार्टस बेट करने पाएं फाइनल में, इनको गुषित कर दिया है, ठीक है साइना नहवाल ने इंडोनेशिया मास्टरस बैडमिंटन ओफिशली जीत लिया है, एक टूरिस्टेन है समानता ठीक है यह अनॉंस करी गई है, यह प्रामिंट प्लेसिस को कवर करेगी, किन दो फेमस परस्णालिटी से सम्मंधित प्रामिंट प्लेसिस से समानता एक्सप्रेस चलेगी, यह इसमें पूछा गया है, तो बी आर अमबेटकर सम्मंधित जो मात्पूर्ण स्थल है, मात्मा अधर देन प्रीमियम ट्रेंज की कटेगरी में क्लीनेस्ट रेलवे जोन का दर्जा किससे प्राप्त किया है, जान रहे हैं, अधर देन प्रीमियम कटेगरी में साउथ सदर्न रेलवे को यहां पर क्लीनेस्ट रेलवे जोन चुना गया है, ठीक है सर्वे में, और इसमें फ है हमारा अल्दिक्रा कोश्चन रहेगा कि ब्रोमादिनो कम्यूटी कि 40 लोग यहां पर मारे गए थे ईक बांध के जह grease होने पर ध़्धeleri भ्राजील में ठीक है ब्राजील में उदनी क्वेटल क्या होती है ब्रजीलिय उती है ठीक है करन्सी बताए उसा strategy केरिंसी क्या होती है ब्राधील की वड़ते हैं हम लोग आगे इनमें से किस कंट्री ने उत्तरा देवी ट्रेन का अनावरंड किया जिसमें एक लोकुमेटिक पावर सेट एस थर्टीन हुआ है जो कि भारत के द्वारा पुर्जत्त है बारत का दिया हुआ एस थर्टीन उत्र देवी में लगा हुआ है उत्रादेवी глُकरैंडMR काउंड़ में अनावर士त की गया है तदूर्जरक तो जिसने यह आपका यूएस ओपन जीता था 2018 में अगर आपको यादो उन्हों नहीं जीता है यहां पर ऑफ्स्ट्रेलियन ओपन 2019 का विमेंस सिंगल नाउमी उसाका एक भर फिर्स से यह जापैन से हैं उन्होंने सेर्णा विलियम स्कोर आया था विवादित यूएस ओपन 2018 में और उन्होंने पेट्रा क्विटोवा को और आकर एक बर्फिर्स से ऑफ्स्ट्रेलियन ओपन भी जीत लिया यहां पर तो यह द्यान रखना है आपको हारने वाले का भी नाम आपको ध्यान में रखना है ठीक है बढ़ते हम लोग आगे हमारा अगला कोश्चन है चीफ ग अफ्रिकन प्रेसिडेंट श्रिल रमफोसा इनका नाम जरूर ध्यान रखिएगा यह आ सकता है क्रिष्णा सोब्ती का निधन हो गया है क्रिष्णा सोब्ती सब्सक्राइब तो क्यों इपॉर्टेंट है और इनको तिरपन्वा ग्यानपीट पुरुषकार मिला था दोज़ दिसंबर में इज्राइल उमर इन्हें पद्म विभूष्ण दिया गया है हमारे पद्म वॉड्स में से दोजार निसमें यह प्रेस्देंट ने किस कंट्री आपसे बूचा है जीबूटी के से प्रेसेदेंट है जुटी कोटी कोउन सी कंट्रीज मिलकर बनाती हैं आई इस में बार आया हुआ प्री का कोश्चन है और अधर स्टेट पीसेश के लिए भी काफी इंपोर्टेंट है डबल इडी एस ध्यान रख लीजेगा जिबूटी क्योंकि डी से स्पिलिंग शुरू होती है हलांकि डी साइलिंग जीबूटी एरिट्रिया इथोपिया और सुमालिया यह बनाती है होर्न आफ एफ्रिका इनमें से किसने 26 जन्वरी 2019 में मोहन से महात्मा नाम की जहांकी का प्रदर्शन किया था रिपब्लिक डे परेड में किसके दौरा करा गया था मोहन से महात्मा का प लेंगे रिपब्लिक और नौर्थ मेचेडोनिया या फिर उत्तरी मेचेडोनिया घंड राज्ये हमारा अगला कुशन है कि माइकल लेकरांट करिधन ओ गया है यह तीन आसकर जीत चुके थे अपने लाइफ टाइम में किस फिल्ड से आते हैं निंग पोजिंग से सम्भंद और कलाम सेट नाम द्यान रखिएगा श्री हरी कोटा से इनको भीजा गया है कहां से बेजा गया अगर आप से पूछ ले मैंसे कम आता है क्योंकि सबी को पता है दो तीन जगे से हमारे उपग्रे बेजी जाते हैं श्री हरी कोटा से अप्शन नमबर बी यहां पर सही है अगला हमारा कोशन रहेगा कि इन में से किस कंट्री ने अनाउंस करा है ग्रांट 200 करोड रुपए का जिससे मतलब विशलेशन किया जा सके क्वांटम और इंपैक्ट का नाइट्रोजन पोलुशन जो हो रहा है किसके अंडर साउथ एशियन नाइट्रोजन हब के अंतरगत तो किस कंट्री ने यहाँ पर ग्रांट किया है यूके ने यूनाइटिट किंडम ने और शनमबर ए इन में से किन है मरणोपरांथ अशोग चकर समानित किया गया है जो कि इंडिया का हाइस पीस टाइम गलेंट्री अवार्ड याने की वीर्था पर उसकार माना जाता है ठी पहले परमवीर चक्र होता है फिर आपका महावीर चक्र होता है फिर आपका वीर चक्र होता है फिर आपका आता है यह अशोग चक्र अशोग चक्र फिर आपका आता है कीरती चक्र और फिर लास्ट में आता है शौरी चक्र ठीक है तो यह आप ध्यान रखिएगा यह और कभ सुल्टान अब्दिल्ला सुल्टान एहमद शाह कहां के किंग बन गए हैं ठीक है मुनार्च यह बने हैं मलेशिया के वैसे तो इसमें बहुत यजीब तरह का पार्लिमेंटरी सिस्टम है पूरी पावर्स यहां पर ज्यादतर होती हैं पीम के पास प्राइम मिनिस्टर के पास मलेशिया अब रहेगा सुल्टान अब्दिल्ला सुल्टान एहमद शाह के पास मलेशिया में मलेशिया की कैपिटल क्या है कव वालालंपुर है अब यहां पर आपके क्या हूए है एशियन गेम्स 2018 वाले इजिप्टी की कैप्टिल आप जानते हैं के रहो होती है इनमें सेकिस देश की लगबग 50% फसलों को फाल आर्मी वार्म ने बरबात कर दिया है ठीक है फाल आर्मी वार्म यहाँ पर कीड़े ने बरबात कर दिया है करीब 50% क्रॉप्स कहां की श्री लंका की जन्वरी में रिपोर्ट्स आई थी सबसे पहले इसको इंडिया में भी स्पॉट किया गया था और यह इसलिए इतना पावर्फूल है सबसे पहले तो इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम यह पूरी लाइफ टाइम में एक हजार तक अंडे दे सकता है और अपने कैटरफिलर स्टेज में यह काफी एक्टिव रहता है और पत्तों को नश्ट करता है ठीक है हमारा अगला कोशन रहेगा कि हमारा नवा नैशनल वोटर्स डे हमने कब मनाया था मद्दाता दिवस हम लोग कब मनाते हैं 25 जनवरी 2019 को ठीक है सबकी बार रही थी नो वोटर्स टूबी लेफ्ट बिहाइंड यानि कि किसी भी वोटर को छोड़ा नहीं जाए सभी वोट देंगे और सभी का नहां पर मद्दाता पहचान पत्र बना हो हमारा अगला कुशन है कि नैशनल गर्ल चाइल्ड डे जब हम लोग को कमिशन कर दिए नेवल एयर स्टेशन Keripur में इनेस को ठीक है कि स्टीट में कर गया ठीक है आईनेस को हासव कमिशन किया गया अहां कहां पर अंडमान निकोबार आइलैंड में ठीक हैं अडमान निकोबार इसमूख के लिए अब हमारा अगला कोश्चन है बारत ने अब तक कि अपने सबसे बड़ी और लंबे चलने वाली जो Coastal Defense Exercise करी है 36 घंटों तक के लिए 22 से 23 जनवरी को इसका नाम क्या है इसका नाम है Sea Wizzle, Sea Wizzle, Option C सबस्क्राइब करें इसमें इंडिया की cleanest train किसको पाया गया है प्रेमियम Understanding की के टेंगरी में है ठीक है फ्रीậyम forbidden worries पौले या फिर मनलबähän इससरे को देश की सबसे स्वक्ष ट्रेटरें का दरज़या दिया गया और प्र और क्लीनेस में अगला मारा कोश्चन है की बाल अभध इसा फाईtvरे था इनाधार पूडे सिकंद्राबाथ शिताबदी को यहां पर cleanest train का दर्जा मिलाया ठीक है अगला हमारा कुश्चन है कि बाल सभा campaign यहां पर अपर primary schools में ग्रामीड शेत्रूम चलाई गई थी किस राजी की सरकार के द्वारा चलाई गई थी देवनागरी स्क्रिप्ट में अपनी email id बना सकते हैं ठीक है और यहां पर एक और इनका special mail system चलता है जिसको बोलते हैं राज mail राज mail मेकदातु बान जो है यह bone of contention बनी हुई है bone of contention मुहावरा इसका मतलब होता है कि कलह की जड़ ठीक है कि दो देशों के बीच यहां पर यह इसके विवाद है मेकदातु के बीच मेकदातु के लिए तमिलनाडू करनाटक के लिए करनाटक के में परयोजना केंद्र सरकार चलाने माली है तमिलनाडू राज की सरकार ने central government को बोला है कि यह नहीं चलाई जाए ठीक है government debt पर जो status paper कुछ यहां पर आंकड़े आए उसके नुसार हमारे केंद्र का total जो debt है टोटल जो कर्द है वो GDP पर कितना है टोटल कर्द GDP पर है करीब 46.5 प्रतीशत GDP का 46.5 प्रतीशत किया सकता है अब हमको अगला बताना है कि इनमें से कि जगह पर PM मोधी जी ने इनागरेट किया सुभास चंद्र बोस म्यूजियम सुभास चंद्र बोस म्यूजियम बनाए जाएगा और प्रधान मंत्री नैशनल चिल्रन अवार्ड जो है इनमें से दो कटेग्रीश में अब दिये जाएंगे ठीक है इनमें से किस कंट्री के सेंट्र बैंक ने भारत के 2000 रुपए 500 रुपए 200 रुपए के डिनॉम्नेशन नोट्स को यहां पर बैन कर दिया है यह किसने किया है नेपाल ने नेपाल ऑप्शन नमबर डी अब हमको बताना है data analysis जो है केसनी mission का इनके अनुसार जो Saturn का जो length of the day वो कितना है जो ने चैटरन का दिन कितना बड़ा होता है केसनी mission के data analysis के दोरान इनके अनुसार होता है Saturn का 10 घंटे 30 मिनट और 38 सेकंड दस घंटे 33 मिनेंट और 38 सेकेंड शेटरन का पूरा लेंथ होती है डे की शिव कुमार स्वामी जो यहां पर एक पॉंटिफ यानि की धर्म गुरू कह सकते हैं सिद्ध गंगा मत तुमकारू में इनका निधन हो गया है ठीक है यह किस संपरदाय से जुड़े हुए थे उप संपरदाय से लिंगायत से ठीक है इनका निधन हो गया 111 वर्ष किया भी बता रहे हैं युनेस्को ने इन में से किसे वर्ल्ड कैप्टल ऑफ रियोडिजिनेरियो को युनेस्को ने वर्ल्ड कैप्टल ऑफ आर्किटेक्चर 2020 के लिए गोशित किया है रियोडिजिनेरियो कहां पर है अब जानते हैं ब्राजील में है यह और यहीं पर 2016 के जो समर ओलंपिक हुए सब्सक्राइब बनाते हैं मड़िपूर मेगाले और ट्रिप्ला ट्रिप्ला ठीक है मम्टी आप ध्यान रख सकते कि जन्मरी मम्टी पूछ लिए जाते हैं लगता है कि नहीं पूछेंगे लेकिन ऐसे कोशन भी आतकला रहे हैं इन में से पूरे ग्लोब के पूरे वर्ल्ड के सबसे ओल्डेस्ट परसन के अभी निधन हुआ है अफकोर्स जापान से हैं 113 वर्ष के आयू में मसदाको नोनाका का अब जानता है अभी तक जित्ते भी सबसे व्रद्ध व्यक्ति हुए हैं सबसे ज्यादा एज के वो ज्यादा तर जापान से आये जापान में जीवन प् करीब 15 15 कि मदला 15ốt 15 15 वर्ष की जितने भी हमारे पीपुल है वह ट्रैवल कर सकते हैं इन दो कंट्रीज लड़ने के लिए ट्रिपल ट्रक थरेपी के अपनाया है जो की डबलू एचो रिकमेंडेड है लिम्फैटिक फिलेरीसिस के लिए लिम्फैटिक फिलेरीसिस के लिए ठीक है और एट्स तो आप जानते हैं है अभी कुछ समय पहले हमारे नौर्थीस्ट के दो राज्यों को HIV होट्स बताया गया था कोई बता सकता है कि वह HIV होट्स पॉट्स कौन से दो या तीन राजी थे नौर्थीस्ट के बताएंगे कमेंट करके आप देखेंगे कि आपकी प्रिप्रेशन कैसी चलती है बताएंग करके वरता हम बताएंगे अगर आप गलात एंसर दें कॉमेंट में तो अगला मारा कुश्चन है कि इन में से किन दो राज्यों ने मिल करके लांच किया है इनिशेटिव जिससे चाइड लेबर को एरडिकेट किया दसके ठीक है बाल मजदोरी उन्मूलन करने के लिए यहां अगला कोश्चन है प्रवार्सी भारती बनाया गया था 2013 के बी आट इसकी थीम रही थी रॉल ऑफ- इंटिन डाइसपोरा कहां पर मनाया गया था Its पिशली साल से वारण रसी में वारण रसी में हमारा अगला कुशन है कि ग्लोबल एकनौमी वाच रिपोर्ट जो अभी जारी की गई है ग्लोबल कंसेल्टेंसी फर्म जिसका नाम है पीडवलूसी उसके अनुसार इंडिया जो है किसको सरपास करके वल्ड की तीसरी सबसे बड़ी एकनौमी बनेगा 2019 में फिफ्थ लार्जेस्ट इकनौमी भारत बनेगा यूके को पीछे चोड़ करके यूके को पीछे चोड़ कर इंडिया का second defense industrial corridor जो inaugurate कर दिया गया है first पर अभी भी काम चल रहा है तो यह कहां पर किया गया है तमिल नाडू में अगर आपसे पूछ ले first कहां पर चल रहा है तो यह चल रहा है उत्तर प्रिदेश में तो उत्तर प्रिदेश तमिल नाडू में industrial corridor 1 & 2 यहां पर बनाए जा प्रिदेश ने option number C हमारा अगला question रहेगा कि कहां पर खेलो इंडिया यूथ गेम्स कंड़क्ट हुए 2019 वाले यह कहां पर हुए पुड़े में पीम मोदी ने 19 जनवरी 2019 को भारत के पहले National Museum of Indian Cinema के इन्याग्रेशन किया है इसके बारे में हमको दो तीन स्टेटमेंट रेख नहीं बताना कौन सी गलत है कौन सी सही है सबसे पहले रेख केंटा है कि यह कहां पर लोकेटेड है फिल्म डिवीजन ओ इंडिया के परिसर मुंबई में और दूसरा है कि इस म्यूजियम को हाउज किया गया है 19 स्थी के हैरिटेज बंगलो गुलिशन महल में तीसरा यह कहता है कि इसको डिवाइट किया गया है नौ हमारा कोश्चन है कि इनमें से किस यूटी में प्राइम मिनिस्टर मोधी जी ने साहिली नाम की जगह पर 19 जनुरी 2019 को इस यूटी के पहले मेंडिकल कॉलेज की नीव रखी है आजादी के बाद पहला मेंडिकल कॉलेज यह खुले गए यहाँ पर डाडरा और नगर हेवेली म में पहला मेंडिकल कॉलेज खुला जाएगा आजादी के बाद ज्यान रख सकते हैं हम लोग बढ़ते हैं आगे हमारा कोश्चन है कि इनमें से किस जगह पर पी एम मोधी जी ने 19 जनुरी 2019 को L&T की के नाइन वज्र मेकिंग फैसलिटी को देश को समर्पित किया है और यह भारत में अपनी तरह की पहली प्राइवेट फैसलिटी प्रोवाइट की गई कंट्री में यह कहां पर किया गया है हजीरा नाम की जगह पर सूरत गुजरात में और स्पट अमबर डी अमारा अगला कोश्ण रहेगा की विच और नाईज़िशन है अगर्मी डेशन है और housसाथ मा प bargain हीरे को स्व घुर्श आ था है इंद्यी प्राइड को वंदी कर दिछन में अग्दमारुञीर पते से किस राज ग सेए ने after ब्रिस हमेरा कोशनन है की हमारा सेक रंगी महोत-वर्ड кадru का सेकेंड winter अंब को संस्क्रत कहां पर नागपूर में हमार अगला कुश्चन रहेगा कि इनमें से किस भारती एथलीट को यहां पर नॉमिनेट किया गया है प्रस्टेजियस लॉरियस वर्ल्ड कमबैक ऑफ दा येर अवार्ड के लिए नामित किया गया है विनेश फोगाट को तो इनका नाम ध्यान रखेगा एशन गेम्स जकारता में इनोंने हमको एक गोल्ड भी दिलाया था और ये मेडल टैली में आपको दिखा रहा हूं ये एशन गेम्स दोजार रटारा की वीपीस्टी में इसको पूछ लिया गया था और बकाइदा आपसे पूरे टोटल मेडल नहीं आप से पूछा गया था कि आप बताईए कि ग जरूर से जरूर ध्यान रख लिजिएगा और टोटल अगर रैंकिंग की बात कर लें एशन गेम्स 2018 की टैली में भारत आठवे स्थान पर रहा था चाइना फस्ट पर और इंडिया आठवे स्थान पर ये दोनों चीज़ें काफी महत्पूर्ट रहेंगी ये कुश्चन भी काफी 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 इंपॉर्टेंट है इनमें से कौन से पहले भारती है और पूरे विश्व के सबसे यंगेस्ट परसन बन गए हैं 35 वर्ष 24 दिन की आयू में पूरे विश्व के 7 सम्मिट्स को और 7 वोलकेनिक सम्मिट्स पर फतह करने वाले सातों कॉंटिनेंट के सबसे पर और सबसे वोलकेन उचे वोलकेनों पर भारत का जिंडा फैराने वाले बन गए हैं श्री सत्य रूप सिध्धान्त सत्य रूप सिध्धान्त अब मैं आपको जीके के फैक्ट बता देता हूं 7 सम्मिट्स हैं कौन कौन से 7 सम्मिट्स हैं मौंट एवरेस्टेश्या का है और यह आपका एकनौगुआ यह कहां का है साउथ अमेरिका का है मौंट मैकिनली कहां का है नौर्थ अमेरिका का है किलिमिंजारो कहां का है यह अफ्रिका का है मौंट एलब्रूस कहां का है यह यह यरोप का है मौंट विंसन कहां का है अंटार्क्टिका का है पंकक जाया कह और यह आपका अच्छा यह यहां पर 7 हो गया ठीक है यहां तक 7 हो गया ठीक है तो यह आपको धिहान रखना इसमें 7 सम्मिट्स यह है इस तरों का उन्नती प्रोग्राम जो डॉक्टर जीतेन सिंग ने लॉंच किया है 17 जनवरी 2019 को इसका लक्ष क्या है इसका लक्ष एकुल नैनो सेटलाइट डवलप्मेंट का किसका नैनो सेटलाइट डवलप्मेंट का ओप्ष नमबर सी एक पेटिशन जो है एक याज का सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है किसके दौरा दो शेडूल ट्राइब्स के दौरा ठीक एनसूचित जन्जातियों के दौरा तो शेडूल ट्राइब्स ने हमारा अगला कोश्चन है कि मून पर यानि चंद्रमा पर पहला पाउधा कौन सा उगाया जाना है यह उगाया जाएगा आपका कॉटन कॉटन मॉब लिंचिंग पर काफी चर्चा होती रहती है पहला राज यह हमारा कौन सा बना है ठीक है कि अगर मॉब लिंचिंग में कोई किसी की डेथ हो जाती है तो पूरे लाइफ इंप्रिजन्मेंट की सजा दी जाए ऐसा यहाँ पर बिल पास करने वाला कौन सा राज बना है तो बैसे कितने भारती स्कों यहां पर रैंकिंग में शामिल किया गया इसका नाम धियान रखना वैसे करिया कि हमारा एक हम करे क्शन के पुम्रियों का स अभी माइल स्था कॉन करॉण क्रोसर किया है एक करोड बेनफीश्रीज का, एक करोड लाभारतियों का माइस्टोन क्रॉस किया है, प्रधान मंत्री रोजगार प्रोचान योजना ने इसको कब शुरू किया गया था, इसको शुरू किया गया था, 7 अगस 2016 को, 7 अगस 2016, लॉंच डेट, अब उनको बताना है कि इंडियन र रबर एक्स्पो का दस्वा संस्क्रेंड कहां पर आयोजीत हुआ था, वेन्यू हमको बतानी है, वेन्यू रहेगी मुंबई, ध्यान रखिएगा, रबर एक्स्पो मुंबई, सांजी मुझ में कलाकार, अभी न्यूज में था, ये किसकी पहले ये वेब कैम्पेन है, संगी संगीत नाटक अकेडमी के, संगीत नाटक अकेडमी, अजब मुझे कोई ये कमेंट करके बताए कि संगीत नाटक अकेडमी जो है हमारी, ये किस मिनिस्ट्री के अंतरदत काम करने माला और्टोनॉमस और्राइजेशन इंस्टूट, इंस्टूशन है, बताए कमेंट करके, ह गांधी पीस प्राइज 2018 किसको मिला है वैसे तो बतादें आपको कि 2015, 2016, 2017, 2018 चार वर्षों के लिए एक साथ गांधी प्राइज अनौन्स करे गए हैं तो अगर आप चारों ध्यान रखें तो ज्यादा अच्छा है वैसे 2018 का लेटेस वाला ध्यान रखेंगा योही सस्कावा क मतलब वही है कि 2016 का किसको मिला है जिद्धो और्णाइजेशन को मिला है अक्षय पात्र फाउंडेशन को और सुलब इंटरनाशनल को सुलब इंटरनाशनल के फाउंडर है श्री बिंदेश्वर पाठक श्री बिंदेश्वर पाठक और इनको लाल बहादुर सास्त्री पु रुष्कार है जापान में हमारा अगला कोश्चन रहेगा कि 2015 में गांधी पीस प्राइज ये किसको मिला है विवेका नंद केंद्र कन्या कुमारी में जो है इसे किहनर सरकार ने रिकप्रिटलाइजसन के लिए एक्जिम बैंक के कितने रुपै यहाँ पर अप्रूव कर दिये हैं ये करदी है चैजार करों रूपै जो है वो दस जार करों है से कितने कर्दी है कि कर दी गई है पीस आजार करोर रुपए शुझ में इसकी छंता जो है next Strasule Hm कितनी की जाएगी यह की जाएगी 9 metric 10 per annum 9 million metric 10 per annum और यह तीन गुना की जाएगी खुल मिला करके ठीक है अगला question हमारा इनमें से किस country के साथ भारत ने MOU sign किया है माइन safety के लिए safety in mines testing and research stations सिम्टार्स किसे साथ मतलब किस country के सिम्टार्स के साथ यहां पर mines में safety के लिए MOU sign किया है यह कियागया है Australia के साथ Australia के साथ हमने दो युद्धप्यास करें है 2018 में ऊस्ट्रा हिंद हम लोगोंने किया है यह army का युद्धप्यास है और काकादु कादू भी हमने किया है लेट नॉवेंबर में काकाटू जो है यह हमारा यह है नेवल एक्सराइज नेवल एक्सराइज अगला हमारा कोश्चन है कि महा एग्रिटेक प्रोजेक्ट जो लॉंच करा है महरास्ट की सरकार ने 14 जनवरी 2019 को किसे संबंदीत है यह फार्म एक्टिविटीज मॉनिटर करने संबंदीत है सेटलाइट के द्वारा यानि कि फदलों की बुवाई से लेके कटाई तक पूरी निगरानी रखी जाए सेटलाइट और छोटे ड्रोन के द्वारा अगला मारा कोश्चन है कि 50,000 करोड रुपए का डेप्ट वेवर स्कीम यहां पर लॉंच किया गया है कहां पर जय किसान रिड मुक्ति योजना के नाम से जय किसान रिड मुक्ति योजना मद्ध प्रदेश में चलाई जा रही है वहां की किसानों पर जो कर्ज उसको माफ करने के लिए ठीक है और बताया जा रहा है कि 5 फेब से प्रक्रिया शुरू होगी और विदिन 15-20 देस उनका करके रखा हुआ है जो मोस्ट ट्रैवल फ्रेंडली पासपोर्ट है इंडिया ने दो पोजीशन की अपने सुधार किया है तो 21 पोजीशन पर था यह 2018 में इंडिया की पोजीशन इस बार उन्हें आसवी है ठीक है और यह पासपोर्ट जो पिरिडोकली मेजर करता है कि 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 एक्सेस किस कंट्री के किस कंट्री पर जाने के लिए मोस्ट एफोर्डेबल डॉकुमेंट्स बनो आएगा पासपोर्ट तो अप्शन नमबर 123 सही है और कुल विला करके तीनों स्टेट्मेंट सही है जापान है सबसे पावरफुल पासपोर्ट यह इसे नहीं पूछेगा जैसे यहां पर बहुत समझा के लिखा हुआ है एक्जाम में आपसे बूचेगा दुनिया का सबसे शक्ति साली पासपोर्ट कौन से बताइए तो आपको जब बताना पड़ेगा हैंली पासपोर्ट इंडेक्स के निसार हो है जापान और इंडिया की रहा है इनली पासपोर पूट इंडेक्स में उन्ने आसवी सेविंटी नाइन अगली आपका कोशन मलब अगला कोशन है पीए मोधी जी ने कोलम केरला में डेडिकेट किया कोलम बाइपास देश को नेशनल हाइवे 66 में इस कॉंटेक्स्ट में अपने आप में यह अनोखा नेशनल हाइवे पहला इसा नाइशनल हाइवे प्रोजेक्ट है यह कोलम बाइपास वाला जिसमें राज की और केंद्र की साजिदारी 50-50 की है अगला हमारा कोशन है कि एकलब वी मॉडल रेजिदेनिशल स्कूल्स की स्पोर्स मीट 2019 की कहां पर हुई यह हैदराबाद में हुई है इतिहास में पहली बार इंडियन आर्मी में एक लेडी ओफिसर ने 144 मेल परसनल की परेड को लीड किया आर्मी डे में 15 जनवरी 2019 को इन लेडी ओफिसर का क्या नाम है इनका नाम है लेटिनेंट भावना सूरी ठीक है अल्दकुल विला करकर 144 मेल परसनल की परेड को इन्हों साइन किया है अच्छे यह देख चुके हैं ī ए सेंट्रिल गौर्मनेंट ने 15 जनवरी 2019 को इंडियन साइन्स इनिशेटिव लांच किया है इंडियन साइन्स इनिशेटिव यह है क्या यह इंटरनेट बेजद साइन्स चैनल है दो ही लांच करेगा हैं जिसमें science के बारे में पूरी बात की जाएगी यहां पर इनमें से किस जगहे पर Global Aviation Summit का inauguration किया गया हमारे नागरिक उड्डैन मंत्री जो है श्री सुरेश प्रभू के द्वारा जो किया गया है मुंबई में तो इवन्यू आप ध्यान में रखता है अगर पूछे करेंगे कुजरात के उप मुख्यमंत्री श्री नितिन पटेल नितिन पटेल अगला मारा कॉस्चन है कि International Criminal Court जो है जो की हेग में है 15 जनवरी 2019 को इन्होंने किस देश के पूर राष्टपरती को जो कि इनका नाम लिखा हुआ है इनके अगेंट्स जो मानवता के विरुद्ध चार्जस थे उसको एक्विट कर दिया है जनी कि अब हटा दिया है आइवरी कॉस्ट के प्रेसिडेंट थे पहले इन पर मानवता के खिलाफ जाने के चार्जस लगे थे वो अब ICC ने हटा दिये है हमारा अगला कुशन है यहाँ पर कि पहला यहां पर फिलिप कोटलर प्रेसिडेंशल पूरुषगार 2014 निस को किसको मिला है यह मिला है पीम मोदी जी को पीम मोदी जी काफी पूरुषगार जी चुके हैं 2018 में भी 2018 में इनको Champions Office पुरुसकार मिला था France के President के साथ संयुक्त रूप से इन में से कि State या Union Territory का कहना है कि वो Birds के लिए एक Special Treatment Facility लाएंगे जो कि उनकी Animal Health और Welfare Policy है 2018 की उसके अनुसार तो Animal Health और Welfare Policy 2018 दली UT की जो है उसके अनुसार ये Special Treatment Facility लाएंगे Birds के लिए अपने UT में अगला हमारा Question है कि इन में से Secretary General National Human Rights Commission NHRC का किसे बनाया गया है ये बनाया गया है Mr. Jaideep Govind को Jaideep Govind इन पॉर्टेंट अपॉइंटमेंट में द्यान रखिएगा अगला हमारा Question है कि हमारी जो External Affairs Minister है श्रीमती शुष्मा सुराज इन्होंने इंडिया Central Asia Dialogue को Co Chair किया कहां पर ये किया समरकंद नाम की जगह पर अज़े किस देश में है समरकंद मता सकता है कोई कमेंट करके बताई है आगला हमारा Question है 14 जनवरी 2019 को पहला राज जी कौन से बनाया है 10% जो Reservation आया है जनरल केटेगरी पूर केंडिडेट्स के लिए 103 वे Constitutional Amendment Act के इंतरगत तो सबसे पहला कौन से राज बनाया है इसको implement करने माला गुजरात अगर दूसरा पूछ ले तो कौन से बनाया है वो बनाया है जहारकंड अगर तीसरा पूछ ले कौन से बनाया है वो बनाया है यूपी उत्तरप्रदेश यूपी का जरूँ ध्यान रखे गए तीसरा बना था अगला हमारा कॉस्चन रहेगा कि वुमेनिया ओन जी एम जी एम बोलता हूँ गॉर्मेंटी मार्केट प्लेस मैं इसको बोलता हूँ शौट में गॉर्मेंट का एमिजान ठीक है तो 14 जनुवी 2018 को दो सॉरी 2019 इसको एक इनिशेटिव लॉंच किया गया वो मनिया ओन जी एम इसका उदेश है कि डिरेक्टली सेल कर सके जो सेल्फ हेल्प ग्रूप्स है SHGs और Women's Entrepreneurs जो है वो डिरेक्टली अपना समान जो है बेज सके गॉर्मेंट ओफिस में बल्ग ओर्डर यहां पर मिलता है GEM में तकुल विलाकर के दो फायदे होते हैं एक तो Transparency, Accountability तो रहे ही ओफिस में गॉर्मेंट ओफिस में जो भी समान खरीदा जाए और दूसरा जितने भी सेल्फ हेल्प ग्रूप्स है छोटे इंटर्प्रिनियोर्स है MSMEs हैं उनके व्यापार को बूस्ट किया जासके अगला हमारा कॉश्चन रहेगा इनमें से किस स्टेट के लिए यूनियन टूरिजम मिनिस्ट्री ने पिचासी दसमलोग तेईस करोड रूपए यहां पर थर्ड फेस स्प्रिच्वल सर्किट डवलप करने के लिए जारे किये हैं सुदेश दर्शन स्कीम के तहत आप जान रहे हैं कि लगातार हर दूसरे तीसरे महिने में एक नाएक सर्किट के लिए कुछ यहां पर ग्रांट जारी करती है टूरिजम मिनिस्ट्री तो 14 डिस्ट्रिक्ट में एक काम चलेगा सुदेश दर्शन स्कीम के तहत केरल में स्प्रिचुल सर्किट के रूप में इसको डवलप कर रहे हैं अभी तक कि सुदेश दर्शन स्कीम के तहत हमने कितने थिमेटिक सर्किट को अइडेंटिफाई कर लिया है अभी तक हम कर चुके हैं ये पंद्रा हमको 22 या 24 करने हैं ठीक है 22 चौबिस के करीब करने हैं हम 15 अभी तक अइडेंटिफाई कर चुके हैं हमारा अगला कुश्चन है कि Ministry of Environment, Forest and Climate Change के अनुसा कितने हां थी यहां पर मारे गए थे रेलवे एक्सिडेंट में 2016-2018 के बीच तो यह 49 के खरीब हां थी यहां पर कटके अपनी जान गवा गए थे यहां पर इन दो सालों में और इसके लिए जो B campaign भी चलाया जा रहा है याने की मंदमक्यों की recorded आवाज यहां पर बजा देते हैं ट्रेन की पेट्रियों के पास जिससे हाथ ही ना जाएं वहां और proximity से दूर रहा है एक्सिडेंट से हमारा अगला question है यहां पर farm to port project के तहट इन में से किस country को ध्यान में रख करके कुछ specific crop यहां पर उगाई जाएंगी तो यह project किसे संबंदित है UAE से संबंदित है farm to port project किसे संबंदित है UAE के लिए हमारा हमारी MSME ministry के नुसार हम कितने technology centers यहां पर डवलप करने वाले है extension centers के साथ अगले तीन से पांच सालों में हम लोग डवलप करेंगे 20 के करीब अगला हमारा question है कि premier badminton league PBL 2019 के विजीता team कौन रही है यह रही है बैंगलूर राप्टर्स बैंगलूरूरू राप्टर्स हमारा अगला question है कि इन में से किस country ने rain making planes जो है seed clouds यहां पर डवलप करे हैं जिससे जो level pollution का बढ़ रहा है air pollution का खास करके वो थोड़ा सा चेक किया जा सके यह कौन कर रहा है थाइलेंड थाइलेंड के साथ हम लोग exercise करते हैं क्विलिट्री की उसका नाम आपको comment करके आपक हमको बताना पड़ेगा ठीक है यह की के साथ हम लोग exercise करते हैं अजे वारियर के नाम से आप जानते हैं अजे वारियर और चाइना के साथ हम लोग exercise करते हैं हैंड इन हैंड के नाम से हैंड इन हैंड अगला हमारा question है कि इन में से किस राज के मुख्मंत्री ने one family one job scheme को यहां पर launch किया है अपने state में one family one job scheme सिक्किम में शुरू की गई है इसके नुसार क्या होगा परिवार के किसी सदस के पास अगर किसी भी सदस के पास अगर सरकारी नौकरी नहीं है तो उनको इनिशोर की जाएगी एक नौकरी हालांकि जो यह benefit लेगा उसको फिर किसी भी प्रकार का और benefit नहीं मिलेगा सरकार के द्वरा दी जाने वाला अगला हमारा question है एक seven members की एक committee का गठन किया गया है जिससे देखा जा सके कि राज्यों को GST का घाटा क्यूं हो रहा है प्राज्यों के GST के घाटे पर विचार करने वाली समीती के अध्यक्स बनेगे श्री शुशील मोदी शुशील मोदी ने एक व्यंगात्मक किताब लिखी थी लालू लीला करके जरी की गई थी 2018 में आप इसका नाम चाहे तो ध्यान रख सकते हैं लालू लीला अगला हमारा कुश्चन है कि भारत के हमारे पांचवे के बैट्समैन कौन बन गए हैं जिन्होंने फेमस काफी महत्पूर्ण 10,000 रन का हाकड़ा पार कर लिया है यह बने हैं MS धोने बागी चार कौन है आप जान गए होंगे सब सबहल तो हमारे त्रिमूर्थी राहुल जारी किया है साठे 3100 रुपए का हमारे गुरु गुविनज सिंह कि ये साठे 3100 वी एनिवर्सरी थी बर्थ एनिवर्सरी उसके मौके पर 300 रुपएका ये कम अभरे टीनिव सिक्का चारी किया पर पी ए म मोदी जी ने बढ़ते हम लोग आगे हमारा अगला क्वेश्चन र इसमें दस वर्षी अभिनाव शौ जो है यंगेस्ट गॉल्ड मेडलिस्ट बने हैं गोल्ड मेडल जीतने वाला सबसे काम उम्र का बच्चा ये बना है ये किस स्पोर्ट्स डिस्प्लिन से जुड़ा हुआ है ये शूटिंग करता है बच्चा ठीक है शूटिंग से निशाने बाद जी अगला हमारा कोश्चन है ये तो सभी को पता है टेन परसें डिजर्वेश कोमेंट फेस्टिवल 2019 में इसमें 18-25 वर्ष के युवा भाग ले सकते हैं अच्छा हमको ये कोमेंट करके बताए कि भारत की युवा पॉलिसी के नुसार भारत में युवा होने के लिए कितने एज गुरूप का होना चाहिए यानि कि भारत में किस एज से लेकर किस तक हम युवा कहलाते हैं अगला क्षचन हे अमारा कि मीटा सान्याल कर निधन हो गया था ये किस फील्ड से आती है ये रिलेटेट थी ख्लास्कल म्यूसिक से यानि कि शास्त्री संगीत से हमारा क्ला कॉश्चन है कि WOMEN OF INDIA ORGANIC FESTIVAL ठीक है WOMEN OF INDIA ORGANIC FESTIVAL यह कहां पर हुआ था यह वह था चंडिगड में WOMEN OF INDIA ORGANIC FESTIVAL कहां पर चंडिगड में हमारा जो पहला human module mission जाने वाला है गगनियान के तहत ठीक हैं अंतरिक्ष में तो इसमें project director प्रोजेक्ट डिरेक्टर बनाय गया है आरहटन रहाटन श्री रहाटन रहाट होल माइनिंग न्यूस में रही थी यह किस राज्ज में चर्चा में रही में घाले में में घाले हमारा नेक्स कुश्चन है कि कि स्राज के पॉलूशन कंट्रोल बोड ने अपनी रिपोर्ट 2018 मे यहां पर अठारा होगा, अठारा में ब्लेम किया है टॉक्सिक एफ्लुएंट्स जो निकलते है माइन्स और सीमेन प्लांट्स से और यह कारण रहा है कि लूखा और लुनार रिवर्स वहां की सूख के खत्म हो चुकी है तो यह कहां पर देखा गया है मिघाले में, मिघाले में जो यह आपके माइन्स और सीमेन प्लांट्स चल रहे है इनके स्टेट के पॉलुशन कंट्रोल बोर्ट देमाना है कि यही कारण है कि लूखा और लुनार रिवर्स सूख करके खत्म हो चुकी है अगला हमारा कॉश्चन है कि स्पेसेक्स जो फेमस कंपनी स्पेसक्राफ्ट वाली यह लोगों को चांद पर और मार्स पर ले जाएगी मंगल ग्रह पर ठीक है फ्यूचर में ऐसा बता रहे हैं तो किस यह स्पेस्शिप के तहत ले जाएंगे स्टार्शिप होपर से यह ले जाने वाले हैं स्पेसेक्स वाले रेडुका जी मल्टी परप्रस प्रोजेक्ट जिसमें चीफ फिनिस्टर्स ने साइन किया है यह एग्रिमेंट 11 जन्वर्टी 2019 को इसके बारे में स्टेटमेंट्स पर विचार करना है यह प्रोजेक्ट 6 राज्यों के बीच है दिल्ली उत्तर प्रदेश माचल प्रदेश हरियाना राजस्थान और उत्तराखंड क्या इस एग्रिमेंट के अंतर कर तीन स्टोरेज प्रोजेक्ट जो है वो प्रस्तावित हैं और यह तीन नदियों पर दो राज्यों में बनने वाले हैं क्या यह तीन प्रोजेक्ट लखवार प्रोजेक्ट यमुनाव प्रोजेक्ट पर बनेगा किशाव प्रोजेक्ट गंगा उत्राखंड में रेनुका जी प्रोजेक्ट बनेगा यह कीरी नदी पर हिमाचल प्रदेश में गया ठीक है तो हमको बताने कौन से स्टेट्मेंट यहां पर बात है जो ध्यान रखनी है अगला हमारा इंपॉर्टेंट कोश्चन है कि सेंट्रल गवर्मेंट ने दस जनवरी 2019 को एक नैशनल क्लीन एर प्रोग्राम एन सी एपी लॉंच किया है जिसके नुसार हमको पार्टिकुलेट मैटर यानि पी एम पॉल्यूशन को बीस से तीस पर का पॉल्यूशन कब तक खत्म करना है डेड्लाइन क्या है डेड्लाइन रखी गए है 2024 कि इस पॉलिसी के इंतर करत नौन एक इनमेंट चिफ बेली चीव मिनिस्टर ने 10 जनवरी 2019 को आयुश्मान भारत को शामिल करने से मना कर दिया बिल्कुल अपने राज में अपने राज में आयुश्मान भारत को शामिल करने से मना करने वाली अफकोर्स कौन होगी वेस्ट बंगाल की सीम 10 जनवरी 2019 को Xu Sheng Shang ठीक है यही नाम है Xu Sheng Shang ये बने है प्राइम मिनिस्टर ये कहां के बने है ये बने है ताइवान के ताइवान की कैपिटल होती है ताइपेई ठीक है ताइपेई इनमें से दो क्रिकेटर्स को 11 जनवरी 2019 को एक औरोनरी प्रदान की गई है सेडनी क्रिकेट ड्राउंड की इनके कंट्रिब्यूशन के लिए क्रिकेट स्पोर्ट्स में किसको मिली है विराठ कोली को और रवी शास्तरी को एक्सिडेंटल प्राइम मिनिस्टर जो है ये किसकी किताब पर आधारित फिल्म मनी है संजे बारू यह सेम कोश्चन यूपी पीसिस तक में आ चुका है हमारे अगलों कुश्चन है कि यहाँ पर इनमें से किस ने नैशल स्टॉक एक्सचेंज एने से के चैर परसन के पत से रिजाइन किया है यह है अशोक चावला अशोक लवासा जो है यह कौन है हमारे यह सी है अठीक एलेक्शन कमिश्चनर है भारती रेल पहला कंट्री का वर्टिकल लिफ्ट ब्रिज बनाने वाली है ठीक है यह किन दो चीजों को कनेक्ट करेगा रामेश्वरम को में लैंड इंडिया से वर्टिकल लिफ्ट ब्रिज हमारा अगला कोश्चन है यहाँ पर कि 68 लोगो पार्क में 21 राइनों यहाँ पर मरे हैं लास्ट च्छा महीनों में जिस चितवन नेशनल पार्क कहां पर है चितवन नेशनल पार्क आपकी पड़ती है नेपाल में नेपाल के साथ हम लोग युद्दभ्यास करते हैं सूर किरन के नाम से यह र 6 महीने में एक बार होता सूर कि और हम्लोग्स त्रिलंक के साथ त्यूत अब्यास करते हैं मित्र शक्ति के नाम से मित्र शक्ती और हम spectrum बेंगलाधेश के साथ त्यूत भ्यास करते हैं संप्रिती की नाम से अगल्या हमारा क्वेशन है कि जो चाइनञ डोजरुआ इसको किस वर्ष के रूप मनाएगा यह पिग इयर के रूप मनाएगा ठीक है प्रिशिंग्डे शामभा और आयान सामभा जोजीब से वरायटी का नाम है किस फॉसल की वरायटी है यह वरायटी रहेंगी राइस के ठीक है मैंने शायद आपको इंदी वर्जन में wheat बता दिया था यह correction है इसको correct कर लिजेगा ठीक है अगर कोई देख रहा है हिंदी वर्जन का देखा हुआ वीडियो तो rice है यह wheat नहीं है हमारा अगला question की M Stripes जो की news में था recently यह क्या है यह wildlife monitoring system है protected areas में जो use की जाते हैं यह system M Stripes अगला question है कि कौन सी तीन company ने launch किया है उज्वला sanitary napkin को उज्वला sanitary napkin यह launch किया है तीन company ने मिल करके Indian oil भारत petroleum और हिंदुस्तान petroleum ठीक है और और लेड़ी हमारी सुविधा napkin चल रही है अभी भी जन आस्ति के इंद्रों में सुविधा को launch किया गया था International Women's Day के मौके पर 2018 में और यह 10 रुपए की चार napkin मिलती है उज्वला napkin ठीक है यह ध्यान रखेगा इसको उज्वला अगर योजना की बात कर ले हम लोग तो काफी फेमस योजना रही काफी सफली वजनाव में से केंद्र सरकार की इसके 6 करोड connection अभी तक हो चुके हैं पांच करोडवा connection किसको दिया गया था बता सकते हैं कोई कमेंट करके हमको बताईए अगला हमको बता है कि माकर विल्लाकू फेस्टिवल जो है यह किसे संबंदित है यह संबंदित है उस फेमस टेंपल से जो साल भर चर्चा का विशाय बना रहा है 2018 में सबरी माला टेंपल अगला हमारा question है यहापर कि मडाल सेन जिनका निधर हो गया था पिछानबे वर्ष की आयू में इनको दादा साहब फालके वार्ट बिला था 2003 में क्या इनको पद्म विभूशन मिल चुका है और इन्होंने अपने डिरेक्टरिल डिब्यू किया था रात भुर 1955 से और यह फ पर मडाल सेन के बारे में सही हैं तीनों स्टेट में यहाँ पर करेक्ट हैं दादा साहब फालके भी नहीं जीता 2003 में पद्म विभूशन तक इनको मिल चुका है और उन्होंने अपनी के सुरवात की थी रात भौर से 1955 में अगला question है कि समवाद भी students SW SC forum शुरू किया गया है इस रो का यहाँ पर इनेशियेटिव है जिससे जिन बच्चों को ज्यादा करूश्टी होती है इस अन्त्रिक्स हो गयरा में वह शामिल हो सके यहाँ पर कुछ सीखने के लिए हालांकि हर राज यह यूटी से खाली छह तीन तीन बच्चे लिए जाएंगे इसमें अगला कोश्चन हमारा के डियाइडियो डे हम लोग कब बनाते हैं यह मनाते हैं एक जन्वती 2019 को अच्छा डियाइडियो के हैड कौन है बताएंगे को कॉमेंट करके बताइए अगला हमारा कोश्चन है कोई पर बेल्ट जोनी उस पर इसमें चर्चा में रहती है यह क्या चीज है यह स्नुई जोन होता है हमारे स्पेस में बस इतना आपको ध्यान में रखना है अल्टिमा थुले जो चर्चा में था जफी जो भी इसका प्रेनिशेशन है ठीक है यह क्या चीज है यह most distant celestial body जो है ever photographed जैनी सबसे सुदूर हमारी celestial body जिसकी photograph ली गई है अगला हमारा question है यहापर कि इनमेंसे किस women cricketer को भारती women cricketer को रैशल ही फिलिंट पुरुसकार मिला है और women's Oti player 2018 के लिए ICCCन हो इनको नामित किया है विमन्स ODI प्लेयर 2018 और विमन्स क्रिगेटर ऑफ देयर 2018 ये दोनों बनी है स्पृति मंदाना स्पृति मंदाना लेफ्ट हेंड बैट्स मैन है और काफी अच्छा खेलती है आपको भी देखिए गए इनको खेलते वे वाइस कैप्टन भी इंडिन टीम की इंडिन टीम की समय क पूर्थ टर्म रहेगा फूर्थ टर्म कि बंगलदेश की करेंसी आपको पता है टाका है और बालंगलदेश की कैप्टल है वो ढाका है बंगलदेश वो कंट्री जिसके साथ सबस्याद हम लोग लैंड बाउंडरी शेयर करते हैं इन में से कितने मॉनमेंट्स को एसाइज सर्वे ऑफ इंडिया ने राश्रिय महतु का दर्ज़ा दे दिया है इनको कितने हैं यह सिक्स हैं साओ्थ इंडिया में दक्षिन भारत में लामबसिंगी में 0 डिग्री टेंप्रेचर रिकॉर्ट किया गया अल्मोस्ट साथ सालों के गैप के बाद 31 दिसम्बर 2019 में तो जेरो डिगरी कहां पर साउथ इंडिया में रिकॉर्ड किया गया इस जगह पर जो की बढ़ती है आंद्ध प्रदेश में लंबासिंगी हमको बताना है कि डिश्टर्ब एरिया एक बर फिर से 6 महिनों के लिए अफपा एक्ट के तहत करार दे दिया गया है इन में से किसके इंटायर एरिया को फिर से अफपा में ला दिया गया है हमारा अगला कोश्चन है कि 31 दिसंबर 2018 को किस राज की सरकार ने क्रशी क्रशक बंधू स्कीम शुरू की है और तेलंगाना में जो स्कीम चल रही है रायतू बंधू योजना उसकी तरज पर है यह किसने शुरू की है वेस्ट बंगाल में वेस्ट बंगाल में अनौंस करीगे करशी क्रशक बंधू रहतू बंधू स्कीम के यह काउंटर पार्ट की रूप में शुरू की गई है इन में से पीपल्स इंपार्मेंट इनेबलिंग ट्रांस्परेंटी और अकॉंटबेल्टी पीठा की कैम्प कि कहां पर और्पनाइस किये गए थे यह और्पनाइस किये चोड़ दिया गया है इन तो कंट्रीज के द्वारा अनौन्स तो काफ़े पहले कर दिया गया था सप्टेंबर 2018 में अफिशले लीव कर दिया इसको को यूएसे और इस्राइल ने एंटी इस्राइल बाइस का यहां पर अरोप लगा करके छोड़ा गया है डिजिटल डिटॉक्स एप को अभी हाले में डवलप किया गया है किसके लिए जिससे लोग जो मोबाइल यूज करते रहते दिन भर उसको कम किया जासके अगला हमारा कॉशन है यहाँ पर कि यूनिन कैबनेट ने दो जनवरी 2019 को अप्रूव कर दिया है बोडो म्यूजियम कम लैंग्वज एन कल्चरल स्टडी सेंटर यह कहां पर खुलेगा यह खुलेगा कोकरा जहार नाम की जगह पर कोकरा जहार अगला कोशन है आपर कि जेर बुलसनारो इन्होंने प्रेजिडेंट के रूप में शपत ली है किस कंट्री के लिए यह ब्राजील के नए प्रेजिडेंट बने है जेर बुलसनारो इंडियन अमेरिकन के पी जोर्ज जो है इन्होंने शपत ली है आस्ट्रेलिया में किस पद के लिए फोर्ट बेंड कंट्री जज ये बने है यूएसे में यूरिन कैबिनिट ने 2 जनवरी 2019 को राश्ट्री यूवा सकती करण कारिकरम को 2017-2018 से आगे 2020 तक जारी रहने के लिए मंजूरी दे दी है तो इसकीम जो है ये कितने आयू वर्क के बेनफिश्ट्री को लाब देती है तो 14-19 वर्स के लोग इसके बेनफिश्ट्री बन सकते हैं राश्ट्री यूवा सकती करण कारिकरम के अगला हमारा कुश्चन है यहाँ पर कि इन में से सेंट्रल गौर्रमेंट ने 2-19-20 को एप्रूफ कर दिया है इन तीन बैंकों के विलाय के लिए तो ये तीन बैंकों के विलाय होगा कौन से तीन बैंक है देना बैंक, विजिया बैंक और बैंक को बड़ा होदा और ध्यान रखें यहाँ पर कि यह तीसरे सबसे बड़े बैंक, मतलब इन तीनों का मरज़र उनने के बाद जो बैंक बनेगा वो तीसरा सबसे बड़ा बैंक हो गए यहाँ पर हमारे देश का शोला ग्रासलेंड जो है इंडिया में कहां पर पाई जाती है यह पाई जाती है वेस्टर्न घाट्स में नील कुरुंजी जो काफी फेमस है यह भी वेस्टर्न घाट्स में पाई जाते है हमारा अगला कुश्यन है कि वीर सावरकर इंटरनेशन एरपोर्ट को ऑथराइजड इमाइग्रेशन चेक पोस्ट के लिए चेक पोस्ट यहां पर घोशित कर दिया है यहां पर वैली ट्राइबल डॉक्मेंट्स अल क्लासस और पैसेंजर्स का यहां पर माना जाएगा तो यह एरपोर्ट कहां पर सिच्वेटेड़ है अंडमान निकुबार द्विवसमूह पोर्ट ब्लेर में सिच्वेटेड़ है अगला हमारा कुश्यन है यहां पर कि कि इन विच कंट्री टेन ऑफ थाउजन्स ऑफ टूरिसित्स अफ्लेट दा रिजॉर्ट साइलेंड ऑफ को फांग एंड को ताव अहेड ऑफ दस ट्रॉफिकल स्टॉर्म पाभुक यहां पर लिखा हो है कि पाभुक तूफान के कारण यहां पर हजारों टूरिस्ट यहां और भाग गए थाईलेंड को छोड करके पाबुक तूफान कहां पर आया है यहां थाईलेंड में अरशाब पाभुक तूफान हमारा इंडिनोशन का तूफान तुछाइर से बात है आपको पता होना चहिए किसने नाम दिया है किसने पर मैंट करके कि अगला क्विशन रहे इंडिया में अन्मार्थ हाइलेंड के 360 किलोमेटर लंबे ट्राइलेटरल हाइवर प्रोजेक्ट से जब वहर जवाहर नवदय विद्याले में जो आत्मत्या की घटना सामने आ रही है तो इसके लिए HRD ने एक टाक्स फोर्स का घटन किया है किसकी अध्यक्षता में जो ये देखेगा कि ये सुसाइडल एटेम्ट्स क्यूं हो रहे हैं तो जितेंदर नाक्पाल इसके हैड बनाए गए है इस ताक्स फोर्स के जो कि जवाहर नवदय विद्याले में आत्मत्या की घटनाओं पर विचार करेंगे तीन जन्वरी 2019 को रात सभा में एक रिपलाई के दोरान हमको बता चला है कि आगे सरकार दो नए यहाँ पर बनाने वाली है नुक्लियर पावर प्लांट्स तो कहां पर बनाए जाएंगे ये बताना है आपको प्रपोज प्लांट्स चो बनेगा कौन सा यहां पर सही है यह बताना है तो गूरगपूर नूकलियर प्लांट बनेगा अर्यान में और भीमपूर नूकलियर प्लांट बनेगा मध्व्रदेश में यह आपको ध duesunt रometer रखना है बस अगला हमारा कोश्चन है कि RBI ने 8 members की expert committee के गठन किया है जो यह देखेगी कि MSMEs को long term के लिए कैसे revive किया जा सकता है यह देखने के लिए मतलब कैसे पुनरोधार किया जा सकता है MSME sector का यह है कुल विला करके इसको head करेंगे श्री UK Sina UK Sina Climate Change Performance Index 2019 CCPI 2019 के नुसार Top Performing Country कौन सी रही है यानि कि First और Second Rank इसको मिली है सब ज़्यादा अच्छी performance रही है Sweden की और मुरक्को की Sweden मुरक्को मुरक्को की capital Rabat है जान रखिएगा Rabat अभिहाल में कुलू Nettie Dance जो है यह News बिराधा यह किस राज में किया जाने वाला नरत्य है यह होता है हिमाचल प्रदेश में अगला कुश्चन हमारा कि Chinese का जो Chang E4 Lunar Probe है इसने टच किया है Far Side of Moon को 3 January 2019 को ठीक है किस Crater में यह किया है Won Karman Crater में Far Side of Moon या Dark Side of Moon बोलें अभी तक यहाँ पर फोटोग्राफ खाली ली गई थी किसी ने लैंड नहीं किया था इसने टच किया है Chinese के Chang E4 Lunar Probe ने ठीक है ध्यान रखिए इसको important है इसलिए अगला कुश्चन है हमारा इनमें से किस देश की Defense Industry Giant जो है Company Nornico ने बोला है कि उन्होंने एक Mother of All Bombs जो है डवलप किया है जो की America के Mother of All Bombs से भी ज्यादा खतरना को बढ़ा है और एक तरह से उनके मुह पे जवाब है ठीक है तो ऐसे ही करते रहते हैं China, America वगएरा तो Mother of All Bombs अभी तक जो America के पास था वैसा ही अब बना लिया किसने China ने Consulate General of India की एगिस में यानि उनके संरक्षण में एक पोस्टर एक्जिबीशन किया गया है जिसमें भागवत गीता की रेलिवेंस के बारे मताया गया है और महात्मा गांधी के थौट्स की इंपोर्टेंस के बारे मताया गया कहां पर हुआ था और्कनाइजेशन मतलब कहां पर इस सब चीज़ें हुई थी यह हुई थी दुबाई में दुबाई में दुबाई के कॉंसलेट जेनरल ओफ इंडिया के दोरा यहां पर पोस्टर एक्जिबीशन किये गये थे कि भागवत गीता की उपोर्टेंट है दुबाई था भी बराज प्रोजेक्ट इसको इनौगरेट किया है चार जन्वरी 2019 को कहां पर किया गया है मडिपूर में मडिपूर मारा अगला कोश्चन है कि वर्ल्ड ब्रेल डे हम लोग कर बनाते हैं विश्व ब्रेल दिवस हम लोग बनाते हैं चार जन्वरी 2019 को यहां पर लूई ब्रेल का यहां पर जन्व दिवस होता है जिन्होंने इस ब्रेल लिपी को मतलब बनाये था ब्रेल लिपी जिन्होंने पॉस्टुलेट की थी अगला हमारा कोश्चन है कि प्यम मोधी जी ने एक integrated checkpoint मोरे जिसका नाम है इसकी शुरुवात करी है यह कहां पर बनाया गया मोरे यह बनाया गया है मडिपूर में ही तंदुरुस्त पंजाब पहल जो पंजाब सरकार किये इसका क्या मतलब है इसमें free of cost blood यहां पर provide करवाय जाएगा जितने भी सरकारी अस्पताल है उसमें ठीक है अगला कुशन है यहां पर हमारा जो नया fugitive economic offenders act आया तो इसके नुसार पहले भगोडा की से गोसित किया गया है देश का सबसे पहले भगोडा बिजनस्मेन गोसित किया गया है विजय माल्या को अगला कुशन है यहां पर कि 40 दिनों की सबसे hardest winter period जिसको चिलाई कालन बोलते हैं यह 21 December 2018 को शुरू हुआ था और 40 दिन तक चला है बर्वबारी होती है इसमें यह कहां पर observe किया जाता है जम्मू कश्मीर में इन में से किनों ने आठवी Women Science Congress का इनाउगरेशन की यह lovely professional university campus LPU campus जलंधर में 5 January 2019 को यह किया है टेक्स्टाइल मिनिस्टर श्रीमति श्पृति रानी ने अगला यहां पर question रहेगा Assam Accord और इसका जो clause number 6 है इसके अनुसार हमको दो statement देखनी है पहला statement ने कहता है कि Assam Accord को sign किया गया था 1985 में New Delhi में clause 6 यह कहता है कि इसमें प्रावधान है कि सारे illegal immigrants को यहां पर Assam से हटा दिया जाए तो इनमें से कौन से statement यहां पर correct है तो clause number 6 के बारे में जो second statement है correct है 106 जो Indian Science Congress हुआ था इसमें Metal Magna का अनावरंड किया गया था 5 January 2019 को और ध्यान रहे है जो आपका Indian Science Congress है यह भी LPU Campus जलंधर में हुआ है ठीक है और Metal Magna क्या चीज़ है Metal Magna एक Robotic Structure है ठीक है Robotic Structure है इसका अनावरंड किया गया था अगला कोशन है यहां पर सरकार ने 9 सदस्तों की एक High Level Committee को प्रस्तावित किया है जिससे Clause No.6 का Implementation किया जा सके तो Chair Person कौन बने है इस Committee के यह बने है MP Base बरुआ 9 Member Committee High Level Committee जो Clause 6 का Implementation देखेगी SM Accord के तहट इसके Head बने है Mr. MP Base बरुआ Italian Researchers ने अभी Spirulina को जो कि एक Super Foodist को Identify किया है कि यह Blood Pressure को Control करने में Help कर सकता है तो Spirulina क्या है यह एक LG है ठीक है शेवाल है जिसको बोलते हम लोग हमारा अगला कोश्चन है यहाँ पर कि Reserve Bank की Latest Data के नुसार हमारे देश में ATM की संख्या कितनी है कुल बिला करके Automated Teller Machines की संख्या है 2,21,492 2,21,492 अगला कोश्चन है कि King Sultan Muhammad V जो है इनको हटा दिया गया है या फिर यह पद्जिवत हो चुके है 6 January 2019 को किस country के मोनार्च की रूप में ठीक है यह Malaysia के मोनार्च अब नहीं रहे हैं यह हम डिसकस कर चुके हैं नए मोनार्च कोन है है इसी वीडियो में पहले MCQs में कतर की capital दोहा होती है ठीक है Financial year 2018-2019 का जो पहला advance estimate आया है उसके नुसार per capital national income यहाँ पर 2018-2019 में current price पर कितनी estimate की गई है तो per capital income estimate की गई है 125,392 यह काफी important fact figure आते हैं exam में ऐसे ही आपको पूरा पतावना चाहिए पूरा amount क्या है 125,397 golden globe awards 2019 76th edition थे golden globe award के इन में best of foreign film की category में किसको award बिला है यह आपको पताना है तो best of foreign film की category में award बिला है रोमा नाम की film को और यहाँ पर मैं दिखा रहा हूं दो लोगों को ठीक है इनको best actors का वर्ड बिला है best actors motion picture drama में और इनको मिला है best actor का वर्ड motion picture drama में और इनका नाम है रैमी मलिक और इनका नाम क्या है Glenn Close ठीक है क्या नाम इनका Glenn Close और अगर तो आपसे बूच ले कि best film कौन सी रही है motion picture drama की category में वो रही है बोहेमियन रेपसोडी बढ़ते हैं हम लोग आगे आगला हमारा question है कि इनमें से किस ने resign कर दिया है World Bank के President के रूप में World Bank के जो head थे Jim Yong Kim इन्होंने अब resign कर दिया है ठीक है ध्यान रखे है इसमें International Monetary Fund की Chief Economist कौन बन गई है 8 January 2019 को ये बन गई है गीता गोपिनाथ ठीक है अनाउंस तो कर दिया गया था दिसंबर से पहले ही लेकिन अफिशली इन्होंने अब चार्ज ले लिया है गीता गोपिनाथ से पहले खाली एक हमारे इंडियन बने थे IMF के Chief Economist वो है मारे पूर्व गवर्णर रगुराम जी राजन अगला हमारा कॉश्चन है कि Erna Solberg जो अभी इंडिया आए थी फर्स्ट वीक में चैनवरी 2019 में और ये प्राइम मिनिस्टर किस कंट्री की है ये प्राइम मिनिस्टर है नॉर्वे की नॉर्वे वो कंट्री है जिसको वल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में वल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में पहला स्थान मिला था नॉर्वे रहा था पहले नंबर पर की ध्यान लखीगा आईनेस को हासा इंडियन नेवी का एर बेस इस्टैबलिश किया गया है कहां पर पोर्ट ब्लेर में यूनिन कैबिनेट ने आठ जनवरी 2019 को जो अप्रूव किया है यहमारा 103rd Constitutional Amendment Act है उसके अनुसार जो है किसको यहाँ पर 10% का फायदा मिलेगा ठीक है जिनकि एन्विल सेलरी लेस जन आठ लाख हो और आठ एकड से कम उनके पास जगहे हो जमीन हो सब इस आची भट्टा चार इनका निधनों गया है यह क्या थे यह historian थे यानिकी इतिहास विद्ध थे इन में से किस राज की चूटिया, मोटोक, मुरान, कोच, राजबोंक्षी और ताई अहम कम्मुनिटीज को यहाँ पर scheduled tribes का status दिया गया है यह किस राज की हैं सारी यह असम की है, अब यह स्टीज में आती है, डोनाल्ड ट्रंप ने इन में से जालमे खालिजजात को इन में से किस कंट्री का special envoy बनाया है, ठीक है, विशेस रादूत बनाया है, किस कंट्री के लिए अफगानिस्तान के लिए North East Circuit में उमियाम याने की लेक व्यू जो है यह यह पहला प्रोजेक्ट बनारा है, सुधेश दर्शन स्कीम के तहट किस राज का, यह सुधेश दर्शन स्कीम के तहट में घाले में पहला प्रोजेक्ट है बर्कोल्ड इरिया मैली इस बैक्टेरियम से कौन्च डिसीज होती है इसे ग्लेंडर्स डिसीज होती है ग्लेंडर्स डिसीज से ज़्यादा तर किस में होती है यह होर्सस में होती है 9 जनवरी 2019 को हमारे Union Minister of Agriculture और Farmal Warfare के जो है रादा मोहन सिंग इन्होंने Elisa Kits इसके लिए जारी की है Glanders के लिए गोड़ों में Glanders जादा पाय जा रहा था इसके लिए Elisa Kits जारी की गई है इन में से किस मंत्राले ने अभी Twitter के साथ मिल करके 9 जनवरी 2019 को Web Wonder Women campaign चलाये था किस ने चलाये था आफकोर्स WCD ने Women Child Development Ministry ने इस समय इसको देख रही है कौन श्रीमती में का गांधी World Economic Forum के Future of Consumption in Fast Growth Consumer Market India Report के नुसार इंडिया जो है World का तीसरा सबसे बड़ा largest consumer market बन जाएगा कब तक 2030 तक इनमें से किसकी अध्यक्षता में RBI ने एक committee या फिर group इसको form किया है जो यह assess करेगा कि digitization of payments जो है इंडिया में किस तरीके से हो रहा है ठीक है यानि कि कुल मिलाकर करके आदते क्या है हमारी digital payment करने की इनको assess करने के लिए high level panel की अध्यक्षता करेंगे नंदन नीले कड़ी बारत की पहली distribution company याने की discom बनी है इंडिया में 100% smart metering solutions को implement करने वाली यह बनी है NDMC Delhi खेलो इंडिया गेम्स का second edition कहां पर launch किया गया था हमारे sports minister जो है या फिर युवा मामलों के और पोजिशन लीडर फेलिक्स शिखेदी ने यहां पर शिखेदी जो भी नाम है यहां पर इन्होंने presidential election जीत लिया है यह कॉंगो रिपब्लिक के प्रेसिडेंट बन गए है फेलिक्स शिखेदी Digital collaboration plaza जो है SIDCOP इसको launch किया गया 10 January 2019 को यह किस country के बीच का collaboration system है यह plaza है इंडिया और चाइना के बीच SIDCOP अगला कोश्चन है यहाँ पर कि 10 January 2019 को Memorandum of Understanding Development of Advanced Model Single Window System के लिए किस के बीच साइन की एंडिया ने जापान के साथ हम लोग Advanced Model Single Window System Development के लिए MOU साइन कर चुके हैं 10 January 2019 को Cabinet ने अन्य तीन जगों के लिए AIMS Announce कर दिये हैं ठीक है कहां पर खुलेंगे सांबा, राजगोट और रवन्तिपुरा में अब तक हमारे देश में 14 AIMS हैं और 21 यहां पर खुल विलाकर के मलब हो जाएंगे जिन पर काम चल रहा है साथ पर काम चल रहा है, 14 यहां पर कंप्लीट की जा चुके है, यहां पर प्यूज गोईल जी के बजट भाषण में इस चीज हमको पता चलती है चोटे वियापार करने मालों को यहां पर रहात देने के लिए GST exemption limit जो है, जो की पहले 20 लाक रुपए होती थी, अब इसको कितनी कर दिया है, इसको कर दिया है 40 लाक रुपए जब 40 लाक रुपए से उपर अगर वियापार है, तो यहां पर GST के दायरे में आएंगे MSMEs वोगेरा छोटे वियापारी राइसीना डायलोग जो कंड़क्ट हुआ निव डेली में 9 जन्रवटी 2019 को इसका विशय क्या था, इसका विशय था foreign policy challenges अगला question है हमारा, menstrual hygiene को promote करने के लिए गाइंक्र लॉजिस्ट ने एक Guinness Book of World Records बनाया, लॉंगेस्ट लाइन बनाने का sanitary pads की यहां पर लंबी लाइन बनाने का record बनाया, 62 और इंडिया Congress और गैंक्र लॉजी का यहां पर सम्मेलन हुआ था, यह कहां पर हुआ था कुल विला के यह हुआ था बैंगलूरू में, ठीक है, pronunciation की थोड़ी समस्या है, इसमें हुझे, अब गैंक्र लॉजी समझे गए ह यहां पर, women से संबंदित स्वास्त मामलो की study को गैंक्र लॉजी बोलते हैं आपर, और यहां पर सबसे लंबी लाइन बनाए गए थी बैंगलूरू में, उमेश सिंग समीती ने election commission को अपनी रिपोर्ट सौप दिये 10 जनवरी 2019 को, और इसमें section number 126 के जो provision है, पीपल्स आफ representation act 1951 के उस पर, तो people of representation act 1951 का section number 126 क्या कहता है, यह बताना है हमको इसमें, तो prohibition of election campaign during 48 hours prior to election है, यानि कि election voting होने से 48 घंटे पहले, जो परचार बंद करना होता है, उससे संबंदिता है, यह section number 126, अगला question है हमारा, दोस्तों स्वागत है आपका study for civil services में देखें, यह पूरे एक साल का current affair है, January 2018 से लिखें, December 2018 तक का, पूरा current affair एक साथ है, यह किसी भी state pieces exam के लिए, एससे exam के लिए, प्लस जितने भी और exam है, इलावाद, High Court वाला जो exam है, UP police exam है, इसी चेक भड़ती exam है, सारे exam के लिए important है, most important current affair के compilation है, अच्छा यहाँ पे जो slides है, वो English में है, ठीक है, और पूरा जो explanation है, वो Hindi में है, पूरा का पूरा, जो most important current affair है, सारे MCQ के form में है, यह ऐसा ही एक compilation, पूरा हिंदी slide के साथ, हिंदी explanation के साथ एक अलग है, वो आप अलग से देख सकते हैं, और प्लस इसकी जो PDF है, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसकी इंस्टा मोजो की link description में दी गए, और इसी का जो हिंदी वर्जन, वैसे तो यह भी हिंदी में है, लेकिन ह लिखा हुआ भी और इंदी में बोला हुआ भी हो, वो आप अलग से देख सकते हैं, और पेश्टरजब को मेंस का भी चल रहा है, आने वाले प्री का भी चल रहा है 2019 में, और इसके बारे में अधिक जानकरिया प्राप्त कर सकते हैं, इसके क्या फीचर्स हैं, यह सब आप बताये जाएगा इस गिवन नंबर पर अगर आप WhatsApp या टेलिग्राम मैसेज बेजेंगे तो, हमारा पहला कोशन है कि भारत ने कितना यहां पर Financial Assistance Announce किया है, भूटान के 12 फाइव यर प्लान के लिए, और उस समय जबकि भूटान के नए प्राइम मिनिस्टर डॉक्टर लुटे तेशिंग जो हैं इंडिया के विजिट पर थे दिसंबर 2018 में, साढ़े 4,000 करोर रुपे का Financial Assistance इंडि कान रखेगा, तान से इन सम्मान एक होता है मद्द प्रदेश में, और MPPSS में पूसर जाता है हर बार जब भी दिया जाता है नया, MPPSS वाले इसको देखिएगा, तान से सम्मान 2018, यह किसको मिला है, यह मिला है मन्जु महता को, तान से इन सम्मान मद्द प्रदेश की सरकार मतलब मर्द प्रदेश की सरकार देती है तानसें सम्मान 2018 किसको मिला है मन्जू महता को विच कंट्री के कैबिनेट हैज अप्रूवड दर इन्शोरेंस ओफ फस्ट एवर रेन्मिन्बी डिनॉमिनेटेड पैंडा बॉंड्स तो रेस लोन फ्रॉम चाइना कैबिनेट ने अप्रूव किया है पहली बार जारी किया जाना रेन्मिन्बी डॉमिनेटेड पैंडा बॉंड्स करके जिससे की लोन गेन किया जासके चाइना के कैबिनेटेड मार्केट से अवकोर्स इसका एंसर होगा पाकिस्तान अप्शन नमबर 20 आई है और इन्मिन्बी जो लिखा हुआ है ये चाइना की ओफिशल करिंसी है तो बारवा जो ग्लोबल हेल्थ केर सम्मिट हेल्ड इन डेली अगला हमारा कोश्चन है नए कोस्टल रेगुलेशन जोन डॉन्टिफिकेशन जारी किया गया है इसके नुसार इनमें से नो डेवलेप्मेंट जोन जो है सारे आईलेंड में रहेगा ये कितने मीटर की दूरी तक नो डेवलेप्मेंट जोन रहेगा नए कोस्टल रेगुलेशन के नुसार एक चेटक फेस्टिवल 2018-2019 यह कहां पर होता है यह होता है महारास्ट्र में ओडिशा की सरकार इन में से किस जगह पर एक और ओलिव रिडले मास निस्टिंग साइट के रूप में डवलब करने वाली है तो अल्रेडी है तीसरी ओलिव रिडले की मास निस्टिंग साइट होगी बाहुदा रुकरी पर होगी बाहुदा रुकरी नाम की जगह पर मास निस्टिंग साइट खुलेगी यहां पर ओलिव रिडले जो टाइट स्कौर्ट किसको बनाया गया था ओली को बनाया गया था ओली क्या है एक ओली रिडले टर्टल इंटरनाइस्टरल गोलफ और जोती रंधावा को अरिष्ट कर लिया गया था 26 दिसंबर 2018 को और उन पर आरोप लगा था कि उन्होंने शिकार करने का प्रयास किया है मोतिपुर रेंज में कतरनी घाट वाइल लाइफ सेंचुरी के पास कतरिदी घाट वयलाइफ सेंच्चुरी में इन पर आरोप लगे हैं हंटिंग के यानि कि पोचिंग के शिकार करने के यह कहाँ पर बढ़ता ही कातरिदी घाट वयलाइफ सेंच्चुरी यह है उत्तरप्रदेश में इनमें से इस जिले को नीतियायो की जो 2nd डेल्टा रैंकिंग आई ये इस साल की, पहली कब आई थी जून में, 2nd कब आई दिसंबर में, तो नीतियायो की 2nd डेल्टा रैंकिंग में पहला स्थान किसको मिला है, एस्पिरेशनल डिस्टिक्ट में पहला स्थान मिला है, विरू पूछ जा रहा है कि इन में से पहले तीन कौन से नहीं है या फिर पहले तीन को order में लगाएं थोड़ा से creative question भी listing से पूछ जाते हैं तो सबसे पहला ध्यान रखिएगा विरुद नगर तमिलनाडू और नुवापाड़ा second पर और तीसरा सिधारत नगर उत्तरप्रदेश ये तीन aspirational district second delta ranking में top 3 पर हैं कोई हमको पुरानी लिस्ट में बताए top 1 पर कौन था बताए गोर्मेंट करके आंद्रप्रदेश के किस सहर में एक principal seat खुलने वाली है हाई court की वो जारी हो जाएगी एक January से officially और इसके नए जज़ भी आ चुके है अब चाहें तो उनका नाम बता सकते हैं ये खुलेगी seat अमरावती में तो अब प्रॉपरली आंद्रप्रदेश के बाइफरकेशन के बाद अपना खुद का court होगा आंद्रप्रदेश के बाद अमरावती में और जो अभी तक हैदरबाद में है जो दोनों लोग शेर कर रहे थे तिलंगाना प्लस आंद्रप्रदेश हो रहेगा अब तिलंगाना का और हाइकोर्ट जो आंद्रप्रदेश का वो अब हो जाएगा प्रॉपरली अमरावती में इनमें से किस कंट्री ने सक्सेस्फुली कंड़क्ट किया है फाइनल टेस्ट अपने हाइपर सोनिक न्यूख्लियर वीपन डिलिवरी सिस्टम को एवनगार्ड को Hypersonic Nuclear Weapon Delivery System ये रशिया का है एवनगार्ड इसको भूलते हैं और इस वीकल सिस्टम से एक Intercontinental Ballistic Missile के नोंने परिक्षिनर किया था और काफी लोग बड़ी सुपर पावर्स चाइना वगेरा US दहसत में आग गए थे इनमें से किस कंट्री के प्रशासन ने किस कंट्री के शासन ने अपने वहाँ के नागरिकों को लिमिट कर दिया है कि वो भारत में कितने रुपए खर्च कर सकेंगे तो इस लिमिट को पहले जान लिजे लिमिट कितना कर दिया गया है एक लाख, एक लाख के लिमिट कर दी गई है, एक लाख से ज़्यादा एक नेपाली परसन भारत में भारती रुपया नहीं घर्च कर सकेगा, ठीक है पहली बात तो यह, तो option number B इसका है नेपाल इनमें से एक इस जगहे पर भारत का सबसे बड़ा cancer hospital और एक research facility institute खुलने वाला है, यह खुलेगा जजजर में हरियाणा में, जजजर district हरियाणा, option number C इनमें से एक इसकी अध्यक्षता में, RBI और एक Reserve Bank of India ने, एक 6 सदस्य कमीटी के गठन किया गया है, जो economic capital framework की समीक्षा करेंगे, economic capital framework की समीक्षा करेंगी, विमल जलान समीती, विमल जलान हमारे पूर्व, RBI गवर्णर, इस समें RBI गवर्णर का उनले टेस्ट, श्री शक् कांत दास, हम अपने देश में राष्टरी गणित दिवस्क बनाते हैं, National Mathematics Day celebrated on 25 दिसंबर 2018 इंडिया में, 22 दिसंबर 2018 को रामनुजन का बड़्डे होता है, विमल लोग बनाते है, National Mathematics Day, National Children's Congress का 26 अडिशन 27 दिसंबर 2018 को इनमें से किस जगह पर कंड़क्ट हुआ, अगरे तो बात होगे, National Children's Congress की अगर आप से पूछें, इंडिया International Science Festival कहां पर हुआ था, इंडिया International Science Festival हुआ था इस बार लखनोव में, लखनोव में हुआ था ये, ऑक्टोबर के करीब, और इसकी थीम रखे गे थी, Science for Transformation, ये था 4th edition, अभी हाल में हामित कश्मीरी नाम के वक्ति का निधन हुआ था, ये किस छेतर से जुड़े हुए थे, ये एक लिट्रेरी फिगर थे, ठीक, एक साहित कार थे, चम्मू कश्मीर विश्विदाले के गुलपती रह चुके, और 2005 में इनको साहित अकैडमी पुरुसकार भी मिल चुका है, ये उर्दू से लिखते अगला कुश्यन है मारा, Ministry of Environment, Forest and Climate Change के अनुसार, इन में से कितनी संख्या में लिपॉर्ड, यानि कि तेंदू का शिकार हुआ था, 2015 से 2018 के बीच, ये अनुमानित संख्या है, करीब 260, करीब 260, पद्म श्री से सम्मानित की जा चुकी, सुलागित्ती नरसमम्मा, जो मिडवा के नाम से जाने जाती हैं, उनका निधन हो गया था, 98 वर्ष की आयू में, किस स्टेट से बिलॉंग करती हैं, ये आती हैं करनाटक से, इनको मिडवाइफ आफ क्रिशनापूरा कहा जाता था, और ऐसा मानते हैं लोग की 98 वर्ष की आयू में, अपने पूरे जीवनकाल में इनोंने करीब 15,000 बच्चों की डिलिवरी करवाई थी, और ऐसे ऐसे लोगों की हल्प की थी, जब डिलिवरी के लिए उतने उननत सिस्टम नहीं हुआ करते थे पहले, इनमें से एक इस देश ने अनौन्स किया था कि वो इंटरनाशनल वेलिंग कमिशन जो कि एक इंटर ग मेंटल और्गनाशन से बाहर आ चुका है, एक जनवरी 2019 से और जुलाई में लोग अपने इंटरनाशनल, मतलब अपने पानी में कुल मिला करके कॉमर्शल वेलिंग शुरू करने वाले हैं, इनमें से किस राज के जो ट्राइबल कम्यूनिटी है बादुगा, उनके द्वार यम्मन फेस्टिवल, यह सेलिबरेट किया गया था दिसंबर 26-2018 करीब, यह ट्राइब पाई जाती है नीलगिरी हिल्स के पास करीब 400 विलेजिस में बादुगा कम्यूनिटी तमिल नाडू में, उप्शन नमेर B, इनमें से किस पूर्व क्रिकेटर, रिटार्ड क्रिकेटर इस साल एक पूर्व क्रिकेटर जोकी इंडिया से हैं उनको भी शामिल किया गया था लेकिन जुलाई में, जुलाई में शामिल किया गया था राहूल द्रबीड को, इनमें से कौन सी महिला, सबसे तेज एशियन विमें बनी है, पूरे गलोब में साइकल चलाने वाली, यह एशियन विमन बनी है भारती मूल की विदांगी कुलकल्णी विदांगी कुलकल्णी एक बुक चर्चा में रही है परडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी एंडिस इंडिया के लेखक है शशी थरूर हमारे पूर प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी बाजपई के जन्म दिवस के उसर पर जो की होता है 25 दिसंबर को क्रिस्मस के दिन इस दिन कौन सा डे सेलिबरेट किया जाता है इंडिया में इस दिन हम लोग बनाते हैं शुशासन दिवस यानि की गुड गौवर्नेंस डे वनवातू में अफिर कह सकते हैं कंट्री रिपब्लिक ऑफ वनवातू में ऐसा वह था कि पहली बार एक कॉमर्शियली अविलबल ड्रोन से वैक्सीन डेलिवर किया गया था और उस बच्चे को लगाया गया था भारत का पहला म्यूजिक म्यूजियम जो है कहां पर सेटप क प्राइमिनिस्टर मोदी जी ने एक बुद्धिश्ड साइट मूजियम का इनाउगरेशन किया था ललितगीरी नाम की जगह पर 24 दिसंबर को ये ललितगीरी नाम की जगह की स्टेट में बढ़ती है ये बढ़ती है ओडिशा में हम लोग इंडिया में नैस्टिल कंजूमर डे का बनाते हैं ये मनाते हैं सुशासन दिवस से एक दिन पहले 24 को 24 दिसंबर को इस बार नैस्टिल कंजूमर डे की थीम क्या रखी गई थी थीम रखी गई थी टाइमली डिस्पोजल आफ कस्टमर या कंजूमर कंप्लेंस अगला हमारा कोश्चन है प्रदानमंत्री मोध में 24 दिसंबर 2018 को एक सिक्का एक डाक टिकट समारक या फिर समारिका के तावर पर जारी किये गए हैं पाई का रेबेलियन या फिर पाई का विद्रो कब हुआ था यह आपको बताना है प्रिटिश रूल के खिलाफ यह हुआ था 1817 में ओडिशा में तो यह कुश्चन भी कर बेश्ति पोर्ट कका शहीद बेश्ति पोर्ट यह कहा पर प्रथती है यह चाबार जाबार पर इंधी एरट इयरं में उसी को चुक कहा गया है थो ग्लोबल इंडिया पोर्ट लिम्टेड ने वहाँ पर संचलन अपने हासमें ले लिया यह आपको ध्यान रखना रखना है रही है इस question में जो की सही नहीं है इस की रेंज है 4000 किलो मेंटर बहां की सारे facts सही दिये हुए जैसे की test fire कहां पर हुआ था डॉक्टर अब्दुल कलाम आइलेंड ओडिशा में और ये एक nuclear capable ballistic missile है और ये surface to surface यानि जमीन से जमीन पर मार करने वाली missile है आयूर जैक दिसंबर में जर्चा मिरा था तो आयूर जैक क्या है जैक fruit यानि कटहल की एक variety है आयूर जैक कटहल किस राज जी का राज की फल है बता सकते हैं कोई कोमेंट करके बताएं हमको दिसंबर में काजिरंगा के पास काफी मात्रा में water flow पाया गया था काजिरंगा नैशनल पार्क के संदर्ब में 2-3 statement उन पर विचार करता है पहला statement ही कहता है कि क्या यहां पर tiger reserve भी है क्या ये एक UNESCO की world heritage site की में आने माली site है क्या यहां पर रामसर वेटलेंड भी है या फिर रामसर वेटलेंड के रूप में इसको identify किया गया है क्या तो option नमबर यानि की statement नमबर वन और वन गलते बाकी second और third साही है option नमबर C साही है इसमें only one and two माफ करें यहां पर गलती है only one and two साही है यानि की tiger reserve है ये UNESCO की world heritage site है रामसर वेटलेंड के रूप में काजिरंगा को identify नहीं करा गया है इनमें से किस जगहे पर पांच दिवसीये Indian puppetry festival यानिकी भारती कटपुतली महुत सो मनाया गया था संगीत नाटक academy के द्वारा तीसरे सपता दिसंबर में यह मना गया था त्रिपरा की capital अगरतला में त्रिपरा की capital अगरतला में नैशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने अभी हाल ही में सरिस्का टाइगर रिजर्व के कितने एरिया के आसपास mining activity को बैन कर दिया है देखिया गया है 10 km के दाइरे में अप्शन नमबर B इनमे सेकिस राज ने एक scheme शुरू किया है क्रशक assistance for livelihood and income augmentation इसको कालिया नाम दिया गया है acronym के रूप में और यह scheme जो है इसमें 10,000 करोर रुपए का निवेश किया जाएगा और यह scheme कहां किया है ओडिशा किया है option number B ओडिशा Union Minister Shri Harshwardhan ने कहां पर अटल complex का inauguration किया है International Training Center for optional oceanography में तो यह बताना है आपको कि International Training Center for operational oceanography यह है कहां पर जहां पर एक अटल complex का inauguration हुआ है जह पड़ता है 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 अप्शन नमबर A है हैदरबाद में हमारी डिफेंस मंतरी निर्मला सीतर रमण जी ने कहां पर Information Fusion Center Indian Ocean Region IFCIOR का उदगाटन की अब 22 दिसंबर को Information Management और Analysis Center के रूप में यह हुआ है inauguration इसका गुरुग्राम हरियाना में डबलू वी रमन को इन में से किस टीम का कोच बनाया गया है यह बनाया गया है इंडियन विमेंस क्रिकट टीम के कोच रमेश पवार बने हुए थे अन्शकालिक अब यह नहीं रहेंगे अब टबलू वी रमन बना दिये गए है बीसी जाय के द्वारा इंडियन विमेंस क्रिकट टीम के कोच स्कॉच सम्मिट नाई दिल्ली में जो 25 वी स्कॉच सम्मिट थी इसमें स्कॉच गोल्डन जुबली चलेंजर अवार्ड 2008 यह किसको बिला है सम्मिट में अवार्ड बिला है यह सर्थमा एडिशन था ब्यूटी पीजन्ट का यह बैंकॉक थाइलेंड बेवा था इसका फाइनल चौरानवे कंटेस्टेंस में यह रही थी कैट्रियोना ग्रे कैट्रियोना ग्रे फिलिपीन्स की तरफ से इनको मिस उनिवर्स 2018 का ताज पहनाया गया है नीती आयोक की लेटेस्ट सस्टेनिमल डवलप्मेंट गोल्स इन इंडिया बेसलाइन रिपोर्ट जो जारी की जाती है हर साल 2018 की इस रिपोर्ट में कौन से दो राजी टॉप पर रहे हैं पहले पर रहा है केरल पिछली बार भी रहा था और दूसरे पर रहा है हिमाचल प्रदेश केरल और हिमाचल प्रदेश नाम ध्यान रखिएगा अप्शन नंबर सी साई है दिपाली बार्थुकर या बर्धाकूर इनका निधन हो गया था सम्मे 170 वर्ष की आविव में यह क्या थी यह एक सिंगर थी ठीक है गाईका थी और इनको नाइटिंगल आफ असम के नाम से जाना जाता था अगला कोशन हमारा आतंग आने करके एक राजी का सबसे बड़ा ट्री है इसको आधी कम्यूनिटी जो है प्रिजर्व कर रही है किस राजी में आतंग आने जो लार्जेस ट्री है उस स्टेट का तो इस स्टेट की आधी कम्यूनिटी प्रिजर्व कर रही है यह सब मामला की स्टीफा दे दिया था ये क्या थे ये डोनाल्ड ट्रम्प की सरकार में यूएस डिफेंस मिनिस्टर थे ठीक है यूएस डिफेंस मिनिस्टर इनमें सेक इस कंट्री ने 21 दिसंबर 2018 को अनौन्स किया कि वो 3 बिलियन पाकिस्तान के सेंट्रल बैंक में जमा कराएंगे जिससे थोड़ी से लिक्विडिटी इनहेंस किया जा सके पाकिस्तान की एकोनौमी में ठीक है ये किसने अनौन्स किया था ये किया था यूए ने यूनाइटिट अरब इमरेट्स ने Central Drug Standard Control Organization जो की दवाओं पर नियंतर रखता है भारत में इसने इन में से एक दवा के लिए एक गाइडलाइन जारे किया था कि अगर इसको प्रॉपर प्रेस्क्रिप्शन या प्रॉपर गाइडलाइन से नहीं लिए जाता है तो फिर बर्थ प्रॉजनी में दिक्कतें आ सकती है इस ड्रग के नाम है आईइसोर्य Dallas ये किस बिमारी के इलाज के लिए प्राइमरी यूज रिफि की जाती है ये कोशचन है ठीक है Advisory Council है, इसने अभी हाल में Logistic Development Committee का गठन किया है, किसकी अध्यक्षता में ये बताना है आपको, और इन्होंने अपनी रिपोर्ट भी सौपी है recently, तो इस समीती के अध्यक्ष कौन थे, इस समीती के अध्यक्ष थे, विवेक देबरोय, इन्होंने अभी रिपोर्ट सौपी है, क और प्रधानमंत्री राजीव गांधी से, ये काफी कॉंट्रोवर्शील रहा था, दिल्ली विदानसबा ने ऐसा प्रस्ताव पारित किया था, स्टार्ट अप रैंकिंग दो जर्टारा, जो कि पहली बार जारी की गई है, इसमें किस राजी को बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट चुना गया है, या फिर रखा गया रैंकिंग में, बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट है, पहली बार स्टार्ट अप रैंकिंग में गुज क्रियेचर को की चीव को डर्मॉफिस डोनाल्ट ट्रमफिया नाम दे दिया गया था युस प्रेशिदेंट के नाम पर जब उसे देखा गया था कि वो क्लाइमेट चेंज को कह सकते हैं रिजिस्ट कर सकता था और एक उभहचर के फॉर्म में रह सकता था तो एक blind amphibian जो पनामा में खो जा गया था इसको नाम दे दिया गया है बर्ड डर्म ओफिस डोनाल्ड ट्रमफिया अगला कोशन है की famous भंडारकर Oriental Research Institute B.O.R.I. जो की rare manuscripts के लिए जाना जाता है यहाँ पर एक e-library launch की गई है नि कहाँ पर है B.O.R.I. यह है पुने महरास्ट में अभी हाल में consumer protection bill पारित किया गये लोग सब हमें 20 दिसंबर 2018 को और इसमें district consumer dispute redressal commission जो है कितने amount तक के मामलों या फिर claim के उपर अपना jurisdiction extend कर सकते हैं एक करोड तक के मामलों को देखेगी बिल के नुसार Consumer Dispute Redressal Commission हमारे ग्राहमंत्री राजनात सिंग ने कहाँ पर inauguration किया था annual conference का जो कि D.G. और inspector general of police की हुई थी 20 दिसंबर 2018 को यह कहाँ पर हुई थी के वडिया में के वडिया किस राज में है बताइए कमेट करके Ministry of Forest, Environment and Climate Change ने Asiatic Law and Conservation Project आने वाले तीन सालों के लिए जारी कर दिया है तो इस पे टोटल बजट कितना है टोटल बजट है 9,784 लाख Changing India पाँच वाल्यूम कलेक्शन है यानि कि पाँच संस्क्रण में आने वाली बुक शिरीज है और इसमें बहुत सारी जो पूर्व मारे पुर्ण मंत्री मनमुहन सिंग जी की राइटिंग्स और स्पीचेस का संकलन है तो ऑप्शन नुबर 20 में सही है Changing India के ओथर कौन है ये है श्री मनमुहन सिंग इन में से किस देश की सरकार ने एक स्पेस कमांड के को गठित करने का आदेश दिया जो एक न्यू और्गनाजेशनल स्ट्रक्चर के रूप में काम करेगा जिसके पास पूरा कंट्रोल होगा Military Space Operations से संबन देता है ये कौन करने वाला है साउनत काम ये करेगा US सबसे पहले एविया इंदर जो exercises के बारे में दो statement है क्या पहली statement ये कहती है It is a joint exercise between India and Russian armies क्या ये joint military exercise है इंडिया और रशिया के armies के बीच क्या ये जोदपूर में conduct हुई थी तो option number B सही है यानि कि option number B के इसाब से second statement सही है खाली second statement फर्स्ट इसले नहीं सही है क्योंकि एविया इंदर जो है ये military exercise नहीं है ठीक है ये एवियन exercise है जैसे नाम से इविया इंदर ये air force के exercise है हम लोग रशिया के साथ exercise करते जरूर है लेकिन army की और उसका नाम होता है केवल इंदर strategy for new India at the rate 76 document जो है अभी जारी की गई है ये इसमें 41 chapter है इसको कितने sections में बाटा गया है ये बताना है आपको इसके sections है 4 ministry of statistics and program implementation के नुसार आधार वर्ष 2011-2012 base year के नुसार अगर current value calculate करें तो per capita national income net national income 2017-2018 में इंडिया की क्या रही है रही है रुपीज 1.12835 ये ध्यान रखिएगा ठीक है एक लाग बारा हजार 835 रुपिया सालाना आए एक व्यक्ति की इतनी है ये बहुत पूछे जाते हैं सब facts इकनॉमिय में ध्यान रखिएगा इनको इद्रष्टी इंटरफेस जारी किया गया है रेलवे के द्वारा य ट्रेंट्स जो हैं punctualty से संचालित होती रहें अनुशासन से जब समय पर संचालित होते रहें और इसकी समरी प्रवाइड करेगा कि क्या ट्रेंटों की punctualty रही है या फिर रहें तो इद्रष्टी नाम है इसका अगर इसमें आपसे अगर पूछ लें कि इसको डवलप किस ने किया है इसको डवलप किया है CRIS ने Central Railway Information System ने Global Gender Gap की रिपोर्ट आई 2018 कि इसके बारे में तीन स्टेटमेंट की मैंने पहले स्टेटमेंट कहता है कि इसको फब्लिश करता है World Economic Forum दूसरा स्टेटमेंट है कि इंडिया को रैंक पिली 108-144 कंट्रीज की लिस्ट में से और तीसरा है कि आईसलेंट ने इस रैंकिंग में टॉप किया है यानि कि वहाँ पर Gender Gap सबसे कम है तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है बहुत बहुत इसको ध्यान रख लिजिएगा बारत ने कितनी राशी का Economic Package जारी करने की Announcement की जब मालदीव के प्रिस्टेंट इब्राहिम मोहमत सुली भारत दोरे पर दिसंबर 2018 में आये थे 1.4 billion यह Announce किया गया था Package Economic मालदीव के लिए मालदीव के साथ हम लोग युद्वियास करते हैं किस नाम से एक्विरिन के नाम से आम चुनावो के बाद सौरी मतलब विधान सब चुनावो के बाद चीफ मिनिस्टर सतीजगर के नयवाले कौन बन गए हैं यह बने हैं भुपेश भगेल भुपेश भगेल प्राइमिनिस्टर मोदी जी ने अभी हाल में दिसंबर में एक टाइमलेस लक्षमड के नाम से कौफी टेबल बुक जारी की थी यह किस परसनल्टी के जीवन पर आधारित है यह महान कार्टूनिस्ट आर के लक्षमड के जीवन पर आधारित है ब्रेस्ट फीडिंग प्रमोशन नेटवर्क ऑफ इंडिया ने एक बेबी फ्रेंडली स्टेट्स की लिस्ट जारी की थी और इसमें टॉप इसने किया है यानि कि कौन सा राज़ सबसे ज़्यादा प्रमोट करता है ब्रेस्ट फीडिंग को पहले 6 मंत में बच्चे के लिए अपने राजबे यह करता है 36 गड़ सबसे ज़्यादा तो सबसे ज़्यादा बेबी फ्रेंडली स्टेट 36 गड़ है नैशनल टाइगर कंजर्वेशन अथौर्टिक अनुशार कितने टाइगर वर्ष 2018 में 15 दिसंबर 2018 की डेट तक मारे गए थे या मर चुके थे यह हैं 95 टाइगर इन में से किस राज के मेल करमचारी जो हैं मेल राज करमचारीयों को अब लिव बिलेगी अगर उनकी पत्नियों की या तो डेट हो जाती है या तो कोई उनको बिमारी हो जाती है और या तो वो अनेबल हो जाती है बच्चों की देखबाल करने के लिए किसी mental health problem के कारण तो किस राज के मेल employees को मिलेगा ये सुविधा ये आवकाश ये मिलेगा महराष्ट के employees को चून 2018 में 15 दिन का पित्र तो आवकाश अनाउंस किया था हरियाना की सरकार ने अपने मेल करमचारीयों के लिए तो ये भी ध्यान रखेगा इसमें गीता आइस आई अंगर कनिधन हो गया था 16 दिसंबर 2018 को 14 वर्स की आयू में इन्होंने किस छेत्र में popularity हासिल किये ये संबंदित थी योगा से UNFCC यानिक United Nations Framework Convention of Climate Change की COP24 हुई थी Conference of Parties 24 ये केटवाइस में ठीक है पॉलेंड के केटवाइस में थी तो इसकी अध्यक्ष तक इसने करी थी अध्यक्ष रहे थे यहाँ पर माइकल कर्टिका अभिहाल में Paris Rulebook चर्चा में रहे थी Paris Rulebook जो है ये किस से संबंदित है Paris Rulebook संबंदित है Climate Change से जलवायू परिवर्तन से भारत नेकिस देश के साथ कॉपरेशन करने के लिए Disability सेक्टर की छेत्र में समझोता किया है Memorative of Understanding Science किया गया है Australia के साथ Project Mawsum जो है ये कौन सी Ministry कौन से मंत्राले इंप्लिमेंट कर रहा है कि पहले कि पहले Ministry of Culture की सेवा भोज योजना भी आया थी माई में ये भी Ministry of Culture की है Union Ministry of Tourism के नुसार इनमें से कितनी मतलब कितनी संख्या में सुदेश दर्सन स्कीम के तहर डवलप किया जाएगा IMPRIS scheme का Second Edition या फिर नवीनतम एडिशन लॉंच किया है कि इस मंत्राले ने कि पहल या योजना है HRD की Human Resource Development Ministry की IMPRIS के साथ इसाथ उननत भारत अभियान भी HRD की है दोनों important scheme में ध्यान रखिएगा इनको November 2018 में भुवनेश्वर में जो Men's Hockey World Cup हुआ था फाइनल में किस ने जीता इस World Cup का किताब किताब गया है Belgium को Belgium ने जीता है Hockey Men's World Cup 2018 और नीदरलैंड ने जीता था Women's Hockey World Cup 2018 ये जीता था September में जो Women's Hockey World Cup हुआ था ये कहां पर हुआ था UK में और Men's वाला उफकोर्स भुवनेश्वर इंडिया में इनमें से किस country ने भारत के high denomination notes 200 के 500 के और दो गजार के बैन कर दिये हैं ये किया है नेपाल ने मिस्टर जोराम थंगा 15 तिसंबर 2018 को चीफ मिनिस्टर बन गया है इनमें से किस राजिके इन्होंने शपद ली है मिजोरम के चीफ मिनिस्टर पद के लिए option number D इनमें से किन तेन देश की सरकारों ने एक joint task force का गठन किया है जिससे की सुनिश्चित किया जा सके कि जैनवर कंचन जंगा landscape में स्वचंद विच्रन कर सके और कोई भी उनकी smuggling ना कर सके तो नेपाल इंडिया और भूटान ने task force का गठन किया है कंचन जंगा चेत्र में wildlife और वन जीवों का सुचंद विच्रन सुनिश्चित करने के लिए फेठाई फेठाई पेठाई जो भी है चर्चा में रहा था यह क्या चीज है यह है एक tropical cyclone ऑप्चिन नमबर C tropical cyclone है फेठाई इसको नाम किस ने दिया है यह जरूर पूछते आजकल यह इंडियन ओसियन का cyclone है तो इसको नाम दिया है थाइलैंड ने हमारे यूनिन मिनिस्टर अफ स्टेट इंडिपेंडेंट चार्ज जो लिए हैं मिनिस्ट्री अफ आयूष का श्री श्रीपद यसो नायक इन्होंने foundation stone रखा था 15 दिसंबर 2018 को किसके लिए high altitude medicinal plants institute के लिए जो की भारदेवा में खुलेगा तो कहां पर इन्होंने foundation stone ले किया भारदेवा में भारदेवा कहां पढ़ता है यह कुश्चन है पूरा यह पढ़ता है जेएड के जम्मु कश्मेर में सो जम्मु कश्मीर में जल्द खुलेगा इंस्ट्यूट अफ हाई पीवी सिंदु ने फाइनली और नौमी ओकुहारा को हराया था पीवी सिंदु ने काफी दिन बाद एक final को पूरी तरह से जीता है वरना final में कोई और जीत जाता था भारती क्रिकेटर भारती कप्तान विराट कोली ने एक record बनाया था 25 टेस्ट सेंचुरी लगाने का दूस सबसे तेज दूसरे ऐसे क्रिकेटर बने थे जिन्नोंने सबसे तेज 25 सेंचुरी तेस्ट क्रिकेट में पूरी की सबसे जल्दी किससे पूरी की 1st रैंक पर है 1st नंबर पर Sir Donald Bradman Australia के पूर्व क्रिकेटर नवींतम शोध के अधार पर हम कह सकते हैं कि पूरे धर्ती का सबसे fastest ग्रिकेटर कौन है सबसे तेज भागने वाला क्रिकेटर अब है ड्रैकुला आंट नाम ध्यान रखे गिया ड्रैकुला चीन्टी इनमें से किस फिल्म को सुर्ड चकोरम पुरुसकार या फिर गोल्डन क्रो फिजेंट अवर्ड तेश्वे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ केरिला में दिया गया था यह फिल्म थी दा डार्क रूम यह फिल्म है इरान की फिल्म एन टेलिविजन इंस्ट्यूट ऑफ इंडिया एफ टी आई आई के इस समय अपॉइंट करेगा है नय चेर परसन इनका नाम है ब्रजेंदर पाल सिंग ब्रजेंदर पाल सिंग CID में एक दुबार आए थे बांकी ज़्यादा नहीं काम कर चुके हैं इको निवास समीता 2018 इसका मेन अबजेक्टिव क्या है इसका अबजेक्टिव है एनर्जी सिक्योर्टी इन्शोर करना इनमें से किस राज के चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री ने 12 दिसंबर 2018 को अनौन्स करा था कि उनके राज की सरकार मधु बाबु पेंशन योजना की तहत 5 लाग पेनिफिश्री और एड करेगी अपने राज में तो यह पेनिशन योजना की सराज की है या फिर कॉन सिप मिनिस्टर ने एनाूंस किया यह कुछन है सिप मिनिस्टर है हमारे मिनिस्टर नवीन पतनायक ऊर राज है ओडुझा इनमें सेकिस राज के प्राइमरी और सेकन्टरी गौर्रमेंट स्कूल में प्रतिबा पर्व मनाया गया था December 2018 में तरह मनाया गया था मदद प्रदेश के प्राइमरी और सेकन्टरी स्कूल में भारत के सरवोच ने अले ने सुप्रिम कोर्ट आफ इंडिया ने 11 December 2018 को Union Ministry of Environment को ये निर्देश दिये थे कि कितने एरिये को Eco-Sensitive Zone बनाये जाएगा 21 National Park और Wildlife Century जो है देश में इनके कितने किलोमेटर के दाइरे को Eco-Sensitive Zone बनाये जाएगा 10 किलोमेटर के दाइरे को Option number P पुरविश्व की पहली differently abled female कौन है या फिर दिव्यांग जिन्होंने 5 continents की 5 सबसे उंची चोटियों को कवर किया है चड़ाई की है इस पर यह है अरुणिमा सिना इभारत की तरफ से वो महिला है जिन्होंने सबसे पहले एक Amputi के रूप में Mount Everest को क्लैम किया था और अनकी 5 अभी कॉनकेस्ट हो चुकी हैं दो और बाकी हैं दो continents में Recently in which international currencies have been notified as the rate of exchange for the purpose of conversion of foreign exchange to Indian rupees INR and vice versa for assessment of import and exports मैंने इसको इंग्लिश में इसलिए रेट किया क्योंकि इसका translation exact बहुत कठीन है और इसके लिए इंग्लिश वाली slide देखनी पड़ेगी इसका इंसल टर्किश लेरा और कोरियन वोन है चाइना और इंडिया का Joint Military Exercise के साथवा एडिशन था इसको हम लोग Hand in Hand के नाम चांदते हैं ठीक है इंडिया Military Exercise करता चाइना के साथ Hand in Hand का यह हुआ कहाँ पर है यह हुआ है latest edition Chengdu नाम की जगह पर चाइना में All India Institute of Ayurveda ने अभी कंड़क्ट किया था December में National Conference आयुषर चार दिन चर्रया पर और रितु चर्रया पर दो दिविशीय था Health promotion के लिए कहाँ पर वुआ था Delhi में इन में से किसको मिथाई Lima की उपादी दी गई थी ठीक है मिथाई Lima पुरूसकार या फिर मिथाई Lima उपादी किसको दी गई है यह दी गई है मेरिकॉम को, मडिपूर राज की सरकार की तरफ से मेरिकॉम को मितायलीमा की मतलब होता है उतक्रष्ट रानी इन में से भारत के किस नुक्लियर पावर प्लांट ने लगातार अनिंट्रप्टेड ओप्रेशन का 941 दिन का रिकॉर्ड बनाया है और 941 दिन अनिंट्रप्टेड ओप्रेशन से जो हेशाम प्लांट जो की यूके में उसका रिकॉर्ड था उसको ब्रेक किया तो 941 दिन लगातार संचालित होने का रिकॉर्ड है काईगा नुक्लियर पावर प्लांट का तो काईगा nuclear power plant कहां परे भारत में बताईए comment करके इन में से किस ministry ने किस मंतलाले ने अभी cyber दोस्त के नाम से account बनाए जिससे की awareness spread की जा सके cyber crimes के लिए, cyber frauds के लिए और normal precautions जो की बच्चे ले सकते हैं अगर वो cyber world में हैं अगर gadgets इस्किमाल करते हैं यह किया है union home ministry ने और जित पतेल ने हाल में स्टीफा दे दिया था गौर्णर के बत से तो हमसे question अगर पूछे कि पहले भारतिये RBI गौर्णर कौन थे जिन्होंने अपने term को पूरा किये बिना स्टीफा दिया एदे सर्बेनिगल राम राव पहले RBI गौर्णर जिन्होंने अपने term पूरा करने से पहले resign किया इस समय हमारे गौर्णर कौन बने हुए है श्री शक्तिकांत दास Times person of the year 2018 कौन बने है यह बताना है आपको Times person of the year 2018 चुना गया है The Guardians को The Guardians चार जनलिस्ट और एक समाचार पत्र है और में जनलिस्ट जमाल खगोशी की फोटो लगाई गई है एक कवर पेज में इनकी हत्या कर दी गई थी तो इस बार भी एक कोई person नहीं है The Guardians है यानि कि मृत विक्ति है पहली बार एसा हुआ है कि इसी मृत विक्ति को person of the year times का बनाया गया है इन्शोर पोर्टल इनमें से किस mission के तहट जारी किया गया है 11 दिसंबर 2018 को ये national livestock mission के तहट जारी किया गया है मुशीरूल हसन जिनका निधन हो गया था 10 दिसंबर 2018 को ये क्या थे ये एक इतिहास कार थे इतिहास भी दियाने की historian थे Swift India की नए chairperson कौन बनी है ये बनी है पूर्व SBI chief अरुंदती बठाचारे केंदर सरकार ने national pension system में NPS में national pension scheme में जो पहले अपना हिस्सा था 10% का उसको बढ़ा करके अब कितना कर दिया है ये question है इसका answer है 14% All India Annual Conference of Head of the Science Centers and Museums ये कहाँ पर होई थी ये होई थी इटा नगर में 8 December 2018 को इटा नगर में 18 एडिशन था इसमें जितने भी Science Center से उनके Head और जितने भी Museum से उनके Heads का यहाँ पर सम्मेलन हुआ था The Council, The Challenges of the Modi Jaitli Economist नाम की इताब के लेखा कौन है लेखा कहे आरविंद सुबरमन्यम नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका Study for Civil Services में देखिए जो वीडियो एक्जामारा है उसके लिए जैसे हम लोगोंने एक हिंदी का पूरा 6 गंडे के वीडियो थे जिसमें पूरी most important to current affairs है वैसे ही पैटिकुलर वीडियो में लोग कवर करेंगे October, November, month के सारे important current affairs MCQ format में October, November, month के current affairs का MCQ उसका ये English version का वीडियो है इसमें जो आपको देखने को भी लेगी चीजें वो English में लिखी हुई देखने को भी लेगी लेकिन हम लोग करेंगे Hindi version का वीडियो हिंदी वर्जन का वीडियो similar October और November का कल अपलोड होगा ही समय पर तो आप लोग बने रहेगा Hindi वाले Hindi वाले चाहे तो इस वीडियो को भी देखेंगे मेरा explanation पूर्तरे से शुद्ध हिंदी में रहेगा और सारे important terms जो आपको ना सुन में आरों इसमें उनकी Hindi मिनिया पर बताई जाएगी हमारा एक ग्रूप टेलिग्राम में भी है YouTube के लावा Study for Civil Services के नाम से इसमें 64 करें members हो चुके हैं तो अगर आप चाहें तो इसको जोईन कर सकते हैं इसमें बहुत सारे important PDF study material soft copy में आपको provide करवाया जाता रहता है हम लोग पहला MCQ करेंगे शुरुबात करते हैं which of the following has become the India's first state to give legal protection to good samaritans good samaritans के मतलब है जो अच्छे विक्ति होते हैं जो पर अपकारी काम करते हैं उनकों कहते हैं लोग good samaritans तो good samaritans यानि की अच्छे विक्तियों की रक्षा करने के लिए एक legal protection का bill लेकर कहा था करनाटक option number 60 में सही है इस bill को approval भी बिल कहा था president जी का और ये act बनेगा वहाँ पर इसमें good samaritans की रक्षा इस प्रकार की जाएगी अगर कोई accident में किसी के साहता करता है उस गहल विक्ति को अस्पताल तक ले करके जाता है तो ऐसे good samaritans यानि की अच्छे विक्ति की हितों की रक्षा की जाएगी उससे किसी भी तरह का आड़ा तेड़ा सवाल ने पूछ जाएगा और सारी उसकी मतलब सुविधाय मिलेंगी उसको उसने जो अच्छा काम की है उसके लिए रिवार्ड मिलेगा रिवार्ड बिलेगा ना की पूस्ताच और धक्के खाना 2018 की जो एशियन मेंस हौकी चैंपेंशिप होनी है उमान में उमान की कैप्टिल मस्कट में जो होगी उसको हेड कौन करेंगे यानि की इंडिया कैप्टिन बनेंगे मनप्रीत सिंग उमान की कैप्टिल मस्कट है उमान की अगर हम करेंशी की बात करें तो करेंशी है उमान की रियल सैन्या रिचार्ड्स रॉस जो पाटिस्पेट कर चुकी थी एरेटल डेली हाफ मेरिथाउन में एक इस कंट्री से आई ही भारत की और अबिस्दर है यह यूएस की तरफ से हैं डॉक्टर इवन अतार अधाहा जो यह डॉक्टर है सर्जन है यह कहा के सुडान के हैं तो यह तो पहले लिखा हुआ है इनको एक ओवर्ड मिला है इनको यूएन एस्टीयार की तरफ से नेंसन रेफ्यूजी अवार्ड बिला है ये किस कंट्री से है ये सुडान से इसका एंसर है इस सर्जन ने सौथ सुडान में दो लाक लोगों के लिए उन्होंने हुमिनिटेरियन होस्पिटल खोल रखा है तो ऐसे प्रयासों के लिए रेफ्यूजी की हल्प करते हैं इस वु कि आयुद में दूरदर्शन से जुड़े हुए थे पिछले 48 साल से दिक समय पर 70 के करीब अवर्ष की आयुद करनी धन हुआ है इनको हौकी आवाज हम लोग कहते थे क्या थे हिंदी कमेंटेटर थे स्पोर्ट्स कमेंटेटर थे इनको हौकी की आवाज की नाम से जाना जा था अक्टूबर में डौक्तर अरुन कुमार अपॉइंट के गये थे ईर्पी एफ के डीरेक्टर जनरल अर्पीएफ का मोशं ब iç FAR क्या और पीएफ का मोशं यानि की आदर्श वाक क्या है अटर्श वाक कि है आपके प्या पीप का सर्विस एंड लॉयल्टी सर्वी संड्य इनमें से किस सिटी ने इंडिया का पहला फ्लड फोर्कास्टिंग और अरली वार्निंग सिस्टम शुरू किया है अक्टूबर मंत में शुरू किया गया था मतलब बनाया जाना है अभी बना नहीं है यह कहां पर होगा कॉलकाता में कॉलकाता मुनिस्पल कॉर्परेशन ऐसे प्रयास करेगा किसी तरह का सिस्टम डवलप किया जाए और इसमें फैनेशल हेल्प ली जा रही है एडी की एशिन डवलप्मेंट बैंक की एशिन डवलप्मेंट बैंक का हैटकॉर्टर कहां पर है मनीला फिलीपीन्स में है यह ध्यान रखेंगे वर्ड हेल्थ और अडवाइजरी है इसका नाम है से फर नाम है से इनिशेटिव का जिसमें कुछ आडवाइजरी इस इनिशेटिव से जिसमें कंट्री अपना सकती हैं जिनको अपने सिटीजन को कम से कम अल्कोहल का यूज उसको प्रमोट करने के लिए 2018 के जो Nobel Prize winner ने Physiology और Medicine में देखे 6 केटेगरीस होती है Literature का आपकी बार नहीं दिया गया है तो 5 केटेगरीस में Nobel Prize दिये गया थे October मन्त में तो Physiology और Medicine की केटेगरी में किसको मिला था James P. Allison को और Tarsuko Honzo को जो की Japan से हैं इनको किस तरह की Discovery के लिए मिला था Cancer का Immuno Therapy से इलाज करा जा सकता ऐसे इनोंने खोच की थी तो इसलिए इनको मिला था इनोंने Check Points की खोच की थी अंकटाड की Latest Report में जिसका नाम है Trade and Development Report इसमें इंडिया की GDP की Growth कितनी आकी गई है 2018 वर्ष के लिए यह आकी गई है 7.0% तो इस तरह की Ratings पूची जाती है Crystal की पूची जाती है और आपकी Moody बगएरा की पूची जाती रैंकिंग तो इसको आम लोग देखते रहते हैं अंकटाड की Trade and Development Report में इंडिया की GDP की Growth के अनमान है 7.0% बारत की पहली Training और Learning Academy इसको बोलेंगे कहां पर सेट अप की जा रही है यह सेट अप की जा रही है जैपूर में एक High Level Committee गठन किया गया था October मन्त में Corporate Social Responsibility की Norms सही से Follow की जा रही है और फिर उनमें क्या Reforms की ज़रुरत है उनको recommend करने के लिए तो इस समीती की Head थी जस्टिस इंजेती श्री निवास यह male personality बारबर में गलती करता हूँ जस्टिस इंजेती श्री निवास बने थे ठीक है बनी नहीं थी यह male है बांगलदेश की इतिहास में 47 वर्सों में पहली बार किसी female को वहां का major general बनाया गया था यह किस दे बनाया था वहां की प्रधान मंत्री ने कौन बनाया गया थी सुसायन गायती सुसायन गीती को बनाया गया था नाम ध्यान रखिएगा October मंद में भारती मूल की व्यक्ति को बनाया गया है International Monetary Fund के Chief Economist के पदपर International Monetary Fund IMF के Chief Economist के तौर पर रिक्त किया गया था गीता गोपिनात को गीता गोपिनात थे बहुत Eminent Economist हैं और यह भारती मूल की हैं इससे पहले भारती मूल के किस विक्ति को यहां पर बनाया गया था IMF के Chief Economist के रूपे हमारे जो पूर्व गॉर्णर थे रगुराम जी राजन को और दूसरी ये बनी है वारत सरकार के द्वारा Compressed Biogas को प्रमोट करने के लिए LPG की यूज को कम करने के लिए कौन सा Initiative लाँच किया गया था इस Initiative को नाम है सतत सतत इनिशिटिव के तहट Entrepreneurs के Expression of Interest यहां पर मांगे गए थे कुछ ऐसे Entrepreneurs को invite करने का प्रयास किया गया था इस Initiative के तहट जो ऐसे कुछ Ideas को डवलप कर सके जिससे हम लोग ज़्यादा Compressed Biogas के इस्तमाल को प्रमोट कर सके कुछ ऐसी Technology डवलप कर सके कुछ ऐसे मेगनिजम बना सके जिससे LPG के यूज़ को हमको कम करना है और हमको Compressed Biogas वगएरा को Delhi यूज़ में यूज़ करना है तो ये है सतत इसको launch करा था हमारे धर्मेंद प्रधान जी ने जो Petroleum के भी से में देख रहे है Petroleum Ministry के भी और Ministry of Skill Development and Entrepreneurship के भी राजमंत्री हैं उन्होंने किया था October में किस राज ने अनाउंस करा था कि वो लोग अपने हाँ पर Ministry of Cow यानि कि गव मंत्राले स्थापित करेंगे और ऐसा करने वाले वो दूसरे राज बन गए होते वह तक ऐसा कुछ किया नहीं है लेकिन अनाउंस करा था पा रहे हैं तीसरा यूथ उलंपिक गेम 2018 यह हो चुगा है यह October मंत में अनाउंस करा गया था कि इसकी फ्लैक बेरर आपनिंग सर्मनी में कौन रहेंगी यह रही थी मनु भाकर 16 वर्षी शूटर मनु भाकर रही थी पर फ्लैक बेरर इन्होंने गोल्ड भी निकाला था इस उलंपिक के दूसरे दिन यह हुए कहां थे यह भी उनस आर्यस में हुए थे अर्जेंटीना की कैपिटल में इन में से किस राज ने अक्टूबर में एक फूड सेक्योर्टी स्कीम अपने राज के परसंस के लिए अनाउंस करी थी और ऐसे लोगों के लिए जो लोग भी नैस्रल फूड सिक्योर्टी एक्ट एन एफसे जोग की गवर्मेंट की स्कीम में से बेनिफिट नहीं ले पा रहे थे ओडिशा राज अपने यहां पर एन एफसे के पैरलेल एक स्कीम लेकर कर आया था उसमें क्या है कि जितना बेनिफिट एन एफसे के तहत दिया जाता है सेंट्रल गवर्मेंट के द्वारा वो अपने राज के उन लोगों को देंगे जिनको एन एफसे में कवर नहीं किया गया है उतना ही ब लेकर के आये थे October में, October में Canadian Cancer Society की रिपोर्ट आये थी, उसके नुसार क्या है, कि भारत चौथा ऐसा कंट्री बन गया था, जिसने अपने सिगरेट उत्पादों पर पिक्टोरियल वार्निंग लगाई थी, हौंग कॉंग लगा चुका है, थाइलेंड लगा चुका है, और च लिखा रहते हैं, और 85 प्रतिशात हिस्से पर लिखना अनिवार है, हमारे सिगरेट नॉम्स के नुसार, कि 85 प्रतिशात हिस्से पर हमको लिखना पड़ेगा, कि टोबैको कॉस्स पेंफूल डेथ, और सबसे बड़ी बात यह है, कि पहला सार्क कंट्री बन गया था, भारत का, बारत पहला सार्क कंट्री बन गया था, अपने यहां पर कुट लाइन नंबर जारी करने वाला, कुट लाइन नंबर अब छप करके आता है, अगर आपने देखा होगा, अगर कंजूम करते हैं तो अच्छे से पता भी होगा, आप उसको यूज करिए, अपने सिगरेट उत्पादों पर एक कुट लाइन नंबर लिखना शुरू किया था, इपसमर 2018 के नाम से जुएंट मैरिटाइम एक्सराइज जो ही थी, यह मल्टी नैशनल, मल्टी लेटरल एक्सराइज थी, कहां पर हुई थी, यह हुई थी, साउथ अफ्रिका में, इंडिया ने भी इसम कि थीम क्या रही थी, इस बार इसकी थीम रही थी, celebrating older human rights champions, celebrating older human rights champions, एक group of ministers G.O.M. का गठन किया गया था, जो की modalities को एक्जमाइन करेंगे, calamity tax के अंतरगत जो GST में होता है, मतलब calamity tax, GST के अंतरगत जो होता है, उसकी modalities को, यानि कि उसमें जितने भी प्रावधान है, उस को एक्जमाइन करेंगे, उनका wishlation करेंगे, इस समीती के अध्यक्स रहेंगे, सुशील मोदी, सुशील कुमार मोदी, सुशील कुमार मोदी ने एक किताब भी जारी की थी, सेप्टेंबर करीब, काफी व्यंगात्मक किताब लालू के उपर लिखी थी, इस किताब का नाम है लालू लीला, के नाम है लालू लीला, महात्मा गांधी इंटरनाशनल सैनिटेशन कंवेंशन, ये कहां पर हुआ था, ये हुआ था डेली में, नोबल प्राइस के तिहास में करीब 3-4 दशक बाद, एक विमेन को जुना गया था, विमेन फिजिसिस्ट को, नोबल प्राइस आपके एशियाड के बाद पारलंपिक हुए थे एशियन गेम्स, उसमें भारत की दरफ से फ्लैग बीरर कौन रहे थे, धोजवाहक, भारत ती रफ से थंग वेलू मरियप्पन, थंग वेलू मरियप्पन, हमारा एशियाड इस बार कहां पर हुए था, इंडोनेशिया में ह इस पारलंपिक के कुछ दिन पहले, इसके तीन में स्कॉट थे भिन भिन, अतुंग और काका, यह हमने डिसकस की हुए कई बार, पारलंपिक एशियन गेम्स जो वे थे, उसका में स्कॉट कौन रहा था, उसका में स्कॉट रहा था, मोमो का यहां पर क्या मतलब है, मो से तो यह आप याद रखेंगे इसमें, इनमें से किस पंत्राले ने स्वक्षता ही सेवा अवार्ड जीता था, स्वक्षता ही सेवा अवार्ड जीता गया था, मिनिस्ट्री ओफ रेलवेस के दौरा, यह क्या है स्वक्षता ही सेवा, स्वक्षता ही सेवा 15 सेप्टेंबर से 2 तो अक्टूबर के बीच चलाया गया एक इनिशियेटिव था इसमें देखा गया था कि कौन सा हमारा विभाग डिपार्टमेंट मंत्रालय है सबसे ज़्यादा काम कर रहा है स्वक्षता के लिए तो इसमें सबसे ज़्यादा पॉइंट मिले थे मिनिस्ट्री ओफ रेइलबेष को ही मिनिस्ट्री आफ रेइलबेष नहीं मिशन सफ्थ निश्ठा चलाया था कुछ दिन पहले मिनिस्ट्री ऑफ रेइलबेष यूह मंत्रालय है 14 सिपमबर को जब लोग हिंदी दिवस बनाते हैं तो राज-भास्शा की इर्थी-पुरूसAST क बार, Ministry of Railways नहीं जीता था, तो ये कुछ चीजह आप ध्यान रखेंगे, Ministry of Railways का ये एक एप होता है, एट्सर मूबाईल एप, ये लौच हुआ था, टिकेट बुकिंग के लिए, और Ministry of Railways नहीं रेल मदद आप जारी किया था, तो ये सब चीजह आप ध्यान रख सकते हैं, इ और 24 परगना के लिए बंकूरा के लिए और पूर्ब मेधनिपूर के लिए तो त्यारों ही option यहाँ पर सही है इन सभी district में water drinking वाला water प्रवाइड करवाने के लिए पेज जल की शुवदा उपलब्द करवाने के लिए ADB से Asian Development Bank से loan sanction मतलब loan agreement sign किया गया था वर्स 2018 कि स्वक्ष कैंपस रे रैंकिंग आये थी उसमें क्लीनेस्ट गवर्मेंट यूनिवर्स्टी के टेगरी में पहला स्थान किसको बिला था यह मिला था महरशी दयानंदर यूनिवर्स्टी को वैसे 6 से भी अधिक कटेगरी से यहां पर होती है सबसे साफ हैं तो गवर्मेंट यूनिवर्स्टी के टेगरी में सबसे साफ पाया गया था महरशी दयानंदर यूनिवर्स्टी जो कहां पर पड़ता है रहतक में वैसे प्राइबेट भी कि आया था इसमें मेडिकल वाला भी आए था आपको नहीं द्यान में रखना है इन म सब्सक्राइब लोगों को इंट्रेप्रेनियोर्शिप के बारे में बताया जाना थे इसमें किया कहता सिडवी के द्वारा सिडवी के हेड है मुहम्मद मुस्तफा इसका हेड़कॉर्टर होता है लखनोव में नोबिल फ्राइज दोजेर अर्थारा कमिस्ट्री पर भी तीन बॉर्सकाय रहे हैं उनमे में से एक व्मेन है उस्वीमन कादा म मैं स्थिन एंस्वार और नई दिल्ली में ही ये दो या तीन अक्टूबर को ही थी अक्टूबर मन्त में आईसे का हेड़कोर्टर कहा है आईसे का हेड़कोर्टर इंडिया में यह कहीं कहां पर है आईसे का हेड़कोर्टर कमेंट करके बताएंगे आप कि दुनियां के सबसे बड़ गुंबद का उधगाटन कहां पर वुआ था ये मारे इंडियां व बर्ग नाम की जगे एंविश्वराज बर्ग नाम की जगे कहां पर पुणे महाराष्ट मैं महारास्ट視 टेुट और टेखे करके हैं इंस्ट्यूट वहां पर सबसे बड़ा गुंबद बनाए गया है उसका उधगाटन किया था वाइस प्रिसिडेंट जी ने साहयोग हॉप्टैक के नाम से युद्दभ्यास हमने किसके साथ किया था साहयोग हॉप्टैक सबसे पहली बात तो यह मैरिटाइम एक्सरसाइज है यानिकी नेवल एक्सरसाइज है यह हमने किया था व्यतनाम के साथ व्यतनाम के साथ हमने एक मिलिट्री के एक्सरसाइज भी किया था इस बार military के exercise हमने कहां पर किया था मद्द प्रदेश में मद्द प्रदेश में हमने exercise किया था किस नाम से winbacks के नाम से winbacks पहली exercise ऐसी थी जो हमने की थी वेतनाम के साथ और फिर बाद में हमने navel भी कर लिए इसी साल सहयोग आउक्टैक बहुत सारी exercise भारत ने की है इस बार 45 exercise हो चुकी है अब तक navel, maritime और आपके military को मिला करके air की मिला करके तो इन सभी को हम देखेंगे बाद में और December के end में हम आपको वीडियो देंगे इसके बारे में इन में से किस गाइंको लॉजिस्ट को Nobel Prize 2018 Peace के लिए मिला था शांती के लिए Nobel मिला था डेनिस मुकवेगे को और नादिया मुराद को दो लोगों को jointly मिला था नादिया मुराद और डेनिस मुकवेगे को डेनिस मुकवेगे आते हैं Congo Republic से Congo Republic से इन में से किस Indian Institute of Technology यानि कि IIT ने कहा था कि हम स्टैबलिश करेंगे Academy of Leadership ऐसी घोषना की थी IIT खड़कपुर ने Academy of Leadership स्थापित करने वाला है IIT खड़कपुर इन में से कौन सी एक टेक्टलोजी इनिशेटिव आगे काम करेगी और जिस पर काम कर रहा है Civil Aviation Ministry of Civil Aviation जिससे बहुत ही कम समय में हैसल फ्री एर ट्रैवल मिल सके पैसेंजर्स को Experience को अगमेंट करने के लिए Digi यात्रा शुरू की जानी है Digi यात्रा अगले साल शुरू हो जाएगी Feb में ऐसा बताया जा रहा है इसमें क्या होगा कि आपका Face जो है काम करेगा फिसकल डॉक्मेंट करी किये हुए कोई यह हमको कमेंट करके बतायागा कि Digi यात्रा सबसे पहले किस एरपोर्ट में या कहां पर शुरू होने वाली है Women in Detention and Access to Justice इस पर एक Regional Conference हुई थी यह कहां पर हुई थी यह थी माचल प्रदेश सिम्ला में बारत ने ऑक्टोबर मंत में जो इंडोनेशिया में सुनामी आई थी उसके विक्टिम्स को एसिस्टेंस मदद देने के लिए एक operation शुरू किया था उस operation का particular नाम क्या है उस operation का particular नाम था operation समुद्र मैत्री 4th edition जो इंडिया इंटरनाशनल साइन्स फेस्टिवल का हुआ था उसकी थीम क्या रही थी उसकी थीम रही थी साइन्स फोर ट्रांस्फोर्मेशन साइन्स फोर ट्रांस्फोर्मेशन इंडिया ने एक बर फिर से लोन पैक्ट साइन किया Asian Development Bank के साथ 1500 मिलियन डॉलर का इस बार और इसमें क्या है कि मध्य प्रदेश में Global Skill Park स्थापित किये जाएंगे इसके वित्त से तो किसकी मदद ली गई है Asian Development Bank की इस केट्व क्टर कहां पर है मनीला फिलिपीन्स में सफाईगीरी सम्मिट हुई थी और उसमें कुछ अवार्ड्स दिये गये थे तो Cleanest Religious Place का अवर्ड किसको बिला था सफाईगीरी सम्मिट अवर्ड्स में सबसे साफ धार्विक जगहे का अवर्ड गया था माता वैशनो देवी श्राइन जमू और कश्मीर में जो है गौवर्मेंट इपेमेंट एडॉप्शन रैंकिंग यानि की GER में इसमें क्या है कि कौन सा देश सबसे ज़्यादा प्रयास करता है इपेमेंट एडॉप्शन के लिए तो भारत को 28 स्थान इसमें मिला था धान रखिएगा 73 देशों कि इस रैंकिंग में टॉप किसने किया था नॉर्वे ने यह सर्वे करवाया स्थान काफी ख़राव था और काफी इंपरूवर करके अब 28 वाया है पहले 37 वह रता था भारत के चीफ स्टैटिस्टीशियन कौन appointment करे गए हैं फैटिस्टीशियन अनौन स्क्रेगए है अपउइट करे गएQué हैं प्रवीन श्रीवास्तो भारत का पहला मितनौल कुकिंग फ्यूल काँ पर शुरू किया गया था शुरू किया था असम में नीति आयोग support कर रहा है इस प्रोग्राम को, आसम Petro Chemical Limited इसने कैंने कहा गिया थै कि कुछ canister based fuel के चूहे हैं पर वित्रत किये थे यानि कि आईए चोटे-ज्ञूुल जिसमें फ्यूल के रूप में मिथनॉल का डिरेक्टली इस्तुमाल किया जा सकता है वो भी काफी सेफली तो यह कुछ चूले विद्ध किये गये थे साम के लोगों को और ऐसा कहा गया था कि और भी ज्यादा चूले आगे एक समय में प्रमोट करेंगे और लपीजी की खपत क तो कम करना लग से कुल बिला करके यूवेन कॉन्फरेंस ओन डिसर्ममेंट यह हुई थी और इसमें भारति तरफ से पार्टिपेट किया था पंकद शर्मा ने Board of World Federation of Exchange WFE के Working Committee और डिरेक्टरेट के चेर परसन कौन बनाए गए हैं यह भारति मूल के व्यक्ति हैं इनका नाम है विक्रम लिमाय विक्रम लिमाय कॉमन वेल्थ पार्लिमेंटरी कॉन्फरेंस यह कहां पर हुई थी यह हुई थी गवाहाटी में इनमें सकिन्द दो राजियों की पुलिस ने डिसाइट किया है एक जॉइंट ऑपरेशन चलाने का जिसमें इन्फरमेशन सेर की जा सके लेफ्ट विंग एक्स्ट्रेमिजम को रोकने के लिए LWE को रोकने के लिए ओडिशा और आंतरप्रदेश की पुलिस ने यहाँ पर अपना जॉइंट ऑपरेशन चलाया था ऑक्टबर में RBI की यह बाइमेंथली मोनिटरी पॉलिसी की स्टेटमेंट आई थी 2018-2019 के लिए तो यहाँ पर करेंट रेपो रेट के रखी गई थी अभी तक भी यही मानी जाएगी 6.5 है जब तक अगली बाइमेंथली मोनिटरी पॉलिसी नहीं आ जाती बारत और जापान ने करीब 5 साल बाद एक मेरिटाइम एक्सरसाइज की है ऑक्टूबर में जिसका नाम है जाइमेक्स 18 इंडो जापान मिलिटरी एक्सरसाइज सौरी बाइलेटर मेल टाइम एक्सरसाइज यह कहां पर हुई थी विशाखा पत्नम में इनमें से किस भारतिय प्लेयर ने IBSF वर्ड टाइटल अंडर 16 स्नूकर चैंपेंशिप में अपना टाइटल जीता था यहां पर गल्स का कीर्थना पांडियन ने किर्थना पांडियन की स्पोर्ट से असोशियेटेड है अगर यह पूछे तो इसका एंसर है स्नूकर टाइटल कौन से जीता है गल्स टाइटल IBSF वर्ड अंटर 16 स्नूकर चैंपेंशिप 2018 में इन में से किस राज की सरकार ने ऑक्टूबर पे दो योजना अपने स्टेट में जलाई थी एक तो है सशक्त किशान योजना और क्रशी समूह योजना चलाई गए थी अरुणाचल प्रदेश के दौरा अरुणाचल प्रदेश के चीफ पिनिस्टर को में बताईए उन्हों मेसंस और मजदूर मेसंस यानि की मिस्तरी और मजदूर यानि की लेबरर्स काम करते हैं उनके बच्चों को सिक्षा मिल सके पॉल्ल टेखनीक और आईटी आईज में इसके लिए कुछ स्कॉलर्शिप प्रोग्राम सहीं ये काम करेंगे निर्माण कुसम योजना के नतरगर कुसम योजना रिलेटेड सोलर एनरजी से उसको यहां पर कन्फ्यूस नहीं करेंगे हमारे अक्टूबर में अनाउंस हुए थे या पॉइंट हुए थे तीसरे डेप्यूटी नैशनल सेक्यूर्टी एडवाइजर तीसरे हमारे एडवाइजर बने थे नैशनल को बढ़ा दिया गया है सब दो पहले तो और्ग्नेजेशन का नाम किया है इन्वाइर्मेंट प्लूशन प्रिवेंशन और कंट्रोल अथॉर्टी यानी इपीसिये इसका कारिकाल ऑक्टूबर में खत्म हो गया था 2018 में इसको फिर से बढ़ा दिया गया है इसके हैड कौन बनेंगे यह बताना है इसके हैड जो पहले से बने हुए थे मिश्टर भूरेलाल वही आगे भी बने रहेंगे और एपीसिये के मेंबर्स को भी यहां पर बढ़ाए गए थे मेंबर्स की संख्या भी यहां पर बढ़ाए गई थी इंडिया की पहली जुडोको प्लेयर बन थी तबाभी देवी थंग जाम इनका ध्यान रखेंगे बनेस आर्जस अरजिन्टीना में इन्होंने मेडल दिलाये था हमको जग को को मेंट करके हम यह बताएगा कि बनेस आरजस अरजिन्टीना में जो तीसरे उलम्पिक हुए थे यूथ उलम्पिक इसमें 18 वर्ष से कम प्लेयर अथ्लीट भाग लेते हैं इसमें मैस्कॉट कौन रहा था वह वस्द मैस्कॉट कमेंट करके बताएं पहला कहां पर हुआ था यह याद रख सकते हैं 2010 में पहला हुआ था यूथ लंपिक और 2014 में आपका दूसरा, 2018 में आज का तीसरा, 2010 में जो वह था वह था सिंगापूर में 2018 में एकनॉमिक्स के लिए नोबेल पुरुषकार किसको बिला है यह मिला है विलियम नॉड़हॉस को और पाल अरोमर को इन में से किस बारती कंपनी ने अनॉण्स करा है इनोवेशन के सेक्टर में एक सोशल वर्क करने वाले लोगों के लिए अवार्ड आरोहन सोशल इनोवेशन अवार्ड एसिया इसको सौट फर्म बोलेंगे तो एसिया अवार्ड देर कड़ोर रुपए के देने वाला था इन्फोसिस भारत के किस और्गनाजेशन ने आई एसिस से गुड़ प्रैक्टिस अवार्ड जीता है एसिया और पैस्रिक 2018 का यह एसिक ने जीता है करमचारी राज बीमा आयोग ने जीता है एसिक इसको लोग बोलते हैं एसिक का एप भी आया था चिंता से मुक्ति कुछ दिन पहले सप्टेंबर में एसिक का जो एप है बेसिकली एसिक के जितने भी काम होते जाज़तर वो इंटिग्रेट कर दिये गए हैं उमंग एप से उमंग एप का फुल फॉर्म क्या है यूनिटेड यूनिफाइड मॉबाइल अप्लिकेशन फॉर न्यू एज गॉर्णेंस उनिटेड मॉबाइल अप इसको 2017 बनाए था नैसल सेक्योर्टी काउंसिल को असिस्ट करने के लिए एक हाई लेवल स्ट्रेटिक पॉलिसी ग्रूप का गठरन किया गया था जिसमें बहुत सारे मंत्रालियों के सेक्रेट्रीज बहुत सारे हमारे बहुत इमिनेंट ऑफिसर्स डिप्लोमेंट्स इसटिवल में पार्टनर स्टेट कौन रहा था अब तो यह कंक्लूड हो चुका है जहारखन रहा था पार्टनर स्टेट ध्यान रखेंगे इन में से किस पंतराले की पहल लॉंच की गई थी अक्टूबर मन्त में इंडिया फॉर हुमिनिटी यह पहल थी मिनिस्ट्री ऑफ का सहयोग ले करके यह इंप्लिमेंट किया जाना था कुछ करीब 20 देशों में यह प्रोग्राम जहां पर कुछ दिव्यांग परसन है उनको अच्छा खासा यह जैपूर फुट लगवा दिया उनको जिससे वह अपना बागे के जीवन अच्छे जी सके जैपूर फुट के बारे में इनको नहीं पता है यह आपका आर्टिफिशल फुट होता है और काफी यह पॉप्लर सिस्टम है हमारे पूरे साउथ एशिया में यह कहां पर लगता है जैपूर में एक समीति इसको लगाती है अगर आप चाहें तो उसका नाम कॉमेंट करके बता सकते हैं विवनेसारिस अरजेंटीन्या में भारत की दरफ से समर यूथ ओलंपिक में पहला मेडल किसने जीता था यह मेडल जीता गया था जरेमी लाल रिन्नुगागा के दोरा जीता गया था पहला मेडल यूथ ओलंपिक्स का वर्ल्ड पोस्ट डे हम लोग कब बनाते हैं वर्ल्ड पोस्ट डे हम लोग बनाते हैं 9 अक्टूबर को भारत की तरफ से जो एशियन पैरा गेम सुवे थे वो जो पैरलल ही चल रहे थे यूथ अलम्पिक के उसमें पहला गोल्ड किसने दिलाए था जीता गयिता ता संदीप चौधरी के दोरा शसी तरूर की लेटेस्ट किताब का नाम क्या है आपको बताना है शसी तरूर की लेटेस्ट किताब है दे पैराइटॉक्सिकल प्रामіїजिस्ट प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोधी and his India दोरा रामी नेनी फाउंडेशन करके एक संस्था है इसके द्वारा Outstanding Person Award कि स्पोर्ट्स परसनल्टी को दिया गया है ये हैं पीवी सिंधु के कोच मिस्टर पुलेला गोपी चंद भारत ने इन में से किस ओर्णाजेशन का सपोर्ट ले करके दूसरे World Conference on Access to Medical Products का सम्मेलन का आयोजन किया था जो की Related है Sustainable Goal 2030 से ये सहोग लिया गया था WHO का ही, WHO का, World Health Organization का Summer Youth Olympic 2018 में भारत दफ से Gold किस्ते जीता था पहला, ये जीता गया था Manu Bhakar के द्वरा, Manu Bhakar Henley के Passport Index में भारत की ranking कितनी है, भारत की ranking है 81, 81 ranking है Henley Passport Index में, Henley Passport Index ये denote करता है कि किस passport के पास कितनी शमता है, यानि कि उस passport के ले करके आप कितने देशों का वीजा प्राप्त कर सकते हैं, तो सबसे ज़्यादा powerful passport है जापान का इन में से किस country के researchers ने शोध करता हुने पहली विश्व की सबसे पहली bio electronic medicine बनाने का काम किया थे, किस के researchers थे ये थे US के researchers, US के सोध करता थे जिन्होंने bio electronic medicine बनाने का दावा किया बारत के ने solicitor general of India कौन पॉइंट हुए थे, ये पॉइंट हुए थे, October में इनका नाम है तुशार महता, option number C, तुशार महता World Mental Health Day की धीम क्या थी, World Mental Health Day की धीम थी, Young People and Mental Health in Changing World इन में से किस ने एक mobile health app, mid watch जारी किया था, mid watch नाम का app जारी किया था, Indian Air Force ने ये ध्यान रखेगा इसमें, mid watch app में सारे वही सारे application से जो कि एक normal health app में आपको देखने को बिलते हैं, BMI वगेरा, general guidelines वगेरा, लेकिन काफी authentic है क्योंकि government का है, government की जिन्सी का है, Indian Air Forces का app है, mid watch दियान रखेगा इसको, International Girls Day 2018, या फिर International Day of Girls 2018, इसकी theme रही थी, with her, a skilled girl force, ये बनाते हैं, 11 October को, बारत के पहले 2G ethanol bio refinery को setup कि सराज में किया जाएगा, जहां पर ethanol को produce किया जा सकता है, rice straw से, यानि की rice बनाने में चावल के residue से बना सकते हैं, ethanol, कहां पर खुलेगा, ओडिशा म 2018 में Oxfam World Inequality Index आया था, इसमें क्या था, इसमें कुछ parameters के अदार पर Oxfam न ये पता लगाने का प्रयास किया था, कि कौन सा देश अपने यहां पर लोगों में समानता लाने में कितना प्रयास कर रहा है, तो इस रिसाप से ranking दी गई थी, समानता लाने में भारत का प्रयास क के द्वारा डेन्मार्क में, कहां पर डेन्मार्क में, डेन्मार्क को मिला था 1st rank, World Old Theatre Festival का सत्रमा एडीशन, ये कहां पर हुआ था, ये हुआ था, दिल्ली में, यूध उलम्पिक्स, बिवनेस आरेस, रजिंटीना में, 10 मीटर एर पिस्टल के डिस्प्लिन में, गोल्ड मेडल किसने जीता था, इस सौरप चौधरी ने एशियाड में भी गोल्ड निकाला था, 10 मीटर, इसी एर पिस्टल में, सौरप चाधरी कहां से आते हैं, यूपी स सिंग ने, इनमें से किस राजव में, वहां के कैदियों के लिए, एक स्मार्ट वीडियो कॉलिंग फैसिलिटी शुरू की गई थी, फीमेल प्रीजनर्स के लिए, जिससे वो अपने परिजनों से बात कर सके, कहां पर किया था, सुविधा महरास्ट्र में, इनमें से किस रा आधि बिद्स के लिए मिस ट्रांस क्वीन या फिर ट्रांसजेंडर क्वीन, ट्रांसजेंडर सुंद्री कौन बनी है, यह बनी है वीना सिंद्रे, लित इनमें से किस ब्यूजीशन को Special Lifetime Achievement Award बिला था Music Academy की द्वारा ये मिला था Viku Vinayakram को इन में से बहला फेकने वाले किस Parathlete को Asian Paragames में 2018 में जो हुए थे जकारता में इसमें इनको Silver मिला था F46 की केटगरी में इनका नाम है Sundar Singh Gujar इन में से किस IIT ने अभी कोलाइबरेशन किया है ता मिलनाडू E Governance Agency याने TNEGA के साथ जिससे Data Driven Governance को enhance किया सके यह किस ने किया है IIT मदरास ने जो वहां पर IIT अभी करेगा IIT मदरास ने Rise Creek नाम का एक Micro processor बनाया था यह High End Industry Based Micro processor था यह मई विमन्त में बनाया गया था Intel की साहे ताले करके यह ध्यान रखेंगे और प्रोजेक्ट इस शक्ति के तहथ बनाया गया था यह भी ध्यान रखेंगे इनमें से कौन से कंट्री अगला Youth Olympic host करेगा इस साल का कहां पर होगा व्यूनसारिस अरजेंटीना में 2022 में अगला होगा यह कहां पर होगा African country Senegal में इनमें से किस राज़वी सरकार ने एक नई scheme लांच करिया अपने वहां पर Blue Revolution Integrated Development and Management of Fisheries यह कहां पर शुरू की गई है मिगाले में इसरो ने इनमें से किस State के University के साथ एक समझाता किया है जिससे वहां पर 37 धवन Center for Space Science Setup किया जा सके यह किया है जम्मू University के साथ समझाता इसरो ने इसरो के Head है के Siwan Inland Water Authority of India IWAI ने लांच कराया भी रोल ऑन रोल आफ सर्विस असम में निमाती से किस दूइप के लिए यह किया गया है निमाती से मजूली के लिए मजूली हमारे रिवराइन आइलेंड है कि दुनिया का सबसे बड़ा रिवराइलेंड बाना जाता है और ये कईफी बार एक्जाम में पूछ जाता जी के फैक्ट के तौर पर कहां पर है ये ब्रंपुत रिवर पर बना हुआ एक रिवराइन आइलेंड है यानि नदी दुविप है अनपूर्णा देवी का निधन हो गया था जो कि हिंदुस्तानी म्यूजिशन थी और 21 घराने से आती है पूछ जाता है कभी-कभी ये आती है मैहार घराना से अक्टबर मंत में भारत का निर्वाचन हुआ था United Nations Human Rights Council के लिए UNHRC के लिए इसका हेटकॉर्टर कहां पर है UNHRC का हेटकॉर्टर है जिनेवा में ये कहां पर शुरू हुआ था ये हुआ था करनाटक में नीदियायोग ने इन में से किस और्गनेजेशन के साथ बड़े और्गनेजेशन के साथ AI Tools और Agriculture और Healthcare के सेक्टर में समझाता किया था Artificial Intelligence Tools को Implement किया सके Agriculture और Healthcare के सेक्टर में इसके लिए समझाता किया नीदियायोग ने Microsoft के साथ बारत का पहला India-Israel Innovation Center IIIC कहां पर शुरू हुआ, कहां पर खोला गया, यह खोला गया, बैंगलूरू में लेट अनुमोलू रामकृष्णन की आटोबाग्राफी लिखी कई किसी के दौरा बिल्डिंग अलीगेसी, यह किसी दे लिखी है, यह लिखी है, वी पट्टा भी राम नाम के ओथर ने इनमें से किस भारती राजनेड, FAO के, Food and Agricultural Organization के Future Policy Gold Award का, मतलब Future Policy Gold Award जीता था अपनी पॉलिसी के लिए, 100% Organic Farming के लिए, यह किसे जीता था सिक्किम ने, सिक्किम के पॉलिसी ने यहाँ पर जीता था, इंट्रीज कई सारी थी, लेकिन इसी ने जीता है, वर्ल्ड बैंक की Human Capital Index में इंडिया की रैंक किती रही है, इंडिया की रैंक रही है, 115, वर्ल्ड बैंक ने पहली बार अपना खुद से Human Capital Index जारी किया है, वैसे कई सारी संस्ताओं से पहली भी कराते रहते हैं, वर्ल्ड बैंक ने World Development Report प्रियार करने के अपने करम में ये अपना इंडेक्स जारी किया था, इसमें 115 स्थान दिया है भारत को, पहले स्थान पर रखा है सिंगापूर को, यानि कि वहां के Human Capital सबसे अच्छा है, सबसे अधिक है, और दूसरी बात ये कि भारत को स्री लंका स यूज किये गए हैं, उनमें कमी हैं, NSE ने की National Stock Exchange ने अभी हाली में किस राजी की सरकार के साथ समझाता किया है, इससे कि MSME का ग्रोथ किया जा सके, स्टेट में, इससे कि बात बात कि समझाता कि ये हैं, उत्तरा खंड ने, NSE, National Stock Exchange के साथ, World Egg Day की थीम क्या रही थी, इनमें से किस देश की टीम ने जीता था, सुल्तान जोहर कप जूनियर होकी का, तो सुल्तान जोहर कप सबसे पहली बात तो किसे समंदित है, होकी समंदित है, कब किसे जीता, ब्रिटेन की टीम ने, भारत की रैंक Global Hunger Index में कितनी है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की रैंक है, एक सो तीसरी, एक सो तीसरी, एक सो तीन, वन हेंडर थर्ड कुछ भी बोलने इसको, और पिछली बार रही थी समी, तो ये ध्यान रखी के अपडेटेड है, इनमें से किस भारती लोग कलाकार ने, 2018 का, हुकुआ का, आर्ट एंड कल्चर प्राइज जीता है, ये जीता है तीजान भाई ने, तीजान भाई ने, नोबल लिट्रेचर प्राइज के अगेंड्स जो एक प्राइज फाउंड किया गया है, न्यू अकैडमी प्राइज इन लिट्रेचर ये किसको बिला था पहला, ये मिला था मैरीस को भारत और किस अन्य देश ने अभी एक जॉइंट प्रोग्राम लॉंच करा था अफगानिस्तान के लिए जिससे वो अपने डिप्लोमेट्स को वहाँ पर ट्रेनिंग के लिए भेजेंगे तो भारत और चाइना के डिप्लोमेट्स जाने वाले थे अफगानिस्तान 2018 के शंगाई मास्टर्स टैनिस टूटरमेंट को किस्त जीता जीता नुवाग जोकोविच ने डिरेक्टर जनरल आफ काउंसिल आफ साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रिल रिसर्च यानि की CSIR के नए हेड कौन बने है ये बने हैं शेखर सी मांडे शेखर सी मांडे पहले ग्रीज साहनी थे अब हैं सेखर सी मांडे माराना प्रताब के उपर एक किताब लिखी गई है माराना प्रताब दा इन्विंसिबल वारियर ये किसकी किताब है रीमा हुजा की इंडिया इंटरनाशनल सिल्क फेर दोजर अठारा ये कहां पर हुआ था ये वह था दिल्ली में बारत में सोशल इंटर्प्रनेवर आफ दाइयर से किसको सम्मानित किया गया है सम्मानित किया गया है प्रेमा गोपालन को नैशनल कमिशन फ्रोटेक्शन आफ चाइल्ड राइट्स एंसी पिए सी आर की नई चेर परसन कौन बनी है या बने है यह बने है प्रियंक कानून गो यह किस पिडिस्ट्री के अंतर को काम करता है यह कमेंट करके बताएंगे हमको वैसे तो अंडर स्टूडी हो गया होगा अब किससे काम करते हैं फिर भी बताएंगे कमेंट करके 2019 IAAF World Relays कौन से कंट्री होस्ट करेगा यह करेगा जापान जापान अगला ओलंपिक भी होस्ट करने वाला है समर का और यह भी होस्ट करेगा ध्यान रखेगा इसमें अगला ओलंपिक टोकियो में प्रुस्तावित है और इसके मैं स्कॉर्ट भी आ चुके हैं मिराइतोवा बनेगा वेस्कॉर्ट टोकियो उलंपिक का पैर उलंपिक का कॉन से बनेगा शुमाइटी बारत की पहली स्पोर्ट उनिविश्टी कहां पर खोली गई है खोली गई मणिपूर में तो इस तरह की कॉश्चन्स आते हैं तो फूट बिजनिस और ऑनलाइन लर्णिंग प्लैटफॉर्म कहां पर खोला गया है वरंगल में 2018 में जो हौकी मेंस वर्ल्ड कप शुरू हो चुका है इसका ओफीशल मैस्कॉट कौन रहा है यह रहा है ओली यह ओली रिडले कच हुआ है ओली रिडले कच हुआ है तो कि ओडी शाव गयरें पाय जाता है गुजरात के कोस्ट पर भी तो यह है ओली Half the night is gone इस नाम से किताब जो है किसकी है जिसको दहिंदू प्राइस 2018 के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया है यह मिताब बाग्ची की किताब है option number D एक चीज़ यहां पर ध्यान रखना है दहिंदू प्राइस जो है literature का यह हमेशा पहली तारीक को दिया जाता है दहिंदू ग प्राइस किसने जीता है मैन बुकर का प्राइस किसने जीता है एना बर्नस ने एना बर्नस ने किसके लिए जीता है अपनी किताब मिल्क मैन के लिए मैन बुकर का इंटरनाशनल प्राइस आया था प्रेल भी वो किसने जीता था ओलगा टोकार्व जुक ने वो जीता था पर प्रुष्कार है, Man Booker International अलग है, Man Booker Prize अलग है, वो October पर दिया गया है, Anna Burns को, Association of Mutual Funds in India, AMFI, Organization के Chairperson कौन बने है, ये बने है, निमेश शाह, निमेश शाह, स्वस्त भारत यात्रा, National Campaign है, कि किस परिपर्स के लिए चलाई गई है, Food Safety या Safe Food को प्रमोट करने के लिए, World Food Day 2018, इसकी थीम क्या रही थी, इसकी थीम रही थी, Our Actions are Our Future, Barving Asia Europe Meeting, Summit 2018 में वोकि इसने पार्स पेट किया था, भारत की तरफ से गयत है, हमारे VP, Vice President, वेंकाईया, नायडू जी, फूल पती नाम का तेवहार, हमारे किस पड़ोसी देश्ट मनाया था, जो मनाता है नेपाल, World Truma Day हम लोग कब बनाते हैं, World Truma Day मनाते हैं, October 17 को, बार्वा Asia Europe Meeting जो हुआ था, SM 2018, इसकी थीम क्या रही थी, Global Partners for Global Challenges, 2018 का मैंड बुकर प्राइस को मिला हैं, बता चुके आपको एना बर्न्स को, उनकी नावल मिल्क मैंड के लिए, World Economic Forum का Global Competitiveness Index, GCI आगे था लेटिस्ट वाला, इसको आप ध्यान रखेंगे, अपसे, इंडिया की रैंक है 58 वी, 58 रैंक इंडिया की फर्स्ट पर कौन है, टॉप पर है, यूएस, और ये लिस्ट थी 140 कंट्रीज की, उसमें बहुत सारे परिमीटर से, लेकिन आप ओवरल रैंक की ध्यान रखेंगे, यह है 58 अगला क्वेश्चन है, मारा कि इनमें से किस कंट्री ने, किस G7 कंट्री ने प सबसे पहले सबसे बड़े unmanned transport drone को test किया, जिसका नाम इन्होंने FH98 रखा था, किस ने किया था चाइना ने, चाइना ये इसे हरतंगेस काम करने के लिए जाना जाता है, वर्ल्ड स्टूडेंट डे हम लोग कब बनाते हैं, वर्ल्ड स्टूडेंट डे बना जाता है, military exercise किया था, military exercise जापान के साथ हमने पहले कभी ने किया था, पहली बार हमने किया ऑक्टूबर में धर्म गारजियन के नाम से, किस नाम से धर्म गारजियन के नाम से, भारत के पहला सरकारी निकाय बन गया है, कौन, इंडियन railway, जिसने सबसे पहली बार एक chat enabled help desk service की शुरु यह नहीं, आप घर की बात से पूछें क्या चल रहा है, यह नहीं, आप उससे कोई query करेंगे तो उसमें auto generated कुछ feedbacks हैं, वो आपको भी लेंगे, इन में से किस social entrepreneur को अभी हाल में International Olympic Commission Sports and Active Society Development Grant Award से समानित किया गया, यह है सुहेल टंडन, यह सुहेल टंडन, प्रो स्पोर्ट ड समझाता किया है, जिससे वो लोग अपने technological चीजों को upgrade करके industry को बढ़ावावाद देंगे और manufacturing excellence को हासिल करेंगे, तो BSNL और Nokia, बढ़िया combination, शाही लीची किस राज में आपको मिलती हैं, जिनको अब आपको देखने को बिलेगा GI Tag, GI Tag बिला है शाही लीची को जो है बिहा पांचवा एडिशन, Women of Indian Origin Festival ये कहां पर हुआ, ये हुआ दिल्ली में, कई सारे festival, summits, conferences आपको दिल्ली में होते हुए देखने को मिलेंगे, लेकिन 100 times ऐसा नहीं होता है, लेकिन हर 100 में से 50 बार तो ऐसा होता ही है, अभी इस तरह question आपको ना आ रहा हो, तो attempt करने का प्रयास करना चाहिए, तो marks जाए गया, तो आपको भी लेका, अगर दिल्ली option में है, तो जरूर अटेम्ट करना चाहिए, ये कहने का मतलब है, इन में से किस cricket विशेशा गिने, Indian sports, conversations and reflections, इस नाम की किताब लिखी है, किसने लिखी है, विजेन बाला ने, संजे मांजरेकर की किताब सब्सक्राइटी, 2018 की शुरुवात में, imperfect, imperfect, इन में से किस organization ने अभी हाली में काफी affordable water disinfection system, उनीर को बनाया है, उनीर trademark के साथ, बनाया गया है CSIR के, Indian Institute of Toxicology Research के द्वारा, ये उनीर TM क्या है, उनीर एक आपका water disinfection system है, जो हमने आपको बता है, वायरिस, प्रोटोजोवा, ब एक इस तरह का water तेयार करेगा, जो international standards के हिसाब से शुद्ध होगा, WHO के standards के हिसाब से भी है, ये standards के हिसाब से pure water develop कर सकता है, उनीर और काफी affordable, मैं ऐसा नहीं कि, एक लीटर 40 रुपय का मिलना है, जैसे बिसले रिमेजती है, ये मिलेगा केवल 2 पैसे पर लीटर, तो CSIR ने इंस्ट्यूट ने डवलब किया है, तो option no.6 मसई है, बारत का पहला smoke free state कौन से बनने जा रहा है, ये बनेगा केरल, smoke free state का मतलब कि यहाँ पर no smoking से नहीं, यहाँ पर यह कहने का मतलब है कि यहाँ पर लगभग कोई भी अब खाना बनाने में लकडियों का कंडों का इस्तमा smoke state, 2018 हरदेनाथ award किसको बिला है, हरदेनाथ मंगेशकर award किसको बिला है, मौहमद जाहूर खयाम हाश्मी को, 2017 में मिल गया था जावेद अक्तर को और लगभग 4-5 competitive exams ने इस तरह questions पता नहीं क्यों पूछा था, तो 2018 वाला आप बदल गयें, ये ध्यान रखिये का, जावेद 2017 के थे, मौहमद जाहूर खयाम हाश्मी बन गये है, हरदेनाथ मंगेशकर प्राइस जीतने वाले, 2018 के परसन, हरदेनाथ मंगेशकर हमारे famous singer थे और इनी की आदमे award बिलता है, हमारे कौन से union minister को अभी हाल में कारनेट प्राइस आफ क्लीन मैन सेंटर आफ एनरजी पॉलिसी का मिला है, हैने क्लीन मैन सेंटर फॉर एनरजी पॉलिसी का कारनेट प्राइस मिला है, यह मिला है प्यूश गोयल को, आसियान देश अपनी पहली joint maritime exercise इनमें से किस देश के साथ करेंगे, यह करेंगे चाइना के साथ, बुटान में इनमें से कौन से राश्ट्री पार्टी यह वहाँ पर बनाएगी government, यह बना चुकी है, क्योंकि पुराना current affair है, डुक नयाम रूप शोकपा इस तरह की जो पार्टी का नाम है, यह वहाँ पर सरकार बनाएंगे, सीरिया क्रिसिस पर चार दिवसिये या फिर चार नेशन सम्मिट कौन करने जा रहा है, यह करेंगा टर्की, टर्की के अप्टल है अंकारा, काटी बीहु फेस्टिवल दोजर अठारा, यह कौन सा स्टेट पनाता है, यह मनाता है असम, Wildlife Photographer of the Year का रवार्ड किसको बिला है, यह बिला है, Marshall van Houston को, Wildlife Photographer of the Year का रवार्ड, Module wohl के लिए, यह हैं Archdeep Singh, इनमेंसे किस भारती बूल की परसनाल्टी को, विक्तित्व को मिला है, US Presidential Award Human Trafficking से रडाई करने के लिए यह मिला है मीनल पटेल डेविस को 4th Edition Global Partners Forum का यह कहां पर हुआ था यह हुआ था डेली में IRDA ने Insurance Regulatory Development Authority ने जो की Insurance Sector को पुरा गौर्ण करती है इसने यह study करने के लिए कि क्या हम claim को installments में दे सकते हैं पेंच के लिए एक पैनल के अगठन किया गए था इस पैनल के head कौन बना गय zij पैनल के इड बना गये थे श्री शुरेश माथुर सुरेश माथूर बना गये था इस panel ke head IRDAि के दौरा की देखते है हम लोग claim को installment में पे कर सकते है क्या और अगर आफ से उसे IRDA के हेड कौन है यह है सुभास चंद्र खुंटिया मिस्टर सुभास चंद्र खुंटिया विश्व शांती अहिंसा सम्मेलन 2018 यह कहां पर हुआ था यह हुआ था महराश्ट्र में यूस बेस्ड किस दलित राइटर को शक्ति भट फर्स्ट बुक प्राइज मिला है 2018 का यह मिला है सुजाता गिड्ला को सुजाता गिड्ला 87 आई ए ए फ्यूजन एनर्जी कॉन्फरेंस 2018 यह कहां पर हुआ यह हुआ गांधी नगर गुजरात में हैं पर्लिमेंट्री स्टेंडिंग कमीटी ओन लेबर जो इसमाइन कर रहे हैं जो आँच कर रहे हैं कि इंप्लोईज प्रोविदेंट फंड ओर्गनेजेशन कैसे काम करता है इसके एड कौन है इसके हैड है किरीट सुमयया किरीट सुमयया इन में से कौन सा पब्लिक सेक्टर का बैंक, पहला बैंक बन गया है जो अपने क्लाइंट्स के लिए comprehensive wealth business services ले कर गया है, यह है SBI, State Bank of India SBI ने August में एक विशेश तरह की payment service शुरू की थी customers के लिए Mopad, Mopad का मतला है multi option payment acceptance device यानि कि एक ही हम लोग device के माध्यम से पे कर सकेंगे, अपने रूपे कार्ड से भी, अपने debit card से, अपने credit card से, अपने किसी भी mobile wallet से, तो multi option payment acceptance device किसने चलाई थी SBI ने इन में से poly oxyme क्या है जो डवलप किया गया था हमारे भारती शोद करताओं की दौरा और काफी news बे रहा था यह है एक skin gel भारत की पहली domestic cruise कौन सी है, यह है अंगरिया अंगरिया brand finance के nation brand report 2018 में इंडिया किस स्थान पर आता है valuable nation brand list में, यानि कि ऐसा country जिसके पास बहुत सारे valuable brands है आता है नवे number पर इन में से किसे 19 में लाल बादुर शास्त्री national award for excellence in public administration का award मिला है यह मिला है हमारे यह supreme court में जज़ हैं इस समय फाली एस नरीमन जो अभी सब्री माला के verdicts आये हैं जो अभी 490 IPC पर verdicts आये हैं आधार पर आये हैं उन सभी की मेंच में 5 मेंच में से एक मेंबर थे फाली एस नरीमन Green Climate Fund GCF जो की Indian Coastal Communities को अभी दान कर चुके हैं या फिर अप्रूव कर चुके हैं उनको help के तौर पर 83 million USD यह किस UN organization के द्वारा सपोर्ट किया गया है यह UNDP के द्वारा सपोर्टेड है United Nations Development Program के द्वारा National Police Commemoration Day हम लोग कब बनाते हैं पुलिस परती दिवस मनाते हैं 21 October को 2018 की विजय हजारी ट्रॉफी किसने जीती है विजय हजारी ट्रॉफी पहले तो किस स्पोर्ट डिस्सिप्लिन से रिलेटेड है यह क्रिकेट से समंदित है किसने जीती इस बाल मुंबई ने जापान के बैलाजिस्ट ओसामू शीमुवारा का निधन हो गया है 2008 वरश्मेन को नोबल प्राइज विला था केमेस्ट्री में किसकी डिस्कवरी के लिए ग्रीन फ्लोरेसेंट प्रोटीन के लिए इन में से किस कंट्री ने आधिकारिक तौर पर खोल दिया है वर्ल्ड का सबसे लंबा सी क्रॉसिंग ब्रिज किस दे खोला है हमने कहब अजीब गरीब काम क यह भनें पॉल बीया कैमरून एक कंट्री है वेस्टर न एफरीका में इसोन कि आयंकम के अलब होती है ती याउंडे क्या क्या इस किस ने जीता है यह जीता है नरेंद्र मोधी जी ने, इनको मोधिनॉमिक्स वगेरा इनके जो भी टर्म सैंस के लिए मिला है, सिवल पीज प्राइज, एक एकजिबिशन हुआ था, कहां पर दोबई में, कहां पर हुआ था दोबई में, इसका नाम क्या है वेटेक्स, यानि कि वाटर इनरजी टेकनलोजी एन इनवार्मेंटर एकजिबिशन, वेटेक्स, इनमें से किन है, मिस डीफ एश्या दोजर अठा द्वारा का पुरुस्कार मिला है या डीफेशिय दोजेर था कौं बनी है टेटल झीता है निष्था टूडेजा ने निष्था दुडेजा इन में से कि मैं पुरुस्क्रत vient की आ था वल्ड के या नाइडू जी ने इनका अवार्ड प्रेजेंट किया था इन में से किस भारती और्गनाइजेशन को UN के द्वारा दे जाने वाला UN Award for Excellence in Promoting Investment in Sustainable Development का अवार्ड बिला है कुल बिला करके ऐसे समझो इसको promoting investment यानि investment को promote करने वाला जो और्गनाइजेशन है भारत में है Invest India Invest India के CEO को अवार्ड प्रेजेंट किया गया था Global Investment Forum जो हुआ था जिन्वा में वहाँ पर Invest India के CEO कौन है यह है आपके दीपक बागला Invest India वैसे है क्या एक non-profit venture है ध्यान रखेगा Non-profit venture है किसका Department of Industrial Policy and Promotion का जो की है कहाँ पर जो की किसके अंतरगत है किस Ministry के अंतरगत Ministry of Commerce and Industries के अंतरगत तो ध्यान रखना फिर से non-profit आपका venture है किसके अंतरगत है Department of Industrial Policy and Promotion जो की है Ministry of Commerce and Industries के अंतरगत जिसके इस समय है डिया राजमंत्री है श्री श्रुष प्रभू International Conference on Status and Protection of Coral Reef Was held in which Union Territory of India किस Union Territory में यह conference हुई थी Status and Protection of Coral Reefs यह थी लक्ष्वदीप में दुजबा 3 यह exercise किन दो देशों ने शुरू की है यह रश्य और पाकिस्तान करते हैं exercise ड्रस्बा 3rd International Dance Festival उद्भव उत्सव का पंदरवा संस्करण कहां पर हुआ था यह वह था MP के ग्वालियर में भारत की पहली engine-less train कौन सी है engine-less train का नाम है train 18 इस particular train को make in India कारेकरम के तहर डवलप किया गया है यह semi high speed की train है जो करीब 180 km per hour speed से track पर जा सकती है एक group of ministers का गटन किया गया है जो की ज़्यादा ज़्यादा legal और institutional frameworks को मजबूती देने के बारे में विचार करें sexual harassment जो होती है workplace पे molestations वगएर विमन का इसको रोकने के लिए तो इस group of ministers के head कौन है यह है राजनात सिंग impactful policy research in social sciences तो इस scheme की implementing agency कौन है इसको implement कर रहा है ICSSR ICSSR क्या क्या है मतलब Indian Council of या फिर फोर social science research global agriculture leadership summit 2018 11 संस्करन कहां पर हुआ था एक पर फिर से न्यू जेली में एक high level steering committee का गठन किया गया है जो कि review करेंगे समिक्षा करेंगे National Indicator Framework NIF Sustainable Development Goals के लिए तो इस high level steering committee को head कौन करेंगे यह करेंगे Chief Statistician of India जो है हमारे वो है आपके Mr. Praveen Shrivastow Women of India National Organic Festival 2018 का 5th edition कहां पर हुआ था एक पर फिर से दिल्ली में कौन से कंट्री होस्ट कर रहा है International R. Maha Sammelan IAMS 2018 होस्ट कर रहा है इंडिया ने Spark program के लिए यानि की Scheme for Promotion of Academic and Research Collaboration program इसके लिए Coordinating Institute कौन है National Coordinating Institute IIT खड़कपुर उन्नत भारत अभियान 2.0 के लिए Coordinating Institute कौन है वो है IIT डेली 2016 Tegaur Award for Cultural Harmony यह किसको मिला है यह मिला है राम वन्जी सुतार को इंडिया ने अपने किस पड़ोसी के साथ अभी साइन किये हैं कुछ समझोते जिससे Inland और Coastal Waterways Connectivity को इंप्रूव किया जा सके यह किया है बंगलदेश के साथ बंगलदेश के साथ हम लोग यह दभ्यास करते हैं संप्रीती के नाम से पहला JCB Prize for Literature यह किसको मिला है किस ओथर को यह मिला है बिनियामीन को बिनियामीन इनमें से किस भारती जनरलिस्ट को या फिर पत्रकार को शिकोफरीनिया रिसर्च फांडेशन मीडिया फोर मेंटल हेल्थ रिपोर्टिंग अवार्ड में इंगलिश के टेगरी में इंगलिश रिपोर्टर के टेगरी में अवार्ड बिला है यह मिला है योती शिलार को इन में से किस country ने top किया है सबी देशों की list में सबसे अच्छी travel destination के रूप में 2019 के लिए lonely planet best in travel 2019 के नुसार यह है श्री लंका lonely planet की best in Asia destinations का और भी एक और आया था उसमें आप जानते हैं कि fourth award किसको बिला था western ghats को best places to visit में fourth category में award बिला था western ghats को और यह countries की list है तो countries की list में किसको मिला है श्री लंका को 2018 vigilance awareness week की theme क्या है की theme है eradicate corruption build a new India इन में से किस राज की सरकार ने तै कि वो glyphosate formulations को ban करेंगे अपने वहाँ पर यह किया है पंजाब ने इस एक इस बारती प्लेयर ने world billiards championship title जीता था leads में जो की है UK में world billiards championship title किसे जीता शौरफ कोठारी ने शौरफ कोठारी enforcement direct rate यानि की प्रवर्तन निदेशाल है यह किसके अंतरगत काम करता ही काम करता है वित्वंत्राले के अंतरगत यहने की ministry of finance के अंतरगत enforcement direct rate अंडर 21 Belgium Open में किस विमेन इंडियन विमेन टैनिस प्लेयर ने जीता था सिल्वर यह जीता है वारत में निमलिकित में से किस देश के साथ 75 USD billion currency swap agreement sign किया है यह किया है जापान के साथ इन में से किस northeastern state यानि की उत्तरपूरवी राज ने British council के साथ समझाता किया है cultural और educational collaboration के लिए यानि कि सांस्कृतिक और सेक्षिडिक collaboration यहाँ पर समझाता किया है British council के साथ किस northeastern states ने और नाचल प्रदेश ने इन में से किस राजी ने 2018 में सांगाई festival बनाया था अपने राजी में टूरिजम यानि परिटन को प्रमोट करने के लिए यह मनाया था मनिपूर ने मनिपूर प्रोफेसर काजी अब 270 का निधन हो गया था यह नोटेट उर्दू राइटर थे यह आते थे कि स्टेट से यह थे उत्तर प्रदेश के ब्राजील में 2018 में presidential election राश्टपरती चुनाव किसने जीता है यह जीता है जायर बोल सुनारू ने जायर बोल सुनारू ने इसी प्रकार से एरलेंड के कौन बने है प्रेसिडेंट के बने है माइकल डी हिकिन्स एरलेंड की कैपिटल क्या है एरलेंड की कैपिटल है बिलफॉस्ट इन चारों में से किस नोबल प्राइज विजेता को हावर्ड युन सत्यारिख के साथ सभ्सेय। तो यह आप ध्यान रखेंगे इसमें, कहला सत्यारिखी बच्पन मचाव अंदुलन से सम्वन्दित हैं, इनको भी एक अवार्ड बिला था इसको गहते हैं हम लोग संतोगबा हुमिनेटेरियन पुरुषकार संतोगबा हुमिनेटेरियन प्राइज इनको मिला था ये भी जॉएंटली दिया गया था इनको मिला था और मिला था हमारे पूर्व इसरोहेड को A.S. किरन कुमार को तो ये आप याद रखेंगे सारी चीज़ है पुरुषकारुस रिलेटेड यश्वन्त देव का निदनों गया था वो वेटरेन परस्नालिटी इन में से किस किस फिल्ड से रिलेटेड थे ये समंदित थे म्यूजिक से यानि की संगीत से बंबे हाई कोट के नय चीफ जस्टिस कौन बने है ये बने है नरेश हरिचंद्र पाटिल विश्व का सबसे बड़ा एरपोर्ट हवायड़ा अंडर वन रूफ ये कहां पर ओफिशली आधिकारिक रूप से खोल दिया गया है ये खोला गया है इस्तानबुल में बारत की पहली जस्टिस सिटी किसे बनाए जाएगा ये आंधर प्रदेश की कैपिटल अमरावती को बनाए जाएगा अप्शन नमबर ए आप उनको ये कमेंट करके बताए कि भारत में पहला ब्लॉक्चेन जिला कौन सा होगा पता है कमेंट करके कहां पर बनेगा किस राजी में अट लिस्ट है आपको पता होना चाहिए इन में से किस इंडियन और्गनाजेशन के साइंटिस्ट ने डवलप किये थे लेस पॉल्यूटिंग पटाखे दिवाली से पहले स्वास सफल और स्टार यह डवलप किये थे CSIR ने, CSIR के नेश्टल इंवार्मेंटल इंजिनरिंग रिसर्च इंस्ट्टूट इसमें क्या होता है कि बहुत ही कम एमिशन 35-40 परसेंट कम एमिशन यहां पर सेलफर का KNO3 जो मेजर कंपोनेंट होता है पटाके के इसमें नहीं होगे और साउंड भी इनके बराबर ही होगी और यह 15-20 परसेंट सस्ते भी बताया गये थे अग्लमारान की वी कर नए तन्हें देखा था इनको भुटते हुए दिवाली में इनमें सेक्स मंत्राले ने गांधियन थौट और सुख्षता सीमिनार और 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 यंए था वरदा डिस्टीक्ट में महरास्ट में किया था मिनिस्ट्री ऑफ ड्रिंकिंग वोडर अन्ञ शे अच्छे तो कर रहा है मिनिस्ट्री आफ हाउजिंग एंड अर्बन अफेर्स फैनेशल स्टैबिल्टी और डवलोप्मेंट काउंसिल FSDC के चेर परसन कौन होंगे ये फिनेंस मिनिस्टर होंगे केलर राज की सरकार अपने यहां पर सबसे उच्छ साहितिक पृरुसकार देती है उसका नाम होता है एजु थाचन पृरुसकारम एजु थाचन पृरुसकारम में अवार्ड इस साल किस्को बिला है ये मिला है M.Mukundam को पिछली बार के सचीदानन्द को मिला था तो आपकी बार मिला है के मुकंदम को मुकंदम को इनका नाम ध्यान रखेंगे इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस IITBP के डिरेक्टर जनरल DG कौन बनाए गए हैं ये बनाए गए हैं SS देशवाल किस भारती क्रिकेटर को Hall of Fame ICC Cricket के Hall of Fame में सामिल किया गया है इस साल इस सामिल किया गया है राहूल द्रविड को राहूल द्रविड सामिल किये गया है इंडियाक तरफ से और भी बाकी हैं उस्टिलियाक तरफ से रिकी पॉंटिंग को इस बार सामिल किया गया है अभी तक खाली पांच भारती ऐसें जिनको Hall of Fame ICC में सामिल किया गया है पांच में है राहूल रविड इनमें से किस राज की सरकार ने सावरा जल निधी स्कीम शुरू की थी फार्मर्स के लिए यही है ओडिशा ने इनमें राज के फार्मर्स को फाइदा पहुचाए जाएगा जिनमें फार्मर्स के पास एटलीस्ट आधा एकर अगर उनके पास खुद का लैंड है और प्रॉपर फार्मर आइडेंटिक कार्ड है तो उनको सोलर पंप करीदने में सबसेडि मिलेगी 90% तक की सरकार की तरफ से राजिसरकार की तरफ से वर्ल्ड बैंक के इज ओफ डूइंग बिजनिस इंडेक्स में इंडिया की रैंक रही है सबसेटर्वी पिछली बार रही थी सब्वी काफी काफी इंप्रूफ किया है भारत में खुद को यह सिग्रिफ है काइंड बात है आप ध्यान रखेंगे सबस्तर भी रैक रही है इस आउट डूइंग इंडेक्स डूइंग बिसनिस इंडेक्स 2018 में भारत की वल्ड बैंक इसको जारी करता है फर्स्ट रैंक इसको भी ली है बताएंगे कोमेंट करके कोई कर सकते हैं कोमेंट आप एशियन स्नूखर टूर इवेंट जीतने वाले पहले भारती बने हैं हमारे पंकड आडवाणी पंकड आडवाणी सोवरिन ब्लू बॉंड जारी करने वाला पहला देश कौन से बना है यह बना है सीशेल्स से साथ हम लोगे की उद्दभ्यास करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं लमाईतिये लमाईतिये का क्या मतलब होता है क्रियोरिस सीशेल्स की लेंग्वेज में लमा सदी की सो बेस्ट फॉरें लेंगविज की फिल्मों में बीबीसी के नुसार भारती फिल्म एकमात रहे पाथेर पांचाली विश्व की सबसे उंची स्टैचू स्टैचू अफ यूनिटी सर्दार पटेल जी की पृतिमा इसका डिजाइन किसने तयार किया है यह तयार किया ग और अप्शन नमबर डी में गलोनास किसका है यह है रशिया का तो यह आप याद रखेंगे इंडिया ने ओफिशली साइन कि एक पैक्ट साढ़े नौसो मिलियन उएसडी का किस कंट्री के साथ खरीदने के लिए दो अपक्रेड़िट क्रिवाक थर्ड क्लास के स्टिल्थ फ्रिगेट्स किसके साथ किया कॉंट्रेक्ट रश्या के साथ मेंस हौकी वल्ड कप जो भुवनेश्वर्क में चल रहा है ओडिशा में इसका ओफिशल पार्टनर कौन बना था ये बना था टाटा स्टील इंडो जापान जॉइंट मिलिटरी एससाइस धर्म गार्जिन कहां पर हुआ था ये वह था मिजोरम में वर्ल्ड कॉर्प्रेट गेम्स डबलू सीजी 2019 का 23 एडिशन कहां पर होगा ये होगा कतर में कतर में ये आपका अगला फीफा भी होना है जार सुकुड़ा एरपोर्ट ओडिशा का जो था उसका नाम अदल करके क्या रख दिया गया है उसका नाम रख दिया गया है सुरेंद साई इंटरनेशनल एरपोर्ट तो आप्शन नमर बीस में साई है रबी आई ने बैंक्स को लाव कर दिया है कि वो PCE प्रोवाइड कर सकते हैं NBFC बॉंड्स पर PCE क्या है PCE है पार्शल क्रेडिट इन्हेंस्मेंट और NBFC क्या है NBFC का मतलब है नॉन बैंकिंग फिनेंशल कंपनी United Nations का World City Day जो मनाया गया था इसकी थीम क्या थी थीम थी Building Sustainable and Resilient Cities भारत और USA का पहला संयुक्त रूप से Intellectual Property का डायलॉग कहां पर हुआ था यह वो था न्यू डेली में Women's World Boxing Championship WWBC की Brand Ambassador कौन बनाई गई है यह बनाई गई है Maricom Maricom कई जगहों की Brand Ambassador है जैसे BSNAL की Brand Ambassador है Maricom Brand Ambassador है Trifed की पंचतंत्र केलेक्शन को इन्हेंने स्पांसर किया था और अब यह बन गई है इसकी Cherry Blossom Festival कहां पर मनाया गया था इनमें सकी स्राज्यों में मनाया गया था शिलॉंग में मिघाले शिलॉंग में मनाया गया था Cherry Blossom Festival Ola Mobility Institute के Ease of Moving Index 2018 में Public Transport में कि सिटी ने टॉप किया है यह टॉप किया है कुलकाता ने Rome Film Festival में इंडिया की एक मातर इंटरी कौन सी थी यह थी मारे प्यारे प्राइम मिनिस्टर National Seminar Entrepreneurship और Business Development अयुरुबेद में कहां पर हुआ था अयुरुबेद में Entrepreneurship और Business Development का सेमिनार कहां पर हुआ था दिल्ली में RBI ने प्रासेस शुरू कर दी है जिससे और वो PCR सेट अप कर सके जिससे बॉर्वर्स की डिटेल्स कैप्चर की जा सके और NPA को रोका जा सके डिफॉल्टर्स को कम किया जा सके तो PCR का क्या मतलब है? PCR का मतलब है Public Credit Registry बारती रेल के CRIS ने इनकी Center for Railway Information System ने एक डवलोग किया है Unreserved Mobile Ticketing Facility UTSN Mobile App तो UTSN Mobile Apps का मतलब है जनरल की टिकेट आप ओनलाइन इखरीद सकते हैं बिना काउंटर पर जाए आप उसको रख सकते हैं और दिखा सकते हैं कलेक्टर को तो ये CRIS कहां पर है? ये है डेली में CRIS का क्या मतलब बताया? हमने आपको Center for Railway Information Systems WHO की Global Conference Air Pollution और Health को लेकर के कहां पर हुई थी? ये हुई थी जैनेवा में Little India Gate अभी न्यूज में था ये कहां पर घाटन किया गया था? कहां पर खोला लगाया गया था? क्या चीज है ये? Little India Gate लगाया गया था मिदान सिटी में ये Northern Indonesia की सिटी है और यहां पर साथ जार लोग एखटे हुए थे Little India Gate बना करके और यही रिकर्णाइस करने के लिए था कि क्या योगदान राय मिदान सिटी के development में इंडियन्स का World Tsunami Awareness Day कब बनाए जाता है? बनाए जाता है 5 November को भारत का पहला asymmetrical cable state bridge जिसको signature bridge बोल ले है इसका उधगाटन कहां पर हुआ है? यह हुआ है डेली में केंदर सिकार ने इन में से किस राज की पुलिस force को CCTNS के तहत अच्छी services के लिए good practices awards से नवाजा है कौन से पुलिस समानित की गई सबसे पहले पर तो यह समानित की गई है असम की पुलिस CCTNS का मतलब है Crime and Criminal Tracking and Network Systems तो इस project के तहत यह governance को प्रमोट करने के लिए अच्छी services डिलिवर करने के लिए citizen centric services अपने राज की लोगों को डिलिवर करने के लिए मिला है सम की पुलिस को यह award राजा राम मुहन रॉय अवार्ड से इन में से किस journalist को समानित किया गया है समानित किये गया है एन राम एन राम यह दा हिंदू गुरुप से संबन देते हैं ध्यान रखेंगे वो कौन सी पहली company बन गई यह भारत की जिसने letter of credit LC payment रिसीव किया है blockchain की माध्यम से रिसीव किया है Reliance Industries ने वारत सरकार ने अभी एक operationalization strategy शुरू की है कि जो operation green है operation green जो norms करा गया था budget में इसको implement कैसे करेंगे तो हमको बताना है operation green इनमें से किस crop से समंदित है tomato onion potatoes समंदित है ठीक है इनके दाम जनरली बढ़ जाते हैं कभी कभी बहुत जादा उपर तक जल जाते है 100 रुपए 300 रुपए कि लो तक तो ऐसे दाम ना बढ़ें इसको control करने के लिए है mission green भारत की तरफ से इरान के नए र masters में जीता है Karen K SN quionate The Fire burns Blue History of women's Cricket in India करुनिया के शौज की खिया कीृए स्पोर्ट्स जनिल्लिस्टें की किताब है The Fire Burns Blue History of women's cricket in India main title इध्यान रखेंगे अपाइर ब्रू यह विमन cricket के लिए लिए लिखी गई है इनमें से किस सेको बिला था, यह मिला था, अनुपम खेर को, श्री अनुपम खेर को, सुप्रीम कोट ने इन में से किस राज के लिए एक सेपरेट हाई कोट के लिए मंजूरी दे दी थी सेपरेट हाई कोट खुलेगा आंध प्रदेश में इंटरनाशनल बॉक्सिंग एसोशियेशन के नए प्रेसिडेंट कौन बनाए गए हैं बने कफूर राखिमो किस राजी की सरकार ने अभी मंजूरी दे दी है टेकनलोजी ट्रिवन और सेटीजन फ्रेंडली मोबस सर्विस की मोबस सर्विस और मोबस मोबाइल एप यह शुरू किया गया है ओडिशा में इसमें एप नहीं है एक्शुली में यह बसस है कुछ सोफिस्टिकेटड बसस से जिसमें जीपियस सिस्टम मगरे लगे हुए है और यह बेसिकली विमेन सेफटी के लिए लॉंच किया है ओडिशा ने अभी फिलहाल सौच लेंगे और बाद में इनकी संख्या बढ़ा ही ज किया है इससे की फार्मिंग व्याइबल बना जा सके आंध्र प्रदेश को यह किया है वर्ल्ड बैंक ने वर्ल्ड बैंक से लोन लिया है आंध्र प्रदेश ने 172 मिलियन उवेस्टी का भारत को इंटरनाशनल टेली कुम्म्निकेशन्स यूनियन आईट्यू काउंसिल में एक मेंबर के तौर पर चुना गया है निर्वाचित किया गया बैसिकली तो इसमें कब तक रहेगा भारत मेंबर 2019 से 2022 तक लोगसभा की सेकरेट्री जनरल इनमें से कौन अपॉइंट करी गई है यह बनी है स्टनेह लता श्रिवास्तो एशिया सौटगन चेंपिनशिप में म एंस स्कीट डेसिब्लिन में गोल्ड किसने जीता है यह बताना है आपको यह किसने जीता है अंगद वीर सिंग बाजवा ने वर्ल्ड बुद्धिस्ट फोरम का फिफ्ट एडिशन पांचवा संस्क्रण इनमें से किस सिटी में हुआ था किस कंट्री में हुआ था स्वरी य इनमें से किस देश में होगी यह होनी है इंडिया में ही इनमें से किस न्यूस एजनसी ने अभी हाल ही में वर्ल्ड के पहले AI निउस एंकर की शुरुआत करी है यानि कि यह निउस रीड करेगा आर्टिफिशल इंटेलिजन्स बेज़ड रोबोट टाइप का निउस एंकर है यह निउस रीड करेगा जिस निउस एजनसी ने इसको बढ़ाया है उसका नाम सीनुआ है और यह कहां की है यह चाइना की है हमने बताया आपको चाइना यह से हैरतंगेस काम करने के लिए जाना जाता है Most of the cases बेज तरह काइनसर चाइना ही होता है Competition Commission of India भारतिय प्रतिसपरधा आयोग के नए चेयर परसन कौन अपॉइंट करे गए है यह बने है अशोक कुमार गुपता अशोक कुमार गुपता मुआरे NGT के चेयर परसन कौन है वो है जस्टिस आदर्ष कुमार गोयल इनमें से किस बारति व्यक्तित्त को अभी फ्रांस का जो हाइस्ट सिविलियन ओनर होता है Knight of the Legion of Honor जो आपको यादो जनवरी में मिला था स्वामित्र चटरट जी को इसी तरह का वार्ड बिला है जवाहर लाल सारीन को जवाहर लाल सारीन को बिला है Knight of the Legion of Honor और फ्रांस का यह हाइस्ट सिविलियन ओनर होता है National Cancer Awareness Day हम लोग कब बनाते हैं यह बनाते हैं 7th November को इन में से किस Indian Institute of Technology ने अभी एक Portable Solar Powered Cold Storage Device डवलप की है जिसमें 500 kg तक की Capacity है 500 kg तक का समान डाला जा सकता है डवलप किया है IIT मदरास ने 2018 Fuso China Open Badminton Tournament किसन जीता है यह जीता है Kento मेमोटा ने इन में से किस भारती रेसलर ने अभी नमबर वन रैंकिंग तक अचीव की है 65 kg वर्क केटेग्री में जीती है बजरंग पुनिया ने बजरंग पुनिया ने हमको सबसे पहला हमको medal लिल लाया था इस याड़ में M777 Howitzers यह अभी recently introduced करे गए हैं इंडियन आर्मी में और यह हमने किस कंट्री से मगवाए हैं यह हमने मगवाए हैं यह यूएस से आपको अगर यादो Apache helicopters हमने मगाए थे Apache Attack helicopters वो भी हमने किस से करीदे थे यूएस से ही अनन्त कुमार का निधन हो गया था वो अभी हाल में कौन से चार्ज लिये हुबे थे वो लिये हुबे थे Ministry of Parliamentary Affairs का चार्ज किस भारती माउंटेनियर को अभी हाल में एक मानद डॉक्टरेट प्रदान किया है prestigious university of Strathlide ने कि दिया गया है अरुनिमा सिनहा को आप जानते हैं इनको ये एमपुटी थी जिनोंने माउंट एवरेस पर चढ़ाई की थी भारत की तरफ से World Science Day for Peace and Development की थीम क्या रही थी थीम रही थी Science a Human Right International Conference on Yoga for Public Health इसका योजन कहां पर हुआ यह वह था पंजिम गोवा में जस्ने विरासते उर्दू फेस्टिवल यह कहां पर मनाया गया था मनाया गया था डेली में 33 वी आसियान सम्मिट जो भी है इसकी धीम रही थी Resilient and Innovative आसियान पुरे विश्व का पहला कंट्री ऐसा कौन से बना है जिसने कोरल रीफ को नुकसान पहुँचा रही टॉक्सिक संस्क्रीन को बैन करने का फैसला किया है अभी बैन लागू नहीं हुआ है बैन लागू होगा 2020 से ऐसा करने वाला देश बना है पलाव पलाव नाम का कंट्री ऐसा कंट्री बना है पूरे विश्व का पहला जिसने कोरल रीफ को नुकसान पहुँचा रहे संस्क्रीन को बैन किया है क्योंकि उसमें कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो डिरेक्टली नुक्षान पहुँचा सकते हैं कोरल रीफ की एक्जिस्टेंस को इन में से किस भारती पत्रकार को लेंडन प्रेस फ्रीडम अवर्ड मिला है साहस के लिए यह मिला है स्वाती चतुर अर्वेदी को नैशनल ब्यूरो आफ एकनॉमिक रिसर्च की रिपोर्ट के नवसार भारत का सबसे कंजेस्टेड सेटी कौन सा है सबसे कंजेस्टेड सेटी हैं की रिपोर्ट के नवसार बेंगलुरू नोट्स ओफ एड्रीम दा ऑथराज्ट बायोग्राफिय और एहार र आज मिन्हमेंदीशियन्स प्रोग्राम भारत के क्स रिश्टोरेशन प्रोजेट और रपकी रिक डूट को हाल में अवओर्ट किक गया ते ऌरने को कि जोरा एश्या पैसफिक डोर्ड कंजर्वेश्ड इन वार्ड बिला है कि रिपकी रिपकों मिन्हार एश्या पैस्फिक इसके लिए Cultural Heritage Conservation के लिए तो यह आपका यार रखना है इसमें भारत ने अपनी पहली नेवल एक्सराइज बाइलेटरल समुद्र शक्ति किसके साथ करना शुरू किया है कि किया है इंडोनेशिया के साथ इंडोनेशिया के साथ अभी हमने बहुत सारी एक्सराइज की है लेकिन वो मल्टी लेटर एक्सराइज थी लेकिन बाइलेटरल एक्सराइज भारत पहली बार कर चुका है समुद्र शक्ति के नाम से इंडोनेशिया के साथ मैरे टाइम एक्सराइज ट्विटर के द्वारा इन में से कौन सा हैस्टाइग इनिशियेटिव शुरू किया है जिसे ज स्टैन ली का निधन हो गया था जिन्होंने कुछ करेक्टर्स लिखे थे सुपर मैन वगारा स्पाइडर मैन वगारा और काफी फेमस सी रहे थे यह कहां के थे यूनाटेट स्टेट यूएस के माउंट गिलुवे से चड़ाई करने वाले हमारे भारती माउंटेनिर कौन है माउंट गिलिवे क्या है यह पापुव और नियुगिनि का दूसरा सबसे उचा माउंटेन है या फिर बोल सकते हैं यह वोलकैनिक माउंटेन है एक्चुली में सब तिरूप सिधान्त वोलकैनिक सम्मिट पर है वोलकैनिक सम्मिट एक्सपिडीशन जिसको लोग बोलते हैं वोलकैनिक सम्मिट एक्सपिडीशन ऐसा है कि इनको चड़ाई करना है जितने भी हमारे साथ महादविप हैं उनकी सबसे उंची वोलकानिक चोटियों पर तो ये पांच भी थी ये पैपुआ में और अभी दो और बाकी इनके एकपिडीशन देते हैं कब तक कर पाते हैं माउंट दमावंद में इन्होंने चड़ाई की थी अगर आपको यादो सेप्टेंबर में जो की एशिया का सबसे बड़ा वोलकानिक माउंटेन माना जाता है अब लोग बता सकते हैं माउंट दमावंद कहां पर है किस कंट्री में है पर प्रॉपरली बताईए कोमेंट करके किसी में से किसी को मालूम है तो आशियान एकोनोमिक कम्यूनिटी एईसी काउंसिल मीटिंग इनमें से किस कंट्री में होई थी यह हूई थी सिंगापूर में अबुदाभी नेश्टल ओयल कमपनी ने अभी हाल ही में अभी हाल ही में कहां पर बनने वाले भारत के strategic crude oil storage facility के लिए समझे ज़ूँता किया है इसमें क्या है कि यह नाम की जगह कुलו करने हैं भारत का स्ट्राइग का ऐसमें क्या होता है हुव। इसमें क्या होता है कि हम लोग ऑईल करके रखते हैं इसमें क्लिमीटे के लिए मान लो आइल नहीं मिलता है भारत को कहीं से भी export में तो कुछ दिन के लिए आइल चल सके अभी मानते हैं जितने भी storage system इंडिया के पास साथ दिन तक हम बिना किसी दूसरे देश की सायता लिए आइल चला सकते हैं अपना इतना हमने store कर लिया है तो पादुर में यहां पर एक और ऐसा हम लोग storage system storage facility खोलना चाहते हैं और उसे help लेंगे हम लोग अबुधाबी नेस्टल oil company की इंडिया international trade fair में भारत का साज़ेदार देश यानि partner country कौन सा है यह है अफगानिस्तान भारत का पहला multimodal terminal इनमें से किस नदी पर बनाया गया है इसका उधगाटन हुआ है यह बनाया गया गंगा रिवर पर global digital content market पर जो conference होने वाली है उसका host nation कौन है इंडिया world customs organization की जो regional meeting होने वाली है वो कहाँ पर होगी होगी जैपूर में या फिर हो चुकी है नवे एडिशन vibrant गुजरात summit में partner country कौन रहेगा ये रहेगा United Arab Emirates यानि की UAE UA capital रियाद और currency रियाल मद्ध प्रदेश हाई कोर्ट की principal bench कहाँ पर लगती है वैसे तो MPG की question लेकिन फिर भी कर लेते हैं MPPS वैसे भी आने वाला है ये लगती है जबलपूर में भारत ने cancer research के लिए इन में से किस country के साथ समझवता किया है ये किया है UK के साथ UK के साथ हम लोग दो युद्ध भ्यास करते हैं एक हम लोग करते है अजेव warrior के नाम से और एक करते हैं हम लोग कॉंकड के नाम से कॉंकड अभी दो दिन पहले ही शुरू होने वाली है मतलब दो दिन बात शुरू होने वाली है तो कॉंकड exercise जो है maritime exercise है और अजेव warrior ये military के exercise है आर्मी के exercise है Indian Social Work Congress के छटे संस्क्रण में lifetime achievement पुरुषकार इनमें से किसको मिला है मिला है मार्था फरेल को इनमें से किस launch vehicle से GSLV Mark 3 से छोड़ा गया है इनको ये पूछे जाता है कभी-कभी vehicle और satellites related question Bank for International Settlements BIS के Asia Pacific Region के लिए Chief Representative कौन बनाए गए है बनाए गए सिधार्थ तिवारी किस राज की पुलिस पर्स ने अपने पुलिस वालों को train करने के लिए उनकी skill को augment करने के लिए nipur portal की शुरुआत की है nipur portal, sorry portal और web based application की शुरुआत की है डिली पुलिस ने हम ने ये जो nipur portal शुरू की है इसमें कुछ होंगे record पुराने कुछ अदालत के फैसलों के बारे में होगा डिपार्टमेंट के बारे में होगा कम्यूनिकेशन कैसे इसकलेट कर सकते हैं पुलिस पर्सनल आपस में ये सब चीज़ें उसमें बताई गई हैं तो निपोड किसे संबंदित है डेली पुलिस से डाइल F.I.R. Scheme करके आय थी ये किस पुलिस फोर्स से संबंदित है ये यूपी पुलिस से संबंदित है डाइल F.I.R. Scheme UNICEF ने भारत में सबसे पहली बार अपना यूथ अमभेस्डर घोशित किया है यूथ अमभेस्डर बनाया गया है हिमादास को जोकि SM की sports and bachelor भी है और धींग express के नाम से भी जानी जाती है धींग express ये question यूपी पीचेस पर पुछा गया था धींग express क्या है इन में से किस international personality को भारत ने अपने Republic Day 2019 के chief guest के रुप में बुलाया है सिरिल रमफोसा बुलाया गया है ये president है South Africa के South Africa के president है और पहले Donald Trump को बुलाया गया था लेकिन उन्होंने ने विश्ता की वजय समना कर दिया था तो अब confirm हो चुका है कि सिरिल रमफोसा ही होंगे हमारे chief guest जैसे इस साल के Republic Day में आशियान देशों के नेता आये थे विछले साल आये थे Crown Prince UAE की मुहमद बिन जायद अलनायान करके तो रिवाज है हमारे यहां पर chief guest को बुलाने का तो chief guest अपकी बार होंगे सिरिल रमफोसा World pneumonia day की theme इस बार क्या थी? World pneumonia day की theme थी? Stop pneumonia, invest in child health South Asian Regional Conference on Urban Infrastructure इसकी venue कहां है? यह है Delhi में, Delhi में हुआ था यह conference United Nations Security Council ने जो चार तरह के बैन थे, जो sanction थे वो African nation से हटा लिए नौ साल बाद वो African nation है Eritrea, Eritrea, Ethiopia यह सब बनाती है होर नौफ एफरिका, Eritrea, Somalia और Zibuti, Ethiopia मिला करके होर नौफ एफरिका के दिद्वान करती है National Cooperative Development Corporation, NCDC का Headquarter कहां पर है? यह है Delhi में National Press Day हम लोग कब बनाते हैं? यह बनाते है 16 November को इसी बात पर कमेंट करके हमको यह बताए कि Press Council of India के Headcon है Press Council of India, यह Statutory निकाय है, क्या है? Constitutional Body, Statutory Body क्या है? बताए यह कमेंट करके Professor T.N. Shrinivasan, इनका भी निधन हो गया है, यह किस शेत्र से आने वाले थे? यह Economist समन्दित थे नीतियायोक के द्वारा Himalayan State Regional Council का गठन किया गया है, इसके Chairperson होगे V.K. Saraswat 2018 International Day for Tolerance हम लोग का अब अबजर्व करते हैं 16 November को, सही शुनुता दिवा सम लोग इसको बोलते हैं Intex South Asia 2018 का चौथा संस्करण कहां पर होगा? यह होगा कोलंबो, श्रीलंका में श्रीलंका की दो कैपिटल हैं हम जानते हैं, एक कोलंबो है, एक जैवर्द ने पूरे कोट्टे है A great association glimpses into the life of Swami भूमनंद तीर्थ इसके लेखक कौन है? इसके लेखक है निर्विशेशनंद तीर्थ इनमें सेक इस राज ने गव समरध्धी प्लस स्कीम डेरी फार्मर्स के लिए शुरू की है यह शुरू की है केरल ने तो इसमें subsidy मिलेगी यहां पर डेरी फार्म अपना setup करने के लिए और इसमें basically general लोगों की बात कही जा रहे ही, general farmers को यहां पर मिलेगा इनमें सेक इस बैंक ने एक अनोखा अपनी तरह का interactive credit card शुरू किया है जिसमें button भी लगे हुए है electronic credit card शुरू किया इंडसेंड बैंक ने जिसमें दो button लगे हुए है और इसमें आप specify कर सकते है point of sale machine में खरीदते समय कि आप EMI पर चाहते है यह माई button है और एक pay now का button है भारत का पहला केवल और केवल elephants के लिए hospital कहां पर खोला गया है यह खोला गया है मत्रा उत्तर प्रदेश में Oxford Dictionary का word of the year क्या है यह है toxic National Education Day के दिन हम लोग किस अपने freedom fighter की anniversary सालगिरा मनाते है हम लोग नाते है मौला ना अबूल कलाम आजाद की सालगिरा है National Education Day के दिन आठवी National Conference on Women in Police थी कहां पर हुई थी यह हुई थी राची जारखंड में महरास्ट ने अभी हाली में किस समुदाय को reservation grant किया है और एक नई category form की है community के लिए socially and educationally backward classes SEBC महराठों के लिए Secretary of Revenue कौन बनाए गए है यह बनाए गए है Ajay Bhushan Pande Ajay Bhushan Pande जो है UIDI के head भी है और GSTN के chairperson भी है तो यह इनकी तीसरी post है Unique Identification Authority of India के भी head है GSTN Network के भी head है Chairperson है और अब Secretary भी बन गए revenue के Ajay Bhushan Pande इन्होंने हस्मुक आतिया को replace किया है Global Education Leaders Award 2018 से कौन समानित की गई है सरोज सुमन गुलाटी 24-वे कोलकाता International Film Festival में Best Film का अवार्ड किसको मिला है यह मिला है The Third Life The Third Wife को World Twilight Day 2018 की theme गया है यह है When Nature Calls इनमें से कि स्टेट की गौवर्मेंट ने हुक का पारलल्स पूरी तरह से बैन कर दी है अपने राजी में गुजरात और महराष्ट के बाद ऐसा करने वाले तीसरा राजी बना है यह है पंजाब इंडो-रशियन जॉइंट एक्सेसाइज जो इंद्र होती है जहासी में जहासी में कंप्लीट हो चुकी है अब हम लोग एविया इंद्र के नाम से भी उद्दभ्यास करते है रशिया के साथ और यह एर फोर्स का एक्सेसाइज होता है बारत की पैलिश्ट्री विश्व कर्मा स्किल डवलोप्मेंट यूनिवर्स्टी कहां पर खोली जानी है यह इंद्रा कांधी प्राइस फर पीश डिसार्ममेंट और डवलोप्मेंट 2018 वाला ये किसने जीता है 2017 वाला तमनुहन सिंग्जी को बिला था यह बिला है सेंटर फॉर साइंस एन इंवार्मेंट को CSE सेंटर फॉर साइंस एन इंवार्मेंट एक online learning program शुरू किया गया है cool के नाम से cool एक online learning program है इसमें बहुत सारी चीज़ें यहां पर teachers के लिए रखी गई है केरल में और एक stipulated norm भी कर दिया है कि cool से प्रशिक्षन देना अनिवार होगा किसी भी केरल राज भी पढ़ाने माले teacher के लिए यह है केरल राज में शुरू किया गया online learning program cool इसमें कई सारे courses है और यह open रखा गया है इसमें कोई भी ले सकता है admission inland water based authority of India के chairperson बने हैं जलज श्रिवास्तो इनका नाम ध्यान रख सकते हैं यह भी जल से सम्बंधित हैं 2018 सुमित्र चरत राम अवर्ड lifetime achievement अवर्ड इसको मिला है यह मिला है श्री अमजद अली खान को retired brigadier कुलदीव सिंग चांदपूरी का निधन हो गया था यह जाने जाते हैं अपने अभुत पूर्व शौर के लिए जो उन्हों दिखाया था अतिहासिक युद्ध में 1971 का इंडो पाक वार हुआ था उसमें इन्होंने heroic leadership दिखाई थी और ये battle of longa वाला के लिए अपने जाने जाते हैं battle of longa वाला इनमें से किस राज की सरकार ने नारी शक्ति करण संकल्प अभियान शुरू किया है उत्तर प्रदेश ने यह पूरा one month चलना था नॉंबर में और इसमें awareness campaigns plus program होने थे self defense की training बगारा सब कुछ इसमें included था नारी शक्ति करण सम्मधित जो भी चीज़े हैं उत्तर प्रदेश में लक्ष सेन इनमें से किस sports सम्मधित है बैडबिंटन sports discipline सम्मधित है लक्ष सेन और यह young player है ठीक है यह junior player है बैडबिंटन के हलांकि कई सारी championship में medal जिला चुक है इनमें से किस IIT के शोत करता हो ने एक decision support system को शुरू किया है जो LPG distribution में help करेगा जो गरीबी रेकर से नीचे काम करते हैं IIT खड़कपुर ने LPG की जहां पर बात होती है तो हमें उज्वला योजना के बारे में पता होने चाहिए उज्वला योजना अपने target को 9 मन पहले ही पूरा कर चुकी है पांच करोड connection दिये जा चुके हैं सप्टेंबर मन तक और अब connection हम को देने है उज्वला योजना के तैट 8 करोड उज्व शुरू हुआ है यह शुरू हुआ है दिल्ली में ही दिल्ली में बहुत सारे conferences होते रहते हैं चाहें तो एक अलग से list बना सकते हैं conferences held in Delhi की और फिर उनको ऐसे याद करें तो शायद असानी होगी इनमें से किस organization ने भारत की पहली सीवेज cleaning machine शुरू की है जिससे की unsafe manual squenching जो बिंदेशवर पाथक को और मिला था इस साल निकेई एशिया पुरुसकार और लाल बादूर शास्त्री पुरुसकार इंटर पोल के नय प्रेसिडेंट कौन बने हैं यह बने हैं किंग जोंग यांग इनमें से किस IIT ने इंडियन इंस्टूट अफ टेकलोजी ने एक cloud seeding project की शुरू किया है इसको approval मिला है union government का artificial rain को introduce करेंगे डिली एयर में यह है IIT कानपूर की पहल विश्व का पहला underground hotel कहां पर खोला गया है यह खोला गया है शंगाई में शंगाई में विश्व का सबसे उंचा hotel कहां पर खोला गया है को बिता सकता है कोमेंट करके previous current affairs की वीड Mexican order of the estate eagle के मिला है श्यामा प्रसाद गांगुली को इन में से किस bank को अब एक सरकारी उपकरम के तौर पर recognize किया जाएगा यह बना है जम्मू और कश्मीर bank जे एंड के bank union cabinet ने अभी करतारपूर corridor के लिए मन्जूरी दे दी थी यह किस जिले में located है पंजाब के पंजाब के ग अक्ट्रिस मिली बॉबी ब्राउन नौर्थ इस्टरन रीजन में यूनिसेफ के द्वारा एक youth advocate निउक्त की गए भारत में इनका नाम क्या है नाहीद आफ्रीन एक pop singer है असम की असम फिल्म पुरुसकारों में इनको award भी लाया है इसल उस्ताद इम्रत खान इंडिन classical musician इनक observing system and services across scheme के बारे में क्या सही नहीं है इसको implement कर रहा है ministry of earth sciences ये सही है ministry of earth sciences or smart scheme को भी implement कर रहा है ये भी ध्यान रखिएगा साथ ही साथ duration है 2017 से 2020 ये भी सही है लेकिन 8 sub schemes इसमें नहीं है सहीयाजी रत्न पुरुसकार 2018 ये किसको मिला है ये मिला है श्री अमिताब बच्चन को इससे पहले पुरुसकार हमारे नारहन मूर्ति को मिल चुका है सियाजी रत्नपुरुसकार दी जाता है सियाजी गायकवर्ड थर्ड बड़ोधा के जो पहले राज़ा हुआ करते से उनकी याद में 2013 से इंस्टूट किया गया है उनकी देड़ समी बर्थ अनिवरस्टरी पर अब ये दिया जाता है हर साल दो साल में एक बार अमिताब बच्चन को हल मिला है ध्यान रखिये इंडिया स्केलिस रिपोर्ट 2017 ये लॉंच करा गया है किस और्गनाईजेशन के द्वारा UNDP ने लॉंच हिया इसको United Nation Development Program ने इनमें से किस एक्ट्रिस को अवार्ड किया गया है Asia Pacific Screen Awards में 2018 में ये मिला है नंदिता दास को International Film Festival of India गोवा में किस फिल्मेकर को Lifetime Achievement पुरुषकार समनित किया गया है ये है Dan Wohlman भारत के किस और्गनाईजेशन ने भी डवलप करा है Impact Based Forecasting Approach to Monitor Impact of Rain and Deal with Nature Disaster Rain का Impact जानने समझने के लिए Natural Disaster से डील करने के लिए एक Impact Based Forecasting Approach कौन शुरू कर रहा है IMD Indian Metrological Department Odisha Men's Hockey World Cup 2018 का Anthem किस ने कंपूर्स किया है ये कंपूर्स किया है AR रह्मान के द्वारा कंपूर्स करा गया है AR रह्मान के बारे में आप यह भी जान लिजी कि Sikkim के Brand Ambassador भी है World Congress on Mountain Medicine का बारवा संस्करन कहां पर आयोजित हुआ काटमंडू नेपाल में काटमंडू में सार्क सम्मिट भी थी ये ध्यान रखेंगे आप बढ़ते हैं आगे इंडिया स्किल्स रिपोर्ट दो जर्मनिस में सफसे ज़्यादा Employability Rate किस राज में है यह है आंत प्रदेश में संदीप माइकल जिनका निधन हो गया है वो कि स्केल समंदित थे के एसोशेटेट थे हौकी से बारत रशिया Strategic Economic Dialogue इसका विन्यू यानि कि यह कहां पर होगा सेंट पीटर्सबर्ग बे ICFT UNESCO गांधी मेडल के लिए किन दो मुवीज को नॉमिनेट करा गया है यह नॉमिनेट करा गया है बाराम को और Walking with the Wind को Senior Commonwealth Fencing Championship में गोल्ड जीतने वाली पहली भारती यह कौन बन गई है यह बनी है भवानी देवी कौन से राज की सरकार अपने राज की 21 रेर ट्राइबल लेंगुजेस को प्रिजर्व करने के लिए संडरक्षन के लिए लेक्सिकॉन लेकर के आई है यह है ओडिशा 2018 का ICC Women's World T20 Tournament किस ने जीता है वर्ल्ड कप कह सकते है वर्ल्ड कप टूर्रेमेंट विमेंज का ICC किस ने जीता है उस्ट्रेलिया ने सयद मोधी International Badminton Championship में Women's Single का टाइटल इनमें से किस Badminton प्लेयर ने जीता है यह जीता है समीर वर्मा ने राइम्स की latest report के नुसार इनमें से किस cyclone को अभी rarest cyclone की श्रेड़ी में रखा गया है इसके force के अधार पर जो यह नुकसान कर सकता था उसकी capacity के अधार पर यह है तितली तितली साइकलोन का नाम किस ने रखा है यह नाम रखा है पाकिस्तान ने ज्यान रखिएगा गज साइकलोन जो अभी आये था लेटिस में गाजा यह गज इसका नाम किस ने रखा है कोई कॉमेंट करके बता सकते हैं हमको हमी बता देते हैं, कॉमेंट करने की जबरते हैं, थाईलेंड ने नाम रखा है, पूरी लिस्ट हम दिखा चुके हैं, आपको इस बूछा मैंने, आगे आने वाले साइकलोंस के नाम भी, और अभी जो हो रहे हैं, उसके नाम किसे कंट्री ने रखे हैं, पूरी लिस्ट हम 11 में भारत तरफ से कैप्टेन रही दी हर्मन प्रीत कौर, Atomic Energy Regulatory Board के चेर परसन अभी हाल में कौन बनाए गए हैं, ये बनाए गए हैं, नागेश्वत राव गुंटूर, फी का Emerging Artist Award 2018, इसको बिला है, ये बिला है अनुपम रॉय को, International Day of the Elimination of Violence Against Women की थीम के आइस बार, Orange the World, Hear Me Too, इनमें से किस देश ने Davis Cup Tennis Tournament 2018 जीता है, जीता गया है क्रोएशिया के द्वारा, क्रोएशिया भाई कंट्री जो runner-up रही थी फीफा 2018 रशिया में भी, और फ्रांस ने टाइटल जीता था फीफा का, ये ध्यान रखियेगा इसमें, और Davis Cup Tennis Tournament में किस ने जीता, क्रोएशिया नहीं, इंडिया ने अभी 200 मिलियन USD का एक बर फिर से लोन सम्झोता साइन किया किसके साथ, ADB के साथ, किसके लिए जिससे बिहार स्टेट हाईवे स्थर्ड प्रोजेक्ट को इंप्लिमेंट किया जा सके, UN के Global Sustainable Cities 2025 Initiative के अंतरगत, जो विश्भर में Cities चुनी जा रही है, उनमें से किस सेटी को अभी चुना गया है, चुना गया है नोईडा को, भारत के दरफ से नोईडा को, West Bengal Green University को जल्द ही Rani Rashmoni Green University नाम दे दिया जाएगा, Rani Rashmoni जो है, ये Founder कही जाती है, इनमें से किस मंदिर की, दक्षिडेश्वर काली मंदिर की, 62 National Shotgun Championship में Women's Trap May Gold किस ने जीता है, वर्षा वर्मन ने, केंदर सरकार ने अभी हाली में स्वर्ण जैनती फेलोशिप इनमें से किसे दी है, ये मिली है, पुन्य श्लो के भादुरी को, पुन्य श्लो के भादुरी को, मुहमद आजीज का भी निधन हो गया है, किस राज के सिंगर थे, ये थे वेश्ट बंगाल से सम्मदेत, International Gita Festival 2018 में Partner Country कौन है, Partner Country है, Mauritius, भारत रत्न पंडित भीम सेन जोशी, Classical Music Award किसको मिला है, ये मिला है केशो किंदे को, ये अवर्ड कौन देता है, ये अवर्ड देता है महराष्ट राज की सरकार, महराष्ट राज की सरकार कनफर करती है अवर्ड, इनमें सेकिस राज की सरकार ने Data City लाँच किया है, जिससे Global Challenges को solve किया जा सके, ये योगी Kenya की Capital, Nairobi में, Indian Organ Donation Day हम लोग कब बनाते हैं, सब्टेमर, सब्टेमर 27 को, Best State Organ Donation में, 9th Organ Donation Day के दिन कौन चुना गया, Tamil Nadu, International Film Festival of India, Goa में Golden Peacock का वर्ड किस फिल्म को मिला है, कि मिला है यूक्रेन की फिल्म, Don Bass को, किस देश की फिल्म है, ये यूक्रेन समन्दित फिल्म है, और Best Director का वर्ड इन अवर्ड में किसको मिला है, Lizo Zos Pellisri को, इनमें से किस फिल्म को, भारती फिल्म को, ICFT UNESCO गांधी मेडल मिला है, ये मिला है Walking with the Wind को, इनमें से कौन सराज ऐसा बन गया है, जिसने सिंगल एमर्जेंसी नंबर जारी किया है, 112 के नाम से, ये माचल प्रदेश ने किया है, 112 में आपको सभी सर्विसेस बिलेगी, पुलिस, फायर, हास्पिटल, और विवेन पावर लाइन, सब कुछ इसी में इंटिग्रेट कर दिया गया है, 13th G20 Summit कहाँ पर होगी 2018 में, ये होगी निव यॉप में, हलो दोस्तों, सभी विवर्स का बहुत-बहुत स्वागत एक बार, फिर से हमारे चैनल पर, और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग MCQs करेंगे, करेंट अफेर्स के ही पिछले 10 महीनों के, जैसे हमने इस पर्टिकुलर वीडियो में कम्प्लेट किया था, हम लोग इस वीडियो में भी करेंगे, सिमिलरली, MCQs भी सिमिलर होंगे, एक चीज यहाँ पर डिफरेंट रहने वाली है, इस पर्टिकुलर वीडियो में, जो यह आपका मेगा करेंट अफेर का वीडियो था इसमें, एक्स्प्लेनेशन भी हिंदी भाषा में था, और जो आपके सामने कंटेंट था वो भी, हिंदी लैंग्वेज में देवनागरी स्क्रिप्ट में था, तो काफी लोगों ने यहाँ पर डिमांड की थी हमसे, कि at least हमें मिल जाए MCQs, लिखा हुआ English Language रोमन स्क्रिप्ट में, तो यहाँ पर असानी रहेगी, तो उन्हीं को सर्व करने के लिए मैं वीडियो ले करके आया हूँ, आप लोग कॉमेंट्स में लिख कर बताएगेगा, कि आपको आगे के और भी पार्ट्स चाहिए या फिर रही, इसमें हम लोग वही MCQs करेंगे, जो उस वीडियो में हमने किये थे, लेकिन आप देखेंगे, अगर आप चाहेंगे तो पूरा वीडियो कर लेंगे, आज इसका पार्ट नमबर वन करते हैं, आईए अब बिना देर की स्टार्ट करते हैं, तो आईए पहला कॉश्चन लेते हैं, यहाँ पर दिसमबर 2017 से हम लोग शुरुबात कर रहे हैं, तो एमसे क्यों काफी पुराना है यह, 78 सेशन हुआ था इंडियन हिस्ट्री कॉंग्रेस का, और यह आखरी सेशन था, क्योंकि अब अगला भी दिसमबर में होगा इस साल, तो जादवपूर यूनिवर्स्टी कैमपस, कोलकाता वेस्ट बंगाल में हुआ था, इसके बारे में दो फैक्ट आप ध्यान रखेंगे, साल 2018 के शुरुवात में, इन्होंने विश्व के सबसे बड़े ग्लास ब्रिज की भी शुरुवात की थी, ग्लास ब्रिज को खोल दिया था, आम जंता के लिए, तो भी काफी चर्चा में आया था, तो फोटो वोल्टाइक हाईवी की शुरुवात की शुरुवात की थी चाइना ने, और दुनिया के सबसे बड़े काँच के ब्रिज की शुरुवात की थी चाइना ने, हपकीडो मार्शल आर्ट काफी पॉपलर हो रहा इंडिया में, हैपकिडो मार्शल आर्ट का यहां पर चैंपेंशिप भी वहा था दिसंबर में 29 तारीक को आपको बताना है कि हैपकिडो मार्शल आर्ट किस कंट्री का है किस कंट्री ने इसकी शुरुआत की थी इसकी शुरुआत की गई थी कोरिया में माउंट सिना बंग वोलकैनों ने अपना सबसे बड़ा इरप्शन देखा था साल 2017 के अंत में 29 तारीक के करीब हमको बताना है कि माउंट सिना बंग कहां पर वोलकैनों पढ़ता है यह पढ़ता है इंडोनेशिया कंट्री में अभी हाल में कुछ इंडिपेंडेंट सर्वेस के अनुसार हाल में का मतलब उस समय दिसंबर में इंडिपेंडेंट सर्वे के अनुसार ओशियन डेब्रिस का सबसे बड़ा कॉंट्रिब्यूटर कौन है यानि कि समुद्र में अगर मैं बोलू इंदी में तो कचड़ा सबसे कौन करता है देश यी करता है चीन सबसे ज़्यादा प्लास्टिक पस्लिूशन भी करता है सबसे ज़्यादा डेब्रीस फैलाने में कंट्रिबूश्न एक इसका चीन पहले नंबर पर YAT लोगों को अपने शहर में openly urinate करने के लिए रोकने के लिए किस municipal corporation यानि कि नगर निगम ने लाथी सीटी विसिल प्लैन शुरू किया था लाथी सीटी प्रोग्राम शुरू किया था ग्रेटर हैदरबाद municipal corporation ने और ये open urination के खिलाफ था December 27, 2017 को successfully हमने टेस्ट किया था किसको Advanced Air Defense Supersonic Interceptor मिसाइल को इस मिसाइल का नाम था प्रित्वी, option number B यहाँ पर लाल कलर से लिखा हुआ सही है Union Agriculture Ministry के अनुसार जो डेटा दिया गया था पर capita milk availability कितनी है 2016-2017 साल के लिए इंडिया में यानि कि आप बूल सकते हैं 2016-2017 साल के लिए पर विक्ति के लिए कितना दूद उपलब दे भारत में ये है 351 ग्राम निमलिकित में से किस कानून कर संशोधन किया गया था जिसमें bamboo की definition बदली गई थी और bamboo को यानि कि बास को एक tree न कहे करके एक non-forest area की grass कहा गया था तो ये किस कानून में शंशोधन किया गया था The Indian Forest Act 1927 में तो यह आप याद रखेंगे इसमें इन में से किस institution या फिर आप कह सकते हैं संगठन ने अपनी सभी वर्षगाट की थी या फिर 100th annual conference की थी नई दिल्ली में किस ने की थी Indian Economic Association ने और कहां पर हुई थी यह गुंटूर डिस्ट्रिक्ट आंध प्रदेश में हुई थी और राश्टपरती रामनात कोविन जी ने इसका सुबारम किया था आप ध्यान रखेंगे कोई statutory body नहीं है यह independent organization है एकनॉमिस्ट का है इंडिया में देश की पहली pot taxi की सुरुवात कहां से की गई थी हम लोग रिपीट कर चोके अप्टे हिंदी वाले में भी यह दिल्ली से गुरुग्राम के बीद शुरू की गई थी 12 सदस्यों की एक inter-ministerial committee के गठन किया गया था 9 जन्वरी को और किसके लिए किया गया था यह देखने के लिए एक final call देने के लिए कि क्या cinema hall में अनिवार करना चाहिए राष्टगान का गाना खड़े हो करके की नहीं ठीक है यह question पूछा गया था भी जितने भी बीच में अभी exam होई थे आपके March अप्रेल के बीच में काफी question बना था इसके head थे इस committee के बी आर शर्मा अब इस question में हमको देखना है research designs and standards organization के बारे में तो इसके बारे में तीन statement है statement number one कहती है यह एक ISO 9001 registered organization है research and development का यह organization आता है ministry of railways के अंतरगत और इसका headquarter लखनों में है तो तो इन्हों statement यहाँ पर सही है headquarter वगरा पूछ लेते हैं organizations का तो आप इसमें याद रख सकते हैं जम्मू कश्मीर की शरकार ने एक scheme शुरू की थी social security की scheme इसके नाम रखा गया था मुहाफिज इसके beneficiaries कौन है यह आपको बताना है इस question में इसके beneficiaries है people implied under unorganized sector यानि कि unorganized labor के लिए यह scheme शुरू की गई थी जम्मू कश्मीर में इसका नाम था मुहाफिज योटना Ministry of Home Affairs के अंतर का जो organization है NCRB यानि कि National Crime Records Bureau उसके नुसार सबसे ज़्यादा students ने suicide की थी 2016 में किस राज से ये की गई थी महराष्ट के students के द्वारा सबसे ज़्यादा suicide हम लोग suicide prevention day कब बनाते हैं आप लोग comments में लिख करके बताईए साल 2008 के शुरुवात में प्रूफ मांगा जाने लगा था इनमें से किस मंदिर में women के प्रवेश करने के लिए प्रूफ किसका age का age का प्रूफ देना पड़ता था सबरी माला temple केरल में जो है उसमें प्रवेश करने के लिए और क्यों किया जाता था है हम डिसकस कर चुके हैं क्योंकि वहाँ पर मानते थे कि Lord आयपपा का जो मंदिर है वहाँ पर Lord जो है वो अनेश्टिक प्रहमचारी है और विमन वहाँ पर लाउड नहीं थी यानि कि 10 वर्ष से करीब 50 वर्ष तक की मैलाओं को वहाँ पर अलाउड नहीं किया जाता था और उससे कम या उससे ज़्यादा की जो मैलाएं प्रवेश करती थी उनके लिए डॉक्मेंट प्रूफ एज का अनिवार कर दिया गया था अलाग कि आप जानते हैं अगर आप अवेड रहते हैं तो ये सब अब बिल्कुल बंद हो चुका है सबरी माला में हर कोई प्रवेश कर सकता है दीपक मिश्रा ने अपने आखरी कुछ डिसीजन में से ये स्टॉरिक डिसीजन दिया था उन्होंने और उनके पांच मेंबर्स की बेंच ने आप धियान रख सकते हैं इसको और वीडियो भी हमने डाला था इसके लिए सबरेटली अपने चैनल पर ठीक है तो सबरी माला के बारे में अगर बार बार आ रहा है तो इससे रिलेटेड फैक्ट्स आपको पता होने चीजिए कि बंदिर कहां पर है किस नदी के किनारे है किस ताइगर रिजर्व के किनारे है ये सब हम आपको बता चुके हैं प्रधान मंतरी मोधी जी का लक्ष कब तक का है कि हम लोग फार्मर की इंकम को डबल कर देंगे यानि कि अपने किसानों की आये को दो गुना कर देंगे ये लक्ष है 2022 का अशोक दलवाई कमेटी से रिलेटेड है ये इस क्वेश्चन को भी आप ध्यान रख सकते हैं 2022 तक प आपका नाम है Fire and Furry इतना ही ध्यान रखेंगे इतना पूरे डिस्क्रिप्शन नहीं पूछते हैं Fire and Furry के लेखक है Michael Wolf World Bank की रिपोर्ट आई थी January, February के आसपास इसमें कहा गया था कि जो जन धन योजना के तैत अकाउंट खुले जा रहे हैं किस राज में सबसे ज़्यादा Gender Gap देखा जा रहा है Gender Gap का यहाँ पर मतलब है कि कहाँ पर पूरुष ज़्यादा खाते खोल रहे हैं महिलाओं के खाते खोलने की संख्या कम देखी जा रही है यह कहाँ पर देखी गई थी मध्य प्रदेश में 10% तक का यहाँ पर Gap देखा गया था यानि कि मध्य प्रदेश में अगर सव पूरुष ने खाता खोला तो 90 करीब महिलाओं ने यहाँ पर खाता खोला था लेकिन अगर आप overall देखें overall जो latest data आया था यह आया था August के end में बताया गया था कि जादा तर खाते overall महिलाओं नहीं खोले थे कितने percent खोले थे comments में लिखकर बता सकते हैं इसमें हमको Falcon Heavy के बारे में देखना है इस question में Falcon Heavy समंदित तीन statement है statement number one यहाँ पर कहती है यह world का सबसे powerful rocket है इसको एक space company Space X ने बनाया है Space X एक private space company है यह वेसे में काम करती है तो तो तीनों statement यहाँ पर सही है Space X के मालिक हैं काफी famous Elon Musk China जिबूटी के बाद अपना कहां एक second foreign naval base डवलप करना चाहता था यह डवलप करना चाहता था पाकिस्तान में सबसे पहला इसका naval base कहां पर स्थित है जिबूटी में स्थित है जिबूटी एक African country है और यह उन चार countries में से एक है जो Horn of Africa के निर्मार करते हैं चार countries जो की Horn of Africa बनाते हैं उन में से इथोपिया है इरिट्रिया है जिबूटी है और एक और कंट्री है Ministry of HRD ने एक सर्वे करवाया था All India Survey on Higher Education Report 2016-2017 का इसमें डेटा लिया गया था और इसमें टॉप किस ने किया था यह आपको बताना है इसका answer होगा ता मिलनाडू आप जानते हैं कि HRD फोकस कर रहा है यूनिरस्टी इसकी रैंकिंग पर NIRF की रैंकिंग भी आती है यह रैंकि 60 ने टॉप किया है यह आपसे बूछ सकते हैं एक्जैम में ओमुआमा यह न्यूज में था यह हम डिसकस कर चुके हैं अपने हिंदी वाले में भी इसका नाम काफी अजीब है अप प्रनेंसेशन भी काफी मुस्किल है तो यह जो चीज है कि क्या है यह एक इंट्रस्टेला अबजेक्ट है एक वर्ड काफी चल रहा था फैब के आसपास इसका नाम है एंत्रोपोसीन एंत्रोपोसीन क्या है लॉस ऑफ बायो डाइवरिस्टी ड्यूट्यूट्यू एक्टिविटीज यानि कि मानो जो काम कर रहा है अपना धंदारोजगार कर रहा है पहलके उससे ज नुकसान पहुचाने वाले एक्टिविटीज है जो एक्टिविटीज एको फ्रेंडली नहीं है वो सबाज जाएंगी एंत्रोपोसीन में इनमें से किस यूनिवर्स्टी ने डवलप किया था एक ह्यूमन राइट रोबोट केंगारू के नाम से और ये परफॉर्म कर सकता था काफी सारी एक्ससाइजिस ये डवलप किया था यूनिवर्स्टी आफ टोक्यो ने आगे बढ़ते हैं इसमें हमको देखना है आस्था ट्रेंड सर्किट्स के बारे में आस्था सर्किट्स ट्रेंड जो है ये प्रमोट करेंगे रिलीजियस टूरिजम को और और आल ओव कमीटी किसके लिए रिकमेंडेशन्स देने के लिए बनाई गई थी टू इन्हेंस कॉम्बैट कॉम्पेटिबिल्टी एंड रिबैलेंस डिफेंस इंफ्रस्रक्ट्टर एक्स्पेंडिचर ऑफ दा आम्ड फोर्सिस ये आप इसमें याज रख सकते हैं इंगलिश वाले और जब उन्हें हिंदी का किया था तो ये सारी चीज़ें हिंदी में लिखी हुई थी ठीक है ट्रांसलेशन में काफी समय वेश्ट होगा आगे बढ़ते हैं जल मार्ग विकास प्रोजेक्ट के बारे में स्टेटमेंट्स देखते हैं पहला स्टेटमेंट है कि इसको इंप्लि पूरा करने के लिए सरकार सही हो गले रेवर्ड बैंक से फैनेशल हेल्प भी और टेक्निकल हेल्प भी नेशनल हाइवे अथार्टी ऑफ इंडिया डेजिकनेट किया गया है इंप्लिमेंटेशन एजनसी की रूप में तो ये गलत है यहां पर विदर्ब ने विदर्ब की मिशन है 2018 को किस से रिलेटेड है किसकी स्टड़ी करने वाला है ये सन के कोरोना को स्टड़ी करेगा पताईए आप लोग कॉमेंट्स में लिख करके कि कोरोना क्या चीज होती है सिंपल लेंग्वेज में हम कोरोना को क्या समझें फैब एक 2018 से ईवे बिल की विस्ता शुरू हो गए थी और ईवे बिल कितने अमाउंट की वस्तुओं के ट्रांस्पोर्टेशन के लिए जरूरी था ये था पचास जार के लिए हलांकि अनाउंस कर दिया गया था फैब एक को लेकिन आप देखोगे कि काफी सार राजियों में शुरू हुआ था ये कप्रेल को और उससे बाद में भी ये लागू होता गया था आप जाने की अब तक अल ओवर इंडिया आज की रेट तक ये लागू हो चुका है विश्व का पहला डबल वर्ल पूल कहां पर देखा गया था ये टस्मान सी में देखा गया था पस इतना ही फैक्ट आपके लिए जानना जरूरी है साल 2017 में सबसे ज़्यादा टाइगर की डेट्स कहां पर रिकॉर्ड की गयी थी सबसे ज़्यादा टाइगर ने जान कहां पर गवाई थी ये गवाई थी मद्ध प्रदेश में इनमें से किस कंट्री ने किस देश ने 31 दिसंबर 2017 से यानि कि आप कहें 2018 के शुरुआत से आइवरी ट्रेड को बैन कर दिया था पूर तो आप जाने कि यहां पर statement number 1 और statement number 3 तो 1 और 3 यहां पर सही है तो बताइए comments प्लिक करके कि Australia ग्रूप का headquarters कहां पर पड़ता है अगनी 5 के बारे में अब हम स्टेटमेंट्स देख लेते हैं वैसे हम काफी इसके बारे में डिस्क्स कर चुके हैं यह एक इंटर कॉंटिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है ICBM में सही है दूसरा स्टेटमेंट कहता है यह सरफेस-to-surface nuclear capable बैलिस्टिक मिसाइल है यह भी सही है अगनी 5 इंडिया की longest range बैलिस्टिक मिसाइल है यह भी सही है इसी मारक चमता 5000 किलोमेटर के उपर चली जाती है और जितनी भारत की किसी भी अन्य मिसाइल की नहीं है पाकिस्तान के पास एक missile है साहीन करके long range उनकी missile है उसकी मारक चमता 2000 km से भी कम है तो statement number 123 यहाँ पर सही है भारत उन countries में शामिल हो गया था जिन countries के बात ICBM technology थी जिन countries के पास access था intercontinental ballistic missile का उन 5 countries के list में इंडिया शामिल हो गया था बता सकते हैं कॉमेंट्स में लिख करके कि इंडिया के लावा पहले से intercontinental ballistic missile किसके पास है ज्यादा सब्समें समझने वाली बात नहीं है इसमें आप जानते हैं रशिया के पास होगा यूएस के पास होगा और भी एक दो के पास होगा अंतर राष्ट्री सौर संगठन याने की इंग्लिश में बोलें तो international solar alliance ISA के लिए fund जुटाने के लिए केंदर सरकार कौन सा fund सेटप करने वाली थी जिसकी amount decide की गई थी 3500 million dollar के आजपास तो ये नाम था इसका solar development fund अब ICC के राष्ट्री पुरुसकार के बारे में देखते हैं तो विराट कोली को काफी पुरुसकार इसमें मिले पहला statement ही कहता है विराट कोली ने जीता यहाँ पर best cricketer of the year का award और ये चोथे भारती बने थे जिन्हें Garfield Saubers Trophy दी गई थी विराट कोली was crowned the world's best one day batsman तो दोनों statement यहाँ पर सही है test cricketer of the year इनको यहाँ पर नहीं मिला ठीक है तो one or two यहाँ पर सही है यह जो Garfield Saubers Trophy है इसको पाली उम्रेगर प्राइस से compare नहीं कर लेना जो ICC के अवार्ड सोते हैं उसमें Sir Garfield Saubers Trophy दी जाती है इनकी Gary Saubers Trophy और जो BCCI के अवार्ड सो दी जाते हैं उसमें पाली उम्रेगर प्राइस दिया जाता है ठीक है दोनों अलग अलग चीज है इन में से किस देश में आपके minister of loneliness अपांट किये गए थे एक loneliness ministry की शुरुआत की गई थी कहांपर UK में की गई थी और ये question आपके डिरेक्लिया आया था ACF के paper में के अंदर सरकार ने launch करा था एक passport orange color का औरेंज color का किसके लिए ये जारी किया गया था person haven't qualified 10th standard ये उनके लिए orange color का एक passport शुरू किया गया था अगला question है आपका गुलेरी ग्राम गुलेरी ग्राम जो नियूस में था ये क्या है ये parallel literature festival था राश्ट्री संस्कृत महुत्सो 2018 यानि कि इसके साथ में संस्करण कायवजन 14 जन्वरी 2018 को कहां पर हुआ था ये हुआ था बैंगलुरू में पस इतना ही छोटी छोटी चीज़े हैं यहां पर आप ध्यान रखेंगे summits के बारे में यहां पर भी कोई summits होता है कहीं पर कोई meeting होती है कोई महुत्सो होता है तो उसमें वेन्यू ही सबसे important चीज़ आपको याद रखनी पड़ती है ministry of electronics and IT की जो head उस समय भी थे इस समय भी है श्री रविशंकर प्रसाद ने एक gigabit connectivity की शुरुवात की थी national knowledge network इंडिया के साथ बिल करके और learn network जो था ये किस south asian country का तो जो अपना यहां का जो knowledge network है उसके साथ अलर्न network कहां के देश ने इसकी शुरुवात की थी gigabit connectivity की ये network था श्री लंका का ठीक है ध्यान रखेंगे बस इतना ही इसमे ग्लोबल manufacturing index के बारे में देखते हैं गीता वर्मा नाम की जो एक health worker है health activist कह सकते हैं इनको WHO ने 2018 के calendar में लगाया था तो ये कहां से आती है ये आती है हिमाचल प्रदेश से इन में से किस राजी की सरकार ने अपने यहां की कंद मूल हल्दी को GI tag देने के लिए apply किया था ये किस ने किया था ओडिशा राजी की सरकार ने और आगे जा करके आप देखेंगे कि इनका application स्विकार कर लिए जाता है कंद मूल टर्मरिक को अब आपको पता दे GI tag मिल चु World Economic Forum के summit में जो की Davos में हुई थी इसमें एक crystal award दिया जाता है किसको दिया गया था crystal award बिला था शारुक खान को इस वाल कई बार पूछा गया है अभी CTSL के जो exam हुए था मार्च में कई बार से question उठाया गया था आग बढ़ते हैं आगे Wikileaks के founder Julian Assange को citizenship किस ने दी थी यह दी थी Ecuador ने एक recent research report के नुफसार कहा गया था इन में से किस समुद्री प्रजाती में परिवरतन देखा जा रहा है इसकी जो male प्रजाती होती है वो female प्रजाती में global warming की वज़े से बजल रही है Green Sea Turtle में ऐसा abnormality ऐसा बिजार देखा गया था यह आप इसमें याद रख सकते हैं Supreme Court Collegium ने पहली बार किसी senior advocate को एक judge की रूप में appoint करने का फैसला लिया था सीधे directly एक women lawyer को judge बनाने का फैसला लिया गया था Collegium के दोरा और इंदू मलोत्रा के बारे में बात कही जा रही है इंदू मलोत्रा second woman थी जिनको designate किया था senior advocate Supreme Court के रूप में इसमें ये question पूछा है आप से fact वाला कि बताए पहली महिला senior advocate कौन बनी थी Supreme Court में बनी थी लीला सेट और इंदू मलोत्रा आप जानते हैं ये बन चुकी है हमारी Supreme Court में judge इस समय तक बढ़ते हैं आगे Supreme Court ने 11 जन्वरी 2018 को team member की special investigation team यानि की SIT का गठन किया था किसकी जांच करने के लिए anti sick rights की जांच करने के लिए इस SIT के chief थे justice retired S.N.D. इंग्रा इन में से किस मंत्राले ने स्फूर्ती mobile app के शुरुवात करी थी स्फूर्ती mobile app है ministry of railways का इन में से कौन सा भारत का urban railway station बन गया था भारत का पहला station जहांपर all women staff है सबी महिला कर्मचारी वहाँ पर काम करती है यह कहां पर बना था माटूंगा railway station यह काफी news में रहा था लिमका book of world record ने इसको record किया था और यह काफी exams में भी पूछा जा चुका है भारत को skiing sports discipline में अभी तक कोई medal नहीं मिला था सबसे पहला medal जिला था आचल ठाकुर ने कि sports discipline में जिला था यह अलपाइन में जीता गया था वैसे इतना important नहीं आपके लिए अलपाइन वाला नहीं पूछेंगे यह आप ध्यान रखेंगे कि आचल ठाकुर आती कहां से हैं यही माचल प्रदेश से आती हैं प्रेस्डेंट जी ने inauguration किया था international conference on PIO parliamentarians on यह 10 जन्वरी दूजर 18 रख हुआ था इसका आवजन कहां पर हुआ था आफकोस यह ऐसा आवजन होगा नई दिल्ली में New World Wealth Report के नुसार भारत जो है यह चटा सबसे अमीर देश है धनी देश है और यह लगातार बना हुआ है दो तीन सालों से अब की बार भी यह रहने की उमीद है की छटा रहेगा इंडिया रेजिस्टर्ड दा हाइस्ट इंक्रीज इन दा वेल्थ इन दा वर्ल्ड यानि की सब ज़्यादा भारत का धन भड़ा हुआ है USA is the wealthiest nation in the world followed by China यानि की USA सबसे अमीर देश है उसके बाद नमबर आता है चाइना का तो तेनों स्टेट्मेंट यहाँ पर सही है न्यू वर्ल्ड वेल्थ रिपोर्ट के बारे में इन में से किस राजी की सरकार ने ग्रामीड छेतर की युवतियों को sanitation प्रवाइड करने के लिए असमिता स्कीम को शुरुआत की थी यह शुरुआत की थी महाराष्टर ने महाराष्टर ने शुरुआत की थी इसकी 8 मार्च को जिस दिन लोग मनाते हैं International Women's Day Ministry of Agriculture ने लाँच करी थी एक Rapid Detection Kit Rapid Detection Kit से हम लोग क्या detect करते हैं यह detect करते हैं हम लोग की एक ताजी मचली में अमोनिया की मात्रा कितनी है Greenpeace इंडिया की रिबोर्ट के नुसार भारत का सबसे ज़्यादा polluted सबसे ज़्यादा प्रदूशित राजी कौन सा है यह हमारा उत्तर प्रदेश इनमें से किस देश के सेंसर बोर्ट ने पदमावत फिल्म को बैन कर दिया था मलेशिया के सेंसर बोर्ट ने इसको बैन कर दिया था रिलीज होने से पहले Grand Slam के जो चार प्रतियोगिता हैं होती है एक साल में उन्होंने सबसे पहला आपका Grand Slam जीते हों और केवल एक ऐसे प्लेयर बन गए से जिसने आठ बार विम्बल्डेन सिंगल्स का टाइटल जीता हो तो यह सारी उप्लब दिया आप ध्यान रख सकते इसके बारे में आप उज़े एक कोमेंट्स में लिख कर बताईए कि Australian Open के Final में इन्होंने कि score आय था IPL में पहली बार एक नेपाली क्रिकेटर को शामिल किया गया था संदीप लाम इचाने को ठीक है ध्यान रखेंगे IPL ने पहली बार संदीप लाम इचाने को सामिल किया था जो कि आते है नेपाल से IPL में इनको auction में जगह मिली थी Australian Open हो गई बात हमारे men's single की women's single भी ध्यान रखना होता है आपको इससे भी आता है question ये किसने जीता था आपकी बार जीता था Carolina Wozanki ने Carolina Wozanki ने हराया था किसको Simona Halep को बस इतने ही statement आपके लिए sufficient है और उनका ये पहला Australian Open था ये सब नहीं पूछते हैं इतना डीप में उसके किसको हराया था कौन जीता ये आपसे Grand Slam में अभी तक जो pattern है question का ये पूछा जाता है इसके लावा कुछ नहीं और भी प्रतियोगता है होती है Grand Slam में जैसे doubles होता है mixed doubles होता है लेकिन वो नहीं पूछ जाता है इनमें से किस टीम ने जो एक domestic cricket tournament होता है सयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीती थी पहली बार किससे जीती थी दिल्ली ने राय किसको था ये राय था राजिस्थान को 26 जनवरी 2018 को post human sleep इसको मडोप्रांद हमारा जो सबसे बड़ा guarantee award होता है पीस टाइम में अशोक चक्र इससे समानित किया गया था इनके परिवार को दिया गया था कॉर्पुरल जियोती प्रकास निराला को करूट कमांडर श्री जियोती प्रकास निराला को National Law University के रिपोर्ट के नुसार उत्तर प्रदेश ने कैदियों की जेल में होने वाली इम्रित्व के मामले में किस राजी को पीछे चोड़ दिया और नंबर वन पर आ गया ये इसने पीछे चोड़ा करनाटक को और सबसे जादा कैदियों की जेल में होने वाली इम्रित्व के मामले में नंबर वन पर आ गया उत्तर प्रदेश प्रेसिडेंट जी ने शुरुवात करी थी National Immunization Day के मौके पर Pulse Polio Program की Pulse Polio Program में क्या करते हैं 5 साल के कम उमर के बच्चों को बलाते हैं हम लोग कब मनाते हैं इस तरह गड़े यह आपको पता होना ची हम लोग मनाते है National Immunization Day 28 जन्वरी को अगला आपका क्वेशन है RotoVac नाम की वेक्सीन को नौड बिल गया था WHO की तरफ से Pre-qualification इनको मिल गया था WHO की तरफ से RotoVac को डवलप किस ने किया है इसको डवलप किया है भारत बायो टेक ने Global Competitiveness Index में बारत की रहेंक रही है क्यासमी टॉप पर कौन रहा है जल्दी से कॉमेंट्स बिलिख दीजे आप लोग हम लोग इंडेक्स सारे कवर करेंगे UPVC काफी इंडेक्स पूचता है एक दो तो पक्ता आएंगे अब Environment Performance Index 2008 के बारे में देखते हैं पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि UNEP इसको रिलीस करता है तयार करता है इंडिया की रहेंक 170 वी रही है और टॉप पोजीशन पर हासिल की है तो UNEP इसको नहीं जारी करता है स्टेटमेंट नमबर 1 यहां पर गलत है और सेकेंड और थर्ड यहां पर सही है बारत की रही है 170 वी 177 और स्टेटमेंट ने इस लिस्ट में टॉप किया है UP दिवस हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं इसके स्टेटमेंट यहां पर सही है आपको पता दें आप देखें इसके बारे में इनस्पायर स्कीम है क्या यह मैनेज की जाती सेंट्रल गवर्मेंट के डिपार्टमेंट आफ साइंस और टेकलोजी की दोरा इस इलेक्ट करती है रिसर्च स्कॉलर्स को जो 32 साल से कम उम्र के होते हैं इस इलेक्टर रिसर्च स्कॉलर्स को 80,000 रुपए का महीना देते हैं और एन्वल रिसर्च ग्रांट देते हैं 7,000,000 रुपए का 5 साल तक के लिए उनकी रिसर्च के लिए तो यह बस आप इसमे याद रखेंगे स्कॉलर्स को मिलेगा पैसा ही पैसा वर्ल्ड एकनॉमिक फोरम की जो वारसिक सम्मिट होई थी 2018 की इसका थीम क्या था इसका विशारा था Creating a Shared Future in a Fractured World ठीक है Creating a Shared Future in a Fractured World अगे बढ़ते हैं World Economic Forum के Chairperson कौन है आपको पतावना चाहिए जो मीटिंग के समय थे वो अभी बने हुए है Klaus Martin Shob ठीक है Klaus Martin Shob है World Economic Forum के Chairperson Inclusive Development Index 2018 के बारे में देखते हैं इसको पब्लिश करता है World Bank Statement No.1 है इंडिया की रैंक रही है 62 और पिछले साल जो रैंक पिली थी भारत को उससे कम रैंक इस बार हासिल की है Norway ने टॉप किया है लिस्ट को और आप देखेंगे कि Statement No.2 और थर्ड यहां पर सही है तो इसका मतलब 62 रैंक है इंडिया के Inclusive Development Index में और Norway ने टॉप किया है अब बताइए कि इसको जारी कौन करता है Inclusive Development Index को अगर World Bank नहीं जारी करता तो कौन जारी करता है दसमें Global Forum for Food and Agriculture GFFFA को 28 से 20 जनवरी के बीच आउजित कहां पर किया गया यह आपको बताना है किस देशर ने इसको होस्ट किया है इसको होस्ट किया है जर्मनी ने अक्षर डेरी के बारे में देखते हैं अक्षर डेरी एक श्राइन है किसका स्वामी नारायन सेक्ट का है और यह कहां पर एक उजरात में है और रिसेंटली इसने अपनी देड़ सभी anniversary मनाई है तो तीनों स्टेटमेंट अक्षर डेरी के बारे में सही है होम प्रकास रावत का अपोइंटमेंट काफी important है यह हमारे CEC बन गये थे चीफ election commissioner बन गये थे काफी जाद important है और बस ही आपको द्यान रखना है यह पहले क्या करते थे क्या नहीं करते थे आपको लिए important नहीं है चीफ election commissioner के लावा दो important और assist करते हैं लोग वो होते हैं हमारे election commissioner election commissioner इस समय हमारे दो है सुनील अरोडा है और एक अशोक लवासा है ये पूरा composition आप ध्यान रखेंगे CEC के बारे में election commission के बारे में बस इतनी चीज़ें बदलती जो रहती है वो आपको बता होनी चाहिए अगला question हमारे ये है कि किस film ने best critic award जीता था जीओ फिल्म फिल्म का वार्ड जीता था जीओ फिल्म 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 का वार्ड बिला था हिंदी मीडियम ने जीता था बेस फिल्म का वार्ड इतना अभ्याद रखेंगे इसमें और समीक्षक वाले अवार्ड नहीं पूछ जाते हैं अगला question है कि इन में से किस सामाजिक बुराई को eliminate करने की शपत लेने के लिए बिहार के साड़े चार करोड़ लोगों ने एक human chain बनाई थी 21 जनवरी 2018 को मानोस रंकला बनाई गई थी साड़े चार करोड़ लोगों के करीब 14,000 के लिए बीटर लंबी ये मानोस रंकला थी पियार्म बनाई गई थी डावरी और child marriage के खिलाफ याने की दहेज प्रथा और बाल विवा का विरोध करने के लिए 21 जनवरी 2018 तक के latest survey के नुसार किस टेट ने टॉप किया था सबसे ज़्यादा household toilets बनवाने के मामले में सवक्ष भारत mission के तहट ये किस राज ने किया उत्तर प्रदेश ने किया था और काफी ज़्यादा important fact है आपके UPPs के लिए day zero crisis के संबंदित है ये water crisis है ये कहां पर देखा गया था ये Cape Town City में देखा गया था Cape Town City कहां की city है ये South African country की city है यानि South Africa के चहर है Cape Town और यहाँ पर day zero crisis देखा गया था water crisis ठीक है बस इतने fact important है इस सोटे से event के लिए हमारे vice president जी ने एक किताब receive की थी किताब receive करते हैं रहते हैं ये लोगात ने अपनी किताब के पहली copy देने इनको home at last a journey to higher consciousness 20 जन्वरी 2018 को किताब इनों receive की थी इसके लिए एक का है श्रीमती शार्दा शिर वो लूगी इंडिया ने blind world cup में किसको रा करके title जीता था ये fifth edition था blind cricket world cup का और भारत ने जीता था final में पाकिस्तान को रा करके हलो दोस्तों सबी वीवर्स का बहुत बहुत स्वागत एक बार फिर से इस particular वीडियो में हम लोग पिछले 10 महीने के important current affairs कर वीजन करेंगे जैसे हमने कल किया था कल वाला वीडियो अगर आपने देखा है तो आपको पता हम लोग कैसे इसमें cover करेंगे explanation रहेगा बिलकुल मे देश राज की आज की डेट तक भी बनी हुई है इस वजह से आप इसको याद रख सकते हैं एक और important चीज़ यह है कि ये इस समय दो state की गवर्णर है additional charge इनको दिया गया है 36 गड़ का 36 गड़ की गवर्णर बनी हुई है प्रसिडेंट जी ने इनको बनाए था August में August में जो question का answer देना है पहला यहाँ पर statement है कि president is bound to accept the recommendation of election commission election commission का recommendation president को accept करना ही होगा अगर office of profit के संदर्ब में CEC ने कोई भी recommendation अपनी दी है तो यह option आपका सही है और यह आ सकता है आपके exam में जो आपके families वाला matter हुआ था उससे लेकर के question बनाए गया है तो आप ध्यान रखेंगे कि जो election commission के recommendation होती है अगर वो office of profit के संदर्ब में है तो president bound है उसको मानने के लिए यह आप इसमें आद रख सकते हैं अगर CEC चाहे चीफ election commissioner अपने election commissioner को हटाना तो इसमें जरूरी नहीं है कि president उसक demand को accept कर ही लें तो इस question में आपके पहला statement सही है दूसरा statement यहां पर गलत है और तीसरा statement भी यहां पर गलत है International Cricket Council ICC की पहली independent women director बनाई गई थी इनका नाम है इंदिरा नुई इंदिरा नुई बनी हुए थी जब बनाई गई थी यहां की independent director यह PepsiCo की बनी हुए थी MD CEO और आपको बता दें सेप्टमबर में नोंने step down कर दिया था अपने पत से यह MD भी नहीं है अब और ना ही CEO है इसमें PepsiCo की PepsiCo में नए CEO और MDI आये थे उनका नाम है रह्मन लगवार्टा Women International One Day Cricket Pantses में सबसे पहले 200 विकेट लेने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन सी बनी यह बनी जूलन गोस्वामी भारत की तरफ से काफी important है पहले कपतानी भी करती थी इंडिया की जूलन गोस्वामी पर Department of Post ने एक डाक टिकेट भी जारी किया था ठीक है तो एक तरफ उसमें जूलन की तस्वीर थी एक तरफ Victoria Memorial की तस्वीर थी इस डाक टिकेट को जारी किया था पूर्वर्गेटर सौरफ गांगुली ने यह सब चीजें आप याद रख सकते हैं इस पर भी हम लोग जाते हैं पूजा करने खासकर यह मंदिरों की बात यहां पर की जा रही तो जो आफरिंग्स ले करके जाते हैं जो प्रसाद ले करके जाते हैं यह इनिशोर करना कि आप प्रसाद अगर वहां से खरीते हैं तो आपको आँसे दुकानों से काफी सही हाईजि अगला कॉस्चन नमारा C box के बारे में है तो इसको statement से deal करते हैं पहला statement अपारा कहता है C box के बारे में यह एक online complaint management system है या फिर आप simply कह सकते है पोर्टल है इस पर complaints दर्ज की जा सकती है विमेंज के द्वारा अगर workplaces में उनके साथ sexual harassment या molestation या कुछ भी होता है ऐसा तो दू website पर C box उपलब्द है वो women and child development ministry की है तो आपके statement यहां पर सही है पहले और तीसरे दूसरा statement यहां पर गलत है C box का full form आप जरूर ध्यान रख लेना C box के मतलब होता है sexual harassment electronic boxes ठीक है sexual harassment electronic boxes इसका full form है और basically यह पोर्टल जहां पर women शिकायत कर सकती है और अपनी complaint status को track भी कर सकती ह अब अगला question है आपका कि किस country की army ने operation Sinai 2018 शुरू किया था Nile Delta के पास Nile River के डेल्टा के पास Northern Sinai Peninsula के पास तो किस ने किया था Egyptian army ने किया था यानि कि Egypt की army ने पूरा प्रक्रण आप नहीं ध्यान रखेंगे अप इतना समय नहीं है fact वाली चीज़ें पर focus करते हैं US की किस female leader ने लगातार record बनाया यहां पर काफी बड़ा 8 घंटे तक speech देने का podium में खड़े हो करके केवल पानी पी करके बिना किसी break के केवल पानी के साहरे 8 घंटे speech देने का record बनाया था US की leader Nancy Pelosi ने चोटा सा record है ध्यान रख सकते हैं इसको general knowledge के purpose से भी हो सकता है पूचिया जाए अगला आपका question important है Prime Minister Research Fellowship यानी PMRF scheme के तहत अनाउंस करा गया था कि कितनी PMRF scheme के तहत यहां पर मरिटियस students को scholarship दी जाएगी जानी कि कितने लोगों को लाब दिया जाएगा को विलाकर यह छोटा question है आपका 1000 लोगों को दिया जाएगा यहां पर मरिटियस students को और किन-किन लोगों को दिया जाएगा थोड़ा सा देखते इसके बारे में प्राइम मिनिस्टर रिसर्च fellowship आप एक बात ध्यान रग लिए इसमें कि सबसे पहली बात यह ministry of HRD की scheme है यह आपसे बूट सकते हैं और किन-किन को मिलती है कितने-कितने मिलती है यह पोस्ट graduate students को यह मिलती है जो अपने final year में होते हैं यहां तो complete कर चुके होते हैं अपनी master अपने final year और अपने final year यहां पर आपको बिलते हैं total 10 लाक रुपए 2 लाक पर year यहां पर research करने के लिए research grant के रूप में तो यह यहां पर total इसके benefit है यह scheme HRD ministry की है यह आप इसमें याद रखेंगे बढ़ते हैं आगे wish of forever and diverse 2018 का global host कौन था यह भारत था हमारा देश आप जानते हैं काफी news भी रहा था इसकी theme ध्यान रखेंगे मेशा beat plastic pollution अगर day पूछेगे तो most probably आपका यही पूछा जाएगा प्रदानमंत्री मोधी जी ने कहां से palace queen हमसफर की शुरुवात की थी यह काफी एक अच्छी train है काफी high facility वाली train है एक इंदो cities को connect करेगी मैसूर से उदैपूर के बीच चलेगी और काफी सारे station से करनाटक के cover करने वाली है यह आप इसमें याद रखेंगे Union Home Ministry के दौरा वतन को जानों प्रोग्राम किस राज के यूथ के लिए चलाए गया था यह आप से बूत सकते हैं जम्मू और कश्मीर के बच्चों के लिए या फिर यूथ के लिए आप कह सकते चलाए गई थी scheme जिसमें 200 के करीब यूथ को identify किया गया था जो या तो आतंकव Home Minister राजनात सिंग से यह इतना important event नहीं है यह आप से पूछ सकते हैं कि वतन को जानों scheme किस ने चलाए थी यह चलाए थी Home Ministry ने किस राज के यूथ के लिए चलाए थी जम्मू और कश्मीर के बच्चों के लिए ठीक है तो इसके तहत क्या होता है भारत दर्शन करवाए गया इसकी जल्दी से जल्दी सुनवाई करने के लिए Fast Track Court कहां पर खोले गए हैं Assam में World Information Technology Congress 2018 Feb में आयोजन हुआ भारत में हुआ था कि सिटी में यह हुआ था हैदरबाद में ठीक है काफी सारी summits यहीं पर cover कर ले रहे हैं अगर आप चाहेंगे तो summits का एक और separate video भी कर US में यहाँ पर protest हुए थे March for our lives के नाम से March for our lives यहाँ पर विरोध प्रदर्शन हुए थे किसके support में जो gun control के provisions आये थे उसके support में ठीक है इतना fact आप ध्यान रखेंगे पूरे event को ध्यान रखने की आपको अवश्यक्ता अभी नहीं है इस man airlines का एक passenger plane crash हो गया था काफ़ी लोगों ने अपनी जान गवाई थी यह airline किस देश की है यह airline काम करती है इरान में Arctic Sunrise नाम से एक वस्तू news में थी यह क्या चीज थी यह Greenpeace की एक research वीजल थी यह काफी important जहाज था यह Greenpeace का Arctic Sunrise आप इसमें बस इतना ही ध्यान रखें दारंगीरी नाम का जो market है यह पूरे Asia का सबसे बड़ा केलों का market है बनाना market यह कहाँ पर पड़ता है यह बढ़ता है असम में ठीक है ध्यान रखेंगे इसको एक university research के नुसार 36 गड़ में लायचा variety का एक चावल पाया जाता है जिसके अंदर anti-cancer properties पाया जाती है यानि कि उसमें कुछ ऐसी properties नहीं तें जिससे cancer के tissues को destroy कर सकते हैं cancerous tissues को destroy कर सकते हैं लेकिन normal tissues को नुकसान किये बिना तो यह किसमें research किया था यह IGKV ने किया था इंद्रा गांधी क्रिशी विस्वद्याला यह रायपूर्म पढ़ता है इन्होंने कुछ वरायटिक होजी थी महाराज जी लायचा और गत्वान करके यह कुछ ऐसे चावल है जिनसे cure कर सकते cancer को और बिना ज़्यादा body को नुकसान पहुचा हुए तो बस आप इसमें याद रख सकते हैं कि लायचा क्या है यह लायचा चावल है किस देखोजा IGKV ने इंद्रा गांधी क्रशी विस्वद्याले कहां पढ़ता है रायपूर में चेन्नाई open tennis tournament 2018 का men single event किसने जीता है men single event का title जीता है जॉर्डन थॉम्सन ने और फाइनल मेंहों ने इंडिन प्लेयर को राया था यूकी महम्री को कावेरी डिस्प्यूट पर जो latest decision आया है सुप्रीम कोट का उसके अंतर गत सबसे ज्यादा पानी किस राजी को बिलने वाला है सबसे ज्यादा पानी मिलेगा तमिल नाडू को ये overall हम बता रहे हैं ये मत देखिएगा कि latest decision में अधिक किसको बिला है overall अधिक किसके पास है प पास TMC बिलेगा ये आप नंबर ध्यान रख सकते हैं नंबर से question आ जाते हैं अब ये history का question है कि सबसे पहली बार ये कावेरी रिवर पर ट्रेटी कफ साइन की गेजी state of मैसूर में और अमदरास presidency में कावेरी वाटर की sharing के लिए काफी पहले 1892 में कावेरी वाटर डिस्प्य ट्रिबूनल का गठन कब हुआ था ये हुआ था 1990 में अब हमको इस पूरे प्रक्रेंट में उस राज को identify करना है जिसका कावेरी वाटर डिस्प्यूट से कोई भी लेना देना नहीं है तेलंगाना का कोई मतलब नहीं इससे कावेरी वाटर डिस्प्यूट कितने राजियों ये केरल के शहर मना जाए गा और अफकोस तिर्वनagne पूरम में मध्ध प्रदेश के किस जिले में आपको बताना है कि श्थेट का पहला butterfly garden शुरू किया गया था बटरफ्लाई गार्डन राय सेंड नाम की जगह पर शुरू किया गया है मध्य प्रदेश में काफ़ इंपॉर्टन कोश्चन है आपके स्टेट पीसेस MP वाले स्टेट पीसेस के लिए उत्तर प्रदेश वालों ध्यान रखो आपके कान पूर्म पढ़ता है बटरफ्लाई गा ठीक है इतना इधियान रखेंगे इसमें Central Tribal Ministry ने डिसाइट किया है कि 562 और एकलव वी मॉडल रेजिडेनिशल स्कूल खोले जाएंगे इंडिया में आपको बताना है इसमें कि एकलव रेजिडेनिशल स्कूल की स्कीम कब स्टार्ट की गई थी स्टार्ट की गई थी 1998 में अलंकि पहला स्कूल बाद में खोला गया था संदू होजार में आप यह दियान रखें इसके बारे में Tribal मामलों के मंत्राले के द्वारा समर्थिती स्कूल होते हैं इन में से किस देश में जेडेक नाम की भाषा की खोच की गई थी जो केवल 280 लोगों के द्वारा बोली ज से काफी न्यूस में रही थी यह दियान रखें इसके बारे में D.A.C.A. Deferred Action for Childhood Arrivals Program यह प्रोग्राम है युएस का फैब 2018 में नई दिल्ली में सब्मिट हुई थी World Sustainable Development Summit इसका आयवजन किस ने करा था इसका आयवजन करा था The Energy and Research Institute T.E.R.I. ने उत्तर प्रदेश के बजट से related question है उत्तर प्रदेश के बजट पर सरने वीडियो बनाये था आप उसको देख लीजेगा बार बार लगातार उसे question जरूर आपका आएगा एक fact उससे लेते हैं उत्तर प्रदेश के बजट में जो आये था 16 February 2018 को इसमें fiscal deficit कितना estimate किया गया था इस वर्ष के लिए जो चल रहा है 2018 2019 ये किया गया था 2.9% of GDP 2.9% of GDP इसको और specifically हम लिखें तो ये हो जाएगा 2.96% of GDP Cyril Ramfosa बने थे किस देश के president ये बने थे South Africa के और उन्होंने Jacob Juma की जगह ली थी जो काफी दिन से यहाँ पर office में बने वुए थे किस देश के PM ने अभी एक अनोखी तरह का order पास किया था जिसके तहत उस देश के cabinet minister अपने personal staff के साथ sexual relationship सिर्फ स्टैबलिस नहीं कर सकते थे ये किस ने कहा था Australia के PM ने Australia के PM इस समय कौन है प्रेजेंट में आप नाम लिख करके comments में बताएं तो ये important आप धियान रख सकते हैं अनुखा सा fact GDP के assessment के लिए अब base year बदल दिया गया है पहले 2011 हुआ खड़ता था अब ये क्या होगा अगली बार से base year रखा जाएगा GDP estimation के लिए साल 2017-2018 important fact है ध्यान रखें इसको हमारे देश का कौन साराजी ये वो पहला राजी बना है जिसने sponsor किया है हमारे देश की hockey team को hockey men's team को इन्होंने किया है ओडिशा राजी की सरकार ने अभी हाल में चरजा में रही जो guidelines है OIE guidelines इनका संबंध किस से है इनका संबंध है Animal Disease Control से EY Entrepreneur of the Year 2017 ये किताब किसको बिला था ये मिला था इंडियन ओरीजिन के संजीव बजाज को आउश्मान भारत के Mission Director कौन बनाए गए है आउश्मान भारत के Mission Director है दिनेश रोडा अगर आपसे बूचें आउश्मान भारत के CEO कौन है तो वो होंगे इंदू भूशन ठीक है इंदू भूशन आपके CEO है और Mission Director है श्री दिनेश रोडा नॉस्ट्रो अकाउंट चर्चा में रहते हैं इनका डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए यह एक अकाउंट होता है जो इंडियन बैंक 15 फरवरी 2018 को यह 41 में बने थे खटग प्रसाथ शर्मा ओली ध्यान रखेंगे इनका नाम पीम यह बन गए थे और री इलेक्ट हुए थी यहांकी प्रसिडेंट विद्या देवी मंडारी तो इन दोनों के नाम अट लिस्ट आप याद रख सकते हैं नेबरिंग कंट्रीज के ह अठारक रिपोर्ट के नुसार भारत की रैंक क्या है वर्ल्ड में डिफेंस बजेट के मामले में यानि कि रक्षा उत्पादों पर खर्च करने के मामले में भारत किस नमबर पर आता है लिस्ट में कितने नमबर पर आता है यह आता है फिफ्ट रैंक पर डबल आई-डबल मिलिट्री बैलेंस नाम से रिपोर्ट पब्लिश करता है और ये क्या है ये थिंक टैंक टाइप का और्गनाइजेशन है ये कहां का है यूके का है और इसने लिस्ट बनाई यहां पर देशों की जो सबसे ज़्यादा रक्षा उत्पादों पर खर्चा करते हैं तो टॉप पर रखा गया यूएस को फिर चाइना का रंबर फिर साओधी यरप का फिर रशिया का फिर इंडिया का तो टाप पर कौन है और इंडिया की रेंक्या है बस इतने में आप यह याद रख सकते हैं रिपोर्ट का नाम मिलिट्टी बैलेंस 2018 है इसको पब्लिश करता है यूके का एक और्गनाजेशन इंटरनेशनल इंस्ट्यूट फॉर स्ट्राटिडिक स्टडीज इंटरनेशनल इंस्ट अगला कोश्यन है कि पंजाब नैशनल बैंक की मुंबई ब्रांच में कितने रुपए का स्कैम यानि कि घोटाला सामने आया था और यह काफी चर्चा में रहा थ जाता है यह दिया जाता है स्वीडन में यह आप इसमें आद रखेंगे क्योंकि एक ऐसा अवार्ट्स रिलेटेट फैक्ट है जो मैंने मिस्कर दिया था अपने अवार्ट्स के डिडिकेटड वाली वीडियो में रिसेंटली सरकार ने एंटी नार्कोटिक स्कीम को तीन वर रहते हैं रक्षा यह की कुंड इंडिया गेट के पास तो उसमें जगे जगे से जल और मिट्टी ले करके आई जाएगी तो वहां पर वो कुंड बनवाए जाएगा ठीक है तो यह एक आपका और्नमेंटल परपस से था इसका कोई ओफिशल लेना देना नहीं किसी स्कीम से किसी important campaign से इतना ही आप इसमें याद रख सकते हैं प्रेसिडेंट जी ने एग्रिकॉन की शुरुआत कहां से की थी बस इतना ही आप से बोच सकते हैं एग्रिकॉन की शुरुआत कहां से हुई थी एकानपुर से हुई थी चंदर सेखर आजाद यूनिवस्टी जो है agriculture की यह हाँ पर इसकी शुरुआत हुई थी एग्रिकॉन धोजार रठारा की यह आप इसमें याद रखेंगे रिसेंट रिपोर्ट्स के नुसार जो हलफ नामा दिये जाता है अपनी आय दिखाने वाला तो उसके नुसार इस समय हमारे देश के सबसे अमीर चीफ पिनिस्टर कौन सरकार इनकी आय कल बिलाकर करीब 26 लाग रुपए के करीब बताई गई थी साहित अकाडमी के नया करीशदेंट प्रिसेंट कौन अपॉइंट हुए हैं साहित अकडमी के नयाilli के बने हैं चंदरशेखर कुमार ठीक है अपॉइंटमेंट वाला इंपोर्टन फैक्ट है श्र बताया जाता है कि करीब 193 तरह की diseases का screening test हो सकता है एक single go में एक single test के हिसाब से ये एक independent medical institution की खोज है या फिर कह सकते हैं कि उसका work है जिसका नाम है इसी नाम में छिपा हुआ है SEMA 4 करके इसका नाम है और SEMA 4 Natalis इस test का नाम रखा गया है करीब 6500 डॉलर खर्च करके इस तरह के test करवाय जा सकता है और शोटे से बच्चे में उसके आगे आने वाले 10 साल के अनुवान सिक गुणों की खोज भी कि जा सकती है यह ऐसा DNA screening test है जिसमें आने वाली बिमारियों की भी forecasting की जा सकती है Recently LPG पंचायत कहां पर हुई थी यह राष्टपती भावन में हुई थी इस तरह कोशन कभी नहीं आएगा कोशन किस तरह का आएगा कि पहली LPG पंचायत कहां पर हुई थी या फिर इसका लक्ष कित्ता रखा गया है कि कितनी LPG पंचायत हमको करवानी है इस particular date तक यह दोनों चीज आप comments में लिख करके बताएंगे पुराने वीडियोस अगर आप हमारे देखते हैं तो हमने आपको ज़रूर बताया है मैंने खुद बताया है यह लिख करके बताये comments में कि LPG पंचायत सबसे पहली कहां पर आयोजित हुई थी और इसमें करते क्या है बेसिकली अब इहाल ही में किस country ने J20 Shield Fighter को अपने Air Force में सामिल किया है J20 Stealth Fighter एक basically aircraft काफी powerful और यह USA के पास होता था Advanced Technology वाला high-end aircraft और इसको खरीदा था या फिर अपने Air Force में शामिल किया था कह सकते हैं चाइना ने तो काफी यह news में चीज रही थी आप ध्यान रखेंगे इसके बारे में खाली US के पास हुआ करता था और यह Asia का पहला country बना था जिसने इसको अपने Air Force में सामिल किया था Feb 2018 में प्रदान मंत्री मोती जी ने किस देश में पहले Hindu Temple की नीव रखी थी पहले Hindu Temple का शुबारम किया था UAE में UAE में किया गया था बीच के एक्जाम में पूछा गया था Air Force के एक एक्जाम में पूछा गया था मद्ध प्रदेश से तीन Tiger जो है Translocate की जाने थे सतकोशिया Tiger Reserve में सतकोशिया Tiger Reserve आप कहां देखेंगे या आप देखेंगे Odisha में ओडिशा में सतकोसिय टाइगर रिजर्व है ओडिशा के दो इंपोर्टिन नेशनल पार्क हैं बीतर का इंडिका नेशनल पार्क और सिंपलीपाल नेशनल पार्क किस कंट्री की पारलिमेंटरी बिल्डिंग गिर के ढह गई थी साइकलोन गीता के कारण गीता नाम के साइकलोन कारण पार्लिमेंटरी बिल्डिंग डह गई थी यह किस देश में डह गई थी यह फिजी में डह गई थी आपको बता हूँ यहाँ पर रेट से टॉंगा भी लिखा हुआ है टॉंगा में बिल्डिंग ने गिरी थी टॉंगा में काफिज जादा दवस् उसने एक special तरह का dark ticket जारी किया था उस person के नाम जिसने पहली बार रसगुला create किया था ठीक है सबसे पहली बार रसगुला बनाये था इस व्यक्ति ने उसके नाम पर dark ticket जारी किया गया था इन व्यक्ति का नाम है नभीन चंदरदास nationwide ceasefire agreement NCA किस देश से संबंदित है ये संबंदित है म्यानमार से म्यानमार की डिफेक्टो लीडर है आंग सांग सू की काफी सारी प्रुसकार इन से चीन लिए गए है और लेटिस्ट में से मानद नागरिक्ता चीन ली गई है कैनेडा के द्वारा दी गई ध्यान रखेंगे इसको थर्ड डिफिकल्ट डायलॉग फोरम का यवजन कहां पर हुआ था नाइन फैब को ये हुआ था गोवा में चलते हैं आगे अगला क्वश्यन है आपका इंडिया स्टेट ऑफ फोरेस्ट रिपोर्ट 2017 से इंडिया स्टेट ऑफ फोरेस्ट रिपोर्ट पर मेरे गहल से सर ने वीडियो डाला हुआ है अगर आपने नहीं देखा तो आप लोग देख लीजिएगा उससे सवाल जरूर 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 आएंगे आपके UPPCS prelims में कोई भी आ सकता है बहुत सारे फैक्ट से उसमें तो एक फैक्ट इसमें से लिया है हमने इंडिया स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट 2017 के नुसार किस राज में सबसे ज़्यादा क्रोथ रिपोर्ट की गई है मैंगरू कवर की यानि कि मैंगरू कवर सबसे ज़्यादा किस राज में बढ़ा वुआ पाया गया है पिछले दो सालों में 82 स्कॉयर किलोमेटर यहा यहां पर हुआ है महाराष्ट में काफी इंपोर्टेंट फैक्ट यह ध्यान रखेंगे मैंगरू कवर में बढ़ोतरी की इस राज ने की है पिछले दो सालों में लगातार महाराष्ट ने कुछ नहीं तो दो बैसिक फैक्ट आपको ज़रूर पतावने चाहिए इसके बारे गया था फॉरेस्ट और ट्री कवर मिला करके पूरे इंडिया में और अगर केवल फॉरेस्ट कवर की बात कर लें तो कितना पाया गया था कोमेंट्स में लिखकर बताईए हमको इसी रिपोर्ट में अगर आपसे पूचे कि टोटल जोग्राफिकल एरिया के रिस्पेक्ट म में परसेंटेज की हिसाफ से सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर कहां पर पाया गया है तो यह पाया गया है लक्ष दूइप में ठीक है इंपोर्टेंट चीज है इन में से किस राज में एशिया का सबसे बड़ा वार्षिक क्रिश्चन कंक्लेव हुआ था रिलीजिस नाम सेे मार्में कंवेंशन वगा था केरयल में कहां पर उधा इस्टिक्ट Though जहां पर आपका सब्री माला टेंपल पड़ता है किस देश की city council ने announce किया था कि जितने भी अमीर लोग है, well-deer homeowner है, उनको जितना tax निरधारित किया है, वहाँ की city council के दौरा उससे अधिक tax देना चाहिए guilty tax group में, ठीक है guilty tax group में tax देने को बोला था London ने, ठीक है important है fact peculiar भी है, अजीब सा है या आ सकता है आपके exam में इसको असान भासे में से समझीए कि जितना tax देना होता है, उससे ज़्यादा voluntary contribution या फिर कैसकते donation की जाने की बात कई थी जितने भी wealthy लोग हैं, लंडन के city council में, वहाँ पर guilty tax group में, ठीक है guilty tax उठ सकते हैं कहाँ पर introduce किया गया था तो आईए, आप ध्यान रखें UK London में बस इतना, ministry of power के नए निर्देशों के नुसार, अगर कोई नया thermal power plant लगाया जाता है, extension unit को छोड़ करके तो उसकी अधिक्तम दोरी एक coal field से कितनी हो सकती है यह स्पेस्वाई की गए थी 500 km एक coal field में और एक आपके नया thermal power plant पे maximum दोरी 500 km की रहनी चाहिए, इससे अधिक नहीं इन में से किस public sector bank ने सबसे ज़्यादा bad loan कमाया था कितने का 20,349 करोर रुपय का वर्ष 2016-2017 में records के नुसार, जो कि public sector banks के bad loans के महमले में top पर है, यह किसने top किया था State Bank of India ने अक्षे कुमार की नई film जो आई थी bad man, वो किसके जीवन पर आधारित है यह अरुनाचलम, मुरुगनन्थम के जीवन पर आधारित बनाई गई थी इंडिया और साउथ अफरिका की bilateral series में एक ODI एक वंडे खेला गया था, pink ODI के नाम से, pink जर्सी में खिलाड़ी उतरे थे यहाँ पर, तो pink ODI के मकसद क्या था, यह fund जुटाना था यहाँ पर breast cancer patients के लिए हम लोग 10 February को क्या मनाते हैं, 10 February को celebrate किया जाता है National Dewarming Day Kalo India School Games 2018 में सबसे ज़्यादा gold medal किस राज ने निकाले, यह अरियाना ने निकाले हैं International Intellectual Property Index 2018 को देखते हैं हाँ पर, तो इसमें statements के माध्यम से देखते हैं, तीन statement हैं हाँ पर, पहला statement यहाँ पर यह कहता है कि it is published by World Intellectual Property Organization Vipo इसको publish करता है, दूसरा statement यहाँ पर कहता है कि India की रैंक यहाँ पर 44 वी रही है, तीसरा statement यहाँ पर कहता है कि Switzerland ने यहाँ पर टॉप कर दिया है तो यहाँ पर आपका statement सही है पहला और तीसरा, इंडिया की रैंक यहाँ पर 44 वी ना होकर कि कितनी है, इंडिया की रैंक इस बार 57 वी, 57 वी रैंक इंडिया की आप देख सकते नीचे यहां पर लिखा हुआ है और लगातार भारत इंप्रूव करता आ रहा है खुद को 2015 में 81 रैंक, 2016 में 68 वी रैंक, 2017 में 60 वी और आपकी बार 57 वी रैंक इंडिया को मिली है टॉप पर रहा है स्विट्जर लैंड, फिर नीदर लैंड का रंबर आता है स्वीडन का इतनी लंबी लिस्ट नहीं रटनी होती है इसमें टॉप पर कौन रहा है इंडिया करेंग 57 वी इस बार और यह कौन पब्लिश करता है हमने देखा इसको वर्ल्ड इंटलेक्ट्वल प्रॉपरिटी और्गनाजेशन यहने कि वीपो इसको पब्लिश करता है जन्रेलाइजड सिस्टम आफ प्रिफरेंसेश जी एसपी प्रोग्राम नीज में था यह किस कंट्री से संबंदित है यह यूएस से संबंदित है इनमें से किस यूणिवर्स्टी ने पहली बार ग्रो किये थे Human X Laboratory में ठीक है काफी लंबी प्रोसेस है इसको नहीं बताऊंगा मैं यूणिवर्स्टी औफ एडिनबर्ग ने ऐसा प्रयोग किया था यहां पर यह ब्रिटिश उनिवर्स्टी है उनिवर्स्टी औफ एडिनबर्ग इनों ने ग्रो करने का काम किया था Human X Laboratory में मोधी जी की दो किताब है एक्जैम वारियर्स यह ओरिजिनल ली छपी थी आपकी अंग्लिश लैंविज में इसका हिंदी वर्जन किसे लॉंच किया था हमारे चीफ मिनिस्टर उतरप्रदेश के योगी आदित नाजी ने इंडिया ग्रेप हार्वेस्ट फेस्टिवल कहां पर मनाया गया था यह मनाया गया था महराश्टर के नासिक डिस्ट्रिक्ट में उरुरा कार नियुवाल जिसको युनेसको ने वर्ल्ड हरीटेज साइट की लिस्ट में सामिल किया था एक intangible heritage की कैटेक्री में यह कहां पर आपको देखने को बिलती है यह आपको देखने को बिलती है बॉलिविया में National Science Day हम लोग कब बनाते हैं, National Science Day हम लोग बनाते हैं, Feb 28 तारीक को, Feb 28 तारीक को National Science Day जो अपकी बार मनाया गया था, इसकी theme रही थी, Science and Technology for a Sustainable Future, किस राज ने खुशी स्कीम इंट्रेडिूस की थी, यहां पर rural में रहने वाली girls के लिए, युवतियों के लिए, sanitary napkin distribute करने के लिए, किस ने की थी, ओडिशा ने, खुशी स्कीम जो संबंदित है, sanitary napkin की ओडिशा की है, महराष्ट्र भी इससे संबंदित स्कीम लेकर के आया था, लगबख similar योजना उसका नाम था, असमिता योजना, ध्यान रखेंगे इसके बारे में, और 8 मार्च 2018 को युनियन अधार कार्ड किस कलर का शुरू किया था, ये ब्लू कलर का अधार कार्ड था, पांच वर्ज से कम उम्र के बच्चे, ब्लू कलर का अधार कार्ड बनवाने वाले थे, अलांकि अब constitutional तो है जरूर अधार कार्ड लेकिन अब लगे का नहीं जादा कहीं, ये बात आप जानत स्वजल प्रोजेक्ट कि से संबंदित है यह किस राजी का प्रोजेक्ट है यह है राजस्थान का नौंबर 2018 में किताब आएगी जिसका नाम है बिकमिंग बिकमिंग किताब अभी सेल पर नहीं है यह किताब है मिशल ओबामा की ध्यान रखेंगे काफी काफी important किताब है मिशल ओबामा इसकी लेकिका है किताब का नाम है बिकमिंग हमारी यूनियन हेल्थ मिनिस्टर श्री जेपी नडड़ा ने लांच करा था वाइरल लोड टेस्ट को फैब 2018 में यह किस डिसीज के ट्रीटमेंट से संबंद रखता है कि संबंदित है acquired immunodeficiency syndrome यानिकी AIDS से वाइरल टेस्ट और सरकार ने वादा किया था कि यह free में मिल सकेगा सभी को Health Ministry के द्वारा PLHIV परसन को PLHIV इस टेस्ट के माधियम से assessment कर सकते हैं कि जो उनका anti-retroviral treatment चल रहा है कितना हद तक कारगर हुआ है उनके शरीर को HIV ने कितनी चती पहुंचाई है और anti-retroviral treatment की status क्या है वगर अगला भी question AIDS related ही है इसमें हम को बताना है question में कि कि किस disease से सम्बंदित है project 90-90-90 project 90-90-90 project है UN AIDS का रिक्रम का है यह और AIDS से सम्बंदित है इसके लक्ष है तीन 90-90-90 लक्ष से सम्बंदित है 2020 तक UN AIDS का मानना है कि 90% लोग यह पता कर सकेंगे कि उनके HIV का status क्या है 90% लोगों को anti-retroviral treatment therapy मिल सकेगी sustained तरीके से कम पैसे में और 90% P-LHIV में फायदा भी देखने को मिलेगा इस anti-retroviral treatment therapy से यानि कि cool मिला कर वो लोग एक सहच जीवन जी सकेंगे इस therapy के मादर यम से आगले question में आपको बताना है कि 68 बर्लिन film festival में बेस्ट film का golden beer पुरुसकार किस film को गया है ये गया है touch me not नाम की फिल्म को 23 में winter olympic 2018 के बारे में statements देखते हैं पहला statement ये कहता है इसका आयोजन हुआ था प्योंग चांग में जो कि पढ़ता है साउथ कोरिया में दूसरा statement कहता है कि नॉर्वे ने सब ज़्यादा medal जीते थे त्रिसरा statement कहता है कि इंडिया ने कोई भी medal यहाँ पर नहीं जीता था तो तीनों statement आपके यहाँ पर सही है प्योंग चांग विंटर ओलंपिक 2018 का शुबंकर यानि कि मैं स्कॉट कौन रहा था कॉमेंट्स पिलिख सकते हैं आप अगले विंटर ओलंपिक गेम्स का यहाँ पर होगा यह होगा बीजिंग में और बीजिंग ऐसा country बन जायेगा जिसने summer और winter ओलंपिक का यहाँ जन साथ में किया रहा होगा यानि कि एक बार summer का यह कर चुका है बीजिंग और अपकी winter का कर लेगा summer का कप किया था इसने 2012 में और 2022 में winter का कर लेगा तो यह ऐसा देश बन जायेगा जिसने summer और winter ओलंपिक दोनों का आवजन किया हो Hello दोस्तों सभी वीवर्स का बहुत बहुत स्वागत एक बर फिर से इस particular वीडियो में लोग last part अपना करेंगे English वाले current affairs के version का यह पार्ट काफी जाद आपके लिए important रहने वाला है क्योंकि इसमें मैं cover करूंगा पिछले करीब 3-3 महिने के important mcqs और जो लोग भी देखना चाहते हैं वो देख सकते हैं इसको जिसको हिंदी वाला देखना यहां time based करने के बुझाए directly जाकर के देख सकता है जिसको इंग्लिश वाला देखना है वो यहां से देख सकता है तो चलिए इसमें शुरुवात कर लेते हैं बिना time based के justice राजेश बिंदाल कमीटी ने अपनी report submit कर दी थी राजेश बिंदाल कम समीटी गठन किस लिए किया गया था यह आप से पूछ सकते हैं इंटर country removal and retention of children के लिए इन्होंने अपने report सौप दी थी ठीक है हम बता चुके हैं आपको हेग convention में इंडिया इसलिए नए इंटर रुपाय था क्योंकि इंटर country removal और retention of children के लिए specific laws हमारे पास मौजूद नही हैं तो इस पर recommendations देने के लिए राजेश बिंदाल समीती के गठन किया गया था जिसके head है justice राजेश बिंदाल इनमें से अफस्पा जो है किस राजे से अटा दिया गया था और काफी चर्चा में रहा था 31 मार्थ 2018 को अफसा अटा दिया गया था मिगाले से September 2018 में participation होगा क्योंकि हमारी foreign minister इस समय एक women है आठवां South Asian judo championship हुआ था 2018 में इसमें इंडिया ने दोनों में जीता था ये मेडल मेन और विमेंड डोनों टीम्स ने कहां पर हुआ था अप्रेल 2018 में ललितपूर में हुआ था नेपाल में इसमें इंडिया की मेंस टीम ने और विमेंस टीम ने दोनों ने यहां पर जीता था इस टूर्नमेंट को सोपर कप फुटबॉल टोर्रमेंट कभी जेता कौन रहा है इस बार बैंगलूर एफसी ने जीता है ठीक है ध्यान रखेंगे इसको मारियो एब्दो बेंटोस कहां के राष्टपती बने थे ये बने थे परागवे के नाभी ताजिमा जिनको oldest person in the world बताया जा रहा था उनका हाल में निधन हो गया वो कहां की रहने वाली थी वो जापान की थी इनकी age थी करीब 117 वर्स ठीक है तो इनका death हो गया है अभी तक reported ये world की सबसे oldest person है ठीक है ये female है पहली बार ऐसा हुआ था कि किसी सैनिक स्कूल मे गल्स का admission allow कर दिया गया था कैटन मनोच कुमार पांडे सैनिक स्कूल में गल्स को admitted अब किया जाने लगेगा ये कहां परस्तित है ये मनोच कुमार पांडे सैनिक स्कूल है उत्तरफ देश में 11 राजियों ने गुवाहाटी declaration घोशित किया है ये किस से संबंदित है ये संब environment day की theme से जो रही थी beat plastic pollution ठीक है तो याद करना आसान है environment day में क्या रही थी beat plastic pollution जो हम लोग पांच जून को celebrate करते हैं earth day हम लोग ने मनाया था इसमें theme रही थी 2018 के लिए end plastic pollution criminal law amendment ordinance जो है 2018 में इसमें कौन सा provision नहीं शामिल है option number c में जो provision दियावा है death penalty for gang rape of girls under 16 years यह death penalty नहीं इसमें 20 वर्ष तक की सजा है तो यह आप याद रखेंगे जिसको उम्र कैद तक भी बढ़ाया जा सकता है तो यह provision है death penalty है लेकिन वो under 12 years के लिए है जैसे यहाँ पर लिखावे option number b में civil services day हम लोग कब बनाते हैं बनाते हैं की सप्रेल को आधी शंकराचार हिंदुइस्म greatest thinker इसकी पहली काफी प्रिसेडेंट जी को भेट की गई थी किसके दौरा इसके author कौन है आधी शंकराचार हिंदुइस्म greatest thinker के लिए खक है मिस्टर पवन वर्मा मुक्सेंड author में वैसे हम बता चुके हैं लेकिन अब MCQ कर रहे हैं तो सब पुद देखेंगे इसमें last time के रिविजन के लिए cabinet ने restructure कर दिया है national gram सुराज अभियान को राश्ट्री ग्राम सुराज अभियान अपने कल्मिनेशन तक कप महुचेगा यह बताना है आपको March 31, 2030 तक हमारा यह national gram सुराज अभियान जो है अपने targets को अचीव कर लेगा और खत्म हो जाएगा ध्वनी से शब्द और चिन एक्जिबीशन इसका inauguration कहां पर हुआ था इसका inauguration वह थो मुंबई में और बी यहां पर सही है जनरली हम लोग सोच लेते हैं ऐसा कुछ भी होता है अपको बताना है कि पहले प्रेस्डेंट कौन थे जिन्होंने सियाचिन को विजट किया था इस cancer हो जाएगा रॉक्टर ए पीजी अबदुल कलाम यह पहले थे जिन्होंने सियाचिन को विजट किया था और बन गया रामनात कोविन जी एरफोर्स के एक्जाम में इससे कोशन पूछा गया था लेकिन इस तरीके से नहीं पूछा गया था वो पूछा गया था कि सेकंड प्रेस्टेंट अमारे कौन बने हैं जिनोंने सियाचिन को विजिट किया है तो उस समय उसका एंसर था रामनात को विन तो यह आ सकता है आपक पिनिस्टर्स की हुई थी और एक बार में सम्मिट हुई थी तो इन तीनों का अलग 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 अपको धियान रखना पड़ेगा में सम्मिट किंग डाव में हुई थी आपकी तो यह आप जरूर धियान रख लेना इसमें आपको बताना है कि जो काफी बड़ा एक्विजिशन हुआ था फ्लिपकार्ट का वालमार्ट के द्वारा तो फ्लिपकार्ट को 16 बिलियन डॉलर दे करके कितने प्रतीशत स्टेक्स खरीद लिए गए थे वालमार्ट के द्वारा इसमें 70% स्टेक्स खरीद लिए ग कोच की गए थी ओडिशा में इन में से कि स्राज जी की चीफ मिनिस्टर ने अपनी पार्टी के नाम का एक सिक्का ढ़लवाया है और उसमें खुद की भी फोटो लगाई है लोगो लगाया है यह किस्दे किया है तेलंगाना की चीफ मिनिस्टर के चंदरशेखर राओ ने कटास राज टेंपल जो अभी न्यूस बिरा था ठीक है यह कहा पर स्थित है यह न्यूस में स्थित है यह पाकिस्तान में स्थित है एक मत्टूर नाम के विलेज की खोच की गई है कहां पर जहां पर जो नेटिव्स है केवल और केवल संस्कृत बोलते हैं वो भी शुद्ध यह कहां पर पाया जाता है विलेज यह आपको देखने को बिलता है करनाटक में करनाटक में बेंगलूर से 200-300 km के आसपास यहां पर एक मतूर नाम का विलेज है यहां पर करीब 630 लोग रहते हैं और सारे के सारे एकदम शुद्ध संस्कृत भासा में बात करते हैं लोव इंस्ट्यूट एशिया पावर इंडेक्स में इंडिया को क्या रैंक दी गई है इंडिया को रैंक दी गई है इंडिया को रैंक दी गई है चौथी इसमें 25 कंट्रीज का डेटा लिया गया था ठीक है लोव इंस्ट्यूट एशिया पावर इंडेक्स जो है प्रिपेर क जाना चाहिए और्गनाईजेशन ऑफ इस्लामिक कॉंफरेंस में यहां कि ओ आई सी में किसने प्रस्ताव रखा था बंगलादेश ने अप्शन नमबर डी यहां पर सही है नैशनल नूट्रीशन मिशन और राश्ट्री पोशन अभियान जो है सिप्टम्बर मनाया गया था उसमें फंडिंग ली गई थी वल्ड बैंक से कितना फंड किया था वल्ड बैंक नहीं आपको बताना है टोटल लोन जो लिया गया था वल्ड बैंक से नीती आयूग ने आटिफि renowned के लिए और और आटी फिशिल इंटेलिजेंस को कंट्री में है करने के लिए किस और्गनाजेशन की साथ समझेंभाटा किया है यह किया है घूगल के साथ डेकेंड डायलोग कॉन्फरेंस एक ओन एकनोमिक डॉलप्मेंट 6 मई 2018 को कहां पर हुआ था यह वह था है इदरबाद में option number C सही है थोलू बोमलाटा यह news में था यह क्या चीज है मैंने आपको साथ हिंदी वर्जन बता दिया था classical dance of करनाटक उसको सही कर ली देगा आप लोग classical dance of करनाटक नहीं है आंध प्रदेश का एक puppetry theater है ठीक है इसमें exhibition होता है कट पुतलियों का कट पुतलियों का तमाशा इसमें दिखाया जाता है यह है थोलू बोमलाटा यह आंध प्रदेश का है ठीक है हिंदी वर्जन वाले में यह गलत हो गया था ध्यान रख्येगा अब माइक्रो बीड्स चर्चा में आये थे हमको इनके बारे में कुछ स्टेटमेंट्स को टेक्री में तो तीनों यह आप्शन यहाँ पर सही है ब्यूरो अफ इंडिन स्टेंडर्ट्स ने इनको कॉस्मेटिक प्रोड़क्ट के रूप में अनसेफ करार दिया है ठीक है तो ध्यान रखेंगे इसको ग्रैविटी रैट अभी चर्चा में रा था यह क्या चीज है यह एक साइबर मालवेर है ठीक है ग्रैविटी रैट एक साइबर मालवेर है एक रिशेंट स्टडी के नुसार वर्ल्ड का सबसे बिजिएस्ट एयर रूट कौन से पाया गया था यह जुलाई में सर्वे हुआ था कौन से पाया गया थे सिंगापूर से कौला-लंपूर तक जा रहा था इसके मतलब जो समीति चाहन करती थी Nobel laureates का Nobel Prize 2018 के लिए उस पर आरोप लग रहे थे sexual assault वगएरा के तो Nobel Prize literature में नहीं दिया जाना था और फाइनली नहीं दिया गया था for higher education and start a new business अगर उच्छी शिक्षा प्राप्त कर रही है मतलब उच्छी शिक्षा के लिए या तो कोई नया आपदा से उनको नुक्सान नहीं पहुंचे यांगली फेस्टिवल को कहां मनाया जाता है यह असाम की मनाती है टिवा ट्राइब्स ध्यान रखेंगे विश्व का सबसे बड़ा इसका ग्लाउस हाउस जो है उसको दुबारा से खोल दिया गया है इसका नाम है क्यूंगारण क्यूंगारण कहां पर है यह है इंगलैंड में अप्सिन नबर डी निवली फॉर्म डिइफेस्ट्र प्लाइनिंग कमिटी के अध्यक्ष कौन बनाए गया है स्टेट में पढ़ता है मुंबई के बाद दूसरा सबसे बड़ा एरपोर्ट बिल करने की योजना है मुपा में केंदर सरकार ने मल्टी रीजनल डवलप्मेंट प्रोग्राम का नाम बदेल करके क्या रख दिया है इस तरही के से क्वेश्चन्स पूसे जाते हैं सरकार के कहां से पाया गया है हमको बिला है वेस्टर्न गाट से इसकी जो लंबाई है हमारे नाखून से भी कम है हमारे उंगलियों का नाखून होता है उससे भी कम है यह वर्ल्ड हेल्थ और्गनाजेशन ने जो विश्व की सबसे 20 टॉप मोस्ट पल्यूटेट सिटीज की सूची इसके इसके अंदर कितनी सब सिकीमस आती है इसके अंदर आती है 11 सब स्कीम नासा का जो insight mission है वो किस ग्रह से संबंदित है किस ग्रह किस internal structure की study करने वाले हैं मार्स की करने वाले हैं इस mission के तहट नासा वाले मेकनू चक्रवाद जो आया था वहाँ पर इसने किस area को effect किया था इसने Arabian Sea के आसपास वाले area को और coastal देशों को effect किया था एक चीज आज कल काफी चल रही है अगर कोई cyclone आता है तो यह पूछे जाता है इसका नाम करन किस ने किया था किस country के द्वारा इसका नाम दिया गया है तो यहाँ पर आवा को बता देते हैं थोड़े से नाम वाला जो list मैंने निकाली है net से इसमें देखिए यहाँ पर पूरी list दी हुई है थोड़ी सी दुंदली है लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ यहाँ पर क्या क्या लिखा है कि दाय का नाम किसने रखा है म्यानमार ने रखा है ओकीalay lon आया था ठीक है ओकि scientists को आदो दिसंबर 2017 के आसपास इसक नाम किसने रखा है इसका नाम रखा है बंगला देश ने हरी मई शकति के नाम से युदैयास के में हुआ था ध्यान रखेंगे इसको इन में से किस पार्टी के लीडर के द्वारा मैयम विशिल नाम से एक आप शुरू किया गया है मकल निधी मैयम पार्टी है कमल हसन की उनके द्वारा मैयम विशिल नाम का आप शुरू किया गया है मकल निधी मैयम का मतलब होता है पब्ल स्कूल में मात्र पित्र पूजन डे मनाने का मदला प्रस्ताव रखा है यह राजस्थान में उना जाएगा इन में से किस राज की सरकार रेनाउंस किया था इंसेंटिव धाई लाक रुपय का एक फिक्स डिपॉजिट के रूप में अगर कोई कपल जो है इंटर कास्ट मेरीज करते हैं तो उनको भी लेगा मुख्यमंत्री सामाजिक समरस्ता अंतरजाती विवास शगन योजना के सराज की है यह हरियाना की देगे इसकीम पहले से थी पहले इसमें मिलता था एक लाक एक हजार रुपय का मतलब फिक्स डिपॉजिट अब इसको बढ़ा दिया गया है इसकीम पहले स है चल रहा है हुर केंटर की सरकार ने कि सर्कार पेता निटिए की तरफ से गिफ्ट किया है कि प्रिंश हईरूर मेगन को उनकी शादी पर एक तुफा मेरी गिफ्ट किया है मैरी क्या चीज मेरी एक बुल है ठीक है मेरी एक बुल है साइकलोन आया था सागर के नाम से यह कहां पर देखा गया था गल्फ आफ इडन में सागर का नाम किस कंट्री ने रखा है सागर का नाम रखा है इंडिया ने अब यहाल ही में उत्तम पचरने को, मिस्टर उत्तम पचरने को कहां का Chairperson बनाया गया था इनको बनाया गया था ललीत कला Academy का पूड कालिक Chairperson अस्थाई रूप से MLS रिवास तो बनाया गये थे बद खाली होने पर लेकिन अब पूड रूप से बन गये हैं लगल द्त कला कैटेमी के चारे सन मिस्ट्र उत्तं पचरने इंटरलेक्ट स्थब्य व्यू पर पर ले था काहां पर बनेगा नेट्टल मेंटनल हेल्थ िटैमिलेशन इंट्शियूट हाली में किस परवतारोही ने मॉंट बनाया है माउंट एवरिस्ट को 22 बार क्लाइम करने का यह बनाया है कामी रीता ने बचेंद्री पाल हमारी पहली विमेन थी जिन्होंने माउंट एवरेस को क्लाइम किया था कैबिनिट ने अभी हाली में MOU की सदेश के साथ साइन किया है माइनिंग और जियोलॉजी के छेत्र में यह किया है मोरको के साथ मोरको की एप्टल है रबाट जटायू कंजर्वेशन ग्रीडिंग सेंटर कहां पर खुलेगा यह खुलेगा पिंज और हरियाना में कि 2018 के सवस्था सर्वेशण के नुसार सबसे सवक्षेटी कि सको बताया गया था आपने बताया था आपको कि इंदर रहा प्रावंने फिरसे 2017 में है इंदनौर रहा था ठीक है 100 अठार्यम्युम्ध में नद और रहे है कि मौपाल को ही तो टु दो जो प्रदेश दिस्टिट से रहे थे दियान रखेंगे आप लोग अचा जो सबसे पहले स्वक्षता सर्वे क्षण आया था छोटा सा 2016 में तब कौन सा रहा था तब रहा था मैसूर 2018 के स्वक्षता सर्वे के नुसार बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट कौन सा रहा है जिसने अपनी परफॉर्मेंस को काफी हद तक आउगमेंट किया है यह रहा जहार खंड अचा हिंदी वाले वर्जन में गलती हो गई थी इस पर मैंने आपको मद्ध प्रदेश बता दिया था ठीक है तो मद्ध प्रदेश नहीं है बस परफॉर्मिंग यह है जहार खंड अब इस्टीव प्लेन नाम के व्यक्ति ने पूरे विश्व के सेवन सम्मिट्स को चड़ाई करने से सब से कम दिन लेते हुए पूरे सेवन सम्मिट्ग करने का काम किया है कि साक्रीलिय के है सेवन पर हमने लगा दी है अबनक जाया जो यह ओशियाना की है या फिर कह सकते हैं उस्टेलिय कॉंटिनेट की सम्मिट है सम्मिट का मतलब चोटी सबसे उंची चोटी के लिए बंजारों कहां की है अफरिका की है और एकन कुआगोगा कहां की है साउथ अमेरिका की है एवरिस्ट एशिया का है माउंट एवरिस्ट और म पिंसन मैसिफ ये अंटार्क्टिका का है तो थोड़ा सा इसमें से आपको देहान भी रखना होता है जोग्रफी के कि सेक्षन में इससे कोश्चन आता है शिन्मो डे के वोलकैनो जो है अक्टिव पाया गया था माई 2018 में 2011 के बाद से पहली बार इसने लावा उगला था ये कहां पर है ये है जापान में सारा मुलाली जो है ये पहली लेडी बिशप बनी थी किस कंट्री में ये बनी थी लंडन में यानि की यूके में इंडिया पोस्ट डिपार्टमेंट ने अभी हाली में एक पोस्टल स्टाम्प जारी किया है और अनुडरी स्टाम्प है ये गोल्डन गर्ल्स ऑफ इंडिया इसको नाम दिया गया है इनमें हमारे किस गोल्डन गर्ल को फीचर नहीं किया गया है इसमें साइना निहवाल को नहीं दिखाया गया है साक्षी मलिक पीवी संधू और दीपा करमाकर को इसमें फीचर किया गया इस्टांप में दो दिन का एक कॉंफरेंस हुआ था सैवन का यह और्गनाइज हुआ था कोलकाता में तो यह तो पहला आपका सवाल हो गया अच्छा यह क्या चीज है सैवन है क इसका फुल फॉर्म हो जाता है साओध एशिया वाइल लाइफ इन्फोर्स्मेंट और एंड से नेटवर्ट हमारे यूपी के सीम योगी आधित नाज जी ने राम जान की मार्क की संग्या किसको दिया है राम जान की मार्क गीनों ने कहा है अयोध्या से जनकपूर के किया गया है पहली बार पीकॉक का जिनोम तयार किया है इंडिन इंस्ट्यूट ऑफ साइंस एजूकेशन एंड रिसर्च यानि की आई आई सियार भोपाल ने पहला इंडिजिनेस एरक्राफ्ट कैरियर है किसका यह चाइना का चाइना ने टेस्ट किया था इसको और बाद में टेस्ट किया था तो इसको इसके हैं ऍनिजिनेस देवलब्ड चाइना के हैं एयरक्राफ्ट कैरियर ठीका है ए एक locks ने इयरक्राफ्ट कैरियेर हैं भारत के इसका समंध्ध है बैंकिंग सेक्टर से नैशनल साइंस डे की थीम क्या रही थी अपकी बार नाशनल साइंस टेक्नलोजी फॉर सस्टेनेबल फ्यूचर ओलगा टुकार्गजुक को मैन बुकर इंटरनाशनल अवार्ड बिला था फ्लाइट्स के लिए फ्लाइट्स के लिए बिला था वलकि आपको मैं बता दू कि इन्होंने पॉलिश में लिखी थी ये किताब उसका ट्रांसलेशन है फ्लाइट्स का ठीक है पहले जो उरिजिनल क किताब लिखी गए थी इनके दौरा वो पॉलिश लेंगुज में लिखी गए थी जब इसका इंग्लिश रूप आंतरण हुआ है तब इसका नाम फ्लाइट्स रखा गया है कि किस कंट्री से आती है पोलैंड से पहली पोलैंड की महिला बनी या फिर पोलैंड का कोई भी ओ मैन बुकर का इंटरनेसल पूछेंगे तो आप ओल्गा को लगाएंगे अगर मैन बुकर का आपको पूछते हैं मैन बुकर प्राइस 2018 तो आप लगाएंगे एना बर्न जिनको मिला है उनके उपन्यास मिल्क मैन के लिए हलांकि यह अभी दिया गया था 16 अक्टूबर को तो इसलिए हम लोग बनाते हैं नैशनल टेक्नलोजी डेव भारतिये मतलब राष्ट्री प्रावध्योगी की दिवर्सिस को कहते हैं हिंदी में फोब्स की लिस्ट के अनुसार जो वर्ल्ड के टॉप सौव पावर्फुल लीडर्स की लिस्ट बनाए गये थी उसमें पहले स्थान पर कौन रखा गये थे पहले स्थान पर रखा गये थे हमेशा के लिए रास्पति किये गए चीन के शी जिनपिंग एक अत्तरवे कान फिल्म फेस्टिवल में इंडिया डे कब बनाया गया था एक पूरी सिरीज थी यहां पर इवेंट्स की उसमें इंडिया डे एक सेलिब्रेट किया गया था ग्यारा मई को हांतियों को railway tracks से दूर करने के लिए एक innovative technique लाये थे इसमें क्या करने वाले थे कि internet से डाउनलोड करके मक्हियों की sound बजाई जा सकती थी railway tracks के पास जिससे हांतियों उससे दूर हो जाए नौर्थ इस्ट फ्रेंटियर रेलवे की पहल थी ठीक है इंपोर्टेंट है ध्यान रखिए इसको नौर्थ इस्ट फ्रेंटियर रेलवे ने इनुवेटिव सिस्टम लाये थे क्योंकि हांतियों की डेथ हो जाती थी railway tracks से कट जाने पर तो उनको track से दूर रखने के लिए कर लेती है इस वज़े से पीशा टाबर नहीं गिरता है इनमें से कि स्टेट के चो मास्क कुश्मांडी वुड से बने हुए मास्क और भी कईच चीजों को GI टाग दिया गया है टोटल 6 चीजों को GI टाग यहां पर दिया हो गया था यह कहां के थे 6 चीज़ें वेश्ट बे भी मिला था तो यह 6 चीज़ें आप इनका नाम ध्यान रखने के जरूरत नहीं है आपको नाम दे कर ही पूछेंगे कि कहां के हैं ठीक है मादुर बंकूरा टरकोटा बंगाल का पट चित्र ओक्रा चो मास्क और आपका वुडेन कुश्मांडी मास्क गडेशी लाल कहां के गौवर्नर अपॉइंट किये गए थे यह ओडिशा के गौवर्नर बनाए गए थे और अभी भी बने हुए सुझे से आप इनका नाम ध्यान रखेंगे इन में से किस एरलाइन कंपनी के दोरा एक बॉट बनाया गया था असिस्टेंट बॉट जिसका नाम इन्होंने आर एसी के अभी डिरेक्टर कौन बनाय गये हैं यह बनाय गए है प्रोफेसर स्ती शर्मा अच्छान ने एसी किस भी बनाया ऐसी किस मंत्रालायक क काॉंसिल है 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 HRD का Council Ministry of HRD का हमारे Deputy National Security Advisor कौन बनाए गए हैं आपको बता दे हमारे NSA यानि कि National Security Advisor तो श्री अजीर दोवाल है उनको इस समय आज की डेट तक तीन Deputy Security Advisor जो हैं असिस्ट कर रहे हैं उनमें से एक है पंकत सरन लेटेस्ट वाले कौन बने हैं आप लोग बताएंगे कॉमेंट्स भी लिख करके हमारे तीसरे National Deputy Security Advisor कौन बने हैं के राज सेकरन कहां के गौर्णर रिक्त किये गए थे बनाए गये थे मिजोरम के ही 30 मई 2018 को मिनिस्ट्री आफ रेलवे ने मिशन रफ्तार नाम से एक वर्क्शॉप अरेंज की गई थी एक दिन की यह किसने की थी इंडिन रेलवेस ने इसमें क्या लक्श रखा गया था कि हम लोग जो है अपने फ्रेट ट्रेनों का प्लस पैसेंजर ट्रेनों का जो एवरेज स्पीड है उसको कितना बढ़ा सकते हैं 25 किलोमेटर प्रती गंटे तक गज यातरा कहां से चलाई गए थी यह चलाई गए थी 12 अगस्त को 12 अगस्त में चलाई गए थी जब लोग वर्ड एलिफेंट डे मनाते हैं तो इसमें मेगाले से चलाई गए थी ऑप्शन नमबर A सही है WTI ने इसको अरेंज किया था Wildlife Trust of India और जिसकी Goodwill Ambassador है दिया मिर्जा पेटा ने अभी Animal Cruelty का आरोप लगाया है भारत में एक expedition होता है रेकला का इसमें पहली बार एक CFO की post create की गई थी तो इसमें पहली CFO किसको बनाया गया था यह बनाया गया था सुधा बालक रेश्णन को ध्यान रखेंगे श्री कमिल जीत S. बाबा को Linen Society की द्वारा अवार्ड बिला था यह पहले इंडियन बन गये थे जिन्ने ने Linen Society of London की द्वारा अवार्ड जीता था Linen Society of London Botany से सम्बंदित है तो Botany के छेतर में इनको अवार्ड बिला है ध्यान रखेंगे इंडिया ने अभी हाल ही में S. 400 Trump Air Defense Missile System किस से खरीदे हैं यह खरीदे हैं रशिया से SIDCOP अभी न्यूज बिरा था यह क्या चीज है SIDCOP है China India Digital Collaborative Opportunities पाकिस्तान के किस प्रोविन्स में किस प्रांत में एक बिल पास किया गया हिंदू विडोस को दुबारा शादी करने के लिए अलाव करने के लिए यह कहां किया गया है S. प्रोविन्स में होटी करचल क्रॉप्स का एस्टिमेट कितना बनाया गया है कितना प्रोड्यूस हमने किया है 2017-2018 तक में 307.2 मिलियन टन किया है हमने वजिटेबल का प्रोड़क्शन कितना किया इनके नसार इस एस्टिमेट के नसार हमने किया है 182 मिलियन टन और हमने फ्रूट्स का प्रोडक्शन कितना किया 2017-2018 के हिसाफ से इस एस्टिमेट्स में 84.4 मिलियन टन तो फ्रूट कितना 84.4 वजिटेबल्स कितनी आपकी 182 मिलियन टन और आपका होटी कल्चर फ्रॉप कुल विला करके 307.2 मिलियन टन इस तरह के पूछे जाते हैं facts समद सोचिएगा कि नहीं नंबर पूछे जाएंगे यह पूछे जा सकते हैं NIC ने अपना cloud संचालिद data center का शुबारब कहां से किया था यह किया था भूवनेश्वर ओडिशा से NIC का मतलब है National Informatics Center जिन्होंने अपना cloud समर्थिद data center नया खोला है भूवनेश्वर में नीती आयोग ने इन में से किस actor के साथ women entrepreneurship platform को promote करवाने के लिए समझाता किया ही किया गया है ये किन दो प्लेसों को connect करने वाला है peripheral express way connect करेगा कुंडली से पलवल को इन में से किस राज की सरकार ने योजना बनाई है कि जो lightning strikes होती है यानि कि जो बिजली गिरती है जिससे लोगों की जाने जाती है उसको हम लोग old traditional method से remove करेंगे यानि कि palm tree वहाँ पर लगवाए जो law थी जो abortion को वहाँ पर prohibit करती थी उसको हटाने के लिए तो यहां पर करवाय गया था Ireland में अगर महिला की जान वाकई खत्र में है तो abortion पहले अलाव था लेकिन अन्य केसिस में जैसे rape survivors का abortion यहां पर अलाव नहीं था लेकिन बाद में अब कर दिया गया है क्योंकि एक ट 25% वह पड़े थे कि इसको abortion को अलाव कर दिया जाया हर केसिस में women's के लिए rape survivors के लिए और अन्य किसी complications में भी तो Ireland में यह करवाय गया था नवे राष्ट्री यह संस्कृती महुत्सो का organization कहां पर हुआ थे टिहरी में हुआ था उत्राखंड में इनमें से किस institute ने विश्व के सबसे पहले wireless insect size drone का मतलब इस drone को बनाया है wireless insect size drone है मतलब एक कीड़े की size का एक drone बनाया गया इसमें wireless है जो यह आप देख सकते हैं इसको किसने बनाया यूणिवर्सटी ओफ वाशिंग्टन ने इंडिया ने किस country के साथ clean air India initiative की शुरुवात करी है यह की है नीधर लैंड के साथ PMI थे नीधर लैंड के यहां पर और उन्होंने अनॉंस करा था कि हम लोग clean air India initiative की शुरुवात कर रहे हैं इसमें क्या है कि नीधर लैंड के जितने भी start-ups हैं भारत के जितने भी start-ups हैं जो की clean air की दिशा में काम कर सकते हैं उनके पास कुछ ideas जिनको हम लोग implement कर सकते हैं clean air करने के लिए तो नीधर लैंड के जितने भी start-ups और entrepreneurs हैं इंडिया के जितने भी start-ups और entrepreneurs हैं आपस में सहीयोग कर सकते हैं इस initiative के तहत साध हरीरी को अपना third term मिला था Prime Minister की रूप में कहां कि यह Prime Minister है यह हैं लेबनान के लेबनान की capital दोस्तों बेरूत यह पूछे जा चुका है एक बार बेरूत है capital देहान रख सकते हैं छह देवसी इंडिया आसियान फिल्म फेस्टिवल ही start हुआ था माई 25 में कहां पर मनाय गया था यह मनाय गया था अदिल्ली में इन में से किस institute ने एक plate और cutlery डवलप की थी यानि कि मतलब खाना पर उसने वाले बरतन jackfruit यानि cutahel से बने हुए और इनकी खुबसूरती यह थी कि आप इनको खाने के साथ खा भी सकते हैं मतलब plate को भी खा सकते हैं खाने के साथ और नुकसान आपको नहीं करेगा इंडिया इंस्ट्यूट और food processing technology तंजवूर ने को डवलप किया था काफी important ध्यान रख सकते हैं इसको सिल्क फैब्रिक से बने हुई कुरान किस country में आनेविल की गई थी अफगानिस्तान में बनाई गई थी सिल्क फैब्रिक से बने हुई कुरान food security corporations के छेतर में MOU भारत ने किस देश के साथ साइन किया है cabinet ने इसको अप्रूव कर दिया डेनमार्क के साथ नासा का जो grace fo mission है वो किससे संबंदी थे जिसके अंतरगा दो satellite launch करे गए थे माई 22 2018 में यह water distribution को study करने माला एर्थ में यानि कि water movement कैसी हो रहे है ocean कैसे shift हो रहे है इसको study करने माला है भारत ने किस country के साथ startup link की शुरुवात करी है startup link की शुरुवात clean air India initiative की शुरुवात दोनों हमने की है नीदर लेंड के साथ National Academy of Sciences के एक नई study के नुसार जो proportion है plant और human population का आर्थ में वो कितना है यहने कि 75,000 यहाँ पर पेड़ है और उन पर एक मनुष्य है RBI के द्वारा सब्बिट की गई एक report के नुसार कितना percentage का loan है small और marginal farmers ने receive किया है agricultural sector में वर्ष 2016-2017 के दवरान Small और marginal farmers ने receive किया है 42.2% इनमें से किस फिल्म को पामी डियोर का award मिला था कान फिल्म फेस्टिवल में यह मिला था Japanese film shoplifters को भारत का आखरी राज इकॉन था जिसको इंडिया के commercial flight service map में शामिल किया गया था यह था अरुणाचल प्रदेश कान फिल्म फेस्टिवल में रेगनाल्ड एफ लेविस आइकन अवर्ड किसको दिया गया था यह दिया गया था श्री देवी को ठीक है इंपोर्टेंट है ध्यान रखेंगे हिंदी वाले वर्जन में शायद मैंने आपको यह चोपड़ा बता दिया था तो मैं बताता चल रहा हूं कि हिंदी वाले वर्जन में क्या mistake हो सकती है गलती से हमने यह चोपड़ा बता दिया था हलांकि बाद में आगे के पार्ट में हमने इसको अपडेट भी किया था लेकिन फिर भी आप ध्यान रख सकते हैं श्रीदेवी को मिला थे वाला पुरुसकार संजारी एक भारत स्ट्रेश्ट भारत ये किसकी पहल थी ये थी IGNCA के इंद्रा गांधी नैशनल सेंटर ऑफ आर्ट्स की पीम मोधी जी ने काम की शुरुवात करवाई थी जोजिला टनल में जो की लॉंगेस्ट रोड टनल बनने जा रही इंडिया की इसकी लंथ कितनी रहेगी इस लॉंगेस्ट रोड टनल की लंथ रहेगी 14 किलोमेटर जोजिला पास किन किन को कनेक्ट करता है कॉमेंट्स पी लिक करके बताईए Duke University of North Carolina के अनुसार इंडिया के की स्टेट के ग्राउंड वाटर में Euronium के Tracer पाए गए हैं राजिस्थान में QS University Ranking 2019 में सबसे ज़्यादा रैंकिंग भारत के किस युनिवरस्टी को दी गई है यह दी गई है IIT Bombay को Center for Science and Environment State of Environment Report 2018 में Solid Waste Management के मामले में वेंगूरला जो सिटी है उसने highest score हाशिल किया यहां का Solid Waste Management काफी अच्छा है यह कहां पर पढ़ती है सिटी यह है महरास्ट की सिटी Operation निस्तार चलाया गया था 38 इंडियन को बचाया गया था Socotra आइलेंड में जो फस गय थे मेकनू साइकलाउन के आने करण और किसने किया था इंडियन नेवी का Operation था इसमें सुनैना को बेजा गया था सुनैना को उनको सेव करने के लिए मलबार exercise 2018 के बारे में बात करते हैं यह बाइसवाइडिशन था इसमें इंडिया और यूएस के लावा जापान ने भी पार्टिसपेट किया था यह गुवाम में हुआ था जो कि यूएस के एरिया में आता है गुवाम आइलेंड में हुआ था यह तीनों statement यहाँ पर correct है वैसे तो एक Quadrilateral exercise है इसमें उस्टेलिया को भी पार्टिसपेट करना होता है लेकिन उसने नहीं किया था इस बार Sample Registration System के नुसार Maternal Mortality Rate काफी कम हुई है इंडिया में 2011-2013 में करीब जो 166 देखी जाती थी पर 1000 यानि कि Mortality Rate तो अब कितनी रह गई है अब रह गई है 130 Clean Sea Campaign के बारे में हम 3 statements देखते हैं क्या यह United Nations Environment Campaign का है मतलब United Nations का Environment Campaign है यह Campaign launch करा गया था 55 2017 में इंडिया इसका पार्ट नहीं था June 2018 तक तो तेन्यों statement यहां पर सही है Cabinet ने approval दे दिया था कि भारत का जो Postal Department है वो मारका के साथ बिलकर के एक Joint Postal Stamp launch करेगा मारका जो है Postal Company कहां की है यह रश्या की है बाबा कल्याणी समीटी बनाई गई है यह किसे संबंदित है यह new special economic zone policy बनाने को लेकर संबंदित है नई special economic zones बनाने की policy से संबंदित है दीन देल उपाध्या स्टेशन का नाम अदल करके क्या रखा गया है मतलब दीन देल उपाध्या जो डेलवे स्टेशन बन गया है वो पहले क्या हुआ करता था वो था मुगल सराय रेलवे स्टेशन केंदर सरकार की अटल भूजल योजना में कौन सा organization financial help करने वाला है ये करेगा world bank भारत और एशिया का पहला कौन सा beach बना था जिसको blue flag certification प्राप्त हुआ ये चंदर भागा beach बना था हमारा odisha का और 13 और ऐसे beach है हमार इंडिया में जिनको जल्दी blue flag certification मिलने वाला है अगला question है कि इन में से किस भारती राजी ने target रखा है तेड़ करोड बरगत की पेड़ लगवाने का और साथी साथ अन्य trees भी लगवाने का 2020 तक किसने रखा है मद्ध प्रदेश ने अभी हर्याणा में एक newcastle disease देखी गई थी इसने किसको effect किया था birds को birds में particularly किसको effect किया था peacocks को BRICS की foreign ministers की meeting कहां पर हुई है यह Pretoria South Africa में हुई थी EK Jan की Ammal Award recently दिये गए थे यह किस छेत्र में दी जाते हैं कि दी जाते हैं taxonomy के छेत्र में ठीक है मैंने आप पुछाए दिन्दी वर्जम में women empowerment बता दिया था और किसी ने objection भी नहीं किया था comments में तो इसको आप रियादम रख लीजाए अगर कोई इन्दी वाला देख रहा है तो taxonomy में दिये जाने वाला award है EK Jan की Ammal Award women empowerment का नहीं है countering americas adversaries through sanction act ये किस देश का है जो ये provision लाता है कि वो सभी ऐसी countries को ban करेगा जो किसी भी तरह से रशिया के साथ defense relations रखते हैं तो इसका answer है रशिया ठीक है अमेरिका उनके साथ नहीं मतलब रखता है जो लोग रशिया से किसी भी तरह का defense relation रखते हैं चार जून 2018 को इंडिया ने काफी सस्ते में LNG खरीदा था पहली बार किसी अन्य देश से गस्प्रोम से खरीदा था ये ये किस देश में रहने वाला organization है जो LNG सप्लाई करता है रशिया का है अभी तक इंडिया जो सब ज़्यादा LNG खरीदता है वो इसराइल से खरीदा आ रहा था लेकिन अभी सस्ते में गस्प्रोम ने दिया था इंडिया को तो इंडिया ने र काम करते हैं हर्याणा राज की सरकार में ये हर्याणा ने किया था कि अभी तक आप जानते हैं कि 26 सप्तों की maternal leave तो मिलती है pregnant women's को जो काम करती है Central Government में लेकिन हम हर्याणा ने भी शुरुवात करी थी कि हम पिताओं को भी leaves देंगे 15 दिन की अगनी 5 के बारे में स्टेटमें यहां पर सही है एक बेनामी transaction information award scheme की शुरुवात करी गए थी और इसके अंतरगत अगर कोई बेनामी संपत्ति की सूचना देता है विभाग को तो कितने रुपए उसको मिलेंगे अवर्ड के रूप में 1 करोट रुपए हमने अपना पहला bicycle day कब बनाया था यह मनाया था 3 ज vibrations होने वाले हैं उसको करने के लिए एक समीती गठन किया गया था किसके चेरपरसंशिप में इसके चेरमेन रहने वाले थे हम अमारे देश के प्राइम निस्टर बोदी जी इन में से किस मंत्राले ने सेवा भौध योजना की शुरुवात करी थी यह करी थी ministry of culture ने option नंबर करके और भी अच्छे predictions दे सकेगा weather forecast के या फिर flood predictions को भी improve किया जा सकेगा अब इक्रह मंत्राले ने हाल में एक online analytical tool शुरू किया था किसके लिए monitor करने के लिए अगर कोई foreign fund आता इंडिया में या कोई foreign contribution मिलता है FCRA Act केता है तो उसको regulate करने के लिए इन में से किस country ने सोशल मीडिया यूज करते हैं जैसे की WhatsApp, Twitter, Facebook वगएरा पेटा ने किसे Hero of Animals award दिया था इस बार ये दिया गया था जुबीन गर को option number A अनपूर्णा दूद योजना की शुरुवात कहां पर करी गई थी जिसके तहट बच्चों को मिड़े मेल में हफदे में तीन दिन दूद दिया जाएगा ये किसने करी थी राजिस्थान ने मौधी जी ने international remittance के लिए रूपे कार्ड और भीमैप की शुरुवात किस country में करी थी सिंगापूर की विजिट की दौरान उन्होंने इन दोनों चीज़ों को लॉंच करा था वहां पर वर्ड नो टोबैको डे की थीम क्या रही थी इस बार रही थी टोबैको एंड हर्ड डिसीज रिमपैक क्या चीज है रिमपैक international multinational naval exercise है ठीक है 26 के करीब countries ने participate किया था और ये अब तक की सबसे बड़ी multinational level exercise बताई जा रही है एक चीज बहुत ध्यान रखेंगे इसमें चाइना को भगा दिया गया था इससे चाइना को इससे आउस्टर कर दिया गया था और इसकी थीम क्या रही थी यह आप लोग comments पिलिक करके बिताईए रिमपैक की थीम क्या रही थी अभी इन में से किस रा अंद्र प्रदेश ने बनाया तोते को अपना बर्ड और ब्लैक बग को अपना राज की एनिमल बना दिया है और नीम को अपना राज की ट्री बना दिया है वाइट जिसमीन को अपना राज की फूल बना दिया है तो यह सब दीजें आप इसमें याद रख सकते हैं तेलंग विश्व का सबसे ऊंचा गयडर रेल बिरिज कहां पर कंस्ट्रक्ट किया रहा है नोनी में तो इसके गयडर्स सबसे उंचा गयडर बिरिजंग करीब 213 किलोमेटर उचे हैं समझ रहे हैं यानि कि कुतुब बिनार से भी काफी उचे हैं ये और ये मणी पुर्म बनाय जा रहा है और 2020 तक इसके शुरू हो जाने की संभवना है अभी artillery gun धनुष का आखरी सफल परिशनर कर लिया गया था और अब ये सेना में सामिल की जा सकते हैं जो धनुष ह इनको किसके समझनर मताय जा रहा है स्वेडी स 감사 का ये अप‌ग्रेडेडर वर्जनर मताया रहा है आपग्रेड़ा की इनकी शंता भिजहादा है और इनको कम पैसवा में बनाय जा सकता है अशोग दलवाई कमीटी ने अपनी रिपोर्ट सौप दी थी या फिर कह सकते हैं सौपने वाले थे मार्च के आसपास तो ये समीती किसे सम्बंदीत है ये डबलिंग फार्मर इंकम से सम्बंदीत है याने की 2022 तक जो किसानों की आय दोगुनों करने सम्बंदीत है ये ड़ेटेड है क्या चीज है अपना कृडवल बेंचने पर कहने कशाने कंच्री के दधार अकौर्द आप रचिते हैं और वेश्टन कंच्रीज बेंचते नहीं लेता है मतलब कि एससी को महा बेंचते हैं मैंने आपको शाहत बता दिया था कि European Union जो चार्ज देता है वह हिंदी वाले वर्जन में उसको आप करेक्ट कर लीजिएगा Composite Water Management Index के बारे में Statements देखते हैं इसको रिलीस किया गया है नीती आयोग के दौरा सही है गुजरात ने टॉप किया इंडेक्स को नौन हिमालियन राजियों वाली के टेगरी में ठीक है तो दोनों ही स्टेट्मेंट यहां पर सही है अज़र इसमें वर्स्ट स्टेट कौन सा रहा था है नीकि Composite Water Management Index में सबसे खराब स्थान मिला था चार घंड को ठीक है सोलर चर्खा मिशन की शुरुवात किस ने करी थी Ministry of MSME ने करी थी जिसके इस समय है श्रीग रिडात सिंग और यह हमने UN SME डिवस पर यह मनाया था United Nation MSME डिवस जो बनाते हैं हम लोग कब बनाते हैं 27 जून को उस दिन इसको रिलीस किया गया था किस ने रिलीस किया था प्रसिडेंट जी ने मारे रिलीस किया था रामनात को बिंदी ने इनमें से किसे जापान Nikkei Asia Award से समानित किया गया है बिंदेशवर पाठक को कहा गया है सुलब इंटरनेशनल के फाउंडर बिंदेशवर पाठक को इनको लाल भादू शास्त्री अवार्ड भी मिला इस साल Nikkei Asia Award भी मिला दोनी अवार्ड आप ध्यान रखेंगे इनक में Nikkei Asia Award दिये जाता है Nikkei Foundation के द्वारा जो की जापान में एक मीडिया और्गनाजेशन है और Asia छेत्र में जो लोग उत्रष्ट कारे करते हैं उनके कार्यों को रिकरगनाईज करने के लिए अवार्ड दिया जाता है इन में से कौन सा कंट्री भारत को उच्छा जो है अपाचे अटायक हेलिकॉप्टर्स बेचने वाला है ये हाई एंड हेलिकॉप्टर्स USA भारत को बेचेगा सूर किरंड का तेरवा एडिशन भारत और नेपाल का जो द्विवार्षिक मतलब एक वर्ष में दो बार होने वाला जो दब्यास है वो कहां पर हुआ था ये हुआ था पिथावरागड में जो कि बढ़ता है आपके उत्राखंड में ठीक है ध्यान रखेंगे इसको इंडियन मेटरलोजिकल डिपार्टमेंट आइमडी ने पहली बार अनाउंस किया था कि वो फ्लड वार्निंग भी अब जारी किया करेंगे अभी तक flood warning कौन जारी करता था अभी तक flood warning जारी की जाती थी Central Water Commissioner की द्वारा अब करेगा IMD, बहुत important है ये चीज़ दियान रखेगा इसको हाल ही में इंडिया ने किस देश के साथ corporate यानि की coordinated patrol के नाम से joint exercise की है, ये की है Indonesia के साथ इसमें भारत के तरफ से कौन सा ship गया था नेवल exercise में पार्टिपेट करने के लिए INS कुलीश Central Vigilance Commission के Vigilance Commissioner कौन बनाए गए हैं ये Mr. शर्रत कुमार बनाए गया थी इनका appointment important एध्यान रख सकते हैं इन में से किस country ने Women's Asia Cup की 222 जीत ली थी इंडिया को final महरा करके ये बंगलेदेश ने जीती थी इंडिया और चाइना के बीच bilateral trade का target 2020 तक कितना रखा गया है 100 billion dollar का trade target रखा गया है इंडिया और चाइना के बीच SEO Summit के दोरान इंडिया और चाइना के बीच क्या pact sign हुए है पहला तो exporting non-bashmati rise to China यानि की भारत जो है export करेगा non-bashmati चावल चाइना को गैर बashmati चावल और data sharing होगी ब्रंपुत river की ठीक है लब China data sharing करेगा ब्रंपुत river की और इंडिया non-bashmati rise जो है export करेगा इन दो चीजों पर समझाता हुआ है इन में से किस high court ने एक एतिहासिक decision देते हुए एक environment fund establish करने का निड़ने सुनाये था ये पहली बार हुआ है देश में किस ने किया था मदरास high court ने इन में से किस ministry के द्वारा techathon की शुरुवात करी गई थी 8 जून को ये की गई थी WCD की द्वारा ministry of women and child development की द्वारा जिसकी इस समय आबंत्री है अमेन का संजे गांधी इंडिया ने किस country को अभी gift किया है dronier maritime patrol aircraft DO28 इंडिया ने seashells को gift किया है इन में से किस पंत्राले के द्वारा एक report जारी की गई है women in prisons के नाम से यानि की कारक रह में महिलाएं इन में से कौन सा राज एक योग आयोग का गठन करेगा योगा कमिशन जिससे योगा को स्टेट में promote किया जा सके ये करेगा हरियाना इन में से किस country ने एक third never policy announce की है third never policy का स्वागत किया इंडिया ने ये policy है मंगोलिया की growth India न्यूज में रहा थे क्या चीज है growth India इंडिया का first robotic telescope है आप लोग बताईए कि ये कहां पर install किया गया है बताईए comments में लिख करके इसको कहां पर install किया गया है किस institute में install किया गया है इन में से किस state ने अभी हाली में AR रह्मान को अपना goodwill ambassador बनाया है goodwill ambassador बनाया है सिक्किम ने सिक्किम ने अभी एक green ambassador बनाया था अपने राजिका वो बनाया था singer मोहित चोहान को इन में से किस country ने डिकलेर किया है कि वो one year residential visa देंगे जून 2018 से ऐसे देशों के नागरिकों को जहां पर disaster है या फिर war वहां पर चल रही है वहां के नागरिक वहां पर जाकर रह सकते हैं एक साल के लिए ऐसा align किया था United Arab Emirates याने की UAE ने mission तंदुरुस्त के तहत i-haryali app की शुरुवात कि सराज ने की है यह की है पंजाब ने i-haryali app के माध्यम से आप जो है वेद विज्यान आलोक नाम की पुस्तक के लेखा कौन है आचार अगनिवरत नाइस्तिक है हमारा समा स्मार्ट सिटी कौन से बना है समा स्मार्ट सिटी हमारा बना है शिलाओं इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड 2018 के इंतरगत City अवार्ड कि इसको बिला है काफी तेजी से अपने प्रोजेक्ट्स को इंप्लिमेंट करने के लिए अपने जितनी प्रोजेक्ट्स से उनको काफी टाइमली पूरा किया है सूरत ने इस वुज़े से इसको City Award बिला Dare I Question इस किताब के लेखा कि हामी दनसारी और यह किताब यूपी ट्पलसी के पेपर में आपसे पूछी गए थी यूवा विकास दलिदिकार के पेपर में Individual Household Letterine से आने की IHL की ranking में सबसे पूर स्थान किसने हासिल किया था सबसे वस्ट स्थान हासिल किया था ओडिशा ने ठीक है सबसे कम IHL इन्होंने बनवाई थी संपूर्ण बीमा ग्राम SBG योजना अभी निउस में थी इसको किसने शुरू करा है इसको शुरू करा है इंडिया पोस्ट ने भारती डाक ने NGT के चेर परसन अभी कौन बने है योडी साल भी अभी अन्ष कालिक बना दिये गए थे अब पूर्ण कालिक बन गए है जस्टिस आदर्श कुमार गोयल प्रोजेक्ट शशक्त किस से निपटने के लिए शुरू किया गया था बैंकों के NPA से ठीक है नॉन परफॉर्फॉर्मिंग एसेट से Central Administrative Tribunal C80 के चेरपरसन कौन बने है जस्टिस अल अनरसिम रेड़ी इनमें से किस फॉरिन बैंक को 2018 जुलाई में इंडिया ने अलाव कर दिया है मतलब आर्बिया ने अलाव कर दिया है कि वो अपनी शाका खोल सकते हैं यहाँ पर Bank of China की शाका खोल सकती है इनमें से किस एरपोर्ट का नाम बदल करके महराजा वीर विक्रम मायनिक की किशोर एरपोर्ट रख दिया गया है नाम केंदर सरकार के दौरा बदल करके अगर तला एरपोर्ट पहले नाम था इसका नाम हो जाएगा महराज वीर विक्रम मायनिक की किशोर एरपोर्ट सुनील महता कमीटी की गठन किया गया था इनमें से किस के लिए NPA क्रिसिस में अपनी रिकमेंडेशन्स देने के लिए Mount Fazing Shang को यहाँ पर सामिल किया गया UNESCO की World Heritage Site में World Heritage Site का स्टेटेस ने प्राप्त किया अभी हाल में यह कहां पर है सिचुएटेड यह Mount Fazing Shang है चाइना का सेकेंड वीक ऑफ सेप्टेंबर में सुपर टाइफून मांग खुट से एफेक्ट कौन हुआ था फिलिपीन हुआ था जब बताए मांग खुट का नाम किस ने रखा है कॉमेंट्स पर लिख करके बताएए प्राइम निस्टर जी ने पक्यूंग एरपोर्ट की शुरुवात करी है इसका इनागरेशन किया है यह कहां पर किया है सिक्किम में किया है पक्यूंग जो है यह पहला हवाईड़ा बनने माला सिक्किम का और हमारे देश का 100th एरपोर्ट है इस वज़े से यह काफी जादा इंपोर्टन्ट है नौर्थ कैरोलीना में यूएस में 2nd week of September में एक हरिकेन आया था जिसको disaster डिकलेर कर दिया गया था यह हरिकेन क्या है हरिकेन का नाम है Florence इंड AIDS target कब तक का है इंड AIDS target है 2030 का इंडिया का भी target है 2030 तक हम लोग AIDS को खत्म कर लेंगे जैपूर literary festival कहां पर हुआ था 14 September 2018 को यह हुआ था हूस्टन में मुताज बूसा अब्दल्ला यह कहां के PM बने है यह नहीं है सुडान के इनमें से किस organization ने चिंता से मुक्ती mobile app की शुरुआत करी है जिसको उमंग एप में integrate करके दिया जाएगा किस ने करी है Employee State Insurance Commission यानि कि ASIC ने इनमें से किस राज में dial FIR scheme शुरू की गई है जहां पर छोटे मोटे crime की आप FIR दर्द कर सकते हैं बिना पुलिस टेशन विजिट किये यह की गई है उत्तरब देश में अभी government ने प्रस्ताव रखा है तीन बैंकों के merger का जिससे हम लोग दूसरा सबसे बड़ा बैंक बना सकते हैं इंडिया का इन सभी को merge करके तो किस बैंक को यहां पर merge नहीं किया जाना है देना बैंक को कर रहे है विजिया बैंक को बैंक को बड़ोदा को तीनों को merge करके ब अभी यहां पर English वाले वर्जन का पूरा बाकी रह गया था इसको देखेंगे Hindi वाला वर्जन का पूरे MCQs पूरे 16 से upload हो चुके हैं जिसने नहीं देखा है और जो Hindi में देखना चाहता है वो देख सकता है चैनल पर पड़ा हुआ है वीडियो उसको 45,000 लोग देख भी Hindi वाला MCQ का वीडियो खोली है वो 4 गंटे 28 मिनेट के करीब का है उसको आप जाकर के देख सकते हैं इंगलिस वाले वर्जन के भी प्रिवियसली दो पार्ट अप्लोड हो चुके हैं उसको आप देख सकते हैं और फिर आकर के इसको continue कर सकते हैं जो लोग regularly current affair पर रहे हैं इस इस समय तक वो current affair को जरूर देखें अगर आप कुछ और पर रहे हैं तो कोई बात नहीं है शली स्टार्ट कर लेते हैं इसको अब बिना टाइम वेस्ट किए पहला कुश्चन है मारा कि उनत्तरवा स्ट्रेंट्जा memorial boxing tournament 2018 का कहां पर हुआ था इसका venue है बुल्गारिया बुल गोल्ड दिलाया इसमें एक गोल्ड आया है आमित पंगल की तरफ से तो इन दो गोल्ड वालों को जरूर ध्यान रख लिजेगा अमित पंगल ने हमको दिलाया एक गोल्ड और एक दिलाया MC महरी कौम ने प्राइम मिनिस्टर जी ने श्रम रत्न पुरुसकार दिया है बारे में 3-4 स्टेट्मेंट्स है इस गिवन ओनली तुदा वर्कर ऑफ स्टेब्लिश्मेंट एट लिस्ट फाइफ फाइव हंड्रेट पीपल वर्क यानिकी ऐसे इस्टेब्लिश्मेंट को दिया जाता है जहां पर कम से कम 500 विक्ति 400 कामगार 500 श्रमिक काम करते हूं यह व किस्वी नैशनल ई-गॉर्णनेंस की कॉंफरेंस कहां पर हुई थी हाइदरबाद में हुई थी 26 और 27 फरवरी को बायो फ्यूल इंटरनेशनल कॉंफरेंस हुई थी कहां पर हुई थी नई दिल्ली में अभी रिसेंटली हमने एक जीन की खोज की थी मतलब साइंटिस्ट न नैशनल कल्चर फेस्टिवल 2018 का इनाउगरेशन वथ हम माना मंदिर फोर्ट में 24 फेब 2018 को यह माना मंदिर फोर्ट कहां पर पढ़ता है आपको बताना है यह पढ़ता है हमारे गौलियर में यानि की मध्य प्रदेश में फेब 2018 को हमने 23 तारीक को परिष्ण किया है धनुस धनुस क्या एक नुक्लियर कैपेबल मिसाईल है क्या यह सर्फेस टू सर्फेस अगे बर्चालन के बारे में 106 वर्ष की brand ambassador जो थी स्वक्ष भारत अभ्यान की कुमर बाई इनका निधन हो गया था और इन्हों ने मतलब अपने घर पर toilet बनवाई थी अपने सारे positions को बेच करके तो ये limelight में आई थी चर्चा में आई थी ये कहां से बिलॉंग करती थी ये आती थी 36 गड़ से अपना घ इंडिया के कि स्टेट में पहली बार DNA बार कोडिंग सिस्टम शुरू किया गया था और किड्स के लिए जिससे उनका illegal trade जो है वो रोका जा सके ये कहां पर किया गया था ये किया गया था उत्तराखंड में option number C यहां पर सही है Oxfam की एक report के अनुसार भारत की GDP का कितना percent जो है billionaires के पास है यहने कि कितना सहयोग करता है billionaires का wealth GDP में यह आप हमको comment करके बताईएगा यह आपको बताना है comment section में Central Marine Fisheries Research Institute के अनुसार किस राजी के बीचेस जो है किस coastal राजी के बीचेस सबसे ज़्यादा गंदे पाए गए गए यह गोवा के बीचेस पाए गए हैं किस country ने जापान से receive किये थे donation ballot box खरीदने के लिए वहाँ पर election करवाने के लिए केमबोडिया को दान में दिये गए थे मतलब support के रूप में दिये गए थे ballot boxes के लिए दान केमबोडिया में एक बार फिर से बता दें शायद कुछ confusion रहेगे मेरे बोलने में केमबोडियान ने receive किये जापान से donation ballot boxes करीदने के लिए अपने हाँ पर election conduct करवाने के लिए भारत पहला ऐसा country बना था जिसने electoral bond अपने आजारी किये थे इसे question आपके ECF के paper में भी आया था एक मार्च 2018 को इनकी validity कितनी होती है ये कब तक चल सकते हैं bond 15 दिन के लिए valid होते हैं within 15 days यहाँ पर जिस party के नाम पर issue किये गए हैं वो उनको in cash करा लेना चाहिए bank से वरना वो invalid हो जाते हैं और फिर पैसे उसे नहीं मिलते हैं और limit क्या होती है हमने आपको बताई हुई है limit होती है इसकी 1000 रुपए से ले करके एक करोर रुपए तक यहाँ पर बनवाय जा सकते हैं electoral bonds वर्ष 2017-2018 के लिए EPFO fund में invest करने वालों को कितना ब्याज मिलना वाला था यह 8.55% कर दिया गया था इसको कम किया गया था पहले 8.65% था इसको कम करके 8.55% कर दिया गया था EPFO fund में यह आप याद रख सकते हैं कि state ने अपने mandatory कर दिया है school admission से पहले vaccination करवाना यानि कि बच्चों को school admission तभी बिलेगा जब तक उनका vaccination पूरा हो चुकेगा कहां पर किया गया है केरल में अगला important question है आपका कि defense university बारत में कहां पर बनवाई जा रही है defense university बनवाई जा रही है गुरुग्राम में 2017 corruption perception index के बारे में हमको इसमें देखना है तीन statement given है इसको publish किया जाता है transparency international के द्वारा जिसका headquarter Berlin में है जर्मनी में इंडिया को एक यास्मिवा रहें को यहाँ पर मिला है 81 और यह दो places down गया है पिछले साल के index से अगर compare करें तो first rank यहाँ पर न्यूजलेंड को भी लिए है यानि कि cleanest nation है सबसे कम रश्टा चारी यहाँ पर और सुमालिया को यहाँ पर सबसे करप्ट नेशन बताया गया है तो तीनों statement यहाँ पर सही है इस transparency international के इंडेक्स के बारे में आप यह सब चीज़ें ध्यान रख सकते हैं कमल हसन ने अपनी party बनाई थी यह news में रही थी मकल निदिमयम मकल निदिमयन का मतलब क्य पूछा गया था अभी air force के paper पूछा गया था और भी बीच के exams में पूछा जा चुका है किस राज ने अपने हाँ पर परिवर्तन scheme को launch किया था परिवर्तन scheme हर्याणा में लाए गई है परिवर्तन scheme में क्या है basically कि जो existing scheme है उसको अच्छे से implement किया जाए यही इस परिवर् पूस मौझूद है banking system में उन पर अपनी राय रखने के लिए वाई एच मालेगाम समीती हम लोग इसके बारे में discuss कर चुके अपने separate वीडियो में जो हमने बनाया था topic wise वाला बड़ते हैं आगे February 2018 में एक committee के कटन किया गया था UGC की दवरा University Grants Commission की दवरा इसमें क्या है कि 20 Institute of Eminence को यहाँ पर find करना है यही कि सबसे उतकरष्ट सनस्थानों को यहाँ पर find करना है उनकी list बनानी है यह काम दिया गया है इस समीती के अध्यक्ष रहने वाले है एन गोपाल स्वामी इन गो कित में से किस Municipal Corporation ने नगर दिगम ने अनाउंस किया था कि जो लोग अपने यहाँ पर टॉयलेट कंस्ट्रक्ट करवाएंगे 15 मार्च 2018 तक स्वक्ष भारत मिशन अर्बन के तहट तो उनको एक gold coin मिला करेगा यह कराइकल Municipal Corporation Tamil Nadu चलाया था हलांकि जितना यह आसान दिख र कर दिया है कि वह अपने एक बिजनेस सेट अप कर सकती हैं बिना किसी मेल गार्जन या फिर हस्बेंड की सलाह के बिना यह बन सकती है साओधियरभिया में साओधियरभिया थोड़ा थोड़ा अपने यहां पर जो विमेंस के लिए कानून स्ट्रिक्ट थे उनको तीरी दिर यहां पर पढ़ता है यह आपको बताना यह पढ़ता है शिमला में बाफटा वर्ड्स इस में देखते हैं इस समस्देट्मेंट से बेस्ट फिल्म का व्र्ट किसको मिला है थ्री बिल्बॉर्ड अउटसाइड अपर उसुरूई को क्या बेस्ट एक्टर्स बनी है फ्रांसि यहां पर डिरेक्टर रहते है शेप आफ वाटर फिल्म के लिए शेप आफ वाटर वही फिल्म है जिसको आगे जा करके आपको आसकर मिलता हुआ देखने को बिलता है अभी उसको भी देखेंगे उस पर भी उसको क्या कहते है कॉमेंच भी लिख करके बताईए कैबिनेट ने अनौंस किया था कि महानदी वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनेल का घठन किया जाएगा 25 2018 को अनौंस किया था महानदी वाटर डिस्प्यूट किन-किन राजियों के बीच है यह ओडिशा और 36 गड़ के बीच अप्टेल डिस्प्यूट बना वुआ है कि डिस्प्यूट है यहां पर वाटर का महानदी रिवर के शेरिंग का ओडिशा और 36 गड़ के बीच कहां पर स्वक्षा ग्रह बापू को का रेंजली कैप्चलर फेस्टिबल का यह जन हुआ था सांस्कृतिक महुत्सों का जन हुआ था वारण असी में कि स्टेट ने या फिस लाश उनियन ट्री ने स्टार्ट किया था मिशन बुनियाद एजुकेशन से रिलेटेड यह है मिशन बुनियाद यह किसने शुरू किया था गवर्मेंट ऑफ डेली ने हमने प्रीविस वीडियो में अगर आपको नहीं खनी बता है तो आप ध्यान रख लेना है आपब एपिनस करिकुलं मिशारी किया था हैपिनस करिकुलं दिल्ली की सरकार कि यह अंदलाय मोकी मॉजीदम का किchten बिल्ली ने अबिहल ही में ईस्टाइंफोर्षटसट स्कृचर स्थे ने इक हाइब्रेड इंजवर्म कोश्र श शीप और यूमन का मिला करके इंब्रीव डवलब किया है काफी बिजार और किसने डवलब किया है स्टैन्फर्ड युनिवस्टी के प्रॉफसर्स ने यह आ नहीं सकता आपके एक्जाम में फिर भी ध्यान रख लीजिए अधर एक्जाम्स के लिए राजस्तान की विदान सभा ने बिलपारित कर दिया था कैपिटल पनिश्मेंट देने के लिए ऐसे लोगों को जो गल्स का रेप करते हैं बारा वर्ष से जिनकी कम आयू होती है ऐसा करने वाले इस सेकेंड श्टेट बन गया था पता ही पहला स्टेट कौन था जो ऐसा लॉल आया था यानि की जो रेप कर सकते हैं बारा वर्ष से कम उम्र की लड़कियों के साथ उनको कैपिटल पनिश्मेंट यानि की मृत्यु दंड भी लेगा ये राजी था मध्यप्रदेश ये same to same question आपके यूपी ट्रफलेस्टी के exam में आया था ये यूवा विकास दला दिकारी के paper में इन में से किस तीर स्थान के लिए दर्शन क्यू प्रोजेक्ट के शुरुआत करी गई है श्रीडी साई बाबा के लिए और इसका एक एप भी जारी किया गया है जिससे लोगों को जानकारी मिल सके वहां का छेतर के बारे में टूरिजम के बारे में और कैसे अच्छे से इस तरह का वार्ड देता है यह दिया गया था आंग संग सूंकी को पहले और अब इनसे वापस ली जाने की खोशना कर दी गई है आंग संग सूंकी से काफिसारे अन्य अवार्ड भी छीने जा चुके हैं रोहिंगया मामले के बाद जैसे कि एकनॉमिक स्वरीडम आफ ऑफ अवार्ड यहां पर इनसे चीन लिया गया था ठीक है ऑक्सवर्ड काउंसिल की द्वारा अभी लेटेस्ट में अगर आपको बताऊं सेप्टेंबर लास्ट में इनसे कैनेडियन सिटीजन सिप चीन ली गई थी कनेड़ा की मानत नागरिकता जो उनको दी गए थी 2007 में इनक और एली वीजल अवार्ड जो की होलोकास्ट म्यूँघियम के दौरा दी जाता है दो आप इसमें आद रग सकते हैंं आं शांय सूंकी के बारे में जिसको नहीं मालू आपको बता दे यह म्यानमार की definitive लीडर है देवदर्ट ट्राफी किस टीम ने जीती है हम आपको बता चुके हैं ये जीती है इंडिया भी ने अप्शन नमबर C यहाँ पर सही है युनेस्को की एक रिसेंट रिपोर्ट के नुसार चायल्ड मेरिज यानि की बाल विवाज जो इंडिया में प्रिवेलेंट था दोजार पांच चै के करीब 47 परसेंट था अब इसके परसेंटेज में 10 सालों में यानि एक डिकेड में कितनी कम आई है यह आई है अब लगबग 45 परसेंट जो पहले परसेंटेज होता था वो था 47 परसेंट 10 साल पहले 2005-2006 की डेटा में अभी हो गया 27 परसेंट तो इंडिया ने बाल विवाज को काफी जादा रोकने का काम किया है कम करने का काम किया है स्कीम पहले होती थी 20 लाग रुपए की अब उसको कर दिया है एक करोर रुपए तक का तो यह आप याद रखेंगे इसमें इन में से किस स्थान पर धानमंत्री मोधी जी ने बेटी बचाव बेटी पढ़ाव अभियान को जो है पूरे औल इंडिया लेवल पर लॉंच किय कर दिया गया था अब इसको पूरे साड़े शेसो डिस्ट्रिक्ट एंडिया में वहां पर लॉंच कर दिया गया था जुझनू में जुझनू से ही अनौंस करा गया था पोशन माह को मनाने के लिए सेप्टेंबर में पोशन अभियान के रूप में यह आप ध्यान रखेंग जितने भी Metro Rail Companies या उनका Association यहां पर बनाया गया है और श्रीपी के सिना ने इसको प्रक्षेपित किया था तो यह Association Companies कर रहेगा, Companies एक दूसरे से अपना अनुबव साज़ा करेंगी कैसे हम लोग Metro Rail को और इंडिया में अगुमेंट कर सकते हैं, अपनी समताओं को बढ़ा सकत हैं, Metro Rail को और भी अधिक उचाईयों तक पहुंचा सकते हैं, Union Chemical और Fertilizer Minister ने लॉंच करा था 100% Oxo Bio Degradable Sanitary Pad 8 March को, 8 March को International Women's Day होता है, इस दिन लॉंच करा था, हलांकि इनकी सेल सुरू हुई थी मई 2018 में, इस Sanitary Pad का क्या नाम था, इस Sanitary Pad का नाम रखा गया था सुविधा, और इसका कॉस्ट रेने वाला था, 2.5 रुपीज पर पैड, और 10 रुपए के पैकट में, 4 पैड मिलने वाले थे इसमें, इसकी शेल सुरू हुई थी मई में, जन और सिधी के इंद्रों पर, जन और सिधी केंद्र से रिलेटेड एक कॉस्टन है, जन और सिधी केंद्र भारत में पहला कहां पर खोला गया था, यह पंजाब में खोला गया था, 2008 में, 2008 में खोला गया था, पंजाब में, त्यान रखेंगे इसको, और अब तक 32 के करीब हमारे जन और सिधी केंद्र नीति आयोग ने, जन्वरी से अप्रेअल के बीच कौन सा देश रहा था भारत को सबसे ज़्यादा Crude Oil Supply करने वाला ये मैं January से अप्रेअल इसलिए बता रहे हूं क्योंकि ये data change होता रहता है January से अप्रेअल के बीच बहरत को सबसे ज़्यादा Crude Oil Supply करने के मामले में Chief of Anti-Terrorism Police के अध्यक्ष बने थे जब Chief बने थे किस देश में ये काम करती है ये UK के बने थे Anti-Terrorism Police के Chief निमलिकित में से किस राज ने Cooperative Election Authority के शुरुआत करी है Cooperative Election Authority का घठन किया है हर्याणा ने इन में से किस देश ने Cryptocurrency को एक Legal Tender के रूपे माना है Marshall Island ने, Marshall Island ने बोला है कि Cryptocurrency उनका एक Legal Tender है और वहाँ पर इसका Transaction हो सकता है अच्छा इंडिया में क्या Cryptocurrency Legal है, Legal Tender है, Band है कि नहीं Band है, Comments में लिख करके बताईए नबवे Oscar Award में, Best Film Award किसको मिला है, मता चुके हैं, Shape of Water को मिला है, Director है, Guillermo Del Toro, इनको मिला था Best Director का Award Best Actress का Award मिला था, Francis McDormand को, और Best Actor का Award मिला था, Gary Oldman को तो यह सब चीजें ज्यादातर बाफ्टर से ही Repeated हैं, जहां रखेंगे इसके बारे में Indian Turf Invitation Cup से समदित क्या है, मतलब यहां पर कौन सा खेल होने वाला है, यहां पर Horse Racing होगी Indian Turf Invitation Cup World Bank के अनुसार, Sitarum River या फिर जो भी इसका pronunciation है, यह River सबसे Polluted River बताई गई थी, पूरे विश्व में कहां पर पाई जाती है, यह River है, इंडोनेशिया की भारत किस देश के आईलेंड पर अपना एक Naval Base स्टैब्लिश करना चाहता था, हालांकि बाद में, यह सब चीज़ें खटाई में चली गई थी, Seasels ने मना कर दिया था तो Seasels में किस आईलेंड पर Naval Base इंडिया स्टैब्लिश करने वाला था, स्टैब्लिश करने वाला था, अजम्शन आईलेंड पर शिग मोत सो दोजार ठारा, यह कहां पर होने वाला था, यह होने वाला था, गोवा में Mr. Jitendra Singh, जो की Minister of North East Region है, इन्होंने लांच करा था, Social Media का वर्जन, नमस्ते शॉलों मैग्जीन का नमस्ते शॉलों मैग्जीन किसको डेडिकेटेड है, यह डेडिकेटेड है, समर्पित है, इंडिया- इस्राइल रिलेशन्शिप को एर्मेन सिर्किशन किस देश के नए राष्कपती याने के प्रिसिडेंट बने थे, यह बने थे, आर्मेनिया के ही एक इस राज के district administration ने लाँच करा था राबता नाम का पोड़ राबता नाम का पोड़ श्रू किया था राजोहरी ने जो की पड़ता है जम्हुर कश्मीर में इंडिया बांगलदेश के अलाबा किस country ने sign किया बांगलदेश के रूप पूर में बनने वाले nuclear plant के agreement को इसको फ्लोटिंग पावर प्लांट यहां पर शुरू किया गया था माई के आसपास इसको हम बता चुके अपने हिंदी करेंटर वाले वीडियो में अभी शायद आगे इसमें भी आएगा इससे रिलेटेड से क्रिसिल के इंक्लूसिव इंडेक्स में सबसे ज्यादा रैंक किस राजी को दी गई है एक बार फिर से यहां पर केरल को दी गई है और लगातार तीं-चार सालों से केरल को ही मिल रही इसमें इनमें से किस कंट्री ने एसिड को हाइली डेंजरेस वीपन के रूपे स्पेस् उनाइटेट किंग्डम ने एसिजन रेस्लिंग चैंपेंशिप जो की बिश्केक में हुई थी यहां पर किस केटेगरी में नौजोत कौर ने गोल्ड मेडल जीता था इंडिया के लिए 65 केजी वर्ग में उने जीता था गोल्ड मेडल नौजोत कौर किस से समंदीत है यह र गवर्मेंट ओफ इंडिया ने अप्रूव कर दिया था इस्टैबलिश्मेंट नैशनल फैनेंसिंग रिपोर्टिंग अथार्टी को यानि की एन एफ आरे को एन एफ आरे की गठन को मंजूरी दे दी गई थी आपको बताना है इसमें कि कौन कौन से प्राविजन्स तो इस करे गए थे चेर परसन इसके बन गए हैं लेटेस्ट में अभी 15 जिन पहले बनाए गए हैं अब बताईए एन फरे के चेर परसन कौन है इसमें कौमेंट्स पर लिख करके तुरंद बताईए टैफ एक्सपो 2018 अप्रैल में कहां पर गवा था यह वा था चेन नहीं में बस इ करा गया था किससे संबंदित है बविश एप्लिकेशन संबंदित है इंप्लॉइस की पेंशन से यह पोटल भी है और इसका एप भी बाद में लॉंच करा गया था यह आप याद रखेंगे इसमें महरास्टर के पहले मेगा फूड पार्क का इनॉग्रेशन कहां पर किया ग पति न्यात में बेश्ट पोर्स पर संर्भी आफउड में प्रश को मिला था यह मिला था राजर फेले सब्सक्रास कौंप के चिपार को टो यह कास इसमें इंड्यास इसने द्ली यह करवाया होगों का एक इस जानना में बनाइज आप एक कर ना सुने से नहीं से पएलगा एक size chart prepare किये जा सके ready to wear industry के लिए ready to wear industry समझ रहे है ready made clothes वगयरा के लिए एक comprehensive size chart बनाया जा सके कहने के मतलब है अभी जो L, XL, M जो sizes आ रहे हैं जो थोड़े से छोटे बड़े पट रहे हैं हमको तो data नहीं है company के पास कि हमको आखिर किस size का कपड़ा prepare करना है कि आप लोगों को एकदम fit हो जाए तो अगर ये database लिया जा सकेगा तो एक standard size जो प्रिपेर किये जा सकेगा कि L इतना बड़ा बनेगा, M इतना बड़ा बनेगा, XL इतना बड़ा, XXXL, XXXL इतना बड़ा कि size आप नाग का परिक्षण किया था DRDO ने, ये कब किया था, Feb 28 को, नाग क्या चीज है, ये 3rd generation anti-tank missile है, 3rd generation anti-tank missile है, नाग, Prime Minister Employment Generation Program को कब तक के लिए extend कर दिया गया है, इसको extend कर दिया गया है, आपके 2019-2020 वर्ष तक के लिए, Union Cabinet ने Member of Parliament का, जो यहाँ पर 45,000 रुपए का constituency allowances थ रही है, अभी केंदर सरकार ने service sector में से कितने उतकरष्ट या फिर जरूरी champion sector निकाले थे, जिनका development special तरीके से किया जाना, था Ministry of Commerce Industries के दोरा, 12 champion sector यहाँ पर identify किये गए थे, ये कि संख्या ध्यान रखेंगे, 12 हैं ये, कहाँ पर पहला aviation multi-skill development center खुला जा रहा है, airport authority of India के द अभी कटहल को, यानि कि jackfruit को, jackfruit का मतलब होता है, कटहल इसको अपना राजकी फल घोशित कर दिया था, ये किया था, केरल ने, option number B यहाँ पर सई है, अभी नीती आयोग ने सबसे पिछडे जिलों की एक सूची बनाई थी, उनको यूफेसिम के नाम पर, aspirational district नाम दिया गय यानि कि सबसे जदा backward और 101 नंबर पर रहा था, विज्यान गरम district, sorry, मैं district की बात कर रहा हूँ, तो विज्यान गरम district रहा था आंधर प्रदेश का, ये सबसे अच्छा district इस पर पाया गया थे, यानि कि backward में सबसे अच्छा, आपको बता दे, इसमें केरल के district नहीं सामिल किय गये थे, तभी तो पहले 111 बनाए जाने थे, लेकिन बाद में कित्ते बने 101, 65 में जो राष्ट्रिय फिल्म पूर्सकार दिये गये थे, उसमें जूरी का हेड कौन था, ये थे शेखर कपूर, विन्मिंट कहां के प्रेसिडेंट अभी बने थे, ये बने थे मियानमार के, काँश सम्मिट कहां पर, इयोगो देल्य में लेंकिनिद में तेम में इथे, लेकिडेंट अगर आपको नहीं पता है और, उसमेन में गुर्दिये, आस्व ममें जान्स के बनेर जये घुर्षंट, कमौन शाही हो सकता है ये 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 मिनिस्टरी की है, ये पीट्री है, हेज CDU इसकी है थावर चंद गैलोग जी ने शुरू किया था पहली इंडियन साइन लेंग्विज डिरेक्टरी इसमें कितने शब्द हैं सेञ लेंज में बैस्ब्य सब्सक्राइब बॉडखन रहा है करनातक में कि इनमें इसको जारकन्ट कि दिस्टिक्ट में फॉर्म kis gw बने गए यहां पर देवगर डिस्ट्रिक्ट में JPSC वाले ध्यान रख लीजेगा इसको और यह आपके एक्जाम में पूछा जा सकता है और यह डिरेक्ट इंप्लॉइमेंट करीब 6000 लोगों को देने में सक्षा में उसे बताया जा रहा है और करीब 3000 लोगों को यह की लित्मात्र बचे हुए वाइट मेल राइनसलि स्कनीधन हो गया था वाइट राइनो का निधन हो गया धुर्अज इसका नाम सुडान रखा गया था यह कहां पर रहता था यह रहता था तक Äंसरे द्वारा जो भी schemes या फिर कोई प्रोग्राम या फिर कोई initiative का implementation कैसा किया जा रहा है सही से किया जा रहा है लापर वाही से किया जा रहा है photo video के मांध्यम से बेजा जा सकता है directly इस एप में और ministry का यहां तक कहना है कि यह आपका एक direct link है मतलब tribal people हमसे directly इससे जुड़ सकते हैं सात्माइ edition Women's Science Congress का कहां पर हुआ था इमफाल में हुआ था पहला कहां पर हुआ था यह 2012 में हुआ था दोनों statement यहां पर सही है option number A और B वरुड के बारे में बात करने हैं वरुड क्या है एक नेवल exercise है statement number 1 कहता है statement number 2 यहां पर कहता है joint exercise है France और India की तो दोनों statement यहां पर सही है option number C निमले कितमे से किस institute ने science and the city initiative की शुरुवात की थी यानि कि विग्यान को आपके घर के धरवाजे के सामने ले करके जाएंगे National Center for Biological Sciences ने अचा किस ministry के अंतरकत काम करता है पता सकते हैं कोई comments मता सकते हैं अंकीता रहना अभी न्यूज में रही थी अभी का मतलब अपरेल के आसपास न्यूज में रही थी इंडियन विमन टैनिस प्लेयर टू बी रैंक्ड इन टॉप 200 इन डबलू टी ए रैंकिंग में इनको टॉप दोसम जगह दी गई थी और यह तीसरी ऐसी महिला बनी थी जो यहां तक पहुंची थी तो इस पूझेस न्यूज में रही थी कोटिया पंचाय जिसमें करीब 28 गाउं आते हैं इनके करीब 21 गाउं के लिए संगर्ष किन दो राजियों में देखा गया है था संगर्ष का मतलब दोनों लोग क्लेम कर रहे थे कि यह 21 गाउं हमारे यहां पर आते हैं ओडिशा और रांत्रदेश दोनों यहां पर कह रहे थे ऐसी बात World Health Day काफी important day होता है आपका कुछ days काफी important होते हैं जो की पूछे जाते रहें जैसे World Health Day पूछे जाता है World Environment Day पूछे जाता है योग दिवस पूछे जाता है Universal Health Day का यहां पर theme रहा था Everyone Everywhere Universal Health Coverage इनमें से किस country ने April 2018 में अपने हां पर एक sugar tax को introduce किया था जिससे obesity पेल अकाम लगाई जा सके वहां के नागरियों में obesity को कम किया जा सके कहां पर किया गया था यह किया गया था यूके में United Kingdom option number A यहां पर सही है इनमें से किस राज ने free chemotherapy अनाउंस करी है cancer patients के लिए अनाउंस करी है महराष्ट ने option number D यहां पर सही है इनमें से किस राज ने अनाउंस करा था 500 रुपय यह मुआवजे गरूप में TB patients के लिए अपने राज में उनके treatment के लिए यह किया गया था हरियाना में option number A यहां पर सही है हरियाना में उत्तम app किस ministry का app है किस ने launch करा था इसको उत्तम app launch किया था Ministry of coal ने CBSC board के paper leak हुए थे काफी exam time के दौरान तो इनकी जाच करने के लिए एक समीती गठन किया गया था इस समीती के अध्यक्स बना गये थे विनैशील ओबराय इसका नाम रखा गया था विनैशील ओबराय समीती दो चीजों पर काम कर रही थी इसको बनाया गया था मतलब जब exam हुए थे CBSC paper leak की जाच करने के लिए और उससे पहले फब में इनको बनाया जा चुका था Defense Capital Projects पर अपने recommendations देने के लिए तो Defense Ministry का भी काम देख रहे थे और CBSC board वालग देख रहे थे तो कोई भी एक पूचे जाता है तो आप यहां पर बता सकते हैं दोनों के ही head रहे थे विनेशील ओबराय समीती दो काम कर रहे थी CBSC paper leak की जाच करना और Defense Capital Projects पर अपने recommendations देना राश्ट्री आविशकार अभियान की शुरुआत किस ने करी थी HRD का है वैसे तो यह 2015 से चला आ रहा है 2015 में पहली बार जब अब्दुल कलाम जी जीवित थी तब इन्होंने इसकी शुरुआत करी थी हलांकि इसके कई सारे additions आते हैं हर साल में तो यह राश्ट्री आविशकार अभियान किसका है HRD का है आप इसमें गैस भी कर सकते थे सिंपल है इसमें हमको inculcate करना है iniquary का creativity का स्रजनात्मक्ता का और जिग्यासा का बच्चों में जिससे science और mathematics से वो प्यार कर दे लगें election commission ने अपरेल के आसपास हुए करनाटक elections में कुछ pink polling booth लगवाये थे यह pink polling stations किसकी मदद करने के लिए लगवाये थे यह women's के लिए लगवाये थे यहां पर कुछ special facilities अविलबल थी केवल exclusively women's के लिए इन में से किस history के सत्याग्रह के लिए मतलब उसके सभे anniversary के लिए उसके centenary year के लिए सत्याग्रह से स्वक्षाग्रह campaign की शुरुवात करी गई थी सरकार के द्वारा हम लोग मना रहे थे चंपारन शप्ट्याग्रह का सवा वर्ष अप्रेल में तो उसके लिए स्वक्षाग्रह केंपेन की शुरुवात की गई थी राश्टपती भवन के गार्डन में बावब ट्री यहां पर प्लांट किया गया था प्रेसिडेंट जी इसको किस देश से ले करके आये थे वो पहार सुरूप इसको ले करके आये थे मदगासकर से कि अडियन इस्टूट अफ रैंकिंग फ्रेमवर्क यानी की एन आईईएर एफ कि रैंकिंग में ओर्राज mm को मिला एंजम्धा बात को यहां पर मिला लाय मेनेजमेंट की टेगरी में तो यह सब कुछ हवार्ट दियान रख सकते हैं और अलवला जरूर दियान रखेंगे नियरेफ का यह इंडियन इंस्टूट ऑफ साइनिस बेंगलूरू को बिला है नियरेफ जो रैंकिंग है यह कौन देता है यह HRD देती है सिंपल सी बात है इन में से किस राज ने एक परसेंट आरक्षन देने की बात कई है एजुकेशनल इंस्टूट में जो और फेंस है यानि की जो अनात है उनके लिए कहां पर किया गया है महराष्ट में इंडिया ने किस कंट्री को लिस्ट में पीछे कर दिया और मोबाइल फोन प्रोड़क् मायमी ओपन सिंगल मेंस का टाइटल किसने जीता है जॉन इसनर जीता है ठिंक इंडिया जर्नल की एक कॉपी जो है प्रसेडेंट दीजिए को भेट करी गई थी यह जर्नल जो है मैगजीन किस से रिलेटड है किसको डेडिकेटड है यह दीन दिया लुपाध्धिया को आपका पॉडूचेरी भी शामिल था, पटना यहां पर नहीं शामिल था, पटना में नहीं खोला गया था, वारा रसी, गुवाहर्टी, बैंगलोर्यम पैले से मौजूद थे, सेंटर नए खोले गए थे गुवा में, वडोधरा में, राची में, त्रिसूर में, जम्मू में मतलब श्री नगर में पूडुचेरी में ठीक है तो यह दिशान रखेंगे आप लोग IGNCA कहां पर मतलब किसके अंतरगत आती है या आती है Ministry of Culture के अंतरगत यह Autonomous Organization है Ministry of Culture के अंतरगत काम करने वाला इन में से किस राज ने एक Culture Commission का अगठन किया अपने राज में जिससे कि जो गाने होते है लोकल लेंग्विज में उससे Vulgarity को उटाया जा सके अबधरता को उटाया जा सके कहां पर पंजाब में कलमाकरी आर्ट म्यूजियम का Inauguration कहां पर हुआ था यह पढ़ाना नामके इस्ट्रिक्ट में वबा था यह पढ़ना इस्टिक्ट कहां पर प्रता है यह पढ़ता है आंध्रदेश में IIT मदरास ने रिसाइट किया था कि वो बाग ए नया फोर्ट की मैपिंग करेंगे ये बाग ए नया फोर्ट कहां पढ़ता है ये पढ़ता है गोल कॉंडा में Law Commission ने अभी यहां पर प्रस्ताव रखा था कि लोग सभा और Assembly Elections एक साथ करवाय जा सकें Law Commission के Head कौन है? Law Commission के Chairperson है Justice BS Chauhan इन में से किस दो देशों के जो समझा होता है Joint Action Plan इसको PMOधी जी ने Win-Win Partnership का नाम दिया है Win-Win Partnership बताया गया है Indo-Sweden Joint Action Plan को दरपन पी एल आई आप यानि के Postal Life Insurance आप की शुरुवात किस ने करी थी? Ministry of Communications ने करी थी पर्टिकुलरली मनुथ जिनह जी ने इसको शुरू किया था जिन्होंने दरपन आप की शुरुवात करी थी December में इंडिया ने 21 में Commonwealth Games में कितने मेडल जीते हैं यह तो आपको पता होना ही चीज़ था बिना इसको रखे हुए 26 गोल्ड, 20 सिल्वर और 20 ब्रॉंज, टोटल यतने 6-6 में इंडिया की रैंक क्या रही थी तीसरी रही थी, टॉफ इन इस szuart रिख, किस ने होस्ट नेशन आस्टरीलिया ने फिर बाद में England तुट एंडिया के बाद Canada Commonwealth Innovation Index इंडिया की रैंक क्या रही है इसको adapt किया है तिहाड जेल ने ये psychological treatment program को adapt किया है समर्थन इसको कहा जा रहा है project समर्थन यानि कि जितने भी कैदी हैं वहाँ पर उनको थोड़ा सा assistance दिया जाएगा किसके दौरा वहाँ पर काम करने वाले जेल स्टाफ के दौरा ही इस program के तहट जो लोग mental health conditions जूज रहे हैं उनको यहाँ पर assistance दिया जाएगा medical assistance और वहाँ का staff यहाँ पर देगा इस program से सीख ले करके गगन शक्ति जो news में चीज रही थी यह क्या है यह exercise है यह domestic exercise है हमारी Indian Air Forces ने करी थी और पिछले 10-20 सालों में सबसे बड़ी internal exercise यहाँ पर बताई जा रही है गगन शक्ति यह हुई थी अप्रेल में 49 नंबर का दादा साहब फाल के पुरुसकार इस बार किसको गया है राश्ट्रे फिल्म पुरुसकारों में विनोथ खन्नक गया है मडो प्रांत इन में से किस ministry ने smart impressed card अपने आपर शुरू किये थे और पोर्टल भी शुरू किया था जिससे की target अचीव कि जा सके 100% digitization payment का जिकिया था ministry of housing and urban affairs ने राजमंत्री जो यहां पर है ministry में श्रीहर्दीपुरी उन्हेंने इसकी शुरुवात करी थी तीन जो मानिताप्राफ बैंक है हमारे राश्ट्री बैंक, access bank, SBI और IDBI help करने माला इस project को implement करने में ministry of housing and urban affairs का यह हिसाब किताब है इस में इसका payment पूरी तरह से digitalize channel पर किया जाए 65 राश्ट्री फिल्म परुसकारों में best Hindi film का वाड़ किसको मिला है, Hindi film का वाड़ गया आफकोर्स Newton को, best feature film का वाड़ किसको मिला है, village rockstar को मिला है, village rockstar को अभी भेजा गया है आधिकारिक entry के तावर पर best forum film की category में चुनने जाने के यह Oscar में इंडिया के दोरा, best विदेशी फिल्म, विदेशी भाषा के फिल्म के रूप में आधिकारिक entry है, village rockstar इंडिया की तरफ से ध्यान रखेंगे इसको, village rockstar को best feature film भी चुना गया था, हमारे राश्ट्री फिल्म परुसकारों में, प्रिक्स फिल्म फेस्टिवल में भ village rockstar की जो actress हैं, जुन्होंने act किया था, इसमें भानिता दास उन्हें मिला थे, यहाँ पर best actress award, प्रिक्स फिल्म फेस्टिवल में, ठीक है प्रिक्स वाला, आपके ECF में भी पूछा गया था, थोड़ा समझे, इसमें confusion हो गई, माफ कीजिए गा, economic freedom index में इंडिया की रैंक क 130 में, हमारे किस पंतराले ने विदेशी नागरिकों की साहता करने के लिए, EFRRO portal की शुरुवात करी थी, एक ही थी Union Home Ministry ने, श्री जादनात सिंग जी ने इसको शुरुवात करी थी, इसमें क्या है, बेसिकली कि वीजा के बारे में कोई भी जानकारी प्राप्त करना है, तो मैं आपको समझाना चाहूं, तो drone जैसे ही होते हैं, बस drone छोटे होते हैं, यह बड़े होते हैं, तो unmanned aerial vehicles को कैसे अपने defense system include करेंगे, इसके environment की study करने के लिए, एक समीती गठन किया गया था, इस working group के अध्यक्ष बनाए गया थे, श्री जैंत सिंहा, option number B यहां पर सही है, Cambridge Analyt Analytica इन में से किस scandal से संबंदित है, यह data scandal संबंदित है, यह UP police में आपको question आया था, जो exam अभी cancel हो गया, उसमें यह बूचा गया था, बताए data के मामलों में, data scandal के मामलों में किस company का नाम आया था, यह आया था Cambridge Analytica, इन में से किस हमारे पडोसी देश ने quota system वहाँ पर खत्म क जॉब में quota system खत्म कर दिया है, बंगलादेश ने, cabinet ने 11 अप्रेल 2018 को अप्रूव कर दिया से साले proposals, यहाँ पर left-hand governors जो भी है union territories के इनकी तंखवा बढ़ाने के लिए, इनका जो main salary होगी, वो पहले 80,000 रुपए हुआ करती थी, अब उसको बढ़ा करके 2,25,000 रुपए य कि जो आपके high court के judges होते हैं, chief judge को छोड़ करके उनकी salary कितनी होती है, कमेंट्स मिलिख करके बताएं, Ministry of Housing and Urban Affairs के minister श्री हर्दीपूरी के नुफसार हमारे देश में जितना भी कचड़ा होता है, उसको scientific manner में disclose किया जाता है, उसका percentage कितना है, हैनि कितने प्रतीशत कचड़े का management हम करते हैं, scientific method से करते हैं केवल 25%, बाकि सब ऐसे ही अप्षिस्ट इधर उदर जाता है, मिसुमा भारती ने कि जगह से goberdhan scheme को launch करा था, यह किया था हर्याणा से, हर्याणा के करनाल डिस्ट्रिक्ट से, करनाल में राष्ट्रिय डेरी अनुसंधान से launch करा था इसको, गोबर धन को, अब बताइए comment में जी और आर का यहाँ पर क्या मतलब है, केंदर सरकार ने क्लेम किया था, कि वो 100% electrification के लक्ष को पूरा कर चुके थे, माई के आसपास, और ली सांग को last village बताया गया था, जहाँ पर national grid electricity को पहुंचा दिया गया था, अच्छा, यह कहाँ पर पढ़ता है, आपको पताना है, यह सेनापती नाम के district में पढ़ता है, जो की पढ़ता है आपके मड़ीपूर में, option number C, यहाँ पर सही है, अलांकि बात में, P.I.B. में update आई थी कि हम बात कर रहे थे, grid लगवाने की, तार लगवाने की बात यहाँ पर नहीं कर रहे थे, Indian culinary institute कहाँ पर खोला जाएगा, इसको क्या कहते है, मुझे नहीं पता, यह इसको cooking कहते है, mainly, आप ध्यान रखिएगा, यह पाक कला का institute कहाँ पर खोला जाना था, यह खोला जाना था, नोईडा में, ठीक है, हमारे vice president वेंक यह नाइडू जी इसका सुभारम करने वाले थे, और इसका entrance JEE के माध्यम से होगा, ठीक है, joint entrance examination के माध्यम से आपको cooking सीखने को मिलेगी, national disaster management authority NDMA ने अपनी पहली mock drill की थी, बायो disaster पर, बायो disaster, बायो diversity पर अपनी पहले mock drill नोन की थी, पतना airport में, ठीक है, अंकिता रहना को अभी top में सामिल किया गया था, मई किया सपास, य जानते हैं, tennis player है, tropical में जन्म लेने वाले पहले polar bear का मतलब निधन हो गया था, वो नहीं जी पाया था, यह कहां पर आपको देखने को बिला था, इसका नाम किया है, इसका नाम है inuka, world press freedom index में इंडिया की रैंक 138 वी है, norwin ने टॉप किया इसको, worst ranking इसको मिली है, North Korea को मिली और यह report जारी करता है, reporter sans frontiers, जिसको English में बोलेंगे हम लोग reporter without borders, तीनो statement यहां पर सही है, इन में से किस corporate house ने गोद लिया था, गांधी कोटा को जो आंदर प्रदेश में पढ़ता है, और लाल के लिए को हमारे adopt a heritage scheme किता है, जिसको हमने 2017 सितंबर को launch किया था, tourism day के उसर प जिम ब्रिंडस्टाइन को appoint किया गया था कहाँ पर, नासा के administrator के तौर पर प्रसासक के तौर पर appoint किया गया था, इनको अब ध्यान रख सकते हैं, 2018-2019 में जूट का minimum support price कितना रखा गया था, ये रखा गया था 3700 रुपए प्रती quintal, फिश्व की पहली international SME small medium enterprises conference कहाँ पर हुई थी, यह भी थी हमारे देश में, नई दिल्ली में, हरिमोव शक्ती के नाम से कौन से दो देशों ने युदभ्यास किया था, यह था मलेशिया और इंडिया ने, किस women cricketer के लिए एक commemorative stamp launch करा था, ministry of postal department ने एक commemorative stamp launch किया था, यादगार stamp इसको कहते है, चूलन गौसवामी को इसमें feature किया गया था, option number D यहां पर सही है, पहले कप्तान हुआ करती ही थी, fastballer, और एक तरफ Victoria Memorial को दिखाया गया था stamp में, और दूसरी सौरफ गांगुली ने stamp को launch करा था, वलब इसको शुरू किया था, भारत की पहली company कौन बनी थी, 100 billion dollar का market cap हासिल करने वाली, ये बनी थी TCS, Tata Consultancy Services, मोधी जी ने किस जगह पर राश्क्री ग्राम सुराज अभियान के शुरुआत करी थी, 24 अप्रेल को ये की थी, मांडिला नाम की जगह पर मदप्रदेश से, संगाई सहियोग संगठन के डिफेंस मिनिस्टर की पंदरवी मीटिंग कहां पर होने वाली थी, ये हुई थी, बीजिंग में, चीन में, भारत में दिन के समय पूरी तरह से सौर उर्जा से संचालित होने वाला smart city कौन साय पहला, ये था हमारा दीव smart city, option number B कि जो important point है, वो मैंने red color से mark कर रखे हैं, ठीक है, ये 147 page की करीबन pdf है ये, और pdf अलड़ी शेयर है, आप अगर चाहें तो free में download कर सकते हैं, ये है मारा, इसमें group में आप जाके download कर सकते हैं, ठीक है, तो ये आप इसमें देख लिजिए, ये है जो only up pieces करके, यहाँ पर आ काफी सारे बिल हैं, काफी सारी picks हैं, एक बात और है, इसमें मैंने nobel prize जो है, 2018 वाले वो included इसमें नहीं किये थे, लेकिन मैं इसी, वो मैं अलग से वीडियो को की बना चुका हूँ, तो आप उसको अलग से देख लिजेगा, एक तो nobel prize इसमें included नहीं है, और दूसरा Asian जो games हुए थे, उसकी पूरी की पूरी summary अलग दी हुई है, और वो बहुत important है, वो आप जरूर देख लिजेगा, इस वीडियो के end में मैं end screen में जोड दूँगा उसको, सबसे पहली current affair है, देखे जितनी भी ranking है, मैंने तीनों को एक जगे लिख दिया है, ताकि confusion ना हो, ठीक है, सबसे पहली ranking आई थी किसकी, यह आई थी, Reuters के द्वारा, ठीक है, इसमें जो है world की most innovative industry का award किसको मिला है, Stanford University को, और इसमें कोई भी Indian जो उनिविश्टी थी, वो list में नहीं पाई गई, ठीक है, तो Reuters के हिसाब से most, जो innovative है, वो है Stanford, और इनकी top 100 list में से 48 उनिविश्टी थ 27 यूरोप की थी, ठीक है, यूएस के पास सबसे अधा university है, इसमें 46 है, एक बात हो रहें, कई बार ऐसे word आ जाते हैं, शाहिद उसका मैं pronunciation नहीं ठीक से कर पाऊं, आप उसको देख लिएगा, इसलिए पढ़ने के लिए दिया जाता है, यहां पर, मेरा यहां पर focus English पढ़ा Stanford, ठीक है, दूसरी वाली अगर चलें, तो दूसरी एक आई है, top 250 universities of times higher education, ठीक है, इसमें भी अगर आप देखेंगे, तो इसमें भी कोई भी university, जो है, top 250 में नहीं आपाई, ठीक है, तो यह दोनों में, इंडियन कोई नहीं आपाई है, ना Reuters में, ना times वाली ranking में, हाला कि times टाइमस वाली जो ranking है, इन्होंने ये बताया कि, इंडिया में जो top है, वो कौन सी है, IAC, बंगलुरू, ठीक है, और इसमें फिर बाकी जो आईटी, आईटी, अईटी, अंदोर, बॉंबे, रुर्की, एक जगत गुरू है, ये जो है, करनाटा की, ये top 5 में थी, इंडिया क टॉप 5 में ये, ठीक है, और ये जो times वाली है, इसके हिसाब से university of oxford ने पहली rank यहाँ पे achieve किये, तो ये आप याद रखेगा, इसमें एक बात और है, इंडिया के अगर आप देखेंगे, तो इस बार जो है, ये करीबन 42 पिछली बार थे, इस बार 49 जो institutions हैं, टॉप में आ ये ranking थी, QS World University ranking, ठीक है, QS Quark Query assignments करके है, कोई ranking है, इसमें IAAC Bangalore No.1 पे नहीं है, इसके इसाब से IIT Bombay No.1 institution है, इंडिया का, ठीक है, तो इंडिया के top higher education institutions में, IIT Bombay है इसमें, QS वाले में, ठीक है, टाइम स्वाले में कौन सा है, टाइम स्वाले में आपका IAAC Bangalore है, और इसमें जो QS वाला है, इसमें नंबर उन पे IIT Bombay है, फिर IAAC Bangalore है, ठीक है IIT Madras, और फिर आपका IIT Delhi, तो ये है important, नेक्स्ट आइसमें मलेशिया, जो है, वो अपनेया country बनेगा, जहाँ पे death penalty किसी जा सकता है कि भी हाली में किस देश ने जो है मरत्युदन्ट खतम कर दिया है, तो वो कौन है, मलेशिया है, ठीक है, तो ये वैसे पूरी दुनिया में जो आपके चलते रहते हैं, human rights वाले moment की करीबन 103 country में death penalty खतम कर दी जा चुकी है, अभी भी है 56 country में और जैसे चाइना, इंडिया, अमेरिका, इंडोनेसिया, इन सब जगह पे है ये, ठीक है, एक UN का सेसन वा था, 62 सेसन वा था, 2007 में, उन्होंने बोला है कि यूनिवर्सल रिस्टिक्शन लगने चाहिए, और death penalty से जो है, वो crime deter नहीं होता है, ये मेन बात है, next है, इसमें देखिए, मैं दीरे द इसमें बता रहा हूं, यहां पर कोई जल्दी भजी नहीं कर रहा हूं, फिर भी अगर आपको लगे स्पीड ज्यादा तेज़ है, तो स्पीड वाले एक option होता है, यूटूब में, उसमें जाके आप मेरी स्पीड 0.75 कर लिजेगा, और या फिर अगर धीरे लगे तो उसको महराश्टर में, इंडिया में, अभी तक इनके WF Global Network के तीन सिंटर हैं, टोटल मिलाके, एक है सैन फ्रांसिसको यूएस में, फिर टोक्यो में है, फिर बीजिंग में है, और आप ये खोलेंगे महराश्टर में, तो बस यही question आपका आ सकता है कि, WF ने अपना चौथा industrial revolution का सिंटर कहां पर खोलने के लिए बात की है, तो या तो इंडिया आएगा, देश की बात होगी तो, और स्टेट की बात होगी तो महराश्टर में खुलेगा ये, बेसिक बात यह कि जितनी भी जो latest technology है, जो emerging technology है, जैसे drone हो गई, drone की policy भी थोड़े दिन पहले government of India ने दी थी, artificial intelligence हो गई, blockchain, ये सबी जो है, इनके तीन project रहेंगे और नीती आयोग जो है, इनको coordinate करेगा, government of India के बिहाब पे, बस इतनी बात आप या दो किये, next है इसमें, कि UNICEF और WHO ने बोला है, कि इंडिया अभी भी polio free है, ठीक है, ये इसलिए ये चर्चा में आया, क्योंकि एक जगह जो है, वो oral polio जो vaccine है, उसमें contaminated पाया गया था, type 2 polio virus पाया गया था, तो उसी लिए एक बड़ा news में आ गया था, लेकिन अभी ये बोला गया है, कि इंडिया अभी भी, देखें, इंडिया को polio free certified किया गया था, 2014 में, और अभी भी इंडिया की government बहुत ज़्यादा vigilant है, त जो कि ज़्यादा तर जो है, यंग children होते हैं, पात साल के नीचे उन ही को effect करता है, percent to percent भी transmitted हो सकता है, कोई इसका इलाज नहीं है, बस इसको prevent किया जा सकता है, इतनी बात ही बस यहाँ पे करनी है, ठीक है, और एक बात और है कि आट टाइप 2 अगर आप polio virus देखेंगे, त तो इतना आपको याद रखना है, बस, पूरी news पढ़ने के ज़रूरत नहीं है, मैं main main बाते बता रहा हूँ बस, फिर एक report आई थी UN की, उसमें बताया गया है कि, ठीक है, रिपोर्ट का नाम क्या था, economic losses, poverty and disasters, 1998 to 2017, इसमें क्या बताया गया, कि इंडिया ने जो climate related disaster है, उन कोई ऐसा है, मतलब exact figure नहीं होता है, उन्होंने बोला है कि, जो 298 से लेके 17 तक का जो था, उसमें economic losses में 1500% की व्रद्धी हुई है, ठीक है, 1500% rise हुआ है, और सबसे ज़्यादा जो economic loss किसे ने जहिला है, US ने जहिला है, करीबन कितना, 944 billion dollar है, ठीक है, और China ने number two पे, फिर Japan पान ने, इतना तो नहीं पूछेगा कोई, ये पूछा जा सकता है, मालिजे कि, जो ये report है, बोल देंगे कि, इस report के साब से, सबसे ज़्यादा loss किस country ने जहिला है, तो वो US है, ठीक है, और सबसे ज़्यादा कौन कौन सी tragedy हुई है, जो ये disaster होते हैं, सबसे ज़्यादा flood ह ज़्यादा रखना है, जो ISRO है, उसने एक MOU साइन किया है, जम्मू के साथ, जम्मू and कस्मीर जो सरकार है, उनके साथ, कि आप एक Space Science Center आएगा जम्मू में, ठीक है, बस इतना याद रखना है आपको, तो जम्मू में आपका एक सतीज धवन Center for Space University, Space Science University create किया जाएगा, और यह सतीज धवन के बारे में बताएगा है, कि यह जो थे, यह Chairman थे पहले और स्रीनगर में ही वो पैदा हुए थे, और यह जो है, यह आपका Center आएगा, North India में जितने भी जो Phenomena होते हैं, उनको Observe करने के लिए important रहेगा, बाकी सब चीजे तो बहुत सारी हैं, बोल बच्चन मैं नहीं बोल रहा हूँ है, आप पढ़ लिजेगा, पीडिया भी फ्री में दिये है इसकी, नेक्स्ट है, इसमें इंड इंडो कॉर्पेट, यह पूछा जा सकता है, कि यह किसके बीच में होती है, यह आपका, मतलब किसके बीच में हुआ था, यह पेट्रोल इंड इंडो का तो सीधा-सीदे समझ में आ रहा है, इंडिया और इंडोनेशिया, तो यह थर्टी सेकन्ड इडीचन था, काहां पे हुआ यह बेलावन इंडोनेशिया में हुआ, इसमें क्या किया गया था, शिप और जो एärक्राप्ट है, दोनों कंट्री के, उन्होंने प प्रफ़ाल मनाया जाता है ताकि जो ओबिसिटी है उसको कम किया जा सके कौन और्गनाइज करता है इसको वर्ल्ड ओबिसिटी फेडरेशन और यह डबलू एचो के साथ मिलके मनाते हैं देखे इसमें इंपॉर्टेंट जो डे में क्या बात होती कि पहली बात तो डे कौन सा ह कई बार एक मैं आपको फैक्ट बता रहा हूँ यह और अब्जर्वेसन है मेरा कि जब भी एक्जाम होता है ना तो उसी के आसपास का डे पूछते हैं मतलब ऐसा गलत भी हो सकता है लेकिन मैंने कई बार देखा है कि मालीजी एक्टूबर में जो एक्जाम है तो आपको सित करना हो तो जो एक्जाम वहाला हो उसी के आसपास अलग करिएगा और दूसरी चीज क्या पूछे आती है तीम तो थीम क्या इस बर की इटस टाइम टू एंड वेटी स्टिग्मा ठीक है 11 एक्टूबर को वर्ड ओबिस सट्विस्ट दे और इस टाइम टू एंड वेट सिति हैं ठीक है यही question आ सकता है अभी तक कहा कहा मिलें तमिलाडू गुजरात और अभी लेटेस्ट कहा पर मिलें बाइस जीका के cases मिलें है राजस्तान में ठीक है यह बहुत important है यह ठीक है और इसको जो health इस एजिप्टी यह जीका वाला भी करता है यह और जो चिकन गुनिया है डेंगू है ये लो फीवर यह चारो जो डिसीज हैं इसी की वज़े से होती है यह बहुत खतरनाक है यह ठीक है यह सबसे पहले कहां पर पाया गया था है उन्निस सो सालीस में जीका के फॉरेस्ट में उगांडा में इसलिए इसका नाम जीका वायरस कर दिया गया हाला कि इसके बहुत सारे और भी स्टेंड डेवलप्ट हुए है और अभी तक 86 कंट्री में यह फैला हुआ है तो यही सब चीजे लिखी हुए यहां पर जो डेंगू भी प्रमोट करता है वही सब है इसमें होत हैं माइक्रो सिफेली इसमें क्या होता है कि जो बच्चे होते हैं उसका बहुत छोटा सा सर होता है बस यह एक चीजे को इसका ट्रीटमेंट नहीं है बस इसका आप प्रवेंशन कर सकते हैं नेक्स इसमें गवर्नमेंट में अभी एक ड्राफ्ट इशू किया है नैशनल पहले बात तो यह कि किस मिनिस्ट्री ने किया है यह किया है M-E-I-T-Y ठीक है यानि कि मिनिस्ट्री ओफ एलेक्ट्रोनिक्स एंड इन्फॉमेशन टेक्नलोजी ने एक ड्राफ्ट बनाया है अभी पॉलिसी नहीं आई पहले ड्राफ्ट बनता है फिर उस पे सब लोग चर् चीज क्या है में चीज यह है कि 400 बिलियन की इलेक्ट्रोनिक मेनिफेक्ट्रिंग इंडिस्ट्री को बनाना है 2025 तो टार्गेट क्या है 400 बिलियन डॉलर पहुचाना है और उसके लिए जो है आपको 1 बिलियन मोबाइल बनाने पड़ेंगे 2025 तक 1 मतलब 100 करोड हो गया जिसकी की वैलू होगी करीबन 190 बिलियन डॉलर की और 600 मिलियन जो मोबाइल हैंड सेट है वो एक्सपोर्ट करने पड़ेंगे तब जाके यह हमारा टार्गेट पूरा होगा 400 बिलियन तो बस यही आप याद रखेगा कि इस पॉलिसी में मालीजी यही पूच लें आप से इस पॉल चैनल हो जो शीज़े हो रहे हैं फिर देखिए एक रोरो सर्भीज होती है रोरो का मतलब होता है जो भी जैसे जितने भी टरक बड़ी-बड़ी चीज़े होती है टरक के साथ-साथ और भी बहुत सारी चीज़े इसमें आपकी एक जगे से दूसरी जगे कर सकते हैं तो यह Inland Authority है Inland Water Authority आफ इंडिया इसने असम Government के साथ मिलके एक रोरो सर्विस आपकी फैसिलिटी स्टार्ट की है कहां से की है ये नीमाती से लेके मनजुली जो आईलेंड है असम इसमेद की है इसमें क्या होगा कि ये जो रोड वाला है रोड को ये मतलब थोड़ा सा इसमें जो रूट है वो कम कर दिये जाएगा और टाइम सेविंग हो जाएगी टाइम सेविंग हो जाएगी दूसरी बात वाटर का आप यूज़ करेंगे तो पॉलुशन भी कम होगा तो यही है इसमें चार सो जो किसने किये आई डबलू ए आई अब्यसी बात यही करेगी और कहा से कहा तक नियामती से लेके मंजुली आइलेंट तक ठीक है कैरिंग कैपिसिटी कितनी आठ ट्रक और सौ पेसेंजर यह रख सकते है देगे नेक्स्ट क्या इसमें नेक्स्ट नियूज है कि अभी जो सेंट्रल गवर्मेंट है हमारी कैबिनेट ने एक अभी तक क्या होता था एक होता था नेशनल काउंसिल फॉर वोकेशनल ट्रेनिंग यानि कि न्सी वीटी और दूसरा क्या होता था था ए एन एजडी ए ठीक है एनसी वीटी और एनसी वीटी और एनसी वीटी ठीक है तो ये इसमें पूछ सकते हैं कि जो नेशनल काउंसिल फॉर वोकेशनल एजूकेशन एंड ट्रेनिंग है वो किसको किसको मिला के बनाया गया है वो बनाया गया है एनसी वीटी यानि कि National Council for Vocational Training और NSDA यानि कि National Skill Development Agency ठीक है तो यह vocational मतलब training के लिए एक तरह से पूरा regulate करने के लिए पूरा यह merge कर दिया गया है vocational education में और training में long term और short term के लिए one stop करके type का destination मनाया गया है यहापे इसमें पूरे minimum standard भी यहाँ पे होंगे और इसमें एक chair person होगा और plus कुछ executive और non-executive होगी best practices follow करेंगे यही सब चीज़ें बूल बचन वाली चीज़ें है next day में solicitor general जो हैं इंडिया के नए बने हैं तुशार में ता चाहिए एक बात याद रखेगा जो solicitor general है यह कोई constitutional post नहीं है यह additional post है बस और नी जनरल को assist करते हैं solicitor general और कुछ additional solicitor general एक बात और है कि जो solicitor general of India है act के थूप create की गई इसलिए statutory post तो है लेकिन constitutional post नहीं है next इसमें कि international day of girl child यह मनाया जाता है 11 October को मनाया जाता है basic बात वही है कि जो girl child है उनको बचाने के लिए और प्लस उनके जो भी challenges उनको दूर करने के लिए वही सब चीज़े है mainly main बात क्या है बस आपे कि सबसे पहले यह किया गया था 2012 में और अभी इस बात की theme क्या थी with her a skilled girl force बस यह दो चीज़े याद रखनी है ठीक है international girl child का मनाया जाता है day 11 October theme क्या है with her skilled girl force अचाहिए बताइए national girl child day का मनाया जाता है यह बहुत important है यहाद दोना चीज़े और उसकी theme क्या थी जल्दी से बताइए next race में देखिए यह पूछा जा सकता है कि world की पहली bio electronic medicine किस देश के scientist ने develop की वो किये US ने US के scientist ने claim किया है कि उन्होंने बनाई है world की पहली bio electronic medicine ठीक है बस इतना याद रखेगा बागी सब तो चीज़े वही हैं कि अभी तक देखिए test human पर नहीं किया गया है animal पर किया गया है animal rat ज्यादा तर जितने भी experiment होते है चूहों पे बिल्लियों पे इन्हीं भी करते है तो ये इस है इसमें और इसमें जो है इसमें ये जो bio electronic medicinal device है ये wireless है ठीक है और इसको एक wirelessly control किया जाएगा एक transmitter लगाऊगा body के बाइर जैसे की cell phone charging होती है वैसे तो detail इसमें जरूद नहीं है इतना नहीं पूचे का कोई technical ये जरूर पूचते है किस देश के scientist ने किया है तो किस ने किया है US के विज्ञानिकों ने बनाई है world की first world की पहली electronic medicine ठीक है क्या नाम है इसका bio electronic medicine next day में ये एक app है mid watch mobile app ठीक है ये पूच सकते है कि ये किस ने launch किया है भी ये किया है Indian Air Force ने Indian Air Force की 8 October 2018 को पच्चासवी anniversary थी और ये ऐसा पहला mobile app है ये health से related है तो ये क्या है mid watch क्या है ये mobile health app है ये जरूर याद रखेगा ताकि health information दी जा सके users को first trade के बारे में plus दूसरे health और nutritional topics पे और ये किसी भी force के द्वारा बनाया गया ये पहला mobile app है जो की health से related है इसमें दो चीजे पूछ सकते है तो med watch क्या है ये किस ने बनाया है Indian Air Force ने बनाया है कौन से अनिवरसरी पे बनाया है 85th अनिवरसरी पे बनाया है क्या चीज से related है health app है इसमें काफी सारी information मिल सकती है आपको ये है इसमें नेक्स्ट इसमें ये India for Humanity Initiative ठीक है India for Humanity Initiative किस ministry का है ये question आ सकता है किस ministry का है External Affairs Ministry का है और ये इसलिए क्योंकि 149th अभी है 150th तो अगली बार होगी ये कई जगे 150th लिखा है लेकिन आप ये समझ लिजेगा 2018 में महात्मा गांदी जी की जो anniversary थी बद्रद्वाली वो 149th थी ठीक है 158th तो 2019 में आएगी ये मैं पहले ही बता दे रहा हूँ कई जगे ऐसा लिखा हुआ है ठीक है तो M.E.A.N.E. की Ministry of External Affairs ने एक है ये BMVSS इसका नाम क्या है भगवान महावीर विकलांग साहता समिती इन दोनों ने मिलके ये बनाया है India for Humanity Initiative फुली स्पॉंसर्ड कौन करेगा इसको M.E.A. ठीक है तो ये important बात है और वही सह में जो गांदी जी की विचार धरा थी उन्ही सब से ये पूरा ये inspired है कि क्या क्या करेगा physical, economic, social, rehabilitation करेगा जो differently abled people होंगे पूरी दुनिया में उनकी help करेगा ठीक है तो ये सब चीज़े हैं यापे India for Humanity किस से related है सब कुछ यापे एक बात और है कि यहाँ पे एक artificial limb fitment जो camp लगाया गया था बारा कंट्रीज में लगाया गया यापे और इसको fully exposure कोन करेगा Ministry of External Affairs ठीक है तो ये important बात है next इसमें कि अभी जो है IISER इसके दो permanent campus खोले जाएंगे तिरुपती और बहरामपूर में इसके लिए cabinet ने मंजूरी दे दिये ठीक है IISER का full form बड़ा लंबा है Indian Institute of Science Education and Research ठीक है तो ये कहा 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 खोला जाएगा तिरुपती यानि कियान प्रदेस में और बहरामपूर यानि कि उड़ीसा में ठीक है तो अभी तक जो है अभी तक कितने हैं इंडिया में अभी तक हैं करीबन साथ है जो कहा कहा पे है कुलकता में है पुने में है मुहाली में है भोपाल में है तिरुपती में है और अभी बहरामपूर में आ जाएगा ठीक है तो ये है कुल मिलाके ये क्या है ये top quality science education होते हैं center undergraduate और post graduate level पे ठीक है तो ये important बात है आपे जरूर याद रखिएगा next आइस में कारगिल विजय दिवस मनाया गया था इस बार कौन सी anniversary थी ये पूछ सकते हैं उन्नीसमी anniversary थी कब मनाया गया था 26 जन्वरी को जिस दिन हमने हमारे जो सैनिक थे उन्होंने पाकिस्तान को पटक के कारगिल वर जीता था next आपे ये न्यूटन जो ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल है actually यापे पिक शायद थोड़ी क्लियर नहीं आ पाई मुझे यहाँ पे समझ म्यारी मैं बता दे रहा हूँ देखें न्यूटन ने जो है एक actually ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल हुआ था ठीक है और ये कौन से नमल का था थाइड ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल हुआ था कहां पे मनाया गया ये मनाया गया डर्बन साउथ अफरीका में ठीक है 22 से लेके 27 जुलाई तक करीब बनाया गया बेस्ट एक्ट्रेस का किसको मिला इसमें इपर देखी लेते हैं देखे इसमें बता दे रहा हुँ मैं बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड इसमें मिला है भनीता दास को जो विलेज रॉक की स्टार वाली फिल्म थी ना जो यहाँ पे National Prize में भी National Prize जीती थी जिसने इस बार Best Film का किसको मिला है इस Bricks में पूछ रहे है ठीक है तो Bricks में Best Film का किसको मिला है Newton को जो की अमित मसूर करकी है Special Jury Award मिला है Village Rock Star को ठीक है रिमादास की जो है और प्लस इसमें अगर आप देखेंगे जो कौन कौन सी फिल्म को यहाँ पे स्क्रीन किया गया था तो उसमें कौन कौन सी थी competition सेक्टर में थी Newton और Village Rocky star और non competition में थी sinjar और बनायकम पिके बनायकम है यह यह है यह यह वाली pick शायद पतर नहीं कैसे clear masks नहीं आपई ओर नेक्स डाइस में यह कूछ सकते हैं आप से Innovate India Platform किसका initiative है यही question आ सकता है exactly तो यह किसका initiative है नीति आयोग का और My Government का तो नीति आयोग का एक initiative है अटल innovation mission ठीक है तो उसका है अटल innovation mission और plus My Government ने मिलके एक यह जो platform तयार किया है इसका नाम क्या है Innovate India Platform इसमें क्या है इसमें एक common point दिया गया है जितने भी देश में innovation होते है सबी को एक जगल आने के लिए ठीक है तो Innovate India Platform किसका किसका है नीति आयोग के आट एम का AIM का यानि की नीति आयोग के अटल innovation mission का और My Government का ठीक है नेक्स इसमें बहुत important है ये एक budget में scheme इंट्रडूस की गई थी Prime Minister Research Fellow Scheme पहले ये लोग कह रहे थे कि सिर्फ उन लोग को देंगे जो आपके IIT, NIT और IIEST और IIASER से हैं लेकिन आप Government ने बोला है कि कि किसी भी university के जो potential researchers होंगे 2019 से सब को मिलेगी ऐसा इसले हुआ क्योंकि पहले 1000 position दी गई लेकिन उसमें से सिर्फ 135 भी लोग पाई तो इन्होंने समझ में आ गया कि ऐसा नहीं है कि जो talent है वो सिर्फ IIT, NIT और IIEST IIASER में मिलता है प्राइवट जो universities होती है उसमें भी काफी talent है तो आब ये किसी भी university को मिल सकता है इसमें क्या है इसमें ये देखें ये जो implement है ये 7 साल के लिए की जाएगी 2018 और 1650 का इसमें करोण में बात वही है कि research पर focus कर रही government of India 3000 maximum इसमें scholarship दी जा सकती है 2018 इसमें मन्तली fellowship मिलेगी पहले 70,000 दो साल का मिलेगा मन्तली और फिर जो भी मतलब लोग select होंगे फिर 75,000 तीसरे साल और 80,000 चौथे साल research grant भी मिलेगी इसमें जो बाहर जाके research करना चाहते है उसमें 2,000,000 मिलेगी आपके 5 साल के लिए foreign travel और इसमें ये important बात है मैं बात बस यहाँ पर यह है कि सभी institute के लिए खोल दी गई next is में West Bengal की government चाहती है कि West Bengal का नाम बंगला रखा जाए ठीक है उसी लिएक resolution union उन्हें पास कर दिया है और उन्होंने बोला है कि जो state का नाम होगा बंगला तीन languages में होगा बंगॉली, हिंदी और English में ठीक है, तो यह है बात और इसके लिए देखें में बात हुई कि यह कहते हैं, इनका बड़ा एक अजीब सा reason है कि West Bengal आप हमारा नाम रखते हो, कोई भी स्कीम आती है तो ABCD से अगर हम अरेंज करें तो डबलू तो बहुत last में आता है तो हमारे तक जो है, बजट हो जट नहीं पहुच पता है, पैसे हो इसे नहीं आपते हैं अगर बंगला रखेंगे तो हम हर चीज में सबसे पहले कंसिडर किये जाएंगे अलफा बेटी के लिए, हलाकि इसमें कितनी सचाई है तो मगवानी नहीं जाने, लेकिन ये इनका है रीजन, अब देखें क्या होता है कि अगर मालिजे किसी स्ट्ट को नाम चेंज करना है तो अपने आज से तो रिजलूशन पास कर सकते हैं, लेकिन आटकिल 3 में होता है फिर, कि फिर एक Constitutional Amendment चाहिए, Constitutional Amendment चाहिए लेकिन वो 368 के अंदर नहीं चाहिए ये आप याद रखिएगा, ठीक है लेकिन उसमे Constitutional Amendment तो लगे गई मतलब यहाँ पर 368 वाला हिसाब किताब नहीं लगेगा Constitutional Bill लगेगा जो कि Simple Majority से पास कर दिया जाएगा और फिर उसको President S.N. दे देंगे जैसे उरीसा का नाम भी उरीसा था पहले फिर ये उरीसा कर दिया इन्होंने बहुत सारे लोग करते है अभी जैसे अब UP के नाम देखें अभी जैसे अलाहाबाद का नाम चेंज हो क्यों हो गया है क्या प्रयाग ठीक है और भी नाम बता रहो है एकसर लिस्ट में ठीक है अलाहाबाद का नाम हो गया है प्रयाग ठीक है रॉबर्ट्स गंज का नाम हो गया है सोन भद्र रेल्वे स्टेशन बरेली का नाम हो गया है नात नगरी मुगल सराय स्ट्रेशन का नाम होने वाला है दीन दयाल उपाध्याय ठीक है इस पर बड़ा बवाल भी हुआ था कि यहां पर लाल बादुर शास्त्री आये थे और इनका नाम क्यों रख दिया गया अब फिर ये आग्रा में आपका आग्रा एरपोर्ट का नाम हो जाएगा दीन दयाल उपाध्याय एरपोर्ट चकेरी जो कानपूर में उसका नाम होने वाला है गणे संकर विद्यारती गोरखपूर का तो होई चुका है उलड़ी महायोगी गोरकनात एयरपोर्ट इस साथ नाम है एक साथ याद रखेगा एक और बात बता दे रहा हूँ बहुत इंपोर्टेंट एक परदान मंत्री उज्जुला योजना जो आई थी उसके अंडर में पाच करोड का टारगेट गोर्मेंट ने पूरा कर लिया है उसमें सबसे ज़्यादा जो कनेक्शन मिले है यूपी को मिले है ये जरूर याद रखेगा और इसका जो टारगेट है पाच करोड से बढ़ाके आठ करोड कर दिया गया है आठ करोड फ्री LPG connection देगी government ठीक है इस scheme को कौन करता है ये ministry of petroleum की scheme है ये आप याद रखिएगा एक और बात की प्रधान मंत्री आवास योजना के दो component है एक है ग्रामीड एक है अर्बन ग्रामीड वाना जो है ministry of rural development के अंडर में है और इसमें जो target था इनका कि ये 2.95 करोड बनाएंगे घर 2022 तक अर्बन वाले में target था 2 करोड बनाने का ये scheme है MHUPA ministry of housing and urban वाली के अंडर में ठीक है इसमें target 2 करोड था अब ग्रामीड वाले का एक ये update है पिछले 4 सालों में 1.something करोड जो है 1.23 करोड है something ये घर बन चुके हैं government ने claim किया है और इसमें एक बात और है कि जो प्रधान मंत्री आवाज से हो जाए ग्रामीड है इसमें सबस्यादा घर किस ने बना है UP ने बना है ये बहुत important थी अभी याद आगए इसलिए पता दिया नेक्स्ट है इसमें second young superintendent of police का conference का जो है ये न्यू दिल्दी में वहा था मतलब जितने भी इसमें IPS वाले जो experiment है उनको बलाया गया था और इसको organize किस ने किया था Bureau of Police Research and Development ने ठीक है थीम क्या थी इसकी थीम important है थोड़ी predictive policing and contemporary challenges for Indian police forces ठीक है ये इसकी थीम थी ये important बात है अब इसमें क्या है important कि जो दूसरा young superintendent of police conference हुआ था कहा हुआ था नई दिल्ली में हुआ था ठीक है थीम क्या थी predictive policing and contemporary challenges for Indian police forces ठीक है कि क्या क्या जो contemporary जो इस समय के challenges क्या है उन सब पर discuss करना ताकि जो awareness create की जा सके जो भी young SP है और commandants है ठीक है अब ये Bureau of police research and development क्या है ये 1970 में इसको establish किया गया था ताकि इसका objective है ये कि जो modernization हो सके police forces का और ये नोडल national police organization है study or research purpose के लिए ये ministry of home affairs के अंडर में आता है बस इतना है रखना है देखिए अच्छा मैंने जीका virus में बोल दिया था सॉरी हो जीका virus में strain नहीं है ये Ebola virus में जीका वाइरस अलग ही साब किताब है अभी मैंने बताया था तामिल नाडू में और राजस्तान में cases और एक और state था आप बताए कौन सा था तीन जगह जो उसके cases है वो अलग है ये Ebola अलग है ठीक है तो बोमबाली वाइरस जो हो six ये वाइरस strain है इबूला का अभी तक कौन-कौन सी जगह पाया जा चुका है जाहरे सुडान टाइफ ओरस्ट बुंडी बुगियो और रेस्टॉन और ये छठा वाला है बोमबाली ठीक है ये भी एक मतलब एक हैमरेजिक करके fever है और क्या बो वाइरस के कई सारे हैं जैसे आपके की नॉन-हूमन पायरेट जो चमगादर होते हैं सबसे ज्यादा डेड़नी जो इस ट्रेइन है उसका जाहर है जाहरे स्ट्रेन है देखें कुछ ऐसे वर्ड होते है मैं मेरा इंग्लिश को इतना ज्यादा वो नहीं है मैं प्रनसीसे में पर फोकस नहीं कर रहा हूं आप पस कंटेंट पर फोकस देखें यह आया से चीज आएगी छे स्ट्रेन हैं मतलब छे टाइप का है बूला वाइरस और सबसे खतरनाक वाला कौन सा है जाहरे हैं जहां पर भी होता है वहाँ इसका नाम लिख देते हैं बॉंबाली वाला नया है ठीक है नेक्स डेस में मिशन सत्य निश्टा ये पूछ सकते हैं किसका मिशन है ये इंडियन एलवे का है और ये इसलिए किया गया है इन्हों ने रेलवे ने यूपीएस़ि से See से इंसपार होके यूपीएस्टी का जीयस पेपर जो 4 होता है कि अथिक्स वाला जब यह लो भूस बाजी मत करो, हाला कि ये होता तो नहीं है, आप अभी भी जाओ तो रेलवे में आराम से ठीटी, चैट सीट हो या ना हो, सो दो सो रुपे दे के बैठा लेते हैं, तो ये उन पे अगर करी जाए सबसे पहले तो जादा ठीक रहेगा, वही सबसे अधकरब्त होते हैं, तो मिसन सत्तिनिष्टा क्या है, ये आपका एक नैशनल रेलवे मुजियम दिल्ली में हुआ था, ये सबसे पहला, एक इवेंट हुई थी और उसमें सबसे ऐसा, मतलब बड़ा अच्छी बात है कि ऐसा, मतलब बोल बच्चन वाली चीज़े हैं, अगर ये सही बात ग्राउ थिकली बियेव करो और अंडर्स्टैंड करो कि रेलवे गॉर्मेंट की कुछ इंटिक्रिटी है और ये सब चीज़े हैं, में बात क्या रखनी मिसन सत्तिनिष्टा किसका है, रेलवे का है, नेक्स्ट इसमें गॉर्मेंट ने बोला है कि आप इथेनॉल जो है, वो डायरेक प्रोड़क्ट होता है, इन से डायरेक्टली कर सकते हैं, अभी तक क्या होता था, अभी तक जो है ये एथेनॉल बनाती थी जितनी भी सुगर मिल होता है, जो एक देखिए अभी तक क्या होता था, सुगर मिल में एक बाई प्रोड़क्ट था, सी मुलासिस, जब सुगर को वहां से extract कर लिया जाता था उसके बाद जो बचता था C-molosis उससे बनाया जाता था इतिनॉल आप यह कह रहा है कि आप सुगर के इनकी juice से directly भी बना सकते हो इतिनॉल बलकि और जो एक और intermediate product है B-molosis वहां से बना सकते हो ठीक है तो यह है important बात और इससे क्या होगा कि over production जो होता है कई बार जैसे तो over production हो जाता है सुगर का उसकी वहाई से सुगर के prices भी जर जाते हैं सब लोग loss में भी आते हैं उससे better कि आप ethanol बना लो ठीक है और इसकी वज़े से जो है सुगर मिल जो है 5000 करोड का इतना और बना सकती है और OMC को बेश सकती है अब यह आपने देखा भी होगा कि एक national बायो वाली जो policy है उसमें 20% तक का target रखा गया है next इसमें है आपका देगे next इसमें क्या है एक trafficking of person prevention protection and rehabilitation bill लोग सबाने पारित किया है इसकी main main बाते क्या है कि तीन इसतर पे इसमें authority बनाई जाएगी anti-trafficking unit बनाई जाएगी ठीक है तो वही सब चीज है इसमें कि आप यह देख सकते है main main बाते मैंने लिखी है कि पहली बात तो state government के पास एक state nodal officer होना चाहिए सबसे important बात यह है कि एक national anti-trafficking bureau बनाया जाएगा पूरे इंडिया के लिए ठीक है और तीन committee बनाई जाएगी इसमें ATC की anti-trafficking relief and rehabilitation committee वो state level पे होगी मतलब national level पे होगी फिर state और district level पे होगी और anti-trafficking unit बनाने पड़ेंगी आपको district level पे state government level पे आपको एक state nodal officer officer point करना पड़ेगा जो कि यह सब चीजें जितने भी police forces है उन सब से coordinate करके इन सब जो trafficking वाले cases को deal कर सके दूसरी बात यह भी है कि आपके पास यहाँ पे district जो ATS, ATC होगा इसमें वो जो भी rescued मतलब जो बचाये गए परसन है environment trafficking से उनको पूरा यह आराम देंगे और प्लस जो भी इनके पास सुवधायें यह central government और state government को कि यहाँ पे आप protection homes होना यह उनको shelter खाना पीना रहना दिया जा सके जो भी ऐसे victim है और अगर लोग ऐसे पकड़े गए तो एक साल के अंदर trial करो प्लस उन पर penalty लगाओ और दस साल का प्रेज़ा आपका life imprisonment होना चाहिए एक लाग की minimum penalty होनी चाहिए ठीक है अच्छा एक बात हो रहे है कि जो trafficking में पूरे इंडिया का सबसे ज़्यादा जो ट्रैफिकिंग होती है वेस्ट बेंगॉल में होती है यह याद रखेगा आगे आएगा वो मैंने सब डेटा कर रखा है next है इसमें यह पूछा जा सकता है अब से कि एक क्लाउड next 2018 की conference हुई थी ठीक है गूगल की उसमें क्या है इन्होंने दो artificial intelligence chips यह unveil की मतलब इस्टार्ट की inaugurate की ठीक है अब यह पूछ सकते है edge tpu और cloud iot edge यह है किस से related है यह किस ने किये तो edge tpu और cloud iot edge यह google किये यह किस चीज से related है artificial intelligence chips है अब इतनी ज़्यादा आप इसमें खोद भी मत करिए इतना ही याद कर लीजे बहुत important है अब इसके बहुत सारे वो सब तो होंगई यह application तो होंगई ठीक है तो यह important है chips है यह उसके बाद देखे 2018 के रैमन मैकसे से और जिसको नोबल एशिया का नोबल बोलायता है द इन दोनों को मिला है इन सब की फोटो देख लो यह है सोनम वांग चुक ठीक है और यह सोनम वांग चुक है यह और यह भारत क्या नाम है इनका भारत वातवानी कहा गए यह है बारत वातवानी इन दोनों को मिला है रैमन मैकसे से जिसको एसियान वर्जन बोलते है नोबल महले में रहते हैं, उनके लिए काफी काम किया है मुंबई में, सोनम वांग चुक क्या है, यह एडूकेशनल रिफॉर्मर है, लदाक से, बस इतना याद रखिए, रैमोन मैकसे से क्या है, उननिस सो सतावन में इसको क्रेट किया गया था, एशिया का हाई एस्ट ओनर रही है, और यह किसकी इस्मृति में किया गया था, फिलिपीन्स के तीसरे राष्ट पती थे, रैमोन मैकसे से, ठीक है, उननी के इस्मृति में दिया जाता है, अर बार, तो यह इंपॉर्टन बात है, आपे इतना याद रखिए, नेक्स्ट है, इसमें एक DTAB, यानि की Drug Technical Advisory Board है, उस में यह का गया था, Union Government ने इसलिए बनाई थी, कि क्या इनको बैन करना चाहिए कि नहीं, 344 Fixed Drug Combination, Fixed Drug Combination क्या होते है, कि इसमें 2-3 टाइप की Drug होते है, Fixed Doze में, Fixed Ratio में मिला के बनाई जाती है, तो इसने क्या बोला है, कि 343 पे बैन लगेगा, और जो है, Regulation किया जाएग तो यह है, यह Union Government ने 2016 में ओर्टर किया था, और उसके बाद फिर यह Supreme Court में चला गया था, मैटर, फिर अभी यह फिर से आ गया है, अब इसमें देखिए कई अलग अलग है, मेरे साब से लेटे से ही, 344 जो FDC थे, उसमें से आपके 343, सौरी, 349 में से 343 पे बैन लग गया है अब ही, एक बार आप देखेगा मेरे साब से तो यह इसमें शायद कुछ लोगों को confusion होगा, या फिर मुझे होगा तो मैं बाद में प्रिंट कर दूँगा, डीटी अभी क्या है, यह Highest Statutory Decision Making Body है, जो की Drugs को Regulate करती है, जो Technical Matter रहते हैं उन पे, ठीक है, तो यह Act, Tired Drug and Cosmetic during 1940, उसके अंदर में काम करती है, Ministry of Health and Family Welfare, नेक्स्ट इसमें कि, देखिए, अभी तक क्या होता था कि, जो Hydro Carbon के, माले जी लाइसेंस दिये गए, उसमें क्या था कि, कुछ-कुछ जो Component थे, Petroleum के, वही बो लोग explore कर सकती थी, कंपनिया, तो क्या होता था कि, कई बार जो और भी additional चीज़ें मिल जाती थी, तो वह बेकार हो जाती थी, वेस्ट हो जाती थी, ठीक है, तो अगर माले जी आप अंदर से कोई कुछ खोद रहे हैं, या फिर कुछ माइनिंग कर रहे हैं, ये थोड़ीने जरूरी है कि एक ही टाइप की रॉक मिले है, एक ही टाइप का क को मिला है, जो ओपरेट कर रहे हैं, ठीक है, तो updated definition जो petroleum की है, उसके इसाब से, जितने भी naturally occurring hydrocarbon है, चाहे वो gas के form में हो, liquid के form में हो, viscous हो, solid हो, या mixture हो, उन सभी को वो लोग explore कर सकते हैं, produce कर सकते हैं, लेकिन इसमें coal, lignite और helium नहीं होगा, ठीक है, तो अभी भी petroleum की definition इस तो अब क्या है कि shale gas इसमें आ गई, तो shale gas का exploration हो जाएगा, और यह जो है amendment, अगर आप देखेंगे, जो नई help policy आई थी, hydrocarbon exploration licensing policy, उसी की direction में है यह, ठीक है, तो यह क्या help करेगा, कि domestic exploration किया जाएगा, जितने भी hydrocarbon है, प्लस energy, जो इंडिया की energy security है, उस पर यह और ज्या sedimentary rock में मिलता है, mud stone के, उसमें, और मतलब यह बस आप याद कि shale gas कि से related है, sedimentary rock से related है, mud stone से related है, ठीक है, एक natural gas होती है, shale gas, और यह shale formation के बीच में trap होती है, unconventional source है यह, जैसे बाकी है, methane है, coal bit methane है, tight gas है, तो इन सभी की तरह यह एक unconventional है, यह source, और यह cheaper होती ही natural gas से, और यह सबसे important बात यह, कि यह आधा, मतलब 50% कम CO2 को release करती है, मतलब अच्छा खासा, environment friendly भी है, shale gas, अलाकि इसमें बहुत सारे और वी चीज़े है, hydraulic fracking करके एक technique यूज़ करते हैं, ठीक है, और यह है कि इंडिया में potential site कौन कौन से है, shale gas की, अगर आप देखेंगे, US जो है इसमें largest producer है, shale gas का, इंडिया में कौन को से site है, कैमबे, गोडवाना, कृष्णा, गोदावरी और कावेरी बेसे, ठीक है, अच्छा इसमें एक जी में ने यह बताई कि shale gas में जो है, वो hydraulic fracturing करके technique होती है, उससे इसको strat किया जता है, यह ज़रूर रखेगा, फिर एक next है, इसमें 80 करणी FDI Confidence Index अभी publish किया गया है, उसमें इंडिया की है आपका, जो rank है, ग्यार्वी rank है, और इंडिया top 10 destination जो FDI की थे, उनसे बाहर आ चुका है इस समय, ग्यार्वी rank है इंडिया की समय, आठ्वी थी 2017 में, और नवी थी 2016 में, इस index को publish किसे ने किया है, global consultancy firm है, 80 क पेरनी करके जो भी आप बोल दे, आपको बेडर पता होगा, नेक्स्ट है इसमें Fugitive Economic Offenders Bill, पाल्याम इंडिस को पास कर दिया, यह वही है, जो बड़े बड़े जो घोटाले करके भाग जाते हैं, उन्हीं के लिए, उन्हीं पर लगाम लगाने के लिए है, अलागी एक तर इसके लिए Special Court बनाई जाएंगी, ठीक है, और वो डिक्लियर करेंगी कि Fugitive Economic Offender कौन है, और यह जो है, यहाँ पे आप अगर देखें इसमें, अब देखें इसके Main Provision क्या क्या है, सो करोड़ से उपर वाले को माना जाएगा यह, और Special Court बनाई जाएंगी, दोसरी बात है, छ कोटी से एक पहले issue करेंगे, छे विक के अंदर अगर वो person बन्दा आ गया, तो फिर उसको नहीं माना जाएगा, ठीक है, तो proceeding जो है, उटर्मेट कर देखेंगे, वरना फिर उसकी पूरी property जबत कर ली जाएगी पूरी, और इसका जो है, आप claim किसी civil court में भी नहीं कर सकते ह इस पे भी वार है, दूसरी बार यह भी कि search warrant की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी यहां पे, और कोई witness की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, director जो होगा इसका, deputy director के पास civil court वाली पूरी power होगी, और इसमें क्या है कि वो जहां पे वो बंदा है, उसके जगह पे जा भी सकता है, search क कर सकता है, seize कर सकता है, सब कुछ कर सकता है, और इसकी जो भी अपील होगी, सिर्फ high court में जाएंगी, ठीक है, जो भी अपील होगी, special court के अंडर में अगर किसी को कुछ खहना है, तो वो high court में दाखिल हो सकती है, ठीक है, next day इसमें, earth overshoot day, यह कब मनाया गया है, इस बार, य यह मनाया जाएगा, एक अगस्त, इस बार मनाया गया मतलब, इस बार 2,18 वाला, और यह क्या है, यह क्या होता है, कि यह क्या मेजर करता है, कि जो humanity, जितना जो demand है हमारी, और जितना nature produce करती है, तो हमने उसको एक अगस्त में ही consume कर लिया, मतलब देखिए, एक क्या है, कि आ आर्थ ने जितना produce किया, आर्थ ने प्रोडियूस किया, जन्वरी से लेकि दिसंबर तक में जितना produce करना था आर्थ को, लेकिन आपने consume उसको अगस्त में ही कर लिया, इतना ज्यादा आपने pollution कर दिया, इतना पूरी दुनिया में जो pollution हो रहा है उसकी वज़े से, ठीक है, उससे ज़्यादा जितना हमको नहीं लेना चाहिए, आकात से ज़्यादा हम अर्थ को नुकसान पहुचा रहे हैं, कौन कल्कुलेट करता है, ग्लोबल फूट्प्रिंट नेट्वर्क और वर्ल्ड वाइड लाइफ, सोरी, वर्ल्ड वाइड फंड पॉर निचर, डबलु ड यह देख रहे हैं आप, अर्थ ओर्शूट डे जो है, वो पहले क्या था, धीरे धीरे बढ़ता गया है, देख रहे हैं, अभी एक अगस्त पे आ गया है, तो हमने जितना वो किया नहीं, उससे ज़्यादा हम जल्दे लिए, मतलब हमको अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए 1.7 अर्थ चाहिए, यह 1970 में तो ठीक था, लेकिन आप पॉलिशन बहुत बढ़ता जा रहा है, यह ग्राफ यही दरसा रहा है, नेक्स डेस में की यूनियन मिनिस्ट्री जो है, आपकी वोमेन इन चैल्ड डेवलप्मेंट की, उसने सेकेंड मीटिंग की है, किस चीज के अंडर में आता है, वोमेन और चाहिड डेवलप्मेंट मिनिस्ट्री, इसका मतलब क्या है, प्राइम मिनिस्टर्स ओवरार्किंग स्कीम फॉर होलिस्ट्रिक नूट्रिशन, इसका एम क्या है, कि नूट्रिशन और होलिस्ट्रिक डेवलप्मेंट करना, जितनी भी प्रे 2018 में target क्या है इसका under nutrition को घटाना और प्लस दूसरी जितनी भी जैसे ये stunting होती है नीमिया होती है इन सभी को कम करना और ये सब चीजों को monitor करना ठीक है तो ये ICDS वाला इसमें जो इसका एक larger component क्या क्या है कि धीरे धीरे जो intervention होते हैं अब देखे एक चीज़ है ICDS जो इसकी में आपकी ministry of women and child की child development वाली उसमें support को करता है वो word bank करता है उनी को ये भी दिरे दिरे scale up करेंगे ठीक है और एक और भी है जैसे आज कल अभी इसी में एक चीज की गई थी कि September महीने को जो है nutrition मन्त मनाएंगे हर साल वही सब चीज़े इसमें चल नहीं उसी लिए portion अभियान चलू किया गया है ठीक है basic बात आभियाद रखेगा ministry of women and child development के अंडर में आता है जुन जुनु में launch हुआ था ये और pregnant woman mother और children तीनों के लिए ठीक है फिर एक है आपका criminal law amendment bill 2018 वाला है इसमें क्या ये बड़ा important है और इसमें मैंने काफी detail में आ सब ची penalty मिलेगी 12 साल से नीचे जो बच्चे है अगर उनका रेफ हुआ है सब कुछ बताया जाएगा इसमें इससे पहले क्या था एक amendment ordinance आया था ठीक है तो बिल ने उस ordinance को replace कर दिया और उसमें कहा कहा amendment किया है IPC में amendment किया है CRPC में किया है POSCO Act में किया और Indian Evidence Act में क्योंकि ये इस और इसको president के essence का मिली 11 अगस को मिली force में कब से माना जाएगा ये 21 अपरेल 2018 से ठीक है ये important है एक बात और है यहाँ पे जो punishment है सिर्फ girl के लिए change किया गया है लड़कियों के लिए जो boys वाला punishment है boys से rape करने के लिए वो बिलकुल same to same रहेगा जो पहले था वही important point क्या है कि ये बहुत ही आदा stringent punishment देता है ये 20 साल का देखे पहले जो सजा होती थी अगर आप देखे बहुत सारी category बना दीगी एक चुली ठीक है तो stringent punishment मिलेगा जेल का 20 साल का और death के लिए जो rape के लिए तो death तक मिल सकती है अगर 12 साल से क्याम की बच्चिक साथ rape हो तो death तक मिल सकत है और उसको बलकि और पूरी जिन्रगी भर के लिए वो किया जा सकता है इसके बाद एक और चीज है अगर किसी महिला के साथ रेप हुआ है तो 7 साल से बढ़ा के 10 साल कर दिया गया है और इसमें बहुत ही ज़्यादा speedy investigation होगा दो महीने में complete करना पड़ेगा और 6 महीने के अंदर जो है पूरा का पूरा यहाँ पर जो अपील है उसको पूरा dispose करना पड़ेगा खतम करना पड़ेगा पूरा इसाथ किताब जो भी है अपरादी उसको सजावजा देनी पड़ेगी इसमें anticipatory bail bail के लिए कोई provision नहीं है अगर girl के साथ रेप हुआ है 16 साल के girl से 16 साल से पनाया जाएगा जो sexual offender उतने हैं जो बार बार रेप करते हैं मालने यह एक बार किया किसी नो दुबारा भी कर दिया दुबारा तो नहीं छोड़ा जाएगा किसी भी कीमत ते यह सब main provision है अला कि bill देख लेते हैं यहाँ पर main लिका हुआ है यह पूरा बिल है और यह आपक mainly क्या है यह क्या क्या है इसने क्या है IPC जो 1860 वाले में amendment किया है देखें यह पूरी category लिखी हुई है ठीक है यह important बात है जैसे 12 साल के से जो कम की बच्चिया है जो उनके साथ रेप हुआ तो यहाँ पर क्या है कि आपको minimum 20 साल की सजा मिलेगी जिसने भी किया और maximum life in presentment या पर 16 साल से कम के साथ हुआ तो यहाँ minimum 20 साल की सजा मिलेगी पहले 10 थी ठीक है यहाँ भी देखें पहले 10 थी 20 कर दी गई यहाँ पहले 20 साल थी फिर life in presentment कर दिया गया और 16 साल की के साथ हुआ अगर तो maximum में जो है life in presentment यह गैंग रिप हुआ तो minimum life in presentment पर पूरे जिंदग अब 10 साल कर दी गई मैकसिमम में कोई change नहीं किया मतलब पूरी उमर का है repeated offenders को नहीं छोड़ा जाएगा उनको उमर कैद दी जाएगी यहाँ पे और death भी दी जा सकती है ठीक है और इसमें post को act में भी amendment किये गए है और फिर यह CRPC में क्या amendment किया गया है time bound investigation होगी अगर child का मत बच्ची का हुआ है तो यहाँ पे देखिए क्या है कि पहले तीन महीने में करते थे यह investigation आप कह रहे हैं कि दो महीने में करनी पड़ेगी अपील जो है sentence के खिलाब आपको 6 महीने के अंदर dispose of करनी पड़ेगी पूरा रफा रफा करके जो भी है बलतकारी उसको उसका कप मिलेगा जो भी composition होता है वो सब चीजे है और वो किसको किसको और मिलेगा rape victim को मिलेगा प्लच जो 16 साल से नीचे की बच्ची है उनको मिलेगा दूसरी बात यह भी है आपे इसमें क्या था कि prior sanction चाहिए होता था अगर public servant है कोई तो यह वाला जो है आपका इसमें भी 16 सा of corruption amendment bill 2018 ठीक है यह किसले किया गया है transparency और accountability बढ़ाने के लिए देगे यह वाला जो बिल है यह prevention of corruption इसमें क्या है इसमें में लिए जो public officers होते हैं उनके लिए है यह कुछ और चीजे आप इंट्रूस की गए कि bribery अगर आप किसी को bribe करते हैं रिश्वर देते हैं तो वो भी जुर्म हो गया है और यह साथ साल तक किस में सजा हो सकती है इसमें आप बच्त अब सकते हैं अगर आपने साथ दिन के अंदर रिपोर्ट कर दिया लेकिन साथ दिन के अंदर अगर माल यह बीच में चुट्टी उट्टी पड़ गी तो उसका कुछ नहीं है यहापे तूसर तुरंत आपका ज़रूरी होगा तो मतलब जो अभी तक यह आपको प्रोटेक्शन मिली थी जॉइंट सेक्रेटरी को उनके लोगों को सभी पब्लिक सर्वेंट को हो गई है दूसरी बात क्या है कि आपका अगर यह एक यह चीज है कि जो ट्राइल टाइम लिमिट है वो कह दिया गया है कि maximum 4 साल तक क्यो होनी चीज है और प्लस अगर आप अपने आपको इंटेशनली कुछ कर रहो अपने आपको पतलब अपने आपके लिए क्लिए कुछ कर रहो इन दुख पहले पास तरीके के होते थी यह इसलिए कि माल लिए अगर को आपने कोई ओपिशन वो से आप बच्चा है और दूसरी बात यह कि इसमें एक और यह अमेंडमेंट जोड़ दिया गया है कि अगर ऐसा कुछ पाया जाता है तो आपकी प्रॉपर्टी को जब्त करने के लिए एक अलग प्रोसीजर चालू करना पड़ता था तो वो इसमें थोड़ा सा असाल हो बेसिक बात क्या क्या है यह समझ लिए यह किस मिनिस्ट्री के अंडर में आएगा आईगा और इसमें क्या है इससे पहले एक अक्ट था आपका 1973 में आया था ठीक है तो इसने उसको अमेंड किया है 1973 वाले अक्ट को और आप जो रिप्लेस किया है किसको होमियोपैथिक काउंसिल अमेंडमेंट बिल 2018 ठीक है तो इसमें क्या है आपका इसमें सबसे पहली बात तो यह कि सेंटरल काउंसिल को कॉंस्टिटूट किया जाएगा ठीक है एक साल के अंदर और दूसरी बात यह कि इसमें बोर्ड ऑफ गवर्नर होंगे साथ मेंबर होंगे उसमें जो भी इमिनेंट पर्टनल्टी होगी होमियोपेथिक एजूकेसन से रिलेटेड और इसमें एक चीज यह भी है कि आपका जो भी सेंटरल गवर्नेंट के डिसीन होंगे वो फाइनल होंगे उसके बाद अगर मालेजे कोई existing college है तो उसमें बोलाए कि अगर कोई existing होमियोपेथिक को college है तो उसको उसमें कुछ नए course है या फिर उनको अगर अपनी admission capacity बढ़ानी है तो उनको इनसे जो यह है आपके board of governor जो बनाए जागा central council बनाए जाएगी होमियोपेथिक की इस से approval लेना पड़ेगा एक साल के अंदर अगर एक साल के अंदर नहीं लिया गया तो फिर उसकी जो है मानिता रद कर दिया कि main बाद बस यहां पर यह है ठीक है तो इन में जो यह board of governor होगा इनी में से central government एक किसी को बना देगी chairperson तो बस लब होवियोपेथि को regulate करने के लिए है कि अगर कोई चीज नई आप introduce करते है या फिर कुछ बिल करते है या फिर सीटे उटे बढ़ाते तो आप जो central government के है उनसे आप permission लेलो में बाद ठीक है नेक्स डाइज में ग्रीन महानदी mission महानदी किस ने start किया है उड़ीसा ने start किया में बाद एक plantation drive है यह मतलब बहुत सारे plant लगाए जाएंगे चोटे-चोटे-चोटे दो करोण सैफिलिंग लगाई जाएंगे यहाँ पे महानदी नीवर के चारो तरफ मत चारो तरफ क्या दोलो से बचाते हैं बहुत सारा बायो डाइवरस्टी कंजर्वेशन का तरीका है पेड़ लगाना तो वही है आपे भी mission में की soil reason को रोकना है जो river bank से होता है और ground water को recharge करना है ठीक है इसमें पाच करोड सैफिलिंग लगाई जाएंगी 41,000 हेक्टेर के अंदर में ठीक है और अभी latest कितनी लगाई जाएंगी दो करोड यह important बात है इसमें यह है कि पूछ सकते है ग्रीन मानदी निशन जो है कि स्टेट का है और यह किस नदी में महान अब यह तो नॉर्मल सी बाते दो हो गही फिर देखे पीम की तीन देशों की जो यात्रा होईती अफरीका की वो पूछ सकते है कहाँ जापे कीती रवांडा उगांडा और साउथ अफरीका ठीक है तो सबसे पहले रवांडा गया थे यह और यह किसी भी इंडियन प्राइम मिनिस्टर क आपके कहाँ पे साउथ अफरीका में साउथ अफरीका में तो ब्रिक समिट हुई थी वहाँ पे ब्रिक समिट हुई थी टेंथ ब्रिक समिट का मैं अलग से वीडियो दे चुका हूँ वो यहाँ पे ज़रूरी नहीं इसलिए मैंने अलग से दे दिया था उसका वो आप एक के भाद इंडिया रॉणडा का अगर आप देखेंग इंडिया रॉणडा ने आठ एग्रीमेंट पे साइन किया है, डिफेंस ट्रे250, यह रॉणडा को दी है ताकि वहाँ पे किगाली जो है स्पेशल एकनॉमिक जोन मल सके और ये पहला इंडियन डिप्लोमेंटिक मिशन भी खोला गया है रोहन्डा में ये सब तो मिशन के ये जितने भी M.O.U. साइन किया है इतना इंपोर्टन नहीं है कि अग्रिकल्चर irrigation scheme होगी मेरे सबसे इतना इंपोर्टन नहीं है ये बस आब यह एदर रखे कि किस किस एक चीज ये बड़ी इंपोर्टन है गिरिन का प्रोग्राम अब एक गिरिन का प्रोग्राम चलता है आपका कहाँ पर ये रुवरणडा गौ़र्मेंट का प्रोग्राम है तो वहाँ पर क्या किया है मौदी जी में 200 गाय वहाँ पर दान दिये 200 गाय जो है वहाँ के विलीजर्स को कौन से विलाज था रुएरु करके रुएरु विलेज जो है रुएरु जो है रुवराणडा का वहाँ पे मोदी जी 200 गाय दान करके आए है किस प्रोग्राम के था है तो रुआंडा का एक प्रोग्राम है गिरिन का ये इंपोर्टेंट है ये तोड़ा आलग है और ये आएगा बिल्कुल पूछा ये जा सकता है कि गिरिन का प्रोग्राम एक किस देश का है तो रुआंडा का है कौन सा विलिज में है ये किया गया रुएरू में मोदी जी ने 200 गाय गिफ्ट की है ये बहुत इंपोर्टेंट है और किस चीज़ करे चलाय गया था ये प्रोग्राम चाइल्ड जो चाइल्डूट मेल नूट्रिशन है उससे लड़ने के लिए पावर्टी को रोपने के लिए ये सब चीज़े है ठीक है तो ये इंपोर्टेंट बात है यहां पर अब इसमें देखे होता क्या है कि जो बहुत गरीब हो तेर रुआंडा में उनको गवर्मेंट गाय देती है और फिर उनसे एक्सपेक्ट किया जता है कि जो भी गाय का पहला काफ हो बच्छडा हो वो अपने नेबर पडोसी को देते ताकि ब्रदर होट प्रमोट हो सके यहां पर नेक्स जोज़े है कि यहां पर मैं यूएस लिपना भूल गया यह यूएस के साइंटेस्ट है जिनोंने बनाई है वर्ड की फास्टेस्ट मैन मेड इस्पिनिंग आबज़ेक्ट इसके इस्पिन आप देख रहे है कितना हो सकता है यह रोटर जो है यह साट बिलियन रिवोलूशन पर मिनट कर सकता है तो यह वर्ड की फास्टेस्ट मैन मेड आबज़ेक्ट है ठीक है और यह जो अभी तक existing high speed drill थी उससे एक लाग बुना जादा है समझे रहे हैं साट बिलियन रिवोलूशन पर मिनट दो चीज़ याद रखनी है किस देश के साइंटिस ने किया है यूएस ने किया है और वर्ड की जो फास्टेस्ट रोटर है यह कितना कर सकती है साट बिलियन रिवोलूशन पर मिनट देकिन नेक्स देश में इंडिया ने डेवलप किया एक ऐसा मॉडल जो की flash flood की warning देगा Asian nations को तो World Meteorological Organization ने designate किया इंडिया को Nodal Center ताकि वो ऐसा मॉडल बना सके जो advance में warning दे सके flood की कहां कहां पे Asian countries को वियतनाम में, स्री लंका, मियनमार और थाइलेंग में इसको बोला क्या जाएगा flash flood guidance system और यह कौन इसको monitor करेगा IMD जो है आपका Ministry of Earth Science के एंडर में वो पूरा इसको बनाएगा weather model को ठीक है और इसमें पूरी forecasting की जाएगी कि कब आने वाला है इसब rainfall और soil moisture का क्या क्या लेवल है कि कब-कब पॉसिबिल जो है flood आ सकते हैं तो यह important बात है बस यहाँ पे अगर आप present में देखेंगे इंडिया में तो Central Water Commission के पास है एक जो की पूरा monitor करता है dam को प्लस कहा काल water level बढ़ रहा है किस-किस water reserve है और में ताकि flood की warning दी जा सके तो यह important बात है यहाँ पे यह important देख लिजेगा एक पर main बात यहाँ यहाँ पे वर्ड जो metrological organization है inter-governmental organization है और यह क्या क्या कवर करता है weather, climate और water resources को UN की specialized agency है यह एक सु क्यान बेस के member है 1873 में इसको found किया गया था उसी से originate हुई है उसका headquarter है जीनिवा में next इसमें सेवा भोजी योज्णा इसमें क्या है government compensate करेगी कौन करेगी पहली बात तो सेवा भोजी योज्णा किसकी है ministry of culture के अंडर में है और यह जो आपके financial assistant देगी इसमें एक देखे करेंगे क्या यह लोग कि जो भी आपका GST में जैसे तीन component है उनमें से central वाला जो share होगा CGST और IGST inter-state जो GST लगता है वो जो लगेगा raw food material में देखे क्या होता है religious जो institution है जो free में जैसे खाना होना बाटने उनका जो ये वाला component है tax वाला उनको government refund कर देगी तो ये government की तरफ से एक तरफ ये है और ये किसके किसके लिए होगा लागू जो भी charitable institutions होंगे food, प्रसाद, लंगर या फिर भंडारा free of cost बाटते हैं इसके beneficial होंगे इसमें बस condition ये ही कि 5 साल के होने चीए वो कम से कम और जो free food दे रहे हों कम से कम 5000 लोगों को दे रहे हों एक महिने में उनका CGST और IGST वाला जो tax है वो आपका वापस कर दिया जाएगा उनको एक registration कराना पड़ेगा पहले दरपन पोर्टल जो है नितियायो का और एक unique ID भी generate करनी पड़ेगी Indian Post Payment Bank अभी लाँच हुआ था थोड़े दिन पहले आपने देखा होगा काफी बड़ा है ये पोस्ट पेमेंट बैंक के इसाब से काफी बड़ा है 600-600 ब्रांच है इसकी और 3,250 एक्सिस पॉइंट है IPPB यानिक Indian Post Payment Bank जो है ये Companies Act 2013 के तहरी बनाए 100% Government of India की Entity है ये IPPB ठीक है 11,000 इनके ग्रामीन डाक सेवा के रूरल एरिया में Postman है इनके अर्बन एरिया में Payment Bank देखिए क्या होता है ये important बात है Payment Bank काफी दिनों से चर्जा में है Payment Bank जो है आपका Payment से related काम कर सकते हैं बस एक लाग तक इसमें limit है उसको बाद में बढ़ाया भी जा सकता है ये loan नहीं दे सकते है तो Payment Bank कभी भी loan issue नहीं करते हैं और credit card issue नहीं कर सकते हैं ये दो provision याद रखेगा exam में पूछ सकते हैं आप से Payment Bank के कुछ feature दे के पुछेंगी कौन कौन से इसमें Payment Bank कर सकती है तो ये loan नहीं दे सकती है और credit card issue नहीं कर सकती है current account, saving account दोनों यहाँ पे खोला जा सकता है ATM card भी ये कर सकते हैं debit card कर सकते हैं launch और net banking, mobile banking service दे सकते हैं सबसे पहला Payment Bank खोला था भारती Airtel ने ये जरूर याद रखेगा इस समय प्रेजेंट में 6 active payment bank है RBI की website पर भी जाके आप देख सकते हैं ये हैं 6 Airtel, IPPB, Fino, Geo, Paytium और अधित बिरला सबसे पहला भारती वाला फिर अभी government ने एक national viral hepatitis control program जो है वो start किया है किसके साथ मिलके? World Health Organization के साथ collaborate करके, इसका basic क्या एम है कि hepatitis C को control करना है hepatitis day होता है 28 July को और main बात यही कि viral hepatitis जो होता है उसको control करके उससे जो death होती है उसको यहाँ पे कम करना है और इसका main aim क्या है ये 2030 तक जो है पूरी तरह से hepatitis C को खतम करना है, ये important बात है ये पूछ सकते हैं आप से national viral hepatitis control program कब तक जो है target है इसका 2030 तक completely eliminate करना है ये part किसका है national health mission का है और इसमें जो भी expensive antiviral होगा जो दवाई होगी hepatitis B और C दोनों के लिए free of cause दी जाएगी जितने भी government hospital है तो ये important बात है और hepatitis B की दवाई भी मिलेगी ये important आप दियाद रखेगा फिर international tiger day जिसको की global tiger day भी बोलते है 29 जुलाई को मनाया जाता है tiger conservation को promote करने के लिए awareness पहलाने के लिए important बात क्या है ये ज़रूर याद रखे global tiger day international tiger day इस बार की जो theme क्या थी slogan क्या था their survival is in our hand उनका जो है survival हमारे हाथों में ये important बात है 2010 में सेंट पीटर्जबर्ग tiger summit रशिया में वहाँ से ओरिजनेट हुआ है और इसका एक एम ये भी है कि डबल करनी है tiger population को 2028 तक अगर आप देखेंगे इस समय करीबन इतने है tiger 4000 के आसपास 3890 tiger हैं सबसे ज़्यादा इंडिया में है फिर रशिया में है पूरी country wise और state wise सबसे अधा करनाटका में है ये ज़्याद रखेंगे second वाला state कौन सा इंडिया में जली ज़ता है ये important बात है फिर एक मेगाले mission milk mission ये start किया गया कहा पर start किया गया शिलॉंग में start किया गया 215 करोड रुपे का प्रोजेक्ट है ministry of agriculture ने किया है इसको promote किसके थ्रू किया है NCDC यानि कि national cooperative development corporation ये important बात है कि ताकि जो देखे मेगाले का जो per capita milk availability काफी कम है इसलिए वहाँ भी किया गया मेगाले में शिलॉंग में इंडिया का पहला mobile open exchange zone ये कहा पर इस्टार्ट हुआ है नोइडा में ये ज़रूरियाद रखेगा ठीक है इंडिया का भारत का पहला mobile open exchange zone ठीक है कहा पर हुआ है नोइडा में हुआ है ये और UP government ने sign किया एक MOU World Trade Center के साथ World Trade Center ऐसा नहीं कि इंडिया में इंडिया में भी काफी सारे है उनके World Trade Center तो नोइडा में जो है वो किया गया है क्या करेंगे एक tech zone बनाएंगे जो कि एक catalyst की तरह काम करेगा mobile और जो उससे जुड़े हुए sectors है उनको promote करने के लिए तो mobile open exchange zone ये एक dedicated ecosystem बनाएगा mobile industry के लिए R&D और जितने भी manufacture है उन सब के लिए important होगा ये अशोक ले लेंड को ये मिला है contract कि 10 by 10 cross 10 heavy vehicles देगा Indian army को 100 करोड रुपे का project है और ये जो है ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि Indian vehicle manufacture जो है heavy duty high mobility vehicle देगा launchers के लिए launcher देगा ये मतब vehicle होगा ये launch कर सकता है जितने भी जो missile ये फिर rocket launcher होते है वो सब ठीक है ये heavy duty अशोक ले लेंड का है ये और ये पूरी तरह से इंडिया में build किया गया है और इंडिया ये क्या replace करेगा Indian army का जो है अभी Indian army पास कौन सा है Russia का एक build है MRBL ठीक है उसको ये करेगा अशोक लेंड रिप्लेस करेगा देखे जो geographical indications होते है जितने भी उसके लिए जो GI tag होता है उसके लिए government ने logo और tag line अभी start किये अब GI tag देता को होने GI tag जो है किसी भी product को DIPP जो है Department of Industrial Policy and Promotion ये किस ministry के अंडर में Ministry of Commerce and Industry इसके अंडर में यही GI tag को मतलब अगर इंडिया में किसी product को लेना है तो DIPP देता है ठीक है tag line क्या है Invaluable Treasures of Incredible India ठीक है तो ये लिखा रहेगा अब GI tag में winning logo किसने बनाया है winning logo बनाया है आदी चटरजी ने और tag line किसने बनाया है आकांचात्रिपाथी ने इन दोनों को नाम याद रखेगा logo किसने बनाया है आद्री चटरजी और tag line किसने बनाया है आकांचात्रिपाथी अब से क्या होगा जो भी GI register good होंगे उनके पास एक logo होगा और एक tag line होगी ताकि उनको और attractive बनाया जा सके GI tag जो है वह यह IPR rights के तुरू उसी का element है यह और एक Paris convention था उसी को इंडिया में जब implement किया गया तो GI tag देने लगे international level पे जो है GI tag को govern कौन करता है WTO का एक agreement है TRIPS trade related aspects of intellectual property rights ठीक है इंडिया में GI tag को कौन करता है एक law है 1999 वाला उसी को वही करता है और अभी तक 320 product जो है इंडिया में उनको GI tag मिल चुका है कई बार यह exam में पूछ लेते हैं जैसे दार्जलिंग पी हो गया तिरूपती हो गया kangra painting हो गया टेस्ट वाले हैं वो ज़रूर याद रखेगा इंडिया में किस state के सबसे ज़्यादा जो GI register product है वो है करनाटका 38 है करनाटका के फिर महाराष्ट है फिर Tamil नाडू है नेक्स्ट है इसमें मुक मंत्री यूआ नस्तम जो इस्कीम है एज वाले उनको biometric authentication किया जाएगा उनका बैंक एकाउड में पैसा आएगा directly फिर नेक्स चाहिस में ये पूछ सकते हैं कि WOW मॉबाइल अप किसने ये लाँच किया है ये किया है फिक्की ने फिक्की ने फिक्की लेडी ज और्गनेजिशन जो woman wing है फिक्की का उसने एक WOW जो है अप लाँच किया है वो क्या है मतलब wellness of women ठीक है तो ये mobile अप लाँच किया है ताकि जो awareness है preventive health care की महिलाओं के लिए उसको पूरे इंडिया में promote किया जा सके और इसको back इसने किया एक चेन्नाई based है Apollo hospital group ने वो काफी सारे doctors और health tips इनको देगा और इसमें जो है users directly doctor से बात कर सकते है video conferencing के तुरू या फिर voice और email के तुरू ठीक है नेक्स है इसमें इंडिया sorry integrate to innovate program अब देखें ये पूछा जबता है कि किस चीज़ से related है तो I2I जो program है ये energy sector में startup को promote करने के लिए ठीक है I2I program किस चीज़ के लिए है energy sector में startup को promote करने के लिए है किस के अंडर में है DIPP के अंडर में है इसमें energy company के साथ partnership करके ये बनाया है integrate to innovate program ताकि energy sector में startups को promote किया जा सके तीन महिने का program है startup के लिए जो power sector में आएंगे और जितने भी है ये startup उनको energy sector के साथ ये कि उनको एक opportunity मिलेगी यहाँ पे ठीक है अब इसमें क्या है जो भी startup होगा उनको बड़े-बड़े corporate जो है वो मौका भी देंगे कुछ price भी मिलेगा कहा कहा के startup इसमें भागने सकते हैं जो भी energy life cycle से related है generation, transmission, distribution, storage, consumption सब जगें के ठीक है तो ये important है Invest India एक है official investment promotion और facilitation agency है central government की उसी गेंडर में आएगा ये non-profit venture आईए इंडिया में innovation को ये promote करता है investment को promote करता है ठीक है ये important बात है बस ये याद रखेगा I2I program किसके लिए है energy sector के startup के लिए फिर एक क्या ये V46 6 और V92S2 ये made in India tank है जो की Indian army को दिये गए है ये ज़रूरी याद रखेगा indigenously built हैं इंडिया में ही पूरी तरह से किये गए है और इसको manufacture किसने किया है ordnance factory board का एक division है इंजन factory already ठीक है और ये Russian design पे based है next इसमें अगर आपने सुनाओगा West Bengal का जो पानी है वहाँ पे arsenic काफी ज़्यादा contamination पाया जाता है तो ये एक study में पाया गया है कि arsenic जो contamination है parity में काफी ज़्यादा बढ़ रहा है क्योंकि जो arsenic का यहाँ पे accumulation है वो बढ़ता जा रहा है ठीक है और यहाँ पे जो study केरी की गई थी study मतलब की गई थी दो चावल की variety mini kit और जाया इस पे पाया गया कि जो शुरू में ये है इसमें देखिए जो mini kit और जाया में से ज़्यादा resistance काउन है arsenic है इसमें ये अबजर्ब किया गया कि highest जो concentration होता है arsenic है वो पहले starting stage में होता है 28 दिन में फिर ये कम होता है फिर बढ़ जाता है ये arsenic एक natural component है और इंडिया में arsenic की सबसे आदा problem कहाँ पे West Bengal और उसके अगल बगल वाले state में West Bengal में करीबन 83 ब्लोग है जहाँ पे जो ground water है वो arsenic contaminated है और इसमें भी जो मांडा और मुर्शीदाबाद और नाडिया डिस्टिक्ट ने बहुत ज़्यादा लेवल है वाँ पे arsenic का फिर इसमें next है इसमें world day against trafficking ये मनाया जाता है 30 जुलाई को हर बार मनाया जाता है और इसका ये जो है इसमें एक बात मौझूद है वो सबसे अदा इसमें क्या क्या फॉर्म है फोर्ज लेबर है commercial sex worker है sexual slavery है इसमें क्या है एक चीज़ और बताएं गई है कि जो महिलाएं हैं और लड़कियां हैं वो 71% जितनी भी human trafficking होती ही दुनिया में सबसे अदा महिलाओं और लड़कियों की होती है इसमें जुलाई 30 को World Day Against Trafficking गोशित किया गया था एक resolution एडॉप्ट करके United Nations General Assembly में 2013 में किया गया था इसका नाम है A.R.E.S. 68192 अब देखे ये जो तीन फैक्ट हैं बहुत इसमें बहुत जगह से कलिट करके लिखे गया है Highest Women Trafficking इंडिया में सबसे अदा होती है West Bengal में Second IST राजस्तान और Third IST गुजरात Rate of Crime यानि कि एक लाख population में कितने case report हो है वो भी Highest West Bengal में ये फालतु में UP भी हर को बंदाम कर रखा है देख रहे हैं याप यापे Second Safest City जो है आपकी वो है COEMB TOUR नए ये Fact यापे गलत लिग गया safest city है COEMB TOUR याँ Second नहीं होना चीए Second Safest है कौलकता Third Safest है चेंड़ी और Fourth Safest है कानपूर Fifth Safest है मुंबई safest है है ये मैंने यहां पर शायद गलत लिग दिया है यही एक गलतीन मिली यह भी तक फिर नेक्स है आउट स्रेंडिंग जो पार्लियमेंटेरियन आवार्ड है ये अलग अलग सालों के लिए मिला है किसको किसको 2013 के लिए मिला है नजमा है अबतुल्ला को और 2014 के लिए मिला है हुकुम देव नारायन यादो को और 2015 के लिए गुलाम नभी आजाद को 2016 के लिए दिनेश त्रिवेदी को 2017 के लिए जो है भार्थू महातब को अच्छा इसमें यह जरूर याद रखे कि कौन से पार्टी के हैं ये लोग ठीक है ये कई बार पूछा आता है जैसे दिनेश त्रिवेदी बीजेपी के है भार्थू महातब जो 2017 जीतने बीजु जिंता दल के हैं गुलाम नभी आजाद आजाद आजानते हैं कौंग्रेस के हैं हुकुम देव नारायन ये दो बीजेपी के हैं ठीक है उसके बाद है गवर्मेंट ने 25% की सेवगाड ड्यूटी लगा दी है सोलर सिल के इंपोर्ट पे चाहे वो यहाँ पे बने हो या ना असे मल हुए हो और वो भी किसके लिए चाइना और मलेशिया के लिए ठीक है चाइना और मलेशिया से आने वाले जो सोलर सिल है उन पे 25% की ड्यूटी लगाई गई है डोमेस्टिक इंडेस्ट्री को प्रमोट करने के लिए लगाई गई है 90% जो हमारे पैनल है इंडिया में यूज होते हैं चाइना और मलेशिया से आते हैं इसमें एक चीज और है आप जैसे आप सोलर में जो सबसे जादा जो प्रोड़क्शन होता है वो सोलर का लार्जेस्ट जो प्रोड़क्शन प्रोड़ूसर इसमें करनाट का हो गया याद रखेगा ये एक अप्डेट है फिर उसके बाद है आपर D.A.C. ने प्रोड़ कर दिया है इंप्लिमेंटेशन स्ट्रेटिजिक पार्टनर्शिप गाइडलाइन का देखेए इसमें क्या है कि प्राइवेट इंडेस्ट्री को प्रोड़क्शन की मेनफेक्शरिंग में और ये डिफेंस इंडेस्ट्रियल एको सिस्टम को और ज़्यादा प्रोड़ करेगा इसमें इस मॉडल में चार सेग्मेंट है सब मरीन है, सिंगल, इंजन, फाइटर, एरक्राप्ट और हेलिकाप्टर है और ये सब है, ठीक है, एक प्राइवेट कमपनी को चूज किया जाएगा हर सेग्मेंट से, और उसको सॉट लिस्ट करके ग्लोबल जो एक्विप्मेंट मेनुफेक्शरिंग उनके साथ बनाने का मोका दिया जएगा इंडिया में में मेकिन इंडिया के थूँ इंडिया में इंडिया किस से ले रहा है, यूएस से और एक अभी थोड़े दिन पहले आपने देखा होगा एस फोर अंडिया जो रुशिया से लिया है तो बस ये याद रखे, नसम्स टू ये किसका है, ये अपग्रेड़ेड वर्जिन में नसम्स का यूएस के साथ है ये, और ये आप देख सकते हैं, ये क्या करेगा, ये सर्फेस टू एयर मिसाइल सिस्टम है ये ये इतना इंपाउटन मेरे साब से इदिये सब चीज़े तो याद रखने वाली नहीं है, लेकिन ये जरूर है कि दो टाइप के हमारे जो एयर डिफेंस सिस्टम की बात हो रही है एक तो रशिया से S-400 एयर डिफेंस सिस्टम और एक यूएस से नसम्स, ठीक है इसमें ये है कि अगर 9-11 टाइप का जो अटेक हुआ था यूएस में, वो ऐसा ना हो दिल्ली में उसको प्रमोट करेगा नसम्स टू, ठीक है तो ये बचाएगा NCT डिल्ली को ऐसे टाइप के अटेक से 9-11 वाले ठीक है, और ये और भी एंडिया के पास मीडियम और लॉंग रेंज सर्फेस टू एर मिसाइल सिस्टम है यह इंपॉर्टन बात है यह और इसमे एक चीज़ और है आप एडवांस एर डिफेस इस्टम और भी एंडिया में अगर आप देखें और 100 किलोटर ज़े बाहर वाले को जो सेफ करें वो है एक्जोट इटमास पेर ठीक है फिर डीप ओशियन मिसन जो है वो किसका है मिनिस्ट्री आफ अर्थ साइंस का है यह और यह क्या करता है यह जो डीप ओशियन में एक्स्पोरेशन है उसको प्रमोट करता है इस रो को यह पूरा यह सपोर्ट करता है और यह इसके लिए पास साल का प्लान में रहा है आठ एर करोट रुपे का बजट भी है फोकस कहा है डीप सी माइनिंग करना ओशियन क्लाइमेट चेंज एडवाइजरी सर्विसेज और अंडर वाटर वेहिकल और अंडर वाटर रोब्रोटिक्स को यहाँ पर प्रमोट करना जाएगा आप देखिए इंडिया का जो exclusive economic zone है 2.2 million square kilometer का है और deep sea में भी है और यह बहुत ज़्यादा unexplored है मतलब हमने नहीं explore कर पाए है और utilize भी नहीं कर पाए है इंडिया को अलोट कितना किया गया था 1.0 lakh square kilometer Central Indian Ocean Basin में UN की जो अथर्टी है International Seabed Authority नहीं किया है ताकि हम explore कर सके Poly Metallic Nodules को ठीक है और ये Poly Metallic Nodules में क्या क्या होता है? Nickel, Magnes और Cobalt ये जरूर याद रखेगा अगर ये सब हम explore कर लें तो हमारी जो करीबन 10% भी अगर हम यहाँ पे इसका अचीव कर लें तो हमारी 100 साल की जो Energy Requirement है वो पूरी हो सकती है लेकिन अभी भी हम लोग इसको explore नहीं कर पाएं तो Deep Ocean Mission ये किसका है? ये जरूर याद रखेगा Ministry of Earth Sciences का है ये ठीक है? पर देके Next News इसमें Cabinet ने एक्स्टेंड कर दी Consessional Financing Scheme इसमें होता क्या था कि इंडिया अभी तक बड़े project नहीं पापता था ठीक है? और इंडिया की जो भी company है उनको large अगर project जो है तो क्या होता था कि इंडिया को जो है बड़े project नहीं मिल पाते था क्योंकि finance नहीं हो पाता था उनके पास और वो जो finance को प्रोजेक्ट है वो चाइना जापान यूरोप और यूएस को मिल जाता था अब क्या है इंडियन गवर्मेंट कुछ प्रोड़क्ट को चूज करेगी और ये मतलब करती है 2018 तक हो नहीं थी वो पास साल का एक्स्टेंशन मिल गया है 2023 तक हो गया है ताकि ये सपोर्ट कर सकें जो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्टर प्रोजेक्ट है अब्रॉड में उनके लिए ठीक है इसमें इसकीम को मतलब कंसेशन में लोन दिया जाएगा कौन देगा एक्जिम बैंक इतना याद रुकिए बाकी तो बहुत सारी चीज़े हैं यहां पर उसके बाद है इसको टॉइट सेप अभी पाया गया है यह पूछ सकते है कि अभी साइन्टिस ने नया शेप एक एक्स्टोर किया है इसको टॉइट सेप ही है और यह कब किया है जब इपी थिल्याल करके स जिससे हुमन बॉड़ी मतलब फॉर्म होती है इसके पास साइड है और एक एंड पे और छे दूसरे पे हैं और ट्राइंगुलर सर्फिस है इसका एक एच पे है यह जो है आपका शील्ड लाइक इस्ट्रक्चर के तरह रखता है आप यह जहां देख सकते हैं यह इस तरह का इसको टॉइट शेप है ठीक है इससे हल्प मिल सकती है जो कैसे मतलब सेल अरेंज करते हैं अपने आपको 3D पैक में उनके मतलब उनके स्ट्रक्चर को स्टडी करने के लिए कैसे प्रोटेक्टिव बैरियर बनाते हैं बाड़ी में और यह सब कंट्रिबूट कहां पे करेग ताकि जो इस्ट्रेश्ड थर्मल पावर प्लांट है उनके उनकी स्ट्डी की जा सके और यह जो कमिट्टी है यह क्या क्या इशू देखेगी कि कैसे इन जो थर्मल पावर हैं यह स्ट्रेश्ड हो गया हैं क्या क्या हैं इनमें नॉन परफॉर्मिंग एसेट हैं कैसे इनको investment करके maximum efficiency इन में लाई जा सकती है ठीक है और ये भी सब देखेंगे कि क्या मतलब इनको insolve करने की जरूओत है कि बहुत ज़्यादा bankrupt हो गए ये सब चीज है तो पूरा ये सब इसमें study करेंगी और ये एक department है department of financial services जो कि ministry of finance के अंडर में है वो ये बनाएगा इसमें कि क्या क्या इसमें जो है यहाँ पे insolvency करने की जरूओत है कि नहीं है next इसमें बहुत important है 123 constitutional amendment लोग सबा में किया गया 10 अप्रेल को और finally पास हुआ अगस 2008 को राज सबा में 31 जुलाई 2017 को और अभी तक president assent नहीं मिली है इसका main purpose क्या है कि जो NCBC है उसको constitutional status देना जैसे अभी तक NSCS जो national commission for schedule caste है और NSST वो दोनो constitutional body है NCBC अभी भी constitutional body नहीं है क्योंकि presidential assent नहीं मिला इसको ठीक है role क्या रहेगा इसमें देखे अभी तक क्या होता था कि जो schedule caste के और backward class के और Anglo Indian की जितने भी cases हैं उनको कौन देखता था NCSC ठीक है तो ये जो bill है ये कह रहा है कि NCSC की power इससे अटा दी जाए जो backward class वाले है वो आप कौन देखेगा NCBC ये important बात है और ये अभी तक तो ये statutory body थी और इसके पास ये सब चीजे थी power थी कि कौन कौन सी complain है backward class की प्लस central government को कुछ recommendation देना है तो ये सब चीजे है backward class में इसमें क्या लिखा हुआ है कि president जो है वो specify करेंगे तो इसमें पूछा ये जा सकता है कि इस bill के तहत कौन specify करेंगा कि socially और educationally backward classes कौन कौन सी है उनको president करेंगे वो governor जो भी होगा state का उससे concern करके ठीक है तो ये important है और अगर मालेगे कोई backward classes की पूरी list amendment को करना है तो फिर उसके लिए एक law बनेगा वो parliament का इसमें पाच लोग होंगे president होंगे और प्लस उनकी जो जो पाच लोग होंगे उनको appoint कोन करेंगे president करेंगे उनकी जो भी terms and condition है वो भी सब president ही define करेंगे function इनके क्या क्योंगे investigate करना कि क्या कैसे safeguard देने चाहिए backward classes को और क्या क्या कैसे कैसे अगर इनके किलाब जो मतलब अगर इनके रो राइट से उनको violate किया जाता है तो कैसे complaint को deal किया जाएगा यह सबी बात है NCBC भी annual report देगी जैसे बाकी जो commission देते है president को देते है annual report याद रखेगा और जो president है वो parliament में उस report को table करेंगे रखेंगे और government का आपे करेंगे यह जो भी state होगा और इनके पाउस civil court वाली सारी power होगी इस समन कर सकते हैं document मंगा सकते हैं यह सब चीजे फिर next choice में यह पूछा सकता है कि mosquito terminator on wheels जो यह special train चलाएगी थी यह कहाँ पर चलाएगी थी यह चलाएगी थी दिल्ली में ठीक है दिल्ली में चलाएगी थी mosquito terminator on wheels एक special mosquito terminator train है ताकि mosquito breeding मच्चरों के पनपने को रोका जा सके दिल्ली में ठीक है यह important बात है next choice में कि हिमाचल प्रदेश ने shore नहीं mobile application को अभी यहां पे start किया है तो देखे एक बात यह तो shore नहीं जो है यह पूचा सकता है यह किस government state का है इस state government का है यह हिमाचल प्रदेश का है ताकि जो unnecessary noise pollution होता है वो रोका जा सके और यह शिमला और मनाली में किया गया था next choice में यहां पे word की पहली single chromosome yeast इसको किस ने बनाया है China के researchers ने China के जो scientist है उन्होंने word की पहली single chromosome yeast बनाई है बिना कोई major property उसकी जो function उनको छेड़े चाड़े बिना और यह क्या करेगी research करेगी मतलब यह ज्यादा help करेगी जो aging से related research होती है diseases से related research होती ही तो यह बस यह आप जाद रखेगे का जनूरूर की word की पहली single chromosome yeast किसने बनाई है किसने मतलब create कि China की researchers ने फिर देके next choice में अब यह main main मुद्दे वाली पूरी current affair आने वाली यह पूरी यहाँ पर यह है कि सुल्तान जोहर जो cup junior था hockey का उसमें great britain ने जीता है यह important बात आप याद रखेगा great britain ने जीता है आठवा edition सुल्तान जोहर cup junior hockey और इसमें great britain ने इंडिया कोहराया यह जुरूरी यहाद रखेगा हुआ कहाँ पर यह मलीशिया में तो यह आप यहाद रखेगा सुल्तान जोहर cup hockey junior जो टूर्णियमेंट था उसका आठवा edition था Britain ने जीता इंडिया कोहरा के हुआ काफेथा मलीशिया में इतनी चीज़ यह जुरूरी यहाद रखने है फिर next है इसमें एक है यह तीजन भाई डॉक्टर तीजन भाई जो की folk artist ने 36 गड़ की इनको मिला है 2018 का Fukuoka Fukuoka Arts and Culture Prize जो की जापान का टॉप ओनर है यह आपको जाद रखना है कि जापान का टॉप ओनर है 2018 Fukuoka Arts and Culture Prize वो किसको मिला है 36 गड़ की folk artist है तीजन भाई को उसके बाद फिर next है इसमें यह Mary's Day कोंडे करके हैं फ्रेंच के आथर इनको मिला है 2018 का New Academy Prize Literature में क्या हुआ था कि इस बार आपने देखा होगा Nobel का जो Literature नहीं दिया गया क्योंकि जो Nobel Literature के जो भी इनकी कमिटी थी जो यह लोग Prize डिसाइड करते हैं उनके ओपर जो वहाँ मेंबर थे उनके ओपर Sexual Misconduct जो आज कल चलना है Mewtwo Movement उसके चार्जेज लगे थे तो इसलिए क्या किया गया कि सब लोगों ने इसको Boycott कर दिया और एक नया प्राइस बना दिया उसका नाम क्या रख्या गया 2018 New Academy Prize Literature में ठीक है तो यह जरूर याद रखे का यह पहली बार हुआ इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है यह यह किसने जीता है मैरी से कोंडे जो की फ्रेंच के है वो है फ्रेंच के ओथर है उन्होंने जीता है 2018 का New Academy Prize और इसमें कितनी 87,000 यूरो मिलेगे क्राउट फंडिंग और डोनेशन से आएंगे और इसकी सेरेमनी कब होगी एक दिन पहले जो नोबेल प्राइस की होती है 10 अद दिसम्बर को इनकी 9 दिसम्बर को होगी तो यह जरूरी जरूरी याद रुकिएगा 2018 का New Academy Prize मैरी से कोंडे फ्रेंच के फिन नेक्स चैस में इंडिया और चाइना ने अपना पहला जॉइन प्रोग्राम अफगानिस्तान में किया है ताकि वहाँ पे जो डिप्लोमेट्स हैं उनको ट्रेंड किया जा सके एक ट्राइलेटरल कॉपरेशन हुआ है इंडिया चाइना और अफगानिस्तान के बीच में यह अब पूछा सकता है उसमें इंडिया चाइना और अफगानिस्तान का नोववाग जोकुविच सर्भिया के हैं इन्होंने जीता है 2018 का संगाई मास्टर टेनिस टूर्नामेंट यह ज़रूरियाद रखेगा फाइनल में इन्होंने क्रोईश्या के बोर्ना कोरिक को हराया था फिर डाक्टर सेखर सी मंडे जो की बाइलोजिस्ट है इनको अपॉइंट किया है डारेक्टर जनरल CSIR का यह ज़रूरियाद रखेगा ठीक है डारेक्टर जनरल CSIR को किसको बनागा है डाक्टर सेखर सी मंडे परसनी न्यूज वाला है बस उतना मैं बतारो जितना important है इंटरनेशनल डे फॉर डिजास्टर रिजक्षन जो है ये 13 अक्टूबर को मनाया जाता है हर साल 2018 की theme क्या है reducing disaster economic losses ठीक है 13 अक्टूबर को मनाया जाता है international day for disaster reduction और theme क्या है reducing disaster economic losses फिर next है इसमें महाराणा प्रताप the invincible warrior इसके author कौन है रीमा हुजा ठीक है महाराणा प्रताप the invincible warrior की author कौन है रीमा हुजा इंडिया को UNHRC में elect कर लिया गया है फिर से और इंडिया इस बार पाच्वी बार जो है ये जिनेवा बेज़ काउंसिल में elect हुआ है ये अपर अधर सकते है UNHRC में इंडिया को elect कर लिया गया है ठीक है और इंडिया ने जो है इंडिया के अगर आप vote देखेंगे तो इंडिया के सबसे आधा थे फिजी के 187 थे इंडिया के 188 थे तो ये important है और आई ये जो UNHRC का head quarter कहाँ पे जिनेवा में ज़र नेक्स्ट है ये बड़ी important news है और इसमें इसलिए important है को कि एक World Bank की human capital index आई उसमें 157 economy को rank किया गया और इंडिया को जो rank किया गया 115 पे position पी किया गया कौन कौन से parameter पे child mortality, health और education तो इंडियन government ने उसकी finding को ही reject कर दिया इसलिए बड़ी important है ये क्या नाम था इसका human capital index कि इसने publish किया है इंडिया की ranking किया 115 और 157 countries में से इंडिया की 115 ranking है गौर्वर्मेंट ने इसलिए reject दिया कि इन्होंने बोला कि बांगला देज, नेपाल और स्रीलंका भी हमसे better है तो इतनी भी खराब position नहीं ये important बात है अला कि अगर आप देखें तो ज्यादा तर जो चीजों में जैसे human development और बाकी समय जो स्रीलंका है या फिर even Bhutan बेटर है हमसे काफ़ी सारी चीजों में जो भी है वहला कि human capital index में इंडिया ने रैंकिंग को reject कर दिया सिंगापूर ने इस पर टॉप किया था ये जरूरी आदर किया का सिंगापूर साउथ कोरिया तो इसमें क्या कहाद रखना है human capital index ठीक है ये पहली रैंकिंग पहली बार की गई है world bank ने की है इंडिया की रैंकिंग 115 थी reject कर दिया गवर्मेंट ने और even जो हमारे पड़ोसी देश है भंगला देश नेपालों से रंका उनकी रैंकिंग भी हमसे बेटर है सिंगापूर ने टॉप किया है फिर नेक्स चैस में NSE ने एक pact sign किया उत्राखन गवर्मेंट के साथ ताकि जो capital दी जा सके MSME को ठीक है यह important है फिर उसके बाद है एक इंडिया की पहली Miss Trans Queen कौन बनी है यह देखे वीना सेंद्रे है 36 गड़की की है या का है जो भी है वो बने है या बनी है इंडिया की पहली Miss Trans Queen हाला कि Miss लिखाए तो बनी हों गए या पर उन्होंने हराया कि इसको नमिता अम्मू जो की तमिलनाडू की है और यह जो सेंद्रे है वीना सेंद्रे यह 36 गड़ Miss 36 गड़ भी रह चुकी है रायपूर की है यह नेक्स आइस में आपर लेकिन नेक्स आइस में आपर यह इसपेसल लाइफटेम अचीब्मेंट अवार्ड म्यूजिक अकेडमी का मिला एक इसको घटम के जो है विक्कू विनायकरम और यह ऐसा पाने वाले तीसरे म्यूजिसियन है इसपेसल लाइफटेम अवार्ड अचीब्मेंट अवार्ड पाने वाले यह तीसरे है यह आथ रखेगा आप आइटी में अधरास ने कोलेबरेट किया है तमिलाडू की इगवर्नेंस एजिस्टी के साथ डेटा डिरिवन गवर्नेंस के लिए इस समर यूथ ओलंपिक्स हुए थे इस से रिलेटेड है यह इंडिया ने पार्टिसिपेट किया था इसमें और यह कहां पर हो रहा है समर यूथ ओलंपिक्स यह हो रहे थे ब्यूनोस एर्जेंटीना में 6-18 क्रूबर तक हुए है यह और इसमें जो है इंडिया ने अभी तक के highest performance दिया है यहाँ ठीक है अगर आप देखें आपर किसको किसको मिला है इंडिया में तो यह देखें पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है शूटिंग इस्टार जो मनू भाका रहा है यह flag भी एर थे इंडिया की तरब से third youth Olympic game के जो की ब्यूर्जे अर्जेंटीना में हुआ और इसके जो गोवा के हमारे यह है Olympics Association Secretary गुरुदत डी बखा यह चीफ थे इस mission के यह इंडिया का largest ever continent ता मतलब इंडिया ने अभी तक इसमें largest player बेजे थे अपने इसमें देखें सबसे ज़्यादा player बेजे गए थे कहां से 18 तो बेजे गए थे आपके hockey से ठीक है hockey से सबसे ज़्यादा बेजे गए थे बाकी और जगे से बेजे गए थे अगर आथ देखें तो सबसे पहला जो youth Olympics में medal किसने जीता जेरेमी लालरी नुगगा ने weightlifting में जीता था 8 October को और सबसे पहला medal किसने जीता था तुशार माने और तलाबी देवी 7 October को पहला gold medal किसने जीता है इसमें जेरेमी लरी नुगगा करके है मनू भाकर ने जीता है shooting में medal gold सौरब चौदरी ने जीता है shooting में gold medal लक्षी सेरी ने जीता है mixed में तो ये है total performance इंडिया ने सबसे आदा medal इसमें कहा जीता है shooting में चार टोटल बारा medal जीता है और अगर आप देखें तो ये देखें ये है जेरेमी लाल रिनुगा ये मिजोरम के हैं इन्होंने इंडिया का पहला मतलब अभी तक इंडिया का पहला यूथ उलम्पिक गोल्ड मेडल जीता है याद रखेंगा तबावी देवी जो है मनीपुल की उन्होंने पहला उलम्पिक मेडल जीता है इंडिया में जूडो में ये इसलिए इनका नाम याद रखेंगा जूडो में पहला उलम्पिक मेडल जीतने वाली यूट उलमपिक मिडल जीतने वाली कौन है तदाबी सरी तबाबी देवी अब ये देखे कुछ के वेनों लिखे हुए यूट उलमपिक जो हो रहा है दो जार टारा कब उनोसेर्स में सैंडी योगो होगा दो जार उन्नीस में वर्ड बीच गेम जो होंगे सेनेगल में चौथा समर उलमपिक समर यूथ उलमपिक होगा अभी कहा पे हो रहा है अर्जेंटीना में हो रहा है ठीक है और ये सेनेगल ऐसा पहला अफ्रीकन कंट्री होगा ये सारे कि सारे और कुछ इवेट यहां पे जो इंपॉर्टेंट हो लिख दिया है सौरप शूटर मनुबाकर पहले शूटर बन गए इंडिया के जिन्होंने गोल्ड जीता है इसमें और वेट लिफ्टर जो जेरेमी लाल निरूंगा है ये इंडिया का पहला एवर यूथ मतलब सबसे पहला इन्होंने जीता है यूथ उलमपिक गोल्ड का ठीक है इंडिया ने थंग जम करके हैं मनीपुर की इन्होंने एक इस्ट्री भी ग्रेट की कि पहला जो जूडो में जो पहला जीतने वाले कौन बन गई है ये तबादी देवी थंग जम जो की मनीपुर की है ये इंपोर्टेंट बात है इतना याद रुकिए इंडिया ने लार्जेस्ट एवर अपनी टीम बेजी थी और ये सब है इसमें 2014 में दो मेडल जीते थे इक सिल्वर रग ब्रांच तो ये और उसी का वो लिखा हुआ है मनु भाकर जो है ये इंडिया के स्पोर्ट शूटर है है और ये इन्वोंने इंडिया में इंडिया को रिप्रेजेंट किया था 2018 के ISSF वर्ड कप में दो मेडल जीते थे यंगेस्ट इंडियान बन गही है गोर्ड मेडल जीतने वाली ISSF वर्ड कप में अब देखें ये पूरा लिखा हुआ है समर यूथ ओलंपिक गेम्स ये देखें 2018 वाला ब्यूनोसेर्स में हुआ अर्जेंटीना में हुआ है ये और फिर विन्टर का यूथ जो है 2022 वाला कहां पे हुआ है समर वाला हुआ है 2020 में होगा आपका लूसवाने सुटे जलने फीक इतना याद रखेंगा ।면SON्यल सम्मेल या बता दी जेंगे इसमें आधा हो गया है वी मिने अलगक की मैं पूरा कर पाऊंग एक वीडियो में आधा मै आपको अभी आज करवा दे रहा हूँ, आदा कल तक मिल जाएगा, दो पार्ट में हो जाएगा यह, फिर दोनों पार्ट को कम्बाइन करके 17 गंटे के साथ, तो वो हो जाएगा आपका करीबन 20 गंटे का वीडियो, उसमें पूरा एक साल का पिछले कर इंट अपेर है, इसमें इसमें हम लोग देख रहे हैं, एक अगस से लेके 10 अक्टूबर, यानि कि 10 नहीं, बलकि 15 अक्टूबर तक की मैंने करेंटे फिर लिये, कि लेटेस्ट से लेटेस्ट आपको बता दिया जाए, ये वाली करेंटे फिर बहुत इंपोर्टेंट इसलिए हैं, क्योंकि यूपी PPSC, देखें, यही चैनल है, पीडियाफ अलड़ी शेर्ड है, और हम आधी कर चुके हैं, आधी ओर देखेंगे, में में बाते बस मैं बता रहा हूँ, यहाँ पर पूरी चीज़ नहीं बता रहा हूँ, जो इंपोर्टेंट है वो, देखें, सत्रवी काउंसिल आफ एड़ की मीटिंग हुई थी, SEO के मेंबर्स की, SEO क्या है, शंगाई कॉपरेशन और यह कहां पर हूँ थी, सत्रवी काउंसिल की बैठक, दूशानवे तजाकिस्तान में, ठीक है, तजीकिस्तान में, और यह पहली मेजर मीटिंग है, जब से किर्गिस्तान इसका चेर में बना है, हर उसके बाद से दूसरी यह काउंसिल ओफेड ओफ गॉर्मेंट की मीटिंग है, ठीक है, तो यह इंपोर्टन बात है, बस यह द्याद रखिए कहां पर हूँ है, यह दुशानवे तजाकिस्तान में हुई है, ठीक है, यह जनरली पूछ लेते हैं, यह देगे, जो शंगाई क पाकिस्तान जुड़ गया 2001 में, और फिर 9 जून 2017 को इंडिया और पाकिस्तान जुड़ गया है, तो इस समय जो SCO के मेंबर हैं, एक मैंने ट्रिक बताई थी शायद आपको यह दो, ट्रक KPO, ठीक है, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर ओफ, स्री, ट्रक KPI, की परफॉर्मेंस इस से हो जाएगा, ट्रिक है यह, के से हो जाएगा आपका, कजाकिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, और T से आपका हो गया, तजीकिस्तान, रश्या, उजबेकिस्तान, और C से चाइना, और A के से हो गया आपका, किर्गिस्तान, A के से कजाकिस्तान, एक से किर्गिस्तान, का लार्जेस्ट योरेनियम प्रोडूसर है ज़रूर याद रखेगा नेक्स्ट इसमें ये पूछा सकता है कि किस स्टेट को 2018 का जो FAO यानि की फूट एंड ये जो आपके FAO Future Policy Award मिला है मतलब FPA ये मिला है सिक्किम को सिक्किम ने जीता है गोल्ड 2018 के FAO Future Policy Award में क्योंकि सिक्किम जो है ये वर्ड का पहला टोटली औरगैनिक अग्रिकल्चर स्टेट है इंडिया का भी है वर्ड का भी है ये आप याद रख सकते हैं यापर और स्टेट में सिक्किम में पूरी तरह से केमिकल पेश्ट्री साइट पूरे बेहन कर दिया है और इसमें अगर आप देखें तो सिक्किम ने अलग जो सिक्किम के कॉम्ट्टीटर थे क्यावन नॉम्टीज को बीट करके यहां पे अवार्ड जीता है और ब्राजील डेन्मार्क एक्विटो और एक्वाडूर को सिल् को प्रमोट करते हैं अग्रो एकोलोजी को किसको मिला है अब्यस्ली सिक्किम तो देखें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर है जो बिल्डिंग एलिगेसी यह किसकी है बायोग्राफी यह बायोग्राफी थी अनुमोलू रामकृष्ण की और यह किसने बन लिखिया यह वी पट्टा भी राम ने फिर यह आईटी खड़कपुर ने नौर्वे उन्वेस्ट्री के साथ मिलके एक मोयो साइन किया है रिसर्च एंड एजूकेशन जो की है आपके बीज में ठीक है तो यह पूछ सकते हैं आपसे किसने किया यह नौर्वेक उन्वेक उन्वेक उ हुआ था उसके बाद नीति आयोग ने एक पैक्ट साइंड किया है माइक्रोसॉफ इंडिया के साथ आर्टीफिशल इंटेलिजेंस के लिए आर्टीफिशल इंटेलिजेंस के टीकनोलोजी उनको टिपलाई करने के लिए ताकि जितने भी जो यहां पे एग्रीकल्चर और ह समस्याओं को दूर करेगा तो नीतियायोग और माइक्रोसोफ ने ठीक है इंडिया का पहला इंडिया इसराइल इनोवेशन सेंटर कहाँ पर खोला गया है ये खोला गया है बैंगडूरू करनाटका में ठीक है ये इंपोर्टन बात है आपे फिर देखें ये सब आयसे तो न्यूस बहुत बड़ी बड़ी है लेकिन में में बाते में बता रहा हूँ आपे जैसे ये अनुपूरा देवी इनका भी निधन हो गया और ये क्या थी ये हिंदुस्तानी म्यूजीशन थी किस घराने की थी है मैहर घराने की जो पब्लिश हुआ था उसमें 119 देशों का यहाँ पे रैंकिंग की गई और इंडिया की रैंक है 103 बहुत ही खराब इस्तिति है मतलब इसको किस ने पब्लिश किया था एक कंसर्न वाइड लाइफ आयरलाइंड की है और एक है विल ठंगर हिल फे जर्मनी यह बड़ा अजीब सा नाम है तो यह जो इंडिक्स है क्या इंडिकेट करता है कि क्या लेवल है हंगर का और अंडर नूट्रिशन का और अगर आप देखें तो सीरियस कटेगरी में यह फॉल हो गया है यह तो यह इंडिया की रंगी कितनी थी एक सो तीन है ग्लोबल हंगर इंडिक्स में 2018 वाले में फिर उसके बाद देखें चाइना जो है 48 48 विंग लूंग टू मिलिटरी ड्रोन देगा पाकिस्तान को और यह चाइना का लार्जस्ट एक्सपोर्ट डील है जो इनका चेला है पाकिस्तान उसके बाद वर्ड पोस्ट डे मनाया जाता है नौक्तूबर को और 2018 की क्या थीम थी इमेजिन यूर लेटर ट्रेवलिंग तू टाइम तो यह है इसकी आपकी थीम और मेन है एक बार देख लिए इतना तो यहाद नहीं रह सकता है वैसे भी वहाँ पर आइडेंटिफाई करना है अब्जेक्टिव के लिए कि गवर्मेंट ने एकजेम्ट कर दिया है जो लो फ्रिक्वेंसी रेंज में काम करते हैं इंको लाइसेंस लेने के लिए हर्ज और 855 से 1050 और 1.89 से 2.31 मेगार्ट के लिए उसके बाद से भी ने अलाओ कर दिया है foreign entities को कि वो commodity derivative market में participate कर सकती है यह important बात है capital market की regulator है से भी एक मैंने financial regulator का पूरा वीडियो बना रख है उसमें आप देख सकते हैं पूरा इससे पहले में जो foreign entities थी वो directly participate नहीं कर सकती थी इंडियो कमोडिटी मार्केट में लेकिन आप यह कर सकती है पाटिस्पेट कमोडिटी डेरिवेट्टिव मार्केट में ठीक है तो यह foreign entities यह इनको बोलते हैं eligible foreign entities और यह अब किस चीज़ के लिजबल है जितने कमोडिटी डेरिवेट्टे हैं जो इंडियन एक्स्चेंज में ट्रेड होते हैं उन सब में contract में यह भी अब invest कर सकती है पार्टिस्पेट कर सकती है देखें यह बड़ा important है ऐसे question उल जलूल टाइप के हमेशा यूपी PCS की आदत रही है दूसरी देसों से इनको बहुत लेना देना रहता है यह पूछेंगे जरूर मुझे लगता है कि डिजिटल सेक्योर्टी पिल जो बड़ा चर्चा में था वो किस देश का था यह बांग्ला देश का था वहाँ पर गॉर्मेंट लगाया है सोसल मीडिया पर अगर इनकी बुराई करोगी गॉर्मेंट की तो वहाँ पर यह लगाया है मतलब अरेश्ट विदाउट वारेंट जैसे हमारे यहां पर अभी एक जो एस्टी एमेंडमेंट वाला था कि जिसको कंपेर कर रहे थे लोग रॉलेट टेक्ट की तरह है कि बीना पील बीना दलील के आप किसी को बंद कर दो वैसे यह यहां पर डिजिटल सेक्योर्टी बिल है त कि अगर कोई SI statement है कोई negative propaganda कर रहा है तो उसको तुरंत यहां पर बंद कर दिया जाएगा किसका है यह जरूर रहता है फिर देखिए नेक्स इसमें ISSA Good Practice Award एशिया पैसिप 2018 का किसने जीता है ESIC में ठीक है अब देखिए इसमें याद क्या रखना है ISSA Good Practice Award यह कहां पर दिया ग सेबी ने अलाओ कर यह अलाओ तो हो चुका है फिर कैबनेट ने अप्रूव कर दिया है भी policy framework की ताकि जो अनकन्वेंशनल हाइड्रो कार्बन है उनको भी एक्स्प्रोइट किया जा सके अनकन्वेंशनल हाइड्रो कार्बन में कौन कौन से आगा है शेल गैस मैंने बताया अगर लाइसन्स दिया है कि जो भी है मतलब पेट्रोलियम का उसी को एक्स्प्रोर करो दूसरा नहीं कर सकते हो अभी यह है कि शेल गैस को भी पेट्रोलियम में डा दिया गया है तो यह एक उनिफॉर्म्टी आ जाएगी और इसमें क्या है कि अगर मालीजे किसी पास कॉन् जाएगा अला कि फाइदा खुदी खा जाएगा वह बात लगए नेक्स इसमें लोग शभा ने एक बिल पास किया इस पीडी डिस्पोजल ऑफ कॉमर्शल इस्प्यूट के लिए कि में बात वही है कि कॉमर्शल डिस्प्यूट को जल्दी से जल्दी यहां पे इक सॉल किया गया है और इसमें क्या है कि आपके जो कॉमर्शल डिवीजन है हाई कोट में और जो कॉमर्शल डिवीजन है डिस्टिक्ट लेवल पे ठीक है वह एड्यूट करेंगे कॉमर्शल डिस्प्यूट जो की कॉंट्रेक्ट से रिलेटेड है गुड्स और सर्विस के और कॉंस्ट बढ़ेगा इसमें कुछ कुछ इंपोर्टन पॉइंट वो देख लिजे की कॉमर्शल कोट और कॉमर्शल डिवीजन जो हाई कोट है वो अब ले सकते हैं उन डिसाइट कर सकते हैं जो भी यह वैलू तीन लाग से नीचे करती है तीन लाग से अगर आपकी ऊपर होगी वैलू तो एटलीस तीन लाग होगी तो यह कर सकते हैं जो एक करोड तक होगा है यह वाले भी इसमें आगए कई सारे इसमें कॉमर्शल कोट बनाए जाएंगे इस्टेट को एलाव कर दिया है कि कॉमर्शल कोट आप बना सकते हैं जहां पर हाई कोट का ओरिजिनल जूरिजिक्शन नहीं है तो यह सब बात हैं यहां पर और इसने क्या किया है इसमें कि अबीए कि मीडियेशन के लिए भी इसको प्रकाए कि अगर माल यह बहुत अर्जेंट नहीं है तो बाहर भी डिस्प्यूट को रिजॉल्व के जा सकता है फिर नेक्स इसमें पिंगाली वेंकईया इनकी 141 वी बरत अनिवर्स्टी में आई गई थी और यह वही हैं जिनोंने हमारा जो फ्लैग है उसको डिजाइन किया था तो यह डिजाइन या आर्किटेक्ट जो हैं इंडिया नेशनल फ्लैग के पिंगाली वेंकईया है आंद्पदेश में इनका जनब हुआ था और यंग दिया और फाइनली फिर इनी का डिजाइन सिलेक्ट हुआ और 22 जुलाई दो हजार सॉरी 22 जुलाई 1947 को कॉंस्ट्रेंट एसेंबली जो थी उन्होंने इनी का जो तिरंगा था उसको मतलब जो है अप्रूब कर दिया था और इनका जो एक डिजाइन था उसको गांधी जी न इव्लाफ्मेंट और मेनेजमेंट और फिरिश्ट्रीज फिर नेक्स्ट इसमें सुनील भासकरन को अपॉइंट किया गया है CEO और MD AIR इशिया का ऐसे परसनी न्यूज वाले क्वेशन है ये जम्मू में इस रो की अभी आएगी सेंट्रल यूनिश्ट्री आएगी मैंने है और इसकी थीम क्या थी 2018 की यंग पीपल और यंग पीपल एंड मेंटल हेल्थी ना चेंजिंग वर्ड फिर देखिए च्यास अचा ये चीज मैंने गलत बता दी थी ये 85 नहीं थी ये 86 है नीचे ये लिखा भी हुआ है पहले वाले पार्ट में शाहिद मैंने 85 लिख दिय नंबर टू पे सेफेश्ट है कोलकता थी पे चलनाई चौथे पे कानपूर ये याद रखेगा तो इंडियान एरफोर्स ने मेड़ वाच करके एक हेल्थ एप लॉंच किया है ये इंपोर्टन बात है पहला मोबाइल एप है ये किसी भी आर्म सर्विस के दोरा इंटरनेश किया जाएगा राइस स्ट्रॉस है ठीक है और इसको सेट अप कौन करेगा बीपी सेट अप करेगी वैसे अगर आप देखें तो नैशनल बायो पॉलिसी जो है बायो फीट पॉलिसी 2018 वह क्या टार्गेट करती है कि 20% इतनल की ब्लेंडिंग करो आप पेट्रोल में 2030 तक ले इंडिया की रैंकिंग हुई है 147 157 देशों में इंडिया 147 नंबर पर है यह UK बेज एक चैरिटी था है मतलब Oxfam करके है इंटरनेटल कमिट्मेंट टू रिड्यूसिंग इनिक्वालिटी इंडेक्स तो इनिक्वालिटी में हम बहुत पीछे हैं मतलब हमारे आप बहुत ज़दा इनिक्वालिटी है आप जानते भी हैं जो अमीर हो बहुत अमीर है और जो गरीव है इसमें अगर आप देखें तो कुछ कंट्रिय जैसे साउथ कॉरिया नामीबिय और उर्फॉए इन्होंने कुछ इस्टेप लिए थे लेकिन जो कंट्रियं इंडिया और नाइज पिर नौर्वे है और इसमें इंडिया की 147 वी रेंकिंग आई थी इनिक्वैलेटी वी है किसने किया था यूएस यूके बेज़ देए ऑक्सपेम इंटरनेश्टन ठीक है यूनेस्को ने भी मास्टर पीस ऑफ औरल एंड इंटेंजिबल हरिटेज ऑफ इमिनिटी के तौरपे तो वर्ड ओल्ड वर्ड थ्री एक्टर फेस्टिवल कहां पर मिला जा रहा है निव देली में लेकिन यह यहां पर मैं बहुत ही अच्छी वह आवाज में नहीं बोल पान है इंडिया की रैंकिंग हुई है 28th 73 कंट्रीज में अभी देखिए एक वीजा और पासपोर्ट की रैंकिंग दोनों एक साथ लिखिए वीजा के मामले में हम 28 नमबर पे हैं और इसकी जो रैंकिंग इसने किये एपेमेंट एडॉप्शन रैंकिंग है गियर करके गवर्मे देखें तो नर्वे की जो है वीजा वो टॉप पे ओर फिर अगर आप देखेंगे हैना पासपोर्ट जो आया है और पिछली बार देखा है तो पासपोर्ट इंडे Dank one ले इट सका में पर को इंदेकस नाम नहीं आता रहा है उसमें और पर इंडिया की रंकिंग है यहां यह आपको सबसे आदा यूनिवरसली एक्सेप्ट किया जाएगा एक सो नबे देसों में आप अगर जाएंगे तो बिल्कुल आपको वीजा मिल जाएगा वीजा ओने राइवल तुरंट जैसे जाओगो तुरंट वीजा मिल जाएगा सिंगयापुर्या सेकेंड पे हैं हम 21 पे हैं ठीक है और सबसे जो खराब है वह एक सो नौवासी पर है यह थाइड नमबर पर रैंकिंग यह जो है कि स्टीज पर बेज़ें इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एस्टोसीएशन अफगानिस्तान और इरान अफगानिस्तान औ जैसे कंट्री ओंगे उनिए मिलेगा बस और इंडिया के जो गर लोग जाएंगे कहीं तो उनको 60 कंट्री में तुरेंट पासपोर्ट मिल सकता है अलब इंडिया का जो पासपोर्ट अगर लेकर जाओगा आप तो साथ कंट्री में जाते हैं आपको वीजा और अराइवन मिल तूपे हैं फिर नेक्स इसमें बायो इलेक्ट्रॉन बायो इलेक्ट्रोनिक मशीन किसने बनाई है यूएस के साइंटिस ने यह बता चुका हूं मैं फिर महाराश्च प्रिजन डिपार्ट्मेंट ने एक वीडियो कॉलिंग फैसिलिटी की है फीमेल प्रिजनर्स के लिए देखें यह बहुत इंपॉर्टेंट है यह वाला पॉइंट इसमें यह पूछ सकते हैं कि किस राज के पुलिस डिपार्ट्मेंट ने अपने आपे वीडियो कॉलिंग फैसिलिटी दिये फीमेल प्रिजनर्स के लिए जो जो माईला कैदी होती है उनको दी है महाराश्च न हर्याणा गवर्मेंट ने एक एंटी टेर्रिस्ट फोर्स का वच यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है यह जो मैं बीज बीज में बोलता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट उसको बलकि आप नोट्स ही बना लिया करो एक बात और अगर आप मेंसे कोई इन दोनों मेंसे जो मेरे वीडियोस हैं कोई सिर्फ में में पॉइंट जो मैं बता रहा हूँ वो लिखके अगर नोट्स बना के दे दे तो मैं बाकी लोग को शेयर कर दूँँ आप भी लोग के लिए वो अच्छा रहेगा कोई बना लो इसके नोट्स आर अगर वनना तो मैंने पीडियाप देही र प्राम में ठीक है फिर नेक्स्ट इसमें एक बुक आई है अब आप समय सकते हैं अगर जितनी ज़्यादा टफ इंग्लिस वाली जो होके होती है वह सशी थरूर ही लिख सकते हैं तो सशी थरूर ने लिखिए एक और इनकी थी शायद पता नहीं क्या नाम था पैरा और भी इनका नाम था कुछ चलो जो भी है याद कि शशी थरूर की इंग्लिस मतलब बहुत ज़्यादा टफ होती है कई बार इनकी अगर आप स्पीच सुनो तो डिक्समरी बार पर खुलनी पड़ जाती है कि नॉर्मन लैंग्विज को भी अगर यह और यू भी पूछना है तो प पुलेला गोपी चन्थ जो की बैड्मिन्टन के हकोष है उनको मिला है रमिनीदेशन का आउट स्टेंडेंग पर सननेबल ठीक है तो यह आप याद रखेगा रमिनीदेशन जो है यू-ऐस-बेश बेजड है उसका आउट स्टेंडिंग पर शनन अवार किसको मिला है पु नई दिल्ली में की थी ICC, International Court of Arbitration के साथ मिलके, नेक्स है इसमें जो Health Ministry है हमारी उसने WHO के सपोर्ट के साथ एक और्गनाईज कर रहे हैं यह लोग, Second World Conference on Access to Medical Products, Achieving the SDGs 2030, यह कहां पर कर रहे हैं, यह नई दिल्ली में कर रहे हैं, SDG आप जानते हैं, Sustainable Development Goal है, 177 यहाँ पर आपके टार्गेट है, 179 गोल है, 2015 से लेके 2030 तक है, यह ज़रूरियाद रखेगा, ठीक है तो यह दियान रखेगा कि कौन और्गनाईज कर रहा है, Union Ministry of Health और किसके सपोर्ट से, WHO के सपोर्ट से, Second World Conference on Access to Medical Products, कहां पर New Delhi में, Next है इसमें, आपका, देखें इसमें एक अभी विवाद हो गया था कि करनाटक में जो है, बाइलेक्शन करा लिया गया था और आन प्रदेश में नहीं कराया गया था, तो यह इसमें यह बताया गया है कि एक सेक्सन है, 151A, Representation of People Act, 1950 वाला, वो यह बताता है कि, जो Election Commission of India है, उसको Casual Vacancy जो भी House of Parliamentary के लोग सभा में अगर होगी, या फिर State Legislature उनकी विदान सभाव में होगी, उनको बाइलेक्शन के तुरूप फिल किया जा सकता है, अगर, यहापे अगर बहुत जरूरी है, अगर 6 मेने से ज़्यादा का टर्म बचा हो, ठीक है, अगर जो टर्म है, आपका Remanded Term है, एक साल से ज़्यादा का होगा, तभी किया जाएगा, और वो भी 6 मेने के अंदर किया जाएगा, अगर एक साल से ज़्यादा का टर्म नहीं बचा है, तो फिर नहीं कराया जाएगा है, ठीक है, तो इसी केस में हुआ था कि करनाटक में करा लिया गया था और आनप्रदेश में नहीं कराया गया, बात समयागे कि अगर जो आपकी Assembly है, जो भी है आपकी Assembly यहापे कौन सी होगी, लोग सबा और राज सबा वला तो नहीं होगा, क्योंकि उसका तो हमेंसा रिता है, तो अगर यहाँ पे जो भी है लोग सबा और विधान सबा वाले में, एक साल से ज्यादा का टर्म बचा है, तो बाइलेक्शन होगा, नहीं तो नहीं होगा, सिंपल बात ही है, फिर देखिए, Infosys Foundation ने डेड़ करोड आरोहन Social Innovation Award भी दिया है, किस चीज के लिए Social Work को प्रमोट करने के लिए, इसका क्या मतलब है, कि यह पूछा जा सकता है, कि परसेंट जो आपका टोटल प्रॉफिट होगा, पिछले तीन सालों में, वो आपको CSR में, यानि की Corporate Social Responsibility के उसमें, खर्चा करना पड़ेगा, तो Infosys ने क्या किया है, यह Award constitute कर दिये है, कौन को से, ACI Award, आरोहन Social Innovation Award, ठीक है, ESIC ने में जीता है, ISSA गुड प्रेक्टिस और प्रेक्टिस में बता चुका हूँ आपको, Union Government ने एक बनाया है, यह, Strategic Policy Group, किस चीज के लिए, यह NSC को Assist करने के लिए, National Security Council को, और इसमें, जो SPG को Chair कौन करेंगे, यह important बात है, यह Ajit Dual करेंगे, जो कि हमारे National Security Advisor है, तो यह पूचा सकता है, कि आभी जो केन सरकार ने एक High Level Strategy Strategy Policy Group बनाया है, National Security Council को Assist करने के लिए, उसके Chairman कोन है, वो है Ajit Dual बनेंगे, फिर नेक्स चेस में, इंडिया for Humanity, यह किस ने किया है, External Affairs Ministry ने, नई दिल्ली में चालू किया था, और इसमें क्या है, जैपुर में यह foot artificial जो लिए, वो भी फ्री में, कौश में बाटे गई है, मैंने बता दिया था वैसे, BMV SS के साथ मिलके कर रहा है यह, जारखंड इस बार स्टेट पार्टनर बनेगा, जारखंड पार्टनर स्टेट बनेगा, गोवा इंटरनेसल फिल्म फेस्टिवल का, तो यह important है, पहली बार को स्टेट पार्टनर बने जा रहा है, गोवा इंटर स्टेट बनाया जाता है, 9 October को थीम थी, यह, बहुत important है, पढ़ लीजेगा एक बार, यह बता चुका हूँ इसे में, कुछ चीजे साथ रिबीट हो गई है, फिर यह एक जीमेक्स 18 जो है exercise होती है, जापान और इंडिया के बीच में, कहां पर हो यह भी लिए टेस्ट, आप है फिर पार टेम से आपर Yall TIальной के जेए और चीजे की बार की सशक्त किसान योजना हो इंत्रोडीज की है, और एक और एक क्रशि समू योजना, yemू बहूर यह बगर यह पूछ जाए कि शचट किसन योजना और क ही क्रसिसमू योजना, किस राज की किया, और ओनाश बजह सम की है नेक्स इसमें उड़ीसा के जो सीयम है उन्होंने भी लॉंज की है निर्मान कुसुम इसकीम ठीक है यह देखिए जो इसकीम है वह वैसे भी मैं अलग वाले वीडियो में कवर करूंगा लेकिन फिर भी आप यहां पर देख लिए एक बार तो ससक्त किसान योजना और क्र डिप्लोमा वाली जो है एडूकेशन वह उसमें फाइनेंसियल एसिस्ट करेंगे उसमें कुछ कुछ यहां पर देंगे बेनिफिट फाइनेंसियल एसिस्टेंट देंगे 23600 का आईटिए वालों को और डिप्लोमा वालों को 26300 का कुछ ठीक है 1878 लोग इससे अस्टार तो अन्मने है आरे अवी वजित्ता है रखे फिर यह आपकी जो गौर्वर्मेंट ने रिकॉंस्ट्यूट की है एक सुप्रीम कोड इंवार्मेंट पॉलूशन का रिपीस यह जो है यह की है सुप्रीम कोड की दिशान देश में गौर्मेंट आफ इंडिया ने और इसके अध् पॉलूशन प्रेवेंट्रोल अथर्टी दिल्ली में पॉलूशन को कंट्रोल करने लिए बूरे लाल इसके अध्यच होंगे यह इंपॉर्टन बात है फिर यह है आपके नट्वर्ट ठकर जिनको नागालेंड गांधी बोला जाता था इनकी डेथ हो गई तो नागालेंड गांधी कि स्कूल आता था यह इंपॉर्टन थे नट्वर्ट ठकर फिर एक है आपका कीर्थना पांडियान यह जो इंडिया के हैं इन्होंने जीता है गल्स टाइटन कहां पर IBSF वर्ड अंडर 16 सुनूकर चैंपियंसिप में ठीक है तो यह इंपॉर्टन बात है बस कि क्य मिल जीम का उसके बाद देखिए अंडर 19 एशिया कप 2018 इसमें इंपॉर्टन है यह अंडर 19 जो एशिया कप हुआ था यह कहां पर इसमें पिक नहीं क्लियर आ पाई चलो मैं बदा दिनो फिर भी आपको अंडर 19 जो एशिया कप हुआ है आपका यह एशिया क्रिक्ट कंट्र मैं अवड़ प्लेयर अफ दो सीरीज को मिला यह सस्वी जैसवाल को सबस्यादर रन भी यह सस्वी जैसवाल ने बनाया थे और सबस्यादर विक्ट लिये थे सिधार्द देसाई ने तो यह इंपॉर्टन बात है यह आप और अगर आप देखेंगे यह यह आप यह एशिया आपका देगे इसमें फिर से देख सकते हैं आप ये एशिया कप हुआ था आपका बांगलादेश में हुआ था और इंडिया ने ये च्छटा टाइटल जीता है यहां पे स्री लंका को हरा के यह शश्वी जैस्वाल को मिला है प्लेयर आप दसीरीज और सबस्यादर प्लस ब्रिक्स की समिट वाला भी अब देखिए जैवलिन जो थ्रोवर है संदीप चौधरी उनको मिला था इंडिया का पहला गोल्ड मेडल ठीक है दो जाकारता एश्यादर गेम से उसमें पहरा गेम्स में तो यह जरूर याद रखेगा इंडिया का इस बार पहला जो गोल्ड मेडल किसने जीता है जैवलिन थ्रो के संदीप चौधरी ने जकारता में ही एश्यादर गेम्स हुए और जकारता में ही एश्यादर पैरा गेम्स हुए यह इंपोर्टेंट है फिर 49 kg में अगर आप देखें पावर लिफ्टिंग एड्मिंटन में इंडिया मलेशिया से हार गया था अगर आप देखें 2018 के जो एश्याद पैरा गेम्स हुए थे आपके उसमें इंडियन जैवलिन थ्रोर जो है सुन्दर सिंग गुर्जर को मिला था सिल्वर ठीक है और आर्चर जो है हर्विंदर सिंग को मिला था गोल्ड मिला था याप देखें ये वाली पिक भी थोड़ी सी न वह ऐसी हो गई इसमें देखें में बात क्या है कि मोमो जो था मो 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 खाया भी होगा आपने ऑफिस्चल मैस्कॉर्ट जो इस बार था एसेन पैरा गेम्स का वो एक इगल था उसका नाम था मोमो ठीक है इन चाइना यहां भी टॉप किया और इंडिया की पोजीसर आई नवी हमने यहां पर टोटल बहत्तर मेडल जीते पैरा गेम्स में 15, 34 और 33 ठीक है यह हमारी पोजीसन रही नवी पोजीसन रही एसेन पैरा गेम्स में याद रखेगा और अगर आप देखें चलो इसको वही देख ले थ और अगला वाला हॉंग जोग में होगा ठीक है यह एक बात है एशन पैरा गेम्स की और 6-13 अग्टूबर तक चला था यह इसका जो मोटो था हो क्या था इंस्पारिंग स्पिरिट एंड इनर्जी ओफ इस्टिया यह टोटल मेडल लिज दिख सकते हैं एशन पैरा गेम्स क क्या सारा वह सब चीजें वह यहां पर देख लेते हैं देखें इंडिया के कॉम्टीटर 190 गये थे 13 स्पोर्ट में हमारी जो फ्लैग भी अरर्थी वह कौन थे यह मर्यपन थंगा वलू 15 गोल 24 सिलवर 33 ब्रॉइंट के साथ 72 मेडल जीते नौवी रेंग थी हमारी टोटल मि मैंने वैसे लिखे हुए हैं यह मैडलिस्ट कौन कौन से एक बार देख लिए आप संधीर चौदरी ने जीता था याप आपका जैवलिन थ्रो में 8 अक्टूबर को और फिर यह गोल्ड मेडल देख लिए सुयाज जादो ने जीता है राजू रक्षिता ने जीता है वैसे म मैंने लिख रखी है उपर अभी दूसरे लिए पीडियाफ है उसमें और यह काफी सारे मेडल है से दो 72 तो नहीं अधर कर सकते हैं आप जो मेन बाते हैं वो लिख रखी है सबस्यादा मेडल में आप किस में जीते पैरा अथ्लेटिक्स में 36 बातर में 36 यहीं से जीते और ज और फिलिपीन्स और कुएट को पहला अपना एशियन पैरा गेम्स का गोल्ड मेडल मिला और लाओस और यह जो तिमूर लिस्ते करके उन्होंने पहला अपना मेडल जीता इसमें एशियन पैरा गेम्स में एशियन जो पैरा गेम्स में मल्टी स्पोर्ट इवेंट है यह और फिर उसके बाद है बाई इन्वेल याने की दो-दो साल में एक होने वाली इंटरनेशनल एग्जिबिशन कॉंपरेंस है इंडिया चेम दोजार अठारा वो कहां पर उर्गनाइज की गई यह इंपोर्टेंट है मुंबई में किसने किसने और इसको फिकी ने और डिपार्टम केमिकल और पेट्रो केमिकल्स ने ठीक है तो यह इंडिया चेम दोजार अठारा यह दो-दो साल में होती दसमी वाली कहां पर मुंबई ने फिर वर्टीचर डे देखिए जो नैशनल टीचर डे है वो तो पास से दमर को मनाते है वर्टीचर डे मनाते है पाच एक्टूबर को थीम क्या थी? The right to education means the right to a qualified teacher. Right to education में से याद आया 86 एक constitutional amendment था 2002 में किया गया था उसमें दो चीज़ें इंट्रूडूच की गई थी पहली बात तो यह की आर्टिकिल जो 21A में की जो right to education है वो fundamental right है 6 से लेके 14 साल तक के बच्चों का और एक चीज़ और इसने इंट्रूच की थी एक fundamental duty की थी कि जो भी 6 से 14 साल तक के बच्चे है उनके जो parent है guardian है उनकी ये duty है कि वो अपने बच्चों को primary education दिलाए इस समय की जो present condition क्या है कि 0 से 6 साल तक के जो बच्चे है उनकी जो भी nutrition और देखभाल करने की जिम्मेदारी वो DPSP में आती है 6 से 14 साल तक के जो ब नेक्स डाइस में ये chief statistician of India बन गया है प्रवीन स्रीवास्तो उसके बाद पंकत शर्मा को बना दिया गया है इंडिया का ambassador और permanent representative United Nations Conference on Disarmament जो की जिनेवा बेज़ड है उसके बाद है ये विक्रम लिमाए जो की MD और CEO है NSC के इनको appoint किया गया है chairman of working committee और director किया गया है board of word federation of exchanges ठीक है विक्रम लिमाए देखिए एक बार बस सुन लिजे क्या पता आए वहाँ पर ही कुप्राइस करना याद आ जाए तो आई जाए उड़ीशा और आन्प्रदेश की पुलिस ने एक joint operation करने का सोचा है और ये किस चीज़ के लिए left wing extremism को खतम करने के लिए ठीक है ये क कई सारी forces भी की गई हैं बार बार फिर एक है common parameter conference इंडिया रीजन की जोन 3 में की जो है ये कहां पर इस्टार्टी में भी है ठीक है ये डिसकस करेगी नौर्ट इस रीजन में issues जो भी है असम में एक देखिए इंडिया का पहला methanol cooking fuel program अब ये बहुत important है इसको देख लेना अब रट लेना भारत का पहला methanol cooking fuel program ये किसने किया है एक असम की company है नाम रूप बेज है असम पेट्रो केमिकल से और इसम में किया है ठीक है इसको प्रमोट किसने किया नितिया योग ने और ये जो टेक्नोलोजी है कनिस्टर बेज टेक्नोलोजी स्विडेस से लिए हमने इसमें एक चीज़ और लिखी हुए रीतू बोर दो लोई नाम रूप की हैं ये इंडिया की पहली उनर बन गई है और एपियल जो है इंडिया की पहली पब्लिक सेक्टर प्रडूसर बन गई है मिथेनॉल और फॉर्मल की ठीक है तो ये इंपॉर्टेंट बात है बड़ी लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है ठीक है युनाइटेंट नेशन कॉन्फरेंस और ट्रेड एंड डेवलप्मेंट एनिकी अंटेग ने अभी एक्सपेक्ट किया है कि इंडिया की एकोनॉमिक ग्रो करेगी साथ परसेंट से ये बहुत सारे लोग अपनी राय देते रहत है एल्कॉल को कंसर को दोजर पच्चीस तक बहुत जाने कितना सफल होंगे आप तो ये है इस इंपॉर्टेंट ठीक है कोलकता मिनिस्वल कॉर्परेशन ने अभी स्टार्ट किया गया इंडिया का पहला फ्लड फॉर कास्टिंग और अर्ली वार्निंग सिस्टम कोलकता इसका नाम का है इंडिया का पहला कॉम्प्रेंसिव सिटी लेवल फ्लड फॉर कास्टिंग और अर्ली वार्निंग सिस्टम यानि की एफफ इडब्लू एस अरुन कुमार को बनाया गया है डी जी ओफ आर्पियफ मोटो क्या है इसका सर्विस और लोयल्टी फिर ये जो है आपके जजदेव सिंगिन की टेथ हो गई है और ये क्या थे बहुत ही फेमस का मुमिंटेटर थे फिर इवान अतार अदाहा जो की सर्जन थे और ये नौर्थी साउथ सुदान की इन्होंने प्रेस्टीजेस पुरसकार जीता है दोजार ठारा का यूएन अच्यार नांसेन रिफ्यूजी ठीक है तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट अवार्ड है ये दोजार ठारा यूएन अच्यार नांसेन रिफ्यूजी अवार्ड किसको मिला है इवान अतर अदाहा को जो कहां के है साउथ सुदान के इवान अतार अदाहा को मिला है दोजार ठारा का यूएन ली हाप मेरा थनकी हो चुकी है वैसे ये मनप्रीद सिंग बनेंगे कैप्टन जो अभी एशिया मेन होकी होगा 2018 वाला चेंपियन स्टॉफी ठीक है ओमान में होगा वो तो इसमें सरधार सिंग की जगह आंगे मनप्रीद सिंग कैप्टन बनेंगे इंडियन होकी टीम के राज बन गया है जिसने लीगल प्रोटेक्शन देगा ये गुड समर रिटर्स को समर रिटर्स का मतलब होता है कि माली आप सड़क पे जा रहे हैं किसी का एक्सिडेंट हो गया अगर आपने उनकी हल्प की तो आपको बोला जाएगा समर रिटर्स वही होता है यहापे लेक करनाटक में ऐसा बोला है कि लीगल प्रोटेक्शन देगा अगर कोई भी ऐसा परसन है जो गुड समर रिटर्स है और वो गोल्डन आवर जो होता है गोल्डन आवर मतलब कि जब ट्रेजडी होई है उसका पहला जो गंटा होता है बहुत ही अगर बहावा ए ट्रेजडी अगर बुलाया भी जाएगा तो उनको पैसे दिये जाएंगे यह इंपर्टन बात है मिनिश्ट्री ऑफ काउ मिनिश्ट्री फॉर काउ मतलब गाय मंत्राले बनाने वाला राजस्तान के बाद अब मद्रदेश हो गया है दूसरा स्टेट ठीक है सबसे पहला स्टेट कौन थ राजस्तान था यह काउ मिनिश्ट्री बनाने वाला तो गाय मंत्राले अभी तक कहां पे थी राजस्तान में थी अब गाय मंत्राले मद्द प्रदेश में भी आ जाएगी और यह जो मद्द प्रदेश में आएगी कि यहां पे मद्द प्रदेश में है मद्द प्रदेश सब जगे चुनाओं हैं इसलिए सब खेलना है अपस में बस कि यह किसी भी तरह लोगों को भहला वुचला के वोटिंग कर ली जाए बस तुनसी दास बोरकर तुनसी दास बोरकर की डेत हो गई हार्मोनियम एक्सपोनेंट थे मुंबाई में डेत हो गई नेच्ट थे में कि नेशन वाद्ट जो एक्सट रिसर्च प्रोजेक्ट अप कर आगा फ्रेक्षर में कर इस्टरGreen 5000 स्टूर्छेम सर्च करें मत्रय थे लिएंव के एक सत्त्त करके इंशेयेटीव करіч मतलब consigland alternative towards affordable transportation ये नई दिल्ली में स्टार्ट हुआ है किस चीज के लिए स्टार्ट हुआ है कि compressed जो बायो गैस होती है CBG उसको promote करने के लिए सतत initiative स्टार्ट किया गया है ठीक है ये जो है इसमें public sector company है Indian oil, HPCL, BPCL ये पूरा produce करेंगी compressed biogas और इसको as a auto fuel बनाएंगी बायो गैस को अगर आप देखें तो naturally produce होती है anaerobic यानि की in the absence of oxygen की इसमें जो जो भी जितना भी एक्री residue होता है उससे तो जो CBG क्या है compressed biogas इसमें pure methane content है 95% होती है ये compressed biogas methane होती है ठीक है ये important बात है आपर ठीक है तो सत्ताथ initiative किस चीज़ के लिए है बायो गैस को प्रमोट करने के लिए compressed biogas CBG को प्रमोट करने के लिए आयो से लच्पी से और बीपी से ल करेंगी फिर नेक्स्रेश में सत्रवा डीशन सत्रुए सेंच्री का जो ऊथ कडल था ये मुगल पीरेंड में बनाया था ये अभी चर्चा में आया था इसलिए क्योंकि जर्मनी की गवर्मेंट ने बोलाए कि 32 लाग रुपर देंगे कैमल हमके शेप का था ये और ये मुगल गार्डेन है डल लेके आसपास बना हुआ है इसको अभी इंट्री मिली है कहां यूनेस्को की टेंटेटिव लिज्ट आफ वर्डे साइड में तो ये पूछा सकता है कि उत का डल ये का बनाता है 1670 में मुगल पीरेंड के टाइम प इसके बाद पहली जो महिला जनरल बनी है 17 साल की हिस्ट्री में बंगल देश में उनका नाम है सुसाने गिटी फिर मिनिस्ट्री आफ कॉर्परेट अफेर ने एक 11 मिंबर हाई लेवर कमिटी बनाई है CSR के लिए और इसको जो है इसको हेड कौन करेंगी ये इंपर्टन बा कैसे कैसे प्रोजेक्ट चलना है क्या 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 उसमें मेजर होने चाहिए effective monitoring कैसे होगी कैसे evolution होगा ये सब कौन देखेगा ये सब देखेंगे इनकी जो कमिटी है इन जेती स्री निवास और आप जनते हैं कि ये जो एक आया था 2013 वाला company's act उसमें बोला गया है कि आपको 2% जो है net profit का CSR में करना पड़ेगा spend जो भी company ऐसी है या तो उनकी 500 करोड कैपिटल है या फिर revenue उनका 1000 करोड या net profit 5 करोड का है ठीक है उनको 2% जो है CSR का करना पड़ेगा फिर इंडिया का पहला AICTE Training and Learning Academy यानि कि अटल इंडिया की पहली अटल अकेडमी जो है कहां पर आएगी या आएगी जैपूर में है ठीक है इंडिया की पहली AICTE Training and Learning Academy कहां पर आएगी जैपूर में आएगी किस ले किया गया है ताकि Teaching Method को और ज़्यादा यहाँ पर इंप् अग्रेड किया जा सके Technical Education को और ज्यादा Effective बना जाए सके Training इसमें करी जाएगी Teachers की 2019 से mandatory होगी और जितने भी अभी टीचर है उनको भी ऐसा mandatory होगा कि उनको यहां से Training करना पड़ेगा प्रमोशन में नहीं होगा अगर आपने यहां से नहीं की तो जैपूर के अलावत तीन और जगह यह जो है आने वाली है आएसी यूनिश्टी मतलब टीचर्स की Training पर फोकस किया जाएगा AICT Training और Learning वाला जो है और सबसे पहला जैपूर में फिर गुजरात में आने वाला है अभी केरल में आने वाला गुवाटी में महत्मा गांदी International Sanitation Convention नई दिल्ली में यह हुआ था अभी चार दिन का Convention था और यह किस मिनिस्ट्री ने कराया था? Ministry of Drinking Water and Sanitation ने ठीक है इसमें यह है कि अगले साल जो है एक सो पचासमी बर्त अनिवर्शली है गांदी जी की उसी के लिए करवाए गया है यह important बात है ठीक है इसमें और भी चीज़े है एक award भी था वो आगे है शुशील मोदी को बनाया गया है गौशील मोदी को बनाया गय जाए प्वाए खीज़े तो उसको कॉनेट करेंगे शुशील मोदी तो अगर कैलेमट्री टैक्स है तो यह समझ जिए सुशील मोदी जीस ठीक है सुशील मोदी जो है एक तरह से अब क्या बोलना है बतलब आप भी समय षेक्ट बनाके कि करें रिटेमट्री को आफ ओल्डर पर्शन एक अक्टूबर को नाया जाता है 2018 की तीमती celebrating older human rights champion ठीक है joint multinational maritime exercise इबसा मार 2018 इसका 6th edition कहां पर हुआ चालो अभी साइमोंस टाउन में साउथ अफरीका में थंपी कना था नम जो की मलियालम फिल्म डेक्टर थे उनकी डेथ हो गई इसमें चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सुनवाल ने इंडिया का tallest national flag जो है आपकी average city elevation के इसाब से गौार्टी में लहराया ठीक है यह important बात है अब अगर यह देखिए कि इसमें क्या है कि अगर आप tip देखेंगे flagpole की base से जो hill का base है वहाँ से तो यह है और मतलब देखिए इसमें तीन चीज़ है अगर आप mean sea level से देखेंगे तो यह tallest है जो यह गांदी मंदप पे गौाटी में फैराया गया अभी लेकिन अगर आप total height देखेंगे तो अभी भी tallest जो है वो कौन है वो पंजाब का ठीक है तो यहां पे हम लोग थे यह बता रहा था मैं पता नहीं किस ने कॉल कर दी मुझे एक बात यह नहीं समझाती है देखें वाट्सेप पे मुझे कोई कॉल मत करा करिए मैं कई बार आप लोगों से बोल चुका हूँ अभी मैंने कैसे पता नहीं वो बंद करना भूल गया नेट वाला पूरे दिन कॉल करते रहते हैं मुझे कॉल मत करा करिए इस बात को चाहिए आप मेरा ego समझे रूट नेचर समझे मुझे कॉल नहीं पसंद किसी की भी लेना ना मैं लोगों से बात कर सकता हूँ और ना मैं वीडियो कान कर सकता हूँ जब मेरे पास टाइम होगा ता भी कर सकता हूँ चिर्फ आप मैसेश क्र सकते हैं मैसेज में रिप्लाई करता हूँ मैं ज्यादा तर जो important messages होते हैं कुछ लूग quarter के message करते हैं इस से यह सब नहीं हो पाएगा मैं सिर्फ मुद्दे पर बात करता हूँ कोई काम की बात है तो आप करिए वो भी प्लीज कॉल मत करिए मुझे मुझे बिल्कुल पसंद नहीं कोई मुझे व्योटसप पर कहीं भी कॉल करें जब भी बात करनी होगी हम लोग यूटूब में लाई अगर आप मैसेज करोगे तो मैं बाकाहदा रिपलाई दूँगा हर चीज का जितना मेरे पार सोलुशन होगा जितनी मेरी तथा है उतना करूंगा प्लीज कॉल मत करा गुरू मुझे नेक्स रेस में मैं बतारा था आपको कि अगर आपने मीन सी लेवल से आपने जो है अग और इसमें क्या है क्या बता रहा था मैं हाँ जो अगर आप सिर्फ हाइट लोगे तो फिर कौन है तो आपका हाइएस्ट है पंजाब का टॉरी बॉर्डर वाला और उसके बाद सेकेंड पे है पिंपरी चिंजवाड का भक्ती शक्ती चौक पे है टॉलेस्ट जो फ्लैक की बात हो रही थी नेक्स्ट इसमें कि इंडिया की रहें का ये पांचवी होंग कॉंग और थाइलेंड के साथ और किस चीज में आये कि लॉंग लाज़ेस्ट पिक्टोरियल वार्निंग जो है जिगरेट पैक पे देते हैं पचासी परसेंट का वो डबा कवर करके रखते हैं दोनों साइट का जो पिक विक होती है उसमें बड़ा जगले वाले का दिखा के अलाकि ये सब चीजों से देखें लोगो लोग इतना जाद डेटर नहीं होते हैं जिनको पी नहीं होती ही वो पीते हैं और ऐसा कुछ नहीं है सिगरेट के आप चाहें जितने भी रेट कि दूटे उसमें तेमोर लिस्ते यह जो साउथ एश्ट केरिया केंट्री है यह लार्जेस्ट वार्निंग देती हैं सिगरेट पैकेट में करीबं 92.5 परसेंट फ्रेंट और बैक दोनों पर ये वार्निंग देती है और उसके बाद है नेपाल और उसके बाद हनवा ह्टू होगा यह बात है इसमें थोड़ा सा यहां निग्रानी की ज़रूरत है तो यह रिपोर्ट रिलीज गई थी जिनेवा के आठवे सेशन में यह की गई थी यहां पर कॉन्फरेंस ओपार्टी जो वह था डब्लो एचो फ्रेमवर कॉन्वेंशन ओन तो बैको कंट्रोल है फिर नेक्स टैस में उडिसा गवर्मेंट ने लांच किया है अपना खुद का फूर्ट सिक्योर्टी स्कीम ताकि 25 लाग जो गरीब लोग है उनको जो एक्स्क्लूट किय वेंकईया नाइडू जी जो हमारे 13th वाइस प्रेसिडेंट है उन्होंने वर्ड का लार्जिस्ट डोम कहां पर यह इनाउग्रेट किया महराज इंसिट्टूट और टेक्नोलाजी में ठीक है MIT जो है वर्ड पीस उनिश्ट्री वहां के कैमपस में पुने में वर्ड का लार्जिस्ट डोम इनाउग्रेट किया ठीक है इसके बाद नेक्स्ट है इसमें अभी देखे जो इंटरनेशनल सोलर रेलाइंस है उसकी पहली जनरल एसम्बली कहां पर हुई है नई दिल्ली में ह है और इसका जो थीम क्या था वन वर्ड वन सन वन ग्रिट इसमें क्या हिसाब किताब है कि अगर आप देखेंगे यह कॉप जो 21 हुआ था उसमें फ्रांस और इंडिया ने मिलके इनिशेटो लिया था कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन 23.5 डिगर इसी की जो कंट्रीज है एक क्वेटर के बीच की इनका एक एक एसोचेसर मनाया गया यहां पर इंटरनेश्टल सोलर और और इसका पहला समिट कहां पर हुआ है दिल्ली में हुआ है और इसका मुख्याला भी गुडगाओं में यह है इसी के साथ एक और चीज़ यह सेकंड आयो आरे रिनेवाबल इनरजी मिनिस्ट्रियल मीटिंग और इसेकंड ग्लोबल रिवेस्ट ठीक है रीइनवेच यह घनी कि रेंवबल इनरजी इनवेस्टर्स मीट इन एक्स्पो तो यह है और यह इंपोर्टेंट है कहां पर यह मोंट है किरह बरहं आहमद साली यह यह है कि जैसे मैंने बताया है कि अगर मालेजी किसी को बात ही करनी है कोई बहुत जरूरी तो आप मुझे पहले बता दिए मैं उस पॉल करेंगे करेंगी उस विसाब से ठीक है तो यह है विसाब किताब और बाकी हर चीज का नेचर होता है मेरा भी ऐसा नेचर है इसको बदला नहीं आ सकता है सौरी फॉर इंट्रेप्शन तीसरा पार्ट में आपका कंप्लीट हो जाएगा शायद मेरे इसाब से और यह करीबन बाव पचास मिनट का और हो गया मैंने तीन गिंटे बुला था तीन गिंटे में कर दूंगा मुझे नहीं लग़ा है तीन में हो पाएगा शायद साड़े तीन गिंटे और चार गिंटे के असपस लग जाएगा लेकिन इसको देख लेना आपकी सीवी तरह बहुत इंपॉर्टेंट है ये मेरी मानना तो जरूर देख लेना पीडियाफ इसको अलड़ी फ्री है शेयर्ड है थैंक्ट्यू अर दोस्तो स्वागत है आपका इस्टेडी फॉर्ट सीवील सिरुसेज में एक अगस से लेके 10 अक्टूबर तक का हम लोग करेंट अफेर देख रहे थे थायर वाला इसमें देखते हैं यहां तक मैं बता नया प्रेसिडेंट इराग का नेक्स्ट इसमें अब देखें जो जो मुद्दे वाली बात है बस वही मैं बताऊंगा पूरा चाहें तो यह अली पीडियाफ ओलरी फ्री है टेली ग्राम में जो चैनल है और इस्टेडी फॉर्ट सीवील सिरुसेज दोनों में मैंने शेयर क रखना है नेक्स चैस में 149 जो जहनती थी इस बैर महत्मा गांदी जी की उसमें सिडबी ने एक जो प्रोग्राम है लॉंच किया उसका नाम क्या था उद्यम अभिशाला इसका एम क्या था इंट्रप्रणर्शिप अवेर्नेस क्रिएट करना ठीक है तो एक नैशनल लेवल प्तलब पूरे इंडिया के लेवल पे इंट्रप्रणर्शिप के बारे में जानकारी देना अवेर्नेस बढ़ाना उसके लिए कैम्पन खोला किस ने खोला सिडबी ने खोला नाम क्या है उद्यम अभिशाला तो यह पूछ सकते हैं आपसे उद्यम अभिशाला किसका है स्वक्ष्छ कैम्पस रांकिंग किस ने जारी की है HRD मिनिस्ट्री ने इसमें नंबर वन इनृस्ट्री कौन से रही है हर्याना की जो इनृस्ट्री है इसको मिला है सबसे स्वक्ष्छ गौर्वर्मेंट यूनिवर्स्टी का अवर्ड ठीक है तो ये दो चीज बस आप याद रखेगा जो यहाँ पर रैंकिंग डिसाइड की गई थी स्वक्षिता ही सेवा कैम्पेंग एक चलाया गया था उसके बाद की गई अब उसके बाद देखें सेकेंड था तो बहुत सारे हैं मेरे साब से इतना टाइम नहीं में में बाते बस फोकस करिए हर्याना की महरसी दयानंद इंविश्टी टॉप रही है क्लीनेस्ट अवार्ड मिला है इसको स्वक्ष कैंपस रैंकिंग का जिसको हर्ड मिनिश्ट ने दिया नेक्स इसमें गवर्मेंट ऑफ इंडिया और ADB यानि की Asian Development Bank ने अभी एक 240 मिलियन डॉलर का लोन किया है किस चीज़ के लिए किया है सेफ और सस्टेनेबल ट्रिंकिंग वाटर देने के लिए वेस्ट बेंगॉल में देखें वेस्ट बेंगॉल में वेस्ट बेंगॉल में वेस्ट बेंगॉल के तीन डिस्टिक्ट के लिए ठीक है वेस्ट बेंगॉल में अगर आपको पता हो कि जो सबस्यादा आरसेनिक की प्रॉब्लम जो है केंटमिनेटेट है वहाँ का ग्राउंड वाटर आरसेनिक फ्लॉराइड और सेलिनिटी से ठीक है तो तीन डिस्ट्रिक्ट है आपे इनके लिए ADB और Government of India के बीच में एक आया है लोन 240 मिलिन डॉर अगा कौन कौन से तीन डिस्ट्रिक्ट है बाकुरा नौर्थ 24 परगना और पूर्बा मेडिनी पूर्बा की आप यहां से देख लिजेगा इंपॉर्टेंट बात बता रहो है बस मैं नेक्स्ट है इसमें Ministry of Railway को मिला है Best Department का आवार्ड एक देखिए स्वक्षिता ही सेवा एक होती है काटेगरी उसमें एक कॉलम होता है स्वक्षिता पकौरा ठीक है तो Ministry of Railway को Best Department बोला गया है स्वक्षिता पकौरा मेंटेन करने के लिए किस अवार्ड के तहत स्वक्षिता ही सेवा अवार्ड के तहत किस ने और्गनाईस किया था ministry of drinking water and sanitation धिक है यह इंपॉर्टन देथा फर्च तो ministry of drinking water and sanitation का एक patrons सेथां सुक्राइज धेवा उसमें best department मिला है railway ministry को पस इतना आज रखेंग नेट्स है की पूरे भारत में सबसे ज़्यादा जो है सुच्छ रिलीजियस प्लेस कौन सा है तो वह कौन सा हो गया माता वैशनो देवी माता वैत बाटल डेवी को मिला है क्ली इस्ट रिलीजियस प्लेसı अवारड किसमें मिला सफाइगरी समिट एंड अवार्ड टूज़ज़ज़टीन जिसको की और्ग्राइज किया था इंडिया टूटे ग्रूप ने मुंबई में ठीक है तो यह इंपोर्टेंट है सबसे स्वक्ष कौन सा है आपका रिलिजियस प्रेस जो माता वैशनो देवी का है ठीक है और इसके मिलियन डॉलर का है पैट किया है ADB के साथ किस चीज के लिए पहला global skill park ठीक है global skill park पहला वाला कहां प्याएगा बोपाल में यह जरूरिया रखेगा देगे यह वाला question थोड़ा important जरूरिया रखेगा कि पहला जो global skill park को कहां बन दा है बोपाल में बन दा है अच्छा इसमें कानपूर में क्या है कानपूर में 2016 क्या सपस आई थी पहली इस्किल यूनिवस्टी ठीक है दोनों चीज़े अलग अलग है ग्लोबल इस्किल पार काम बना एंपी बोपाल में नेक्स्ट है इसमें इंडिया इंटरनेशनल साइन्स फेस्टिवल हुआ था कहां पर हुआ था य इसने कराया था मिनिस्ट्री अफ साइन्स टेक्न अट्रश यूज्ट्री ने कराया था और थीम क्या थी सी थीम थी साइन्स फॉर ट्रांसफॉरमेशन ठीक है फिर नेक्स चैस में एक अभी साइंस आर्डिस उन्होंने एक कुछ ऐसे रीजन मतलब यह यहां पर आगर आप जिसमें इतना इंपोर्टेंट नहीं है उपरेशन समुद्र मैत्री याद रुखेगा यह गाइए गवर्मेंट ओफ इंडिया का उपरेशन है और किस चीज के लिए है जो भी इंडोनेशिया में जो अर्थकेक आया है या फिर सुनामी आया है उनको असिस्टेंट करने के लि यह operation है, समुद्र मैत्री, ठीक है, समुद्र मैत्री याद रखेगा, नेक्स राइज में पहला regional conference हुआ था, कहां पर हुआ था, यह शिमला में हुआ, ठीक है, किस चीज पर क्या subject था, इस पर, women in detention and access to justice, ठीक है, तो इसका जो पहला regional conference हुआ था, शिमला में हुआ यह, और इसको BPRD ने करवाया है, prison department, जो है, इमाचल प्रदेश से, उसके साथ मिलके, डीजी आत्र वाले मैं बता चुका हूँ आपको, डीजी आत्र में वही है, कि आपकी एक digital ID बन जाएगी, और आप दुबारा जब जाएगे, तो वहाँ पे, पेपर वेपर की जो फोटो कापी ले जाते हैं, यह सब जो identity card proof और टिकर टिकर, यह सब ले जाने क जरूत नहीं पड़ेगी, और आपके face से ही, facial recognition से ही हो जाएगा, मुद्दे वाली बात क्या है यापे, कि पहला face जो चालू होगा यापे, उसमें हैदराबाद और बेंगलूरू में यह चालू होगा, यह आइटी खड़क पूर है, ठीक है, academy of leadership बनाएगा यह, किस चीज के लिए, innovative program को develop करने के लिए, science और इंजिर्णिंग से related, नेक्स्ट है इसमें, पहली इंडिया और वियतनाम की coast guard joint exercise, इसका नाम कहा था, सहयोग हॉप टेक, ठीक है, सहयोग हॉप टेक, 2008 कहां प्यायोजित की गई, Bay of Bengal में, Chennai में की गई, यह important बात है बस, फिर देखे, next यह तो आपको पता है, यह human development index में, इंडिया के रैंकिंगा, 130, 189 countries में, अब इसके बारे में, चर्चा यह human development index के लिए, इस अब में कर चुका हूँ, यह आपको अलग से वीडियो दे चुका हूँ, एक नॉमी वाला पापा वाला वीडियो, ठीक है, तो इसमें यह आपे ज्यादा नहीं करेंगे, main बात जरूरी आद रखेगा, Norway number one पे है, ठीक है यह एक पिक थोड़ी important रहेगी, इसको बस देख लिए एक बार, इंडिया की 130 है, पांगलादेश की 136 है, और पाकिस्तान की 150 है, Norway number one पे था इसमें, और सुर्जय लैंड फिर Australia, ठीक है, सबसे last में था नाइजेर और फिर Central African Republic, फिर next रहे हैं यहाँ पे बहुत important है, World Heritage Cuisine Summit और Food Festival, यह कहाँ पे हुआ है आपका, यह हुआ है आपका, किला गोविंदगर अमरत्तर पंजाब में, ठीक है, तो यह जरूर याद रखेगा, यह, World Association of Chef Society का, तो यह World Chef जो हुआ है, वो पहले बात चल ली थी, शायद मलेशिया में करने की, लेकिन यह हुआ कहाँ पे फाइ अमरत्तर में, पंजाब में, नहीं देखें, दोनों अलग-अलग चीज़ है, यह जो World Chef Congress है, Congress and Expo, यह कहाँ पे हुआ है, कुआला लंपूर, मलेशिया में, ठीक है, Asia on a Plate, इसका यह था, तीम, और जो मैं बताया हुए हम पे अभी वो अलग चीज़ है, यह कहाँ यह, पहल सकते हैं आपसे कि किस राजसरकार ने अभी एक साइन किया है, Friendship and Cooperation Agreement, Siol Metropolitan Government के साथ, तो किसने किया है, दिल्ली गवर्मेंट ने किया है, दोनों जो सिटीज हैं, वापस में expertise को, आपस में आदान करेंगी, नेक्स रेस में, विजिया क्या है, यह Indigenously Built है, Petrol Visal है, पेट्रोल विजल है, मतलब की जो निगरानी करता है, पेट्रोलिंग करता है जो, और यह किसे ने बनाया है, I-C जी ने बनाया है, और कहा तो बनाया है, चंहेट तेमल नाडू में, बेसिक बात यह क्या है, हूईल तूना ये लाँच किया गया है और हैंडवर कर दिया गया है कोची बेस डियाडियो लैब और इसका नाम क्या है नैवल फिजिकल एंड ओशनोग्राफी लैबरेटरी इतना ही वस्याद रखिए देगे पूछ सकते हैं आप से नाम यहाँ पर वड़ा इंपोर्टन्ट है नहरगर बायोलोजिकल पार्क में ठीक है जो कि जैपूर से करीबन बारा किलोमेटर है थोड़ा से गला खराब मेरा वीडियो बना बना के इसलिए उतने अच्छे सरी बता पार हूँ लेकिन अब कुछ लोगों ने बोला है कि थैड वाला एक बार कंप्लीट तो करी दूँ बाकी रात में मैं एक बार कोशिश कर रहा हूं कि पॉलिटी के लिए बना दो वूडियो और मैं कुछ पीडिया बना के जरूर दे दूँगा अगर सब कुछ ठीक रहा तो फिर वीडियो भी बना के दिदूगा प्रेशर ज्यादा आ जाता है इसलिए हो जाता है सब नेक्स है इसमें कि साइन्टिज जो है इनमास के उन्होंने क्लेम किया कि उन्होंने बनाया इंडिया का पहला इंडिजनेस मेडिकल किट जो कि क्या कर सकती है जो अगर मालेजिए कोई न्यूकलियर वारफेर से किसी ने अटेक कर दिया या कोई रेडियो एक्टिव से लीके जो ग अब देखें इस kit में क्या है इस kit में EDTA injection है और यह basically जो है जो हमारे सैनिक हैं border area में रहते हैं उनके लिए थोड़ी important सकती है जो low scale warfare की कई बार बात करते हैं यह उसके लिए ठीक है इनमास का क्या मतलब है institute of nuclear medicine and allied sciences नेक्स इसमें international day of democracy का मनाते हैं 15 सितंबर को मनाते हैं 2018 की theme थी democracy under strain solutions for a changing world ठीकर नेक्स इसमें national engineer day मनाते हैं 15 सितंबर को इस बार की theme क्या थी engineering challenges for knowledge era फिर नेक्स इसमें इंडिया अपना पहला global tourism mart ये कहां पर आपका आज़ित किया गया है विज्ञान भवन देली में और ये जो है किसके पहला लहीं लगवाग आई टी भी बर्लीन की ठीक है इंटरनेशनल टूरिजम ब्रेस बर्लीन के जो की वर्ड का largest tourism trade fair है तो वर्ड का जो largest tourism trade fair है उसी की इंडिया ने अपना एक ग्लोबल टूरिजम मार्ट किया है कहां पर विज्ञान भवन दिल्ली में फिर नेक्स इस में गैन पार ट्राओ अंडालका 83 और इनकी डेथ हो गई किस चीज़ से लेटेट थे ये एशियन गेम के चैंपियन इस लड़ थे नेक्स आइस में इस रो स्री हरी कोटा सारी ये 37 धवन इस पेस सेंटर जो की कहां पर है आंधप्रदेस में एए ठीक है ये साथवा रेडार है बेसिक बात यहां पर क्यांद रखने कि एस बैंड में यह यह है एस बेंड वाला डॉप्लर किया यही पूछ सकते हैं कि कौन से बैंड वाला किया है औ उसका बारवा एडिशन हुआ था मेंस वाले का कहा पर वह था यह इंपोर्टेंट है यह हुआ था धाका में बंग बंदू इस्टेडियम में मालवीव्ज ने इंडिया को हरा के यह मालवीव्ज का दूसरा जीत लिया मतलब मालवीव्ज ने यह फुटबॉल जो है कप जीत लिया है सैफ कप किसको रहा था इंडिया को रहा था मालवीव ने दूसरी बार जीत था है बस इतनी चीज़ इंपोर्टेंट है यहां पर सैफ सुजुकी कप है यह आपका फुटबॉल वाला बंगलादेश में हुआ था यह और मालदीव देखे मालदीव ने जीता है किसको रहा के पांग इंडिया को रहा के और इसमें टॉप स्कोरर थे इंडिया के मनवीर सिंग फेर प्ले अवार्ड मिला है बूटान को बस इतना याद रखीगा इसमें ठीक है नेक्स इसमें करेंट अफेर है केरला गवर्मेंट ने दो गोल्ड अवार्ड जीते हैं कहां पे एक P.A.T.A करके है Pacific Asia Travel Association के अवार्ड उसमें दो गोल्ड मिलें इनको दो गोल्ड अवार्ड मिलें ठीक है पहला अवार्ड मिला है यल्ला के लिए और दूसरा जो है वो innovative poster बनायते हैं लोगों ने इसके लिए मिला है नेक्स इसमें न्यूज है इसरो ने successfully launch किया है क्या नुवासर और ये S14 Earth Observation Satellite जो की UK के है कहां से किया गया है आन्द प्रदेश से किया गया है और जो इसरो की commercial wing है अंत्रिक्ष Corporation उसने ये किया है पूरा ठीक है अब इसमें एक चीज़ और है कि ये इसरो की PSLV की 44th flight थी तो ये important है याँ पर नेक्स इसमें सवाई सिंग सिखावात जैपूर based poet है इनको मिला है मीरा पुरिशकार ठीक है सिखावत जैपूर के हैं ये ठीक है मीरा पुरसकर याद रखेगा नेक्स इसमें है कि एक सत्य रूप सिधान्त और मौसमी खटुआ इन्होंने क्या किया है इन्होंने इशिया की जो highest volcanic peak है Mount Damawand इरान उस पे मतलब क्लाइम कर लिया है उस पे आप चड़ गए है इसमें क्या लिखाएं कि साथ अगर आप देखें हर continent की जो volcanic peak है वो इस map में बताई गई है ये आप देख सकते हैं जिसे Antarctica की है ये सिडले और जो ये है आपकी एशिया की है आपकी Mount Damawand जिसमें इन्होंने फते हासिल किये अफरीका की है किली मनजारो और फिर ये औरी जाबा है नौर्थ अमेरिका की साथ अमेरिका की ओजोस डेल सलादो और ये आपकी योरोप की है अलब्रस तो ये मैंने यहाँ पर लिख दी है एक बार थोड़ा सा यादर किये कई बार गर मानेजिए मैच दो फॉलूइंग आ सकता है तो इसमें आप पता सकते हैं यह जोस जल सलादो ये पूरी दुनिया की सबसे हाइस्ट एक्टिव वल्केनो पीक है ये ठीक है साउथ अमेरिका में है ये एंडीज रेंज में है ये और फिर अफ्रीका की में केरी मिनजारो है योरोप के इलब्रस है और नौर्थ अमेरिका की ओरी जाबा करके है ये अईशिया की है धमावंड ओशनिया की है ये माउंट गलूआ करके और बाउंट इट ले अंटर्टिकर की ठीक है फिर नेक्स में मिनिस्ट्री आफ टूरिजम ने एक ये फेस्ट्वेल आफ टूरिजम बना रहे हैं परेटम पर्व परेटन पर्व टूथोंट रेटीन और ये कहां पर इसके लिए ये किया गे स्टार्ट नए दिल्ली में नेक्स इसमें इंडिया की पहली एक्स्क्लूजिव सर्टिफाइड डॉग डॉग पार्क कुत्तों के लिए पार्क आया है सबसे पहले कहां पर ये इंडिया का पहला हैदराबाद में ठीक है तो भारत में पहला कुत्तों के लिए पार्क आया है हैदराबाद में नेक्स इ देखें जो बिम्स्टेक की एक्सराइज है मिलेक्स इसमें पहले नेपाल ने आने से मना कर दिया था फिर ये थाइलेंड की भी आर्मी ने नहीं भेजा है अपना और टुप्स नहीं भेजें पॉर एक ऐसी ऑब्जरवर भीजें तो ये इंपोर्टेंट है बिम्स्टेक की ज अगर आप देखेंगें तो इसमें इंडिया की रैंक है तीसरी ग्लोबली अगर आप देखेंगें फैमिली ओन बिजनेस के साब से कि मतलब एक परिवार आधार जो बिजनेस के साब से इंडिया थैर्ड है ठीक है एक क्रेडिट स्विज्ट फैमिली टुवन थाउजन एटीन की एक रूपोर्ट है आप इसमें अगर आप देखेंगे तो इंडिया इसमें थैर्ड नम्मर प इसमें जो है बाकी देख है जैसे यूए और चैना में है परिवार वाद इसमें हार चीज्डों में होता है कोई भी पार्टी चाहिए जिता भी क्लेम कर ले सब लोग करते ही है ठीक है तो यह है और वो बिजनेस में भी होता है नेक्स डेस में वड़ी इंपॉर्टन नीविज है दुनिया की पहली हाइड्रोजन पावर ट्रेन यह किस देश ने अभी रेसेंटली स्टाट किए यह एक्वेशनाा सकता है जर्मनी ने यह स्टाट किया और यह सिर्फ इस्टीम और वाटर को एमिट करता है ठीक है तो यह important बात है थीक है तो यह important बात है इसको बनाए लेट् अकाहे लेट्स ट्रॉम जो कि French maker है और यह important है यह यह costly होगी digital power train से लेकिन eco friendly होगी और इसमें जो excess energy होगी वो lithium-ion की batteries में होगी नेक्स आज में government of India ने प्रपोस किया है एक ये विजिया बैंक देना बैंक और बैंक और बढ़ोधा को merge करके इंडिया की third largest lender बनाएंगे तो इसमें कौन को नमार जो रहा है विजिया देना और मैंक और बढ़ोधा अच्छा इंडिया की first largest गोवन है जली सबताई करके नेक्स आज में उड़ीसा government ने start किया है कि star rating system industries के लिए किस चीज के लिए industry में air pollution को चेक करने के लिए एक से लेके पाच इस्टार तक यहां पर दिये जाएंगे यहां पर और इसमें अगर आप देखेंगे बीस इंडिस्ट्रियल प्लांट इनिशली कवर होंगे और इवेंचुली 136 प्लांट तक चला जाएगा नेक्स आज इसमें डॉक्टर सुप्रमन्यम जैसंकर जो की फॉरेन यह फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी थे अब यह क्या है इन्होंने यह जोईन किया है यूएस इंडिया स्ट्रेटिजिक पार्टनर्सिप पोरम ठीक है इसके बोर्ड बे आगा नेक्स है इसमें इंडिया का पहला स्मार्ट फ पाकिस्तान के बीच में फेंसिंग कर रहा है इसमें बड़े सारे लोगों को दिकत भी हो गई थी हलाकि यह बड़ा अच्छा कदम है यह नेक्स इसमें कमलेश नीलकांट व्यास ठीक है यानिकी के अन्व्यास के अन्व्यास को बनाया गया है नया सेकेट्री ओफ डिपार् धार्थे देरेक्लिए यह पीम के टर में होता है नेक्स इसमें अन्वाराजम मलुत्रा जो कि भारत की पहली आईस महीला ओफिसर थी उनकी डेथ हो गई यह इसलें इंपॉर्ड टे थे अन्ना राजम अलुत्रा के नाम याद रखेगा पहली भारतिये माहिला आईस ओफिसर नेक्स डाइस में इंडिया ने एक लोन यहाँ पर किया है लोन एग्रिमेंट वर्ड बैंक के साथ कितना मिलेगा चौतर मिलियन डॉलर मिलेगा उत्राखंड वर्कफोर्स डेवलप्मेंट पोजेक्ट के लिए तीक है कि यहाँ पे जो है की ट्रेनिंग आई टियाई में इसकी क्वालिटी को बढ़ाएंगे आई टियाई जो है उत्राखंड में ताकि जादा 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 जो है इसकिल्ड इंकूबेशन सेंटर और यह कहां पर है यह एन इटी अगरतला से किया है यह और इस चुड़ो ने क्या किया है इस चुरो अभी अगर आप देखें किया इस पेस ट्रॉनिक चला था तो उसमें बेंगलूरू से यह वायर रिमोट यहाँ पर किया है एन इट एर अगरतला मे एक अपना पहला Space Technology Incubation Center तो ये important बात है आपे next इसमें important चीज़ है आपे वरुन धवन को और अनुस्का सर्मा को बनाया गया है Skill India Campaign को promote और endorse करने के लिए अब इस पर कोई govern नहीं करूँगा आप रोग इस पर पर रोग नहीं करूँगा इस बार next इसमें वर्ड हो जोंडे 2018 को अगर आप देखेंगे आपे तो environment जो minister है उन्होंने draft India cooling action plan इस्टार्ट किया और इसके लिए किया एक booklet भी लाँच की गई Montreal Protocol India Success Story तो इंडिया ऐसा पूरे दुनिया का ऐसा पहला country बन गया है जहांपे ऐसा ये draft India cooling action plan ये लाँच हुआ है बड़ा important है यहां पर देखेंगे इसमें एक चीज़े याद रिखेंगे कि ये 2017-2018 से लेके 20 सालों के लिए किया गया है 2017-2017 तक और इंडिया ऐसा पहला देख बनाए कि जहांपे ये cooling जो है different sector में क्या क्या होगी उसके लिए बाकाइदा R&D के लिए जाएगी और यहां पर पूरा किस किस में क्या क्या डिमांड है thermal comfort जो है सभी जो गरीब लोग है उनका भी ख्याल लग लग जाएगा तो यह important बात है यहां पर ठीक है पिर देखें नेक्स्ट है इसमें government of India और food and agriculture जो और ने इसने FAO उन्होंने जॉइंटली एक प्रोड़क्ट ये प्रोजेक्ट लाँच किया उसका राम है green agriculture project ठीक है इसमें जो agriculture sector है farm sector में बहुत drastic changes लाने के लिए और इसको जो है अगर आप funding देखें कौन कर रहा है 30.5 million dollar के funding मिलेगी global environment facility के द्वारा और ये कहां कहां पर किस किस state में किया जाएगा ये आपका पाच इंडिया के वहां पर किया जाएगा ये जैसे मद्द प्रदेश मिजोरम उड़िशा राजस्तान और उत्राखंट ठीक है तो ये है important और इसमें मतलब वही है कि agriculture production भी होना इसमें बहुत important swang सिद्धा ये किसका initiative ये पूछ सकते हैं तो ये किसका है ये West Bengal का है और एक किस चीज के लिए है human trafficking को रोकने के लिए वैसे जरूरत भी थी West Bengal को क्योंकि human trafficking में West Bengal number one पे है ठीक है तो इसी लिए यहां पे चालू किया गया है swang सिद्धा West Bengal का next आइसमें online e- hedge portal इसमें होगा क्या इसमें security clearance दिया जाएगा businesses को तो ठीक है ये online search portal है ये किस चीज के लिए है security clearance मिलेगा इसमें business को और इसके लिए नॉडल authority कौन सी है ministry of home affairs next इसमें है कि इसमिता पार्टिल memorial award 2018 वाला मिला है अनुश्का सर्मा को ठीक है ये वाला question अभी ACF में भी आया था लेकिन इसमें 2017 वाला पुछा गया था यहां पे 2018 की बात हो रही है फिर इसमें next है इसमें अगर आप देखेंगे कि total जो installed capacity solar power generation की इंडिया की वो 25 गीगा वाट से ज़्यादा हो चुकी है और इंडिया में top जो solar producing state है इसमें करनाटिका हो चुका है नियुक्लियर में आप जानते हैं तमिल नाडू है जो wind energy में भी तमिल नाडू है ठीक है thermal में महराष्ट है और total जो electricity के installation में कौन से state है आप बताएं यह सब मैं पूरा एक energy का video बना चुका हूँ नेक्स इसमें अभी यह इविया इंद्र करके है कि exercise इंडियान और रशियन एरफोर्स के बीच में होई थी यह कहां पर होई थी लिपिस्टिक करके होई थी रश्या में सौरी इसके प्रक्रट प्रनेंसिसन शाहिए नहीं होगा लिपिट्स करके होगा कुछ वह ने यह ond ने इसएड़ किया है कि जो आई ए यह है उसके अंडर में चार और रेक्टर अपने यह इंडिया जो है और दो हैं आपके हैवी रेक्टर है फिर इसमें नेक्स है इसमें अपका की एक हुरीशा में एडर्वर्ट बन रहा है जार सुगुदा इसका नाम क्या है इसका नाम रखा जाएगा वीर सुरेंदर रसाई के नाम पर फिर देखिए नेक्स यह बड़ा इंपोर्टेंट है आई एन काफी दिनों से न्यूज में आट महीने लगे जो महिलायन को पुरी दुनिया को घुमने में करीबन और सरकम निविगेशन करने में और वुमन कुन थी है और यह टीम का नाम भी लिखा हुआ है वैसे यहां पर कैप्टन का जरूर याद रखे गए पर कमांडर वरतिका जोश है फिर उसके बाद अगर आप यह देखे पाच पाच में पाच इसकी स्टेज इस थी और कहां का पर इसमें इस्टॉप ओर हुआ ऑस्ट्रेलिया में न्यूजिलेंड में और फॉक्लेंड में और फिर साउथ अफरीका में फिर यह हैं एक डोला गोबिंदा प्रधान इनकी इसके अलावा अगर आप देखें चिंतामनी मौलविया को बनाए गया है नया चैर्मन कोल और इस्टील पैनल का और बाकी जो है वो सेमी रहे गया फाइनेंस कमिटी जो है वो विरप्पा मोली हैट करेंगे एक्स्टरनल अफेर्स जो कमिटी है उसको शशी थरूर ही हैट क करेंट सीवी सी कौन है यह जरूर आप देखेंगे के वी चौधरी है ठीक है नेक्स इस में जो यह है रगुपती सिंगानिया चेयर्मन और एमडी है जेके टार के इनको एक और मिला है मैक्सिकन और ऑफ दा एज्टेक इगल यह हाइस्ट ओनर है मैक्सिको का यह इंपर्ट करेंगे यह थोड़ा सा अलग सा फेक्ट है इससे जरूर याद रखेगा और बाकी पेमेंट बैंक करती है ठीक है पेमेंट जो आपका ATM और डेबिट लेकिन IPB भी नहीं करेगा इसने टाइप किया है किसके साथ बजाज अलाइंस के साथ और किस चीच के लिए लाइफ मिशाल है यह क्या है शॉर्ट रेंज टेक्टिकल बलिस्टीक मिसाइल है सर्फेश टू शर्फेस और इसको लॉंच किया गया है टी आढ़ियो के देभी यह सो खिलो मीटर की कहीं भी ट्रानस्पोर्ट किया जा सकता है भवक शॉर्ट टाइम में उसके पर इंगे बाद हैं यह कोंडा पल्ली कोटेश स्वरामा यह रिवोलुशनली लीडर है इनके अगर आप देखें आपए थे मतलब यह communist लीडर थे तो इनकी डेट हो गई यह आप याद रखिएगा इनका कि कोंडा पल्ली कोटेश स्वरामा क्या थे लीडर थे और इनकी फिर इनका लाकि किसकी ठीजों काल में. इनका काफी जादा यहाँ पर अपने के लाफैं और देखें इनकी औंकी अठोब क्रफ़ी भी थी निरंजना वरा दी तो यह important है बस ठीक है freedom fighter थे एक चुली कुंड़ा पली सीता रमिया इसी लिए important है यहाँ पर नेक्स इसमें है इंडिया का पहला online और centralized जो national database है on sexual offenders मतलब जो लोग बार-बार यह सब करते हैं उसको launch किया है कि इसमें कहां पर किया गया है नई दिल्ले में किया गया है और इसी के साथ इंडिया नवा ऐसा country बन गया जो ऐसा database maintain करता है यह initiative किसका है national mission for safety of women और इसको maintain कौन करेगा MHA यानि की ministry of home affairs के अंटर में जो आता है NCRB फिर next इसमें आई एफ ने यह प्रपोस किया है आन्प्रदेश government को कि आप अपने आप एक drone manufacturing facility इस्टार्ट करिए अनन्पूट district में drone manufacturing के लिए अभी एक policy भी आई थी इंडियन गवर्मेंट के आप देख लिजेगा मैंने इस पर पूरा बनाया हुआ है ठीक है यार ये मेरे से बन नहीं पा रहा है काफी ज़्यादा गला खराब है और बार बार खांसी आज़ी बार बार रोकना पड़ रहा है इसके बाद मैं अभी के देखिए ये थोड़े urgency है इसलिए अजीत इसको कर दे रहा है क्योंकि अगर आज नहीं मिला तो फिर फिर इसके कोई importance भी नहीं रहेगा पीडियक मैं already इसकी दे चुका हूँ इसके बाद अजीत से continue करवा के मैं आप जोड के आपको दे रहा हूं यह आप करिए और यह इतना लंबा वीडियो बोल नहीं पा रहा हूं क्योंकि गला बहुत जादे इंफेक्ट हो गया है ठीक है लोग इंडिया और स्री लंका ने यहां पर एक Memorandum of Understanding यानि की MOU साइन किया यहां पर समझाता हुआ है दामबुला यहां जो स्री लंका में पड़ता है Central Province वहां पर 5000 मिट्रिक टन चमता वाला Temperature Controlled Warehouse बनेगा जिसको आप आम बोल चाल की भासना में मारे इंडिया में cold storage ब fruit और vegetable को वहां पर लंबे समय तक रखा जा सकेगा उनके loss को रोका जा सकेगा अगला है भारत का पहला Indigenously Developed 500 Megawatt prototype fast breeder reactor जो है काल पक्कम तमिल नाडू में शुरू किया जा सकेगा 2019 तक ऐसा बताया जा रहा है इस reactor को डवलप किया था इंद्रा गांधी Center for Atomic Research ने IGCAR ने भा भाविनी कहते हैं short form में यह Public Sector का Enterprise है जो DAE के अंदर काम करता है Department of Atomic Energy के अंतर के तो इसको responsibility दी गई है ज्यादा ज्यादा fast breeder reactor को डवलप करने के लिए अपनी country में अगला यहाँ पर Ministry of Home Affairs की तरफ से यहाँ पर M.O.Sign हुआ है Indian Space Research Organization इस रों के साथ किसका हुआ है Ministry of Home Affairs का ठीक है ग्रह मंत्राले का ISRO के साथ समझा होता हुआ है ग्रह मंत्राले अपना एक High End Integrated Control Room डवलप करना चाहता है Emergency Response के लिए अब जो जैसा लिखा हुआ है वैसा ही आप याद रखेंगे इसका को हिंदी मिनिंग आप ना निकाले तो बैतर एक High End Integrated Control Room यहाँ पर डवलप करन चाहता है ग्रह मत्राले और इसमें सयोग लेगा ISRO का तो बस इतना ही आपको इसमें याद रखना है ISRO की Technical सहायता से इसको Setup कर लेंगे और फिर बाद में जो Home Affairs की जितने भी Executives हैं वो इसको Supervise करेंगे इसमें क्या काम देखेंगे यह वाली चीज़ है इसमें अगला यह हो चुका है महाबिश को Consider किया जा रहा है एक Business Opportunity के रूप में महराष्ट्र स्टेट और Gulf Corporation Council के बीच में तो महराष्ट्र और यह GCC रीजन जो है यह आपस में वियापार के समझाते करेंगे वियापार की संभावनों को देखेंगे यह कुल बिलाकर के बात है इसमें अब य रियाद में है साउधी अरब में ट्रांदाई कॉंग नाम के जो प्रेसिडेंट के मजब प्रेसिडेंट थे यह वियतनाम के इनका निधन हो गया था हनोई में हनोई कैप्टल है वियतनाम की तो आप इसमें याद रख सकते हैं अब इच्चुरी इंडिया ने यूएन की ब जो सेक्रेटरी जनरल है वहां के अंटोनियो गुटेरेस की कॉल की यानि की क्लाइमेट एक्षिन पर जो कॉल है उसको सबसे पहले रिस्पॉंड किया इंडिया ने तो आप देखेंगे सबसे पहले कंट्रिब्यूट किया है वहां की छट पर सोलर पैनल इंस्टॉल करवान के लिए इंडिया ने युवन सेक्टरी ट्रेट को यह भी सला दी है कि वहां की जो बिल्डिंग है वहां पर पूरी तरीष के से रिनुवेबल सोर्स अफ इनर्जी से कामकाच किया जा जिससे हम लोग मढ़ावा दे सकें एक्षिरेंडली प्रैक्रिस को इंडिन गवर्में यहां पर 500 मीटर के धारे में बैन किया जाएगा प्लास्टिक पलूशन को और जितने भी लिटर होते हैं कचड़ा होता है उनको ऐसी प्रैक्टिस को बैन किया जाएगा पुरी तरीके से ताज डिक्रेरेशन के थुरू ताज डिक्रेरेशन हुआ था हमारे यहां पर कब दिल्ली में नहीं है जै धक्षिनिट भारत हिंदी प्रचार सभाब की चेन्नाइई में हैं और ये कुल भिला करके इसका यही गोल है कि जदाज़ा हिंदी लिट्रेसी को प्रमोट किया जाए नॉन हिंदी नेटिव स्पीकर्स में जैसे कि साउथ इंडिया की निवासी हैं न जूनियर 500 मीटर रेस में और ये 5th edition था track Asia Cup cycling tournament का जो कि दिल्ली में हुआ था ठीक है तो दिल्ली में पहली बार ही tournament हुआ था और मयूरी ने यहाँ पर गोड़ दिलाया हमको ये cycling का event हो कहां पर रहा है इंद्रा गांथी इंडो स्टेडियम में और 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 किया जा रहा है किसके दोरा Cycling Federation of India के दोरा CFI के दोरा और 12 countries यहाँ पर participate कर रही थी यह October में वह थाब खत्म हो चुका है इंडिया की पहली cyclotron facility जो है cyclotron 30 यह operational हो गई कोलकाता में और यह भी काम करेगी Department of Atomic Energy के इंतरगर और Treatment of Cancer में इससे help मिलेगी अब cyclotron क्या काम करेगा यह mainly काम करेगा 30 यहाँ पर MEV की beam यहाँ पर use की जाएगी radio isotopes बराने के लिए और medical imaging और diagnosis में help मिल सकेगी cancer patient के लिए यह जो कोलकाता में cyclotron 30 बना है या फिर cyclone 30 बना है इसमें यह पहली ऐसी facility है पूरी country में जो कि germanium 68 का isotopes यहाँ पर produce कर पाएगी और यह breast cancer के diagnosis में काम आएगा और साथ ही साथ यह palladium 103 के isotopes पर करेगी और जो कि prostate cancer के treatment में काम आएगा सबसे ज़्यादा women's में हमारी country में देखा जाता है breast cancer और males में देखा जाता है prostate cancer और capacity भी इसकी ज़्यादा है 60-90 patient को deal किया जा सकता है इस cyclone 30 की दोरा और साथ ही साथ आयोडी न 113 isotopes बनाए जा सकते हैं जो help कर सकते हैं thyroid cancer के detection में अच्छा आप comments में factual question का जवाब दे दिए तो हमें पता लगेगा आपको समझ भी आ या फिर रही isotopes और isotopes में क्या अंतर होता है isotopes, isotopes, isotopes में अंतर क्या होता है comments में लिख करके बताईए साउधी अरब जो होगा ये तीसरा strategic partner बनेगा 50 billion की China-Pakistan economic corridor याने की CPEC में best foreign language category की 91 Academy Awards में official entry की तोर पर भारत की तरफ से आप जानते हैं इसमें special category होती है best foreign film की उसके लिए हर देश अपनी अपनी अधिकारिक entry भेजते हैं पिज़ी साल जैसे Newton को भेजा गया था इस बार भेजा गया है हमारी village rockstar को यहां पर हमारे 65 फिल्म पुरुषकारों में best feature film का ओवर्ड बिला था ध्यान रखेंगे इसको इसकी डिरेक्टर है रीमा दास और इनको ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल में भी special mention मिले थे भानिता दास जो इसकी ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल में best actress का पुरुषकार मिला था तो काफी जगह से जीत कर आई और देखते हैं कि आगे क्या होता है इसमें अच्छा नबवे ऑसकर आवार्ड में best film कौन सी रहे थी जल्दी से comment पिलिक कर बताईए यह आपको बताऊना चाहिए अगर आप मेर कोई भी वीडियो देखते हैं तो मैंने कई बार आपको बताया है जहारखंड की सरकार ने मोई साइन किया समझाता कि एक इसके साथ नैस्टनल इंस्योरिंस कंप्ली लिम्टेट के साथ जिससे medical facilities प्रोवाइट की जा सके लोगों को जो सेंट्रल की flagship प्रोग्राम है सोसाइटी के माध्यम से मतलब इससे ड्रॉ करेंगे फंड आउश्मान भारत स्कीम के तहट जहारखंड में 25 लाग फैमिली के इंस्योरिंस में सेंटर और स्टेट का योगदान रहने वाला है 6040 का यहां पर और मतलब जहारखंड ने भी बोलाया कि इसके लावा 32 लाग जो कवर की जाने की बात कहीं गई है वड़ते हैं आगे प्रदानमंत्री मोदी जी ने अश्मान भारत नैश्नल हेल्थ प्रोटेक्शन मिशन ए बी नहीं पीम की शुरुवात कहां से की थी रांची से सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट चीज यहीं हो गई यही डरेक्ली आप स सबको रट चुकी है पांच लाग रुपए का आपको भीम मिलने वाला है एनवली पर फैमिली को 50 करोड से 55 करोड लोगों को यहां पर कवर किया जाने वाला है और सबसे बड़ी पूरे वेश्व की हेल्थ स्कीम यह बताई जा रही है और डेटा कैसे कलेट करेंगे मतलब क सबसे बड़ी खास बात ही बताई जा रही है कि इसको कैशलेस और पेपरलेस रखना जाते है कम से कम डॉकुमेंट में और सर्विस पॉइंट में आपको आपका जो है क्लेम है वो दिया जा सके स्कीम के तहत विमिन्स बॉक्सिंग वर्ड चैंपिन्शिप का यह जन 2018 में इ CPF को approval बिल गया है जिसके तहत दिली के high sustainable inclusive growth के objectives पूरे किये जा सकेंगे इसका एक समझ रिलक्ष बता रहे है कि इंडिया का जो transition हो रहा है लोगों का low middle income group से ले करके high middle तक तो उसको यहाँ पर support करेंगे मतलब लोगों की आय बढ़ाना है उनका inclusive development करना है job creation करना है human capital को augment कर करना है कलपना लाजबी का निधन हो गया था रिनोड फिल्मेकर थी इनका निधन हो गया था बस इतना ही आभध्यान रखेंगे वैसे अभी चुरीज इनकी आजकल नहीं पूछी जा रहे है अक्ट्रिस वगएरा अक्टर की डिरेक्टर की इंडिया और इस्राइल ने सवा ऐसे कंट्री बन जाएंगे जिन्होंने टाइगर की पॉपलेशन को एक डिकेड में लगभग दो गुना कर दिया है उन्होंने कुछ यहां पर डेटा शो किया था 2009 में टाइगर की संखे 121 सीन के नुसार और अभी बता रहें 2018 2019 में 235 वाइल टाइगर से वहां पर इनके कं बना है कि हमने डिकेडल में एक डिकेड में टाइगर की पॉपलेशन को लगभग दो गुना कर दिया है अनिल कुमार चौधरी अपॉइंट कर दिये गये थे न्यू चियर्मेन की रूप में स्टील अथॉर्टी ऑफ इंडिया लिम्टेड के बताए स्टील अथॉर्टी ऑ बढ़ाना चाहता है दो गुने तक तो इसलिए इनको प्रोमोट करने के लिए बनाया गया है तबिल डाडू की सरकार ने नील कुरूंजी के संरक्षन के लिए यानि की स्ट्रॉबिलैंथस कुंतियानस प्लांट के लिए जो की बारा वर्षों में एक बार उक्तेवी दिख सुरत फूल होते हैं बारा वर्ष में एक बार ही खिलते हैं कहां कहां पर खिलते हैं थोड़े से यह आपके वेस्टर्न घाट के साइट खिलते हैं नीरगिली हिल्स के पास खिलते हैं थोड़े से यहां पर तमिल नाडू में खिल जाते हैं और इनका सीजन करीब मई में आत करिए इनके संद्रक्षन के लिए या फिर ऐसे काम करेंगे कि यह लगातार मतलब हर 12 वर्ष में खिलते नहीं एक्स्टिंक्ट ना हो जाए मद्ध प्रदेश की गौर्मेंट ने निव डवलेटम्ट बैंक के साथ समझोता किया है जो कि ब्रिक्स पर सड़क बनाया जाएगा हाइवेस को नैशनल हाइवेस को और बांकी रोड को भी तो मतलब एंडीबी स्योग लेकर मद्ध प्रदेश अपने आप पर सड़के बर्माएगा यह आप इसमें याद रख सकते हैं इब्राहिम मोहमद सोली बन गए हैं प्रेसिडेंट मालदीव के बस इतना है आपको याद रखना है इसमें Ministry of Housing and Urban Affairs ने अपना जारी कर दिया था Ease of Living का इंडेक्स स्टेट्स के लिए अभी Ease of Living Index आये था आपने देखा था अगस 14 को यह सिटीज के लिए आये था 111 सिटीज को रैंकिंग दी गई थी Ministry of Housing and Urban Affairs के द्वारा पहली रैंकिंग यहापर पुणे को मिली थी यहने की Most Livable City है आगरी रैंकिंग रामपूर को मिली थी जो की यूपी का है यह ध्यान रखना था आपको इसके लाब स्टेट्स की रैंकिंग भी आ गई थी इस बार कौन से स्टेट्स सबसे ज़्यादा रहने योग है कहां पर लिएबिल्टी सबसे अच्छी अधिक है तो Mission for Rejuvenation and Urban Transformation इसके तहर जारी करते हैं यह पूरा assessment होता है 360 डिगरी पर क्या strength है कि अभी एकने से किसी राजी की कितनी संभाव ना है उसमें क्या क्या threats है और outcome based approach पर अधारित है मतलब यह promote करता है कुछ विला करके states को कि वो लोग अप्ती ease of living बढ़ाएं अपने state में देख पूर रहा था इनको किस तरीके से rank किया जा रहा है 100 point scale पर 78 बड़े indicators पर और चार factor पर चार factor कौन कौन से यह important है तरी इंडिकेटर तो आप याद रख नहीं सकते हैं आपको याद रखने हैं institution या governance इसको 25 नंबर social infrastructure यानि की health education की facility कैसी है इसको 25 नंबर economic factor को 5 point और physical infrastructure को सब ज़्यादा 45 point अब आप देखेंगे further इनको break कर दिया गया है कि social में कौन है institution में कौन है economic में कौन है fiscal में कौन है यह आपको कभी ने धियान रखना है आपको overall धियान रखना है overall कौन रहा था टॉप पर पुणे International Day of Peace मनाय जाता है कि September को और इस बार इसकी theme रही थी the right to peace the universal declaration of human rights at 70 यहां पर जीत लिया था विमन सिंगल का title चाइना बैट्मिंटन टाइटल यहां पर जीता था और किसको रहा था शेन यूफी को रहा था तो बस कर लीना ने क्या जीता था चाइना ओपन बैट्मिंटन का title फाइनल में यह आपको याद रखना है अभी हाल में Hyderabad Limited LNT Metro Rail जो है यह देश का दूसरा सबसे बड़ा Metro Rail operational network बन गया था दिल्ली के बाद दिल्ली का सबसे बड़ा है ठीक है और यह पहला ऐसा सबसे बड़ा Metro Rail का network बन गया था जो की PPP model प प्राइबेट पप्राइबेट प्राइबेट पार्टरशिप पर आधारित यह सबसे बड़ा सबसे ब unanim के एड़ा Metro सिस्टम है यह आप लुका मोड्रीग को यहां पर चुना गया था । फीफा में फुट्बॉल अवज लंडन में। फीफा की वार्षिक अवार्ड होते हैं उसमें। बेस्ट प्लेयर का वार्ड मिला। लुका मड्रीग को। जो क्रोईशिया की कैप्टन थे। प्रोईशया रनर अप रहा था आपके फीफा वल्ड कप 2018 में जो की रहश्या में हुआ था टाइटल किस ने जीता था टाइटल फ्रांस ने जीता था इस अब हम चीज़ें देख चुके हैं तो दो इसमें अवार्ड होते हैं एक मेंन प्लेयर का होता है एक विमन प्लेयर का होता है तो मेंन प्लेयर में किसको मिला है लुका मॉड्री को विमन प्लेयर में मिला है मायटा को मायटा को यहाँ पर छटी बार यह अवार्ड मिला है यह ध्यान रखेंगे और्लेंडो प्राइड कहते है माल्टा को इंडियन इंबेसी ने गांधी मार्च जो है अरेंज करवाया था आइकनिक पीस पैलेस जो थी हैग में है कहां पर है नीदर लेंड में 25 सितंबर को ठीक है ये 50 मी बर्थ अनिवरस्ट्री में मात्मा गांधी की सको एंडियन इंबेसी ने हैग में करवाया था थीक है इसको ध्यान रखेंगिस बस नीदर लेंड का कनेक्षन है पुराना मात्मा गांधी से मात्मा गांधी के नाम पर वहां की कंट्री में करिब 30 streets का नाम उनके नाम पर रखा गया है डॉक्टर हर्षवर्धन जो हमारे मिनिस्टर है Ministry of Environment, Forest and Climate Change के उन्होंने वाईउ को लॉंच किया था वाईउ एक Wind Augmentation Purifying Unit है इसका फुल फॉर्म इसको नई दिल्ली में लगाया गया थे पॉल्यूशन कंट्रोल डिवाइस है यह दो जरीके से काम करती है सबसे पहले तो pollution को trap करना active pollutant को remove करना और extra air जो है release करना environment में तो दो ये चीज़ें काम करती है extra air environment में गई तो थोड़ा सा concentration को dilute किया और उपर से active pollutants जो है उनको trap भी किया filters की माध्यम से इसकी maintenance cost बता रहे हैं पंदरा सो रुपए महीना है करीब और 500 meter square के area को ये purify कर सकती है नेपाल में इंदर जात्र festival की शुरुवात की गई थी ये लोग मनाते हैं इसको rain season के बाद अच्छी harvest की कामना करते हैं UAE ने गोशना की थी कि Interfaith Alliance Forum ये लोग करेंगे अबुदाबी में 19 और 20 नॉंबर को और ये आप इसमें याद रखेंगे बस इतना ही अभी याद रखेंगे इनका objectives क्या है जब ये हो जाएगी conference तब हम देखेंगे इसके बारे में UAE ने एक cooperation समझोता किया है कि इसके साथ International Committee of Red Cross के साथ ICRC के साथ जिसके Humanitarian Response Plan जो है इसको Yemen, Myanmar and Democratic Republic of Congo में UAE चला सके इसके लिए मतलब सपोर्ट करना चाहते है Humanitarian Plans को ICRC के माध्यम से Retros के माध्यम से ये आप इसमेहाद रखेंगे और कितना कितना humanitarian support देना चाहते है मानावतावादी support देना चाहते है कुल भी लाकर के अलग-अलग पैसे का और ये किसकी मदद से करेंगे ICRC की मदद से University of Washington Institute Institute for Health Matrix के द्वारा प्रिपेर किये Evolution Index में जिसको Human Capital Index बता जा रहा है इसमें इंडिया को 158 भी रैंक दी गई थी 1955 कंट्रीज में 2016 के लिए यानि कि इंडिया के Human Capital काफी कम बताय गया था Lancet नाम की मेगजीन में ये सर्वे चपता है ये समर्सित किया जाता है World Bank के दोरा ध्यान रखेंगे लेकिन एक चीज और भी ध्यान रखेंगे कि World Bank ने अपना अभी latest में खुद का सर्वे भी करवाया था जिसके बारे में आपको इंडेक्स वाले वीडियो में बता चुके है तो दोनों ही सर्वे हैं तो World Bank के जो latest सर्वे वो World Bank ने खुद करवाया था और ये जो वाला सर्वे जो है ये University of Washington के Health Matrix and Evaluation Department के दोरा ये करवाया था आया है और जिसको छापा जाता है Lancet नाम की International Medical Magazine में इस इंडेक्स में इंडिया की रैंक 158 भी है जो latest इंडेक्स आया था World Bank की तरफ से उसमें कितनी है वो उसमें आप ध्यान रखेंगे अपने इसाब से दोनों ही इंडेक्स World Bank के हैं दोनों ही में रैंकिंग अलग-अलग है Supreme Court of India ने अभी जो सही conditions नहीं है prisoners के उनको चेक करने के लिए कैसा welfare है विमन अगर कैदी है वहां पर तो उनको क्या का चीज़ों का सामना करना पॉट रहा है प्लस जो in human behavior होता है उसको यहां पर examine करने के लिए हमारे country के करीब 1382 जेलों में इसके लिए कमीटी के घठन किया गया है कमीटी के head है रिटार्ड जस्टिस अमिताव रॉय IIT खरकपुर्ड ने डवलप किया थे Community Supported Supply of Purified Drinking Water Project पोरुपारा में जो की West Midnampur District वेस्ट बंगाल में पढ़ता है प्लाग Purified Water बिल सके यहां पर Community को इसके लिए यह बताया गया है यह Fully Automated Multi-Filtered UV Treated Water Drinking Facility है यानि कि जो आपके घर में छोटे-मोटे जो Water Treatment वाले जो Machines लगी रहती है इसका एक बड़ा बर्जन है कह सकते हैं इसको ज़्यादा Productive बता रहे है क्योंकि 1000 लीटर का Purified Drinking Water इसके विद्रौ किया जा सकता है जो कि 60 families के कामा सकता है और केवल एक family को एक रुपए ऐसा शुद्ध पानी लेने के लिए खर्च करना होगा ठीक है तो बस ही आप याद रखेंगे अब इसको पेटेंट नहीं दिया गया है और पेटेंट के लिए इसने फाइल किया जिससे आगे भी इसको expand कर सके बंगाल में International Day of Sign Language बनाय जाता है 23 चेप्टेंबर को इसकी theme रही थी इस बार With Sign Language Everyone is Included और साथ ही साथ यहाँ पर International Week of Deep भी बनाय जा रहा था इसके साथ में United Nations ने हाली में डिकलेर किया 2019-2028 के डिकेड को Nelson Mandela Decade of Peace के रूप में Nelson Mandela Peace Summit जो थी नियॉक में 24 सितंबर 2018 को उसमें अडॉप्ट किया गया है यह चीज़ काफ़ इपॉर्टेंट है 2019-28 का डिकेड क्या है Nelson Mandela Decade of Peace है PM Modi ji को अभी Champions of Earth का पुरुषकार बिला है आप जानते हैं और जो France के President है उनके साथ मिला है Emmanuel Macron के साथ ISA के लिए बिला है ISA को बढ़ावा देने के लिए ISA को स्टैबलिश करने के लिए कह सकते हैं Champions of Earth का अवर्ट जो है Environment Conservators के लिए दुनिया का सबसे उतकरष्ट सबसे बड़ा सबसे अच्छा आवार्ड माना जाता है इसमें पांच ये अच्छे काटेग्री होती है तो उसमें से एक काटेग्री होती है Policy Leadership की उसकी काटेग्री में Jointly बिला है PM Modi ji को और France के President Emmanuel Macron को एक यहाँ पर काटेग्री होती है Entrepreneurship Vision की Entrepreneurship Vision जो होता है इस काटेग्री में अवार्ड बिला है Cochin International Airport को 1218 के लिए है ठीक है ये चीज़ काफी important है Modi ji बाला तो काफी popular हुआ था ये चीज़ इतनी limelight में नहीं आपाई थी तो ये आप याद रख लिजेगा Entrepreneurship Vision की कटेग्री में मिला था Cochin International Airport को बताई क्यू बिला था क्या खासियत है Cochin International Airport की जो इसके लिए इसको सबसे बेस्ट अबॉर्ड बिला है Environment Conservators का Smart City Expo India 2018 इसका आप जन हुआ था जैपूर राजिस्तान में जून में Smart City Expo हुआ था एक बार डिल्ली में एक बार दुबारा हो गया आईए इस पे वेंकईयन आइडू जी ने इसको लाउंच करा था यह आप याद रख सकते हैं इंडिया ने साथ दिया है United States का Public और Private सेक्टर में जिससे जो ट्यूबर क्लॉसिस है इसको Eliminate किया जा सके तो यह आप याद रखेंगे इसमें और हमारा Objective क्या है हम कब तक TB को Eliminate कर देना चाहते हैं 2030 पहले था अभी 2025 कर दिया गया है तो यह आद रखेंगे हलांकि UN का Objective है TB को Eliminate करने का पूरे विश्व से 2030 का ही है और UN ने यह भी कमेंटिस में किया था कि यह भी काफी मुश्किल अभी काम है आधार verdict आया था काफी important इस पर separate video भी पड़ा हुआ हमारे चैनल पर यह मैंने खुद record करके बनाया था इसमें बताया था मैंने कि क्या क्या प्राविजन्स बदल दिये गए थे आधार constitutional है की नहीं है यह सब चीज़ा हम बता चुके हैं आधार constitutional है लेकिन mandatory नहीं है आधार को जहां जहां mandatory रखा गया था वहाँ वहाँ voluntary करने का प्रयास किया था कोर्ट में यह आप इसमें समझ लिजे तो voluntary कहाँ पर है उनके प्राप्त करने के लिए जरूरी है कहां पर नहीं जरूरी है जहां पर अभी तक था school admission में नहीं जरूरी है बिलकुल नए SIM card खरीदने के लिए नहीं जरूरी है bank account खुलवाने के लिए mandatory था अभी तक इसके बिना खुलता ही नहीं था bank account तो अब नहीं जरूरी है cbsc net ugc के exams में नहीं जरूरी है private companies अब अधार काट नहीं मांग सकती है global reinvested India ISA partnership इसका यवजन 3-5 October को होना था जो की हुआ था यह आप याद रखेंगे इसमें summit में खाली venue ही ध्यान रखनी होती है ज्यादा तर cases में venue आपकी दिल्ली ही होती है जहाँ पर रही होती है बस वो आपको थोड़ा सा देखना पड़ता है इसमें पहली बार किसी रक्षा मंत्री ने पॉइंट किया है transaction advisor और legal advisor procurement projects के लिए strategic partnership model के थुरू SBI capital markets को यहाँ पर रक्षा मंत्री ने अपना transaction advisor ने उतकिया है यह काफ़ important चीज है transaction advisor पहला रक्षा मंत्री का कौन बना है SBI capital या फिर SBI capital markets National Digital Communication Policy जो है इसको शुरू कर दिया गया था दोरसंचार रीती आप कह सकते हैं इसको और इसके तहत लक्स रखा गया था कि हर व्यक्ति के पास 50 Mbps यानि 50 Mbps की speed वाला connection होना चाहिए देखते कब तक हो पाता है अवी तक 5 भी नहीं मेरे पास इसमें कहा गया है कि इतना ही नहीं GBPS तक की connectivity ग्राम पंचायट को provide करवाएंगे 2020 तक 1 GBPS तक का connection ग्राम पंचायट के पास होगा 2020 तक और 10 GBPS का होगा 2022 तक यह काफ़ important goal है इसका यह जो नई दूर संचार नीती है इसके तहट जो है पहले जो हमारा दूर संचार आयोग होता था अब उसको digital संचार आयोग कर दिया गया है नाम यह जरूर ध्यान रखना और यह कह रहा है कि इसमें हम लोग 100 billion dollar का investment करेंगे और 4 million jobs जो है वो create कि जा सकेंगे 4 million यानि कि 40 लाख नौकरियां करीब इस टेली कम्म्निकेशन सेक्टर में create की जा सकेगी World Tourism Day मना जाता है 27 सितंबर को इस बार थीम रखी गए थी tourism and digital transformation ठीक है इसको देहान रख लनने जरूर से जरूर और tourism ministry भी इसको celebrate करती है हमारे मद्ध प्रदेश के दो हवायड़ों को यहां पर इसके तहत अवार्ड भी लाए tourism को promote करने के लिए बताइए आप comments भी लिख करके कि वह दो airports कौन से है यह आप बताइए जरूरूर हमने आपको बताया हुआ हुआ है करेंट अफेर वाले वीडियो में यह important अगली चीज है कि इंडिया जो है सार्क का पहला मेंबर बन गया है जिसने टोबैको प्रोडेट्स पर कुट लाइन नंबर जो है इसको लिखवाना शुरू किया है देगे सार्क का यह पहला कंट्री बना है जिसने कुट लाइन नंबर लिखा है टोबैको प्रोडेट्स पर और कोई बिला करके चौथा मेंबर बन गया इससे पहले आपके थाइलेंड लिखवा चुके है उसमें और सिंगापूर में भी लिखवा जा चुका है यह तो एश के अनुसार आपको मजलब टोबैको प्रोडेक्ट्स के मैनुफ्रेक्चरर को लिखवाना अनिवार है पिक्टोरियल वार्निंग लिखवाना अनिवार है टोबैको पैकेट्स पर 85 प्रतीशत हिस्से में जहां पर आपके वाइट बैग्राउंड में रेड कलर से लिखा हो टोबैको प्रतीशत हिस्से में लिखवाना अनिवार है यहां पर लिखा भी हुआ है एशिया का चौथा कंट्री इससे पहले थाइलेंड मलेशिया सिंगपूर ऐसा कर चुके हैं कोई लाइन नमबर ही लिखा हुआ है अगर को यूज करता है टोबैको प्रोडेक्ट्स तो इस समय सेक्रेट्री भी हैं डिपार्टमेंट ऑफ अटामिक एनरजी के तो यह आप इनका नया अपॉइंट्मेंट ध्यान रखेंगे लेटेस्ट अपॉइंट्मेंट है लेटेस्ट से ज्यादा पूछ जाता है आंधप्रदेश के एकनोमिक डवलप्मेंट बोर्ड ने अ अपने आपर तो इनका सही होग लेंगे इसमें प्रोजेक्ट उन्निती मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग का नया प्रोजेक्ट शुरू हुआ है इसका लक्ष यह है कि जित्ते भी हमारे पोर्ट्स हैं बारा मेजर उनमें जो है ऑप्रेशन को और बीजादा मस्बूत किया जा स इस अम्रेला प्रोजेक्ट उन्निती की तहत हमारे जित्ते मेजर पोर्ट है उनमें छोटे-छोटे 116 करीब इनिशेटिव चल रहे हैं लेकि 27 सितंबर पर बहुत सारे अवार्ड देती है हमारी टूरिजम मिनिस्ट्री तो अवार्ड दिये गए थे एहनदाबाद और इस अवारड बिला था सत्पुडा हिल स्टेशन को बेस्ट हरितेर सिर्थ को बाड बिला था बेस्ट एयरपोर्ट का वार्ड बिला था एहमादाबाद को यह सब आप याद रखेंगे हमने आभी आप से questions पूचा था देखिए आ आ गया है यहां पर बेस्ट एयरपोर्ट क किसको बिला था एहमदाबाद को आंद्र प्रदेश को स्टेट सी केटेगरी में फर्स्ट प्राइज बिला राजिस्थान टूरिजम को यहां पर नैस्नल अवार्ड बिला है most innovative और use of information technology social media and websites के लिए अर्सी केटेगरी होती जितनी भी यहां पर लाल से लिखी के भी है एक बारन को देख लिजेगा स्टेट की केटेगरी में बहुत आंद्र प्रदेश को गया यह जरूर देख लिजेगा बहां कि उतने जादा important नहीं रहेंगे किसी राजी की सरकार ने पहली बारे सोचा है कि fire women की post create करेंगे करेंगे करेला स्टेट में जो fire units होती है उसमें rescue services में fire women की post जो है create की जाएगी international day of the total elimination of nuclear project जो है यह observe किये जाता है सितंबर 26 को अज़र 27 सितंबर को हम लोग world tourism day मनाते हैं 2017 में 27 सितंबर के दिन एक scheme launch करी गए थी जिसका नाम है adopt a heritage scheme ठीक है इसको द्यान रख लिना है आप लोग अभी boxer mc mericom को ministry of tribal affairs ते अपने एक initiative tribes India का brand ambassador ने उख्त किया है ठीक है तो ध्यान रखिएगा पंच तंत्र collection इन्होंने launch करा था tribal artifacts को promote करने के लिए पंच तंत्र में कुछ products आते हैं जो कि online बिकेंगे दिवाली के लिए जैसे कुछ इसमें दीए शामिल है कुछ ethnic wear सामिल है कुछ सजावट के समान शामिल है तो यह पूरा collection है यह आपको केंदर सतकार ने आठ सदस्यों की एक लोगपाल खोद समीती गठन किया है जिसकी head रहने वाली है पूर्व Supreme Court की judge रंजिना प्रकास देशाई और इसमें बहुत सारे eminent member हैं जैसे पूर्व इसरो के head एस किरन कुमार एस सूरिप प्रकास प्रसार भारती के पूर्व जेर प ट्वाइलेट भी find कर सकते हैं और उसके reviews भी देख सकते हैं इसी को कहा गया था low review रजनी कांत मिश्रा को बनाया गया था डिरेक्टर जेनरल Border Security Forces का यानि की BSF का यह आप याद रख सकते हैं Ministry of Ius ने अभी रोमानिया में एक आयूश information cell खोलने का initiative लिया है रोमानिया में जिससे आयूश्मान भारत संबंदित जो है authentic information वहाँ पर इंडर्ट की जा सके मतलब आयूश की दवाईयों के नाम पर रोमानिया में कोई गलत दवाईया ना भीके इसको इन्शोर करने के अभर को और इस बार थीम रही है रेबी, share the message, share a life. हमारे ministry of commerce and industries के जो है ने श्री सुरेश प्रभू इन्होंने high level advisory group को constitute किया है HLAG जो हमारे global trade scenario में जो challenges हमारे सामने जो चनौतियां हैं उनको देखने के लिए उनसे निपटने के लिए जो योजनाए बनाई जाएंगी समी सबसे बड़ा आपका जो database management service provider है इसमें तो इसके साथ सम्झोता किया गया है जिससे fake drugs को यहां पर curb किया जा सके इसके लिए blockchain technology की help ली जाएगी जिससे जो भी authentic drug है उसका record इस तरीके से रखा जा सके serial number से labeling करके scanning करके कोई भी ऐसा scope ना बचे जिससे उसकी tempering करके उसका कोई नकली drug बनाए जा सके मद्ध प्रदेश में पहला corn festival बनाया गया था कहां पर छिंदवाडा में ठीक है तो यहां ध्यान रखेंगे आप लोग छिंदवाडा जो है largest corn producing district है मद्ध प्रदेश का इंडो मंगोलिया joint military exercise जो है nomadic elephant यह शुरू हुई थी इसका third edition था यह कहां पर हुई थी यह मंगोलिया में हुई हुई थी उलान बाटर में मंगोलिया की capital है उलान बाटर ठीक है नीतियायोग ने collaboration किया Intel के साथ फिल करके Tata Institute of Fundamental Research के साथ मिल करके जिससे एक model international center transformative artificial intelligence के लिए establish किया जा सके दिल्ली राज की सरकार ने अपनी अनुखी तरह की एक doorstep delivery of services शुरू की थी जिसके माध्यम से सरकारी सेवाओं को आप अपने घर पर avail कर सकते थे चालीच तरह की government की जो documents की सेवाएं होती हैं जैसे आपका राशन कार्ड हो गया आपका जन्म प्रमाण पत्र हो गया अमृत्य प्रमाण पत्र हो गया तो इन सब चीजों को आपके बनवाने के लिए वहाँ के offices जाना पड़ता था अब offices नहीं जाना पड़ेगा एक nominal charge ले करके ये facilities आप अपने घर पर avail कर सकते थे इसका नाम है doorstep delivery of services और इसमें 50 रुपए आपको देने पड़ेंगे इस services को avail करने के लिए इसके कुछ अलग-अलग है मतलब 50 रुपए minimum है दिल्ली सरकार ने VFS Global के साथ पिल करके जो एक वीजा और passport service provider है ये biggest service provider वीजा और passport का पुरिविश में इसके साथ collaboration किया है जिसके साथ ये doorstep delivery of services को तीन साल के लिए अपने state में रन कर सके बाबा Atomic Research Center BARC का recommission कर दिया गया है अपसरा U reactor बकाईदा upgrade करके इसमें तो यह आप याद रख सकते हैं अपसरा जो है एशिया का पहला research reactor था जो operational हुआ था Trombe campus में 4 अगस्ट 1956 में इसको बंद कर दिया गया तर 2009 में इसके resignation के लिए और अब ये बकाईदा recommission किया जाएगा अपग्रेड़ेड अपने version के साथ इंडिया और यूएस यूदब्यास की नाम से military exercise करते हैं आप जानते हैं आरबी की तो इसका जो है चौधवा एडिशन शुरू हो चुका था ये हिमालिया के फोटिकलिस पर चौबतिया नाम की जगह पर उत्तरा खंड में शुरू की financial software systems के साथ जिससे की payment network को एक unorganized retail के form में जो है ये develop कर सकें आप जानते हैं कि IPB पूरी तरह से 100% government equity वाली जो एक unit है एक निकाय है RBI इसका संचालन करता है और इसमें एक लाग रुपे तक की आपकी limit है पैसे जमा करने की कोई भी debit card, credit card, ATM card issue नहीं कर सकता है अलांकि इस special तरह के transactions की बात कही जा रही है QR code अधारिज जिसमें आपको अपना ATM pin भी नहीं डालना है कोई pin नहीं डालना है आपका biometric authentication के माध्यम से आप इसमें transaction कर सकते हैं आप लोग बुझे comments बे लिख करके बताए कि India post payment bank के CEO कौन है बताए comments बे लिख करके बारत जरकार्ट ने एक group of secretaries को गठित किया है इसको जिस्से के लिए e-commerce policy का draft prepare करने के लिए group of secretaries को गठन किया गया है इसको chairperson होंगे रमेश अभिशेक इसको chair करेंगे रमेश अभिशेक हमने आपको conferences की वीडियो में बताया था आयोक के वीडियो में बताया था commissions के वीडियो में कि आपको इसमें दो चीज़े देहान रखने पड़ती है या तो आयोक का नाम देकर के पूछते हैं कि purpose इसका क्या रहा था या तो purpose का नाम देकर के पूछते हैं कि इसका head कौन रहा था तो दोनों ही चीज़ें आपको इस अपना कार करना शुरू कर दिया है तमिलनाडू की सरकार ने अभी e-cigarettes को बैन कर दिया यह आप याद रखेंगे तमिलनाडू की सरकार ने e-cigarettes के साथ साथ ऐसे किसी भी electronic nicotine delivery system को बैन कर दिया है जो कि या तो offline या तो online available हो सकते थे ऐसा करने वाला तमिलनाडू नवा श्टेट बन गया था ठीक है तो यह ध्यान रखेंगे आप लोग बिहार में e-cigarettes band है तमिलनाडू band है 10 दिनों का इंडिया नेपाल चाइना joint military exercise जो है सागर माथा फ्रेंडशिप 2018 इसका एवजन हुआ था चेंगदू में जो की capital है चाइना के south western province सिचाउन की तो आप ध्यान रखेंगे नेपाल चाइना कौन सी military exercise करते हैं सागर माथा फ्रेंडशिप लाल ट्रस्टेड आटवाणी को renominate कर दिया गया है चेरपरसन के रूप में लोग सभा ethics committee के लिए लोग सभा ethics committee के चेरपरसन ये बने हुए से 2014 लगातार एक बार फिट से इनके term को बरा दिया गया है ये आप इसमे याद रखेंगे इंडिया की अर्मभवी तेज गिनबाज और पूर्व कप्तान जो जूलन गोस्वामी है ये बन गई थी किसी भी महिला क्रिकेटर के दौरा 300 international wicket लेने वाली पहली महिला पूरे ODI केरियर में तो ये आप दिहान रखेंगे इसमें मिताली राद ने सबसे पहले सबसे जादा matches खेलने का record बनाया था इससे पहले ODI क्रिकेट में इन दोनों के बारे में आप याद रख सकते हैं इस समय विमेंट्स टीम की कप्तान कौन है मताए कॉमेंट्स भी लिख करके मिताली राद नहीं है ये ध्यान रखेगा प्रोफेसर अरुन चिननययन को Outstanding Investigator का अवार्ड बिला है और इनको इतना प्राइस भी मिला है US के दोरा University of Michigan ने इनको दिया है ये ध्यान रखेंगे आप लोग कहने के मतलब है University of Michigan में काम करते थे National Cancer Institute ने इनको दिया है Cancer Biomarkers को identify करने के लिए Investigator Award को इसको भी ला है ये आप याद रखेंगा Drive Rear Dump Truck मैसरू प्लांट में अपने और ये Make in India Initiative के तहद launch किया गया है तो कौन सी चेज़ ये बनाई गई है 250T Electric Drive Rear Dump Truck ठीक है थोड़ा सा नाम मुश्किल है लेकिन ध्यान रख लेना Make in India Initiative के तहद पहली बार Indigenously इसको ना सिर्फ डिजाइन किया गया इसको यहाँ पर बनाया भी गया अभी एक Cultural Study करवाई गया थी US-Based Multinational Workforce Management फर्म क्रोनोस की दोरा इसमें बताया गया कि भारत जो है सबसे ज़्यादा काम करने वाले देशों की काटेगरी में आता है और इनके 79% से ज़्यादा Employees जो है यह किसने लिखी है यह आतीश तासीर ले लिखी है यह आप याद रखेंगे इनको यह तवलीन सिंग के बेटे हैं इंडिया का पहला Tribal Circuit Tourism Project डवलप किया जा रहा है सुदेश दर्शन स्कीम के तहित सुदेश दर्शन स्कीम के बारे में लोग बात कर चुके हैं कि इनको कुछ Theme Based Circuits को डवलप करना है जैसे बुद्ध सर्कीट हो गया आपका ये Tribal Circuit हो गया आपका Desert Circuit हो गया जो करिभराजिस्थान में डवलप किया जा रहा है गुरू सर्कीट हो गया पंजाब में तो इस तरह के कुछ सर्कीट का डवलपमेंट कर रहे है उसके लिए दीरे दीरे फंड रिलीज हो रहा है तो अभी फंड आया है किसके लिए Tribal Project को Tribal Circuit को डवलप करने के लिए कहां पर 36 गड़ में कुल कोष्ट यहां पर है 330 करोड रुपए बस इतना आप ध्यान रखेंगे और बाकी हर जो सर्कीट में डवलपमेंट होगा जैसे सोलर इल्लमिनेशन सॉलिड बेस्ट मेंट्मेंट वेसाइड एमनेटीज, लास्माइल कनेक्टिविटी वाइफाई यह सब चीज़ें आपको हर जगे देखने को भी लेंगे किसी भी आपके थीम बेस सर्कीट के डवलपमेंट में देखिए 15 थीम बेस सर्कीट सभी तक फाइनलाइस किये जा चुके हैं 24 के करीब बनवाई जाने हैं 22 से 24 है ऐसा मुझे नहीं दियान है तो 15 यहां पर अभी तक दिखाए जा चुके हैं इनकी वेबसाइट पर G20 के ट्रेड और इंवेस्टमेंट के बनिस्टेजल मीटिंग अहां पर हुई थी यह माडेल प्लाटा अर्जेंटीना में हुई थी तो यह आप इसमें याद रखेंगे बस वेन्यू पूछ जाता है आपके कॉन्फरेंसेस में हम लोगों ने अपना हिंदी दिवास सेलिबरेट किया था हर साल जैसे करते हैं 14 सेप्टेंबर को और देवनागरी हिंदी में हमारी भाषा चुनी गई थी ओफिशल लेंगवेज के रूप में उन्हें 49 में इस दिन इस बुझे से हम इसको बनाते हैं हमारे एट्थ शेडूल में 22 भाषाओं को लेक किया गया है यह आप याद रखेंगे सुप्रिम कोट ने अभी एक तीन मेंबर की कमुईटी अपॉइंट की है जिसके हेड रहेंगे डी के जैन और इसरो स्पाइस केंडल का एक्जामिनेशन ये करेगी ठीक है इसमें स्पेस साइंटिस्ट नाम भी नाराएंड को जैसे आरोपी ठहरा गया था अगलत तरीके से उसकी जांच करने वाली है कि आखिर क्या मामला था और इनको आरोपी क्यू बनाया गया है उनके साथ इनसाफ करने के लिए ऐसा कुछ समझ सकने आप इसरो स्पाइस केंडल समंदित समीती कौन है ये डी के जैन समीती है बस इतना आप ध्यान रखेंगे इसमें सुप्रीम कोट ने इसका घठन किया है आर्टिकल नमबर 124 का यूज करते हुए प्रेजिडेंट जी ने अपॉइंट किया है रंजन गोगोई को 46 में चीर जस्टिस के रूप में CGI के रूप में ध्यान रखेंगे हमारे दीपक पिश्रा नहीं रहे दो अक्टूबर से हमारे CGI अब है जस्टिस रंजन गोगोई यह आपके एक्जाम में जरूर पूछ जाएगा आने वाले एक्जाम में जैसे रेलवे पुलिस वगरे में तो जरूर पूछ जाएगा तो यह आप याद रखेंगे इसमें हमारे 46 पे नंबर के CGI है रंजन गोगोई अग्रिकल्चरल फेस्टिवल होता है नुखाई जो की ओडिशा में शुरू हो चुका है आपके ओपी एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट है यह आप याद रख लिजेगा ओडिशा वाले लोग अगर वीडियो देख रहे हैं तो हमारे क्रशी और किसान कल्याण मंत्राले जो इस समय मंत्री है राधा मोहन सिंग इन्होंने Dairy Processing Infrastructure Development Fund को दिल्ली में लॉंच करा है 10,881 करोड रुपए का यह फंड है इस फंड को इंप्लिमेंट करने का खाम करेंगे National Dairy Development Board और National Cooperative Development Corporation NCDC बस्ते डिस्पैचेस आपैसेज थ्रू दा वाइल्ड इसको ओथर किया नरेंदर नाम के विक्तिने इस बुक का नाम आप याद रख सकते हैं और पिंदर सिंग ने इतियास रच दिया था यह पहले भारती बन गए थे एक मेडल जीतने वाले IAF Continental Cup में इन्होंने Bronze जीता था ठीक है इन्होंने गोल्ड भी दिलाया था हमको इस याड में काफी चर्चमें आये थे और पिंदर सिंग यह ट्रिपल जंप करते हैं Naomi Osaka पहली Japanese प्लेयर बन गए थी जोने ने Grand Slam में सिंगल्स का टाइटल जीता Serna Williams को हराय था यह काफी विवादित मैच रहा था इसमें Serna ने Empire पर आरोप लगा दिये थे काफी न्यूस में रहती यह चीज हम आपको बता दे US Open में या फिर किसी भी Open में किसी Grand Slam में आपको दो टाइटल याद रखने पढ़ते हैं Men's Single के और Women's Single के Final के Men's Double कभी नहीं पूछे गए हैं तो मैं इसको नहीं बताऊँगा और ना आपको रिक्मेंट करूँगा कि आप याद करें Men's Single किसी नहीं जीता है नुवाग जोगोविश नहीं जीता है और Women's Title किसी नहीं जीता है अफकोस नावमी ओसाका ने Indian Institute of Science and Educational Research भोपाल ने Vitamin B12 के Synthetic Derivative का यूज करते हुए काफी cheap और flexible organic solar cell यहाँ पर डबलब किये हैं Regional Conference on Good Governance with Focus on Aspirational District यह कहाँ पर शुरू ही थी Conference यह उच्छी शुरू भोपाल में यानि कि तो Aspirational District चुने गए थे 101 के करीब उन पर हम लोग Good Governance कैसे लाएंगे इस पर Focus करने के लिए Conference शुरू की गए थी 121 Edition Aero India 2021 कहाँ पर होगा बेंगलूरू में होगा पहले लखनों में परिस्तावित था लेकिन अब होगा बेंगलूरू में ही यह कब होगा 20-24 February 2019 अगले साल बें नेहल चुडास्मा जो है यह Women हैं मुंबई से या महा फेसीनो Miss Diva Miss Universe India इनको अवार्ड बिला है यह आप याद रखेंगे इसमें Miss Universe India आप याद रख सकते हैं ठीक है स्पॉंसर का नाम नहीं जरूरी है नेहल चुडास्मा अब इन्होंने यह ओड जीत लिया है तो इनको यहाँ पर मौका मिलेगा 66 में Miss Universe 2018 के कॉंटेस्ट में भाग लेने के लिए जो कि Bangkok में होगा Thailand में 16 December 2018 को ठीक है देते हैं Miss Universe बन पाती है या फिर नहीं केंदर सर्कार ने अभी एक रमीती के गठन किया है जिसके अद्धेस्ता करेंगे पूर आर बिया गौवर्णर बिमल जलान सिलेक्ट करने के लिए कि अगले हमारे Chief Economic Advisor यानि की CEA कौन बनेंगे Women in Film and Television Award यहां पर पहली बार अनाउंस किये गए थे इंडिया में और Actress Ashwararai Bachchan को यहां पर Honor किया गया था Meryl Streep Award से Excellence Washington United States में ठीक है Meryl Streep का वार्ड इन को बिला था Actress Ashwararai Bachchan को दिहान रखेंगे इसमें बस इतना आपको जयाद रखना है इंडिया और France में समझाता किया है Mobilize Your City प्रोग्राम के लिए New Delhi में और इस MYC प्रोग्राम के तहत France किन हमारी cities को डवलप कि रहेगा अनागपुर को, कोची को और अहमदाबाद को पहले टियर में France से होग करेगा इन cities में कि यहां पर Green Houses, Gases को कम किया जा सके Emissions को और Urban Transport में Mobility लाई जा सके Sustainable Development के थुरू और Sustainable Transport Policy को यहां पर Follow करवाई जा सके यानि कि Mobility अचीव करनी है वाहनों की रफतार तो बढ़ानी है लेकिन Emission को कम करना है यह आप इसमें बस याद रख सकते हैं रफतार को बढ़ाना है, Emission को कम करना है Mobilize Your City Scheme के थेस पहले फेस में तीन पालेट सिटीज है, नागपूर, कोची, एहमदबाद देखो, MYC एक France का इनिशेटिव नहीं है यह एक International Initiative है जिसको France और Germany की Government सपोर्ट कर रही है और इसको लाँच करा गया था 21 में COP में, यानि की Conference of Parties की मीटिंग में 2015 में 2018 Global Summit Climate Action पर हुई थी San Francisco, California, US में और यह आप याद रखेंगे इसमें इस Summit में यही बात रखी गई थी कि कैसे हमको हमको अपने गोल्स को पूरा करना है जो हमने अपनी अपनी अंडर्टेकिंग्स दी थी पैरिस एग्रिमेंट के थुरू नैशनलिरी डिटर्माइट जो टारगेट से अलग-अलग नेशन के उनको कम्प्लीट किया जाना चाहिए और जो में टारगेट रखा गया था कि उनको 2 डिग्री टेंपरेचर तक हर्सका कम करना है बिम्स्टक देशों की जोएंट मिलिटरी एसरसाइज हुई थी माइलेक्स दो जार अठारा के नाम से माइलेक्स 18 के नाम से यह आउध मिलिटरी स्टेशन पूड़े में हुई थी हमारे इंडिया में यह धियान रखेंगे और सबसे बड़ी इंपोर्टन चीज यह है कि नेपाल ने हाँ पर पाटिस्पेट नहीं किया था वर्ल्ड सुसाइट प्रिवेंशन डे हम लोग बनाते हैं कब सेप्टेंबर 10 तारीक को इस बार इसकी थीम रही थी वर्ल्ड वर्किंग टुगेदर टो प्रिवेंट सुसाइड और याणा राजु की सरकार ने एक प्रेमरेंडम ऑफ अंडर्स्टेंडिंग साइन किया था इंडियन ओल कॉर्परेशन के साथ मिल करके कि एक इथनॉल प्लांट जो है पानी प्रत में सेट अप किया जा सके 900 कौर रुपए की लागत से तो बस इतना आप इसमें आज रख सकते हैं जब सेट अप होगा तो देखा जाएगा क्या हिसाब किताब है कैम्प गोडा इंटरनेशन एरपोर्ट जो है बैंगलूरू में यह पहला एरपोर्ट बन गया था एशिया का जिसने फेस रिकागनीशन टेक्नीक को यूज करना शुरू किया था इसके लिए एरपोर्ट ने जो है जो पॉर्टुगीज की एक सौट्वेर फर्म है विजन बॉक्स इसके साथ समझोता किया था सौट्वेर जो है सेट अप किया जा सके कैम्प गोडा इंटरनेशनल एरपोर्ट ठीक है जो बैंगलूर इंटरनेशनल एरपोर्ट भी है यहां पर पहली हमारी हेली टैक्सी सर्विस शुरू की गई थी यह आप याद रखेंगे यह आपके CDPO के पेपर में पूछा गया था इंडियन एरफोर्स इसने एक अपना सेक्सविस्फिल ऑपरेशन करी आउट किया था मिड एर रिफ्यूलिंग का तेजस में यानि कि उड़ते समय इसमें फ्यूल भरने का काम इसमें पूरा कर लिया गया था मतलब 20,000 फीट की हाई अल्टिटूट पर इसमें फ्यूल भरके इसको चलाया गया था टैंकर एरक्राफ्ट जो है आगरा से चला था और फाइटर प्लेन तेजस ग्वालियर से और दोनों मतलब टैंकर से उसमें फ्यूल भर लिया गया था हवा में हवा में ही एर-to-air refueling capacity के military planes की केटेगरी में इंडिया शामिल हो गया है अब यानि कि हवा में ही एक plane से दूसरे plane में मतलब एक जो main plane है fighter plane टैंकर के माध्यम से हवा में ही हम लोग उसमें fuel फिल कर सकते हैं तो अभी तक ऐसी technology मौजूद नहीं थी हमारे यहां पर और खाली elite countries में ऐसा होता था लेकिन अब हमारे पास भी है डॉक्टर बसंत कुमार मिश्रा जो ओडीशा से आते हैं इनको prestigious BC Roy National Award दिया गया है Eminent Medical Person of the Year के रूप में यह highest medical honor होता है इंडिया का यानि कि medical के छेतर में दिया जाने वाला सर्वो चुपरुसकार माना जाता है और यह Indian Medical Council of India के द्वारा यह institute की आ गया था और President जी इसको देते हैं अपने हातों से अमित पंगल जो की हडियाना से आते हैं इन्होंने इंडिया के लिए एक मात्र boxing में गोल्ड जीता था हमारे Asia 2018 में जो की जगारता में वुए थे इंडोनेशिया में और पालंग बॉंग में दिगंबर जैन मुनी तरुण सागर जी करिधर हो गया था कि निउस बिरह थे आप जान रखते हैं कड़वे बचन इनके प्रवचनों का एक संकलन था इंडिया बैंक्स एसोशियेशन के नए यहां पर 4% बने सुनील महता सेक्रेटरी अपॉंट किये गए मिनिस्ट्री ओफ स्टील के बिनावे कुमार नेपाल भारत मैत्री पशुपती धर्मशाला यह शुरू की गई नीदर लैंड में यह लीडन में शुरू की गए थी नीदर लैंड में श्रीपद यशो नाइक ने शुरू की थी जो कि आयूश मिनिस्ट्री के समय हेड है मारे जस्टिस ताहिरा सफदार ने यहां पर शपत ली थी फर्स्ट विमेंज चीफ जस्टिस ओफ बलूचिस्तान हाई कोट के रूप में किसी भी पाकिस्तान के हाई कोट में कीफ जस्टिस बनने वाली पहली महिला बनी थी इस वज़े से इसका नाम इंपोटेंट है जैपनीज स्विमर रिका को इकी को यहां पर most valuable player चुना गया था जकारता इंडोनेशिया एशियाड की closing ceremony में तो यह आप याद रखेंगे इन्होंने यहाँ पर काफी सारे medals निकाले थे जैसे 6 gold और 2 silver, 8 medal निकाले थे एक player ने, बहुत बड़ी बात है इस वज़े से इनको मिला था most valuable player का वोड closing ceremony में East Asia Summit Economic Ministers की कहाँ पर हुई थी यह हुई थी Singapore में आप ध्यान रखेंगे Economic Ministers ने आप पर participate किया था 10 ASEAN countries के जो और जो 8 dialogue partners हैं जैसे कि India, New Zealand और गयरा dialogue partners से उन्होंने पर participate किया था जो 10 full time ASEAN के member से उन्होंने पर participate किया था इसमें यह आप याद रखेंगे इसमें आगे की ASEAN की कुछ summits द्यान रख सकते हैं India Business Summit यह कहाँ पर होगी Kuala Lampur, Malaysia में होगी और 4 ASEAN Dialogue Partner Expo और Summit जो है यह scheduled है 21-23 February 2019 में यह नई दिल्ली में होगा Union Ministry of Health and Family Welfare ने कुछ यहाँ पर guidelines कुछ rules draft किये हैं जो e-farmacies जो होती है ओनलाइन जो drugs की sale होती है दवाईयों की पूरी country में उससे समद्दित कुछ guidelines यहाँ पर जारी किये हैं इसके तरह registration अनिवार हर हाल में कोई भी individual कोई भी organization ना तो stock कर सकता है ना तो exhibit कर सकता है बायर की द्वारा उसका एक record रखना होगा हमेशा और customer support भी यहाँ पर रखना होगा grievance redressal system भी maintain रखना होगा और किसी भी तरह के fake drug को promote नहीं करेंगे यह सब सारी चीजें जो normal होती है किसी भी guidelines में important moving on moving forward and year of the office यह book लिखी गई है हमारे vice president जी बेंक यह नाइडो जी की द्वारा इसको release किया था यह मोधी जी ने world coconut day हम लोग observe करते हैं दो सितंबर को इस बार theme रही थी coconut for good wealth, health and wellness पते है coconut का सबसे बड़ा producer पूरे wish में कौन सा है dr. आरिप अलवी बन गया है नय president पाकिस्तान के aurora price जीतने वाले जो काय अंग जो है यह lawyer है activist में अनमार पे इन्होंने अनौन्स किया है कि यह एक million dollar जो है अपने award के वो लगा दे के humanitarian relief कार्णों में रोहिंगे refugees के लिए तो यह आप याद रख सकते हैं international aviation summit कहां परुदी 2018 में नई दिल्ली में civil aviation ministry का लक्ष है कि हम लोग 2035 तक 100 नए airport स्टैबलिस कर सेके इंडिया में अगले 10-15 सालों में तो यह सब इसमें contemplation हुआ था राजिस्तान की सरकार ने तय किया है कि वो free mobile phones यहां पर बाटेंगे BPL लोगों को जिससे digital India initiative को promote किया जा सके भामा शाह योजना के अंतरगत बाटेंगे ठीक है तो योजना अगराम जरूर धियान रखना जिसके अंतरगत बाटना है mobile Marillal International Camel Derby हुई थी यहां पर Marillal Town Kenya में और Kenya का best और most prestigious camel race है यानि कि उंटों की दावड है 2 plus 2 dialogue का first round India और US के बीच नए दिली में हुआ था यह किसने किसने join किया था 2 plus 2 की यहां पर बात हो रही है 2 US की तरफ से 2 हमारी तरफ से हमारी तरफ से 2 शुसमा सुराज जी और निलमला सीतर अरमण जी और 2 तरफ वहां से आये थे Secretary of US के State Michael R. Pompeo और Defense Secretary आये थे James and Mattis यह दोन लोग आये थे यहां पर और Comcasa Agreement को sign किया गया था Comcasa उन 4 agreements में से एक है जो किसी भी country को US के साथ sign करना होता है अगर उसको US के high end defense system को use करना है या फिर उनके high end communication system को use करना है So Comcasa थोड़ा special नाम है इंडिया की तरफ से क्योंकि जो normal agreement होता था यह इसका नाम होता है Communication and Information on Security Memorandum of Agreement जिसको बनता है Sismusa बनता है यह लेकिन इंडिया specific वर्जन ने इसका agreement का नाम distort करके Comcasa रख दिया गया है तो यह आप जरूर रखिएगा यह agreement 10 साल के लिए किया जाता है RBI ने अभी हाली में इंटर्डूस किया Internal Ombudsman Scheme 2018 में जिससे Internal Grievance Redressal System है इसको तोड़ा सा मजबूती मिल सके तो जो I.O. बने गाब इस नई स्कीम के ताहत Internal Ombudsman जिसको कहेंगे हम लोग इसका appointment 5 साल तक के लिए होगा और reappointment इनका नहीं किया जा सकता है तो यह Ombudsman क्यों लाए गए है जिससे grievance redressal system जो था अभी banks में वो काफी कम अच्छा था इसको और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए अगर banks के खिलाफ किसी भी customer की grievances है उनका redressal अच्छे सी किया जा सके इसके लिए UAE ने अभी March के लिए mission launch करा है mission hope के नाम से जो की 2020 में शुरू होने की उमीद है slainex की naval exercise शुरू ही थी slainex 2018 इंडिया और श्रिलंका नेवी करती है एट टेक्नो माली में हुई थी इस बार की श्रिलंका में इंडिया और फ्रांस ने अभी agreement sign किया है मतलब इस रो के जो पहला human specific जो human module program है गगन यान काफी जादा यह जर्चा में रहता है 2022 इसके deadline अब निवत कर दी गई है पहले 2025 तक होना था यह अब 2022 कर दी अब यह मोदी जी ने तो लगातार इसके लिए प्रयास कर रहा है इस रो तो इसी के तहत फ्रांस के साथ अभी agreement sign किया गया है सबसे पहला step इस MOU का है कि जो specialist है उनका exchange किया जा सके space medicine के छेत्र में काम करना है इस human module mission को अंजाम देने के लिए देखो गगनियान का one line में mission यही है कि तीन member का हमको crew भेजना है human module के तहट पांच से साथ दिन के लिए 2022 तक में Commerce and Industries Minister सुरेश प्रभू ने coffee connect app को launch करा है यह coffee क्रशी तरंग भी एक launch किया गया है IVR based digital mobile extension service तो यह दो चीज़ें किसको help करेंगी coffee stakeholders को चाहे वो farmer हों चाहे इस manufacturing unit से जुड़े हुए हों उनको coffee की GI tagging दिलाने में थोड़ी सी augment करेगी facilities को और information system को boost करेगी यह सब चीज़ें इसमें करेगी जो दो इन portal के नाम है coffee connect और coffee क्रिशी तरंग इनका नाम आप लोग जरूर ध्यान रख लीजेगा बढ़ते हैं आगे International Day of Charity हम लोग observe करते हैं 5 September को इस बार theme रही थी क्या नहीं रही थी तो नहीं ध्यान रखेंगे इसको इंडो कजाकिस्तान exercise जो है काजिन डिस की शुरूआत हो चुकी थी ओटार रीजन कजाकिस्तान में शुरूई थी यह तीसरी joint military exercise थी कजाकिस्तान के साथ हम लोग एक और exercise करते हैं उसका नाम हम लोग comment करके बताएंगे डॉक्टर पूनम खेतरपाल सिंग को इंडिया की तरफ से एक बार फिर से reelect कर दिया गया है रीजनल डिरेक्टर के रूप में WHO साउथ इस्ट एशिया के ओपरेशन के लिए इनका टर्म जो है अब दुबारा से शुरू होगा फेब 2019 से और अभी भी ये बनी हुई थी एक अत्तरवी regional committee meeting जो है WHO साउथ इस्ट एशिया की दिल्ली में होगी इंडिया ने बुलगारिया के साथ यहाँ पर पांच पैट्ट साइन किये हैं तो द्यान रट लिजेगा इसमें रामनात कोविन जी पांच देशों की यात्रा पर थे तो इसमें से साइप्रस बुलगारिया और स्ट रिपब्लिक में से और यह कहां पर हुआ था यह ज़्यादा इंपॉर्टेंट है शिकागो युनाइटिट स्टेट्स में हुआ था यह तीन दिवसी यह प्रोग्राम था साथ आठ नौ सेट्प्रेंबर को यहाँ पर चला था और 125 फी एनिवर्स्री यहाँ पर मनाई गई थी स्वाम विवेका नंजी के हिस्टारिक स्पीच की जो उन्होंने पारलिमेंट में दी थी वर्ल्ड रिलीजन की 1893 में तो यह ज़्यादा इंपॉर्डेंट है मिनिस्ट्री ओफ होम अफेर्स ने यहाँ पर इनौगरेट किया था तीन दिवसी डिफेंस एंड होमलेंड सिक्योर्टी एक्सफो कॉन्फरेंस का ठीक है और यह कहां पर हुआ था यह हुआ था नईदिल्ली में ही मैरी कॉम को बिनिस्ट्री ने अपना ब्रैंड अबेजडर बनाया है दो सालों के लिए यह आप याद रखेंगे सुप्रिम कोट ने लैंडमार्क अपना जिस्टिस दिया था धारव सीन सससत्तर के कुछ प्रावजेंस को यहाँ पर रिमूव कर दिया गया था तो यहाद रखेंगे साओधी रभ में रिलीस की जाने वाली पहली हिंदी फिल्म बनी थी गोल्ड यहाद रखेंगे गोल्ड किसकी फिल्म अक्षे कुमार की फिल्म है रिमा काकतिस की डिरेक्टर है इंडिया ब्लू ने 57 वा एडिशन जीता है दलीब ट्रॉफी का यहाँ पर फाइनल मैच में जो कि तमिलाडू में हुआ था इंडिया रेड गोह राकर के जीता है इन्होंने चौथा एडिशन वल्ड सम्मिट ऑन एक्रिडिशन डबलू ओ ऐसे यह हुआ था ने दिल्ली में सप्टेंबर साथ को और इसका थीम रहा था चैलेंजिंग एन अपर्चुन्टीज इन आउटकम बेज़ड एक्रिडिशन एक्रिडिशन के आपर मतलब है मानिता देना हिमानदास को अभी ऑफिशली असाम का स्पोर्ट्स अमबेजडर बना दिया गया था यह अफ्याद रखेंगे इसमें रूल ब्रेकर्स के नाम से किताब लिखी गई थी जिसके लिखी का है प्रिती शिनोय ओडिया भाषा के कभी जो है शत्रुगन पांडे इनको 49 संस्करण का पुरुसकार बिला सा सरला पुरुसकार 2018 के लिए इनके पोईट्री कलेक्शन मिस्र दुरूपत के लिए डॉक्टर बिबेक देबरॉय को जो की एकनॉमिस्ट हैं इंडोलोजिस्ट हैं उथर हैं इनको ओनरी स्कोसा आवार्ड से समानित किया गया है University of Engineering and Management कोलकाता के दौरा अक्षे कुमार को यहाँ पर Ordinary Ambassador बनाया गया है लाल बाहदुर शास्त्री Memorial Foundation का International Geriatric Orthopedic Society of India Conference 2018 inaugurate की गई थी दिल्ली में All India Institute of Medical Sciences यानि AIMS देली की दौरा और इसकी theme रखी गई थी Increased longevity with reduced fragility and enhanced mobility Moody Investor Service ने यहाँ पर अपना Global Macro Outlook जारी किया 2018-2019 के लिए और इसमें Indian Economy के लिए एक रोध प्रोजेक्शन स्पेकुलेशन किया है 7.5 का 7.5% का किया है 2018-2019 वर्ष के लिए यह काफ़ important चीज है UPSC में Fitch का projection पूछ लिया गया था तो इस तरह के projections जो है ASE Services के ध्यान रखने पड़ते हैं हमको 7.5 जो ने प्रेडिक्ट किया हुआ है 2018-2019 वर्ष के लिए इंडिया का Economic Growth Projection Multinational Counter Terror Exercise यहाँ पर conduct की गई थी संगाई सहयोग Corporation यानि संगाई सहयोग संगठन के दोरा यहाँ पर शर्बाकुल नाम की जगहे पर रश्या में conduct की गई थी और यह पहला ऐसा event जब भारत ने पाकिस्तान के साथ कोई military exercise की थी भले ही स्नयुक्त रूप से किसी ग्रूप में National Electoral Transformation App यानि की नेता एप शरू किया गया है यहाँ पर प्रणब बुखरजी जीनेश की शुरुवात करी थी वर्ल्ड का पहला ब्लॉक्चेन बॉन्ड आई शुरू किया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा इसमें यहाँ पर जो बॉन्ड आई है यह ब्लॉक्चेन ऑपरेटेड न्यू डेब्ड इंस्ट्रूमेंट रहेगा और सिडनी में एक फेमस बॉन्डी बीच है उससे संबंदित इसका नाम रखा गया है बॉन्डी यानि की बॉन्ड आई अरुनाचल प्रदेश की कैपिटल इटा नगर में 22 चेप्टेंबर 2018 को एक यूथ कॉन्क्लेव रखी गई थी अटल के नाम से यानि की अरुनाचल ट्रांस्फोर्मेशन एंड एस्पिरेशनल लीडर्शिप 2018 रशी कुंब इंटरनाशनल कॉंफरेंस यह थी कहां पर इंडियन इंस्ट्यूट आफ सुगर कें रिसर्च तेली बाग लखनौ में अब जो मैं अपॉइंट्मेंट आपको बताने जा रहा ह इसको ध्यान रखिएगा इंटरनाशनल वाटर कलर फेस्टिवल जो है कहां पर शुरूआ था ओड्रे हाउस राची में जारखंड में ठीक है फवाद मिर्जा जो की बैंगलूट से आते हैं इन्होंने एक सिल्वर जीता थे यहां पर एक्विस्टीरियन इवेंट में घु इंडिया का पहला टेस्ट फ्लाइट पावर्ड बाई बायो जेट फ्यूल अभी एयर टर्बाइन फ्यूल से रन किया गया एरक्राफ्ट और इसमें हमारे तीज डेलिगेट मौजूद थे और इस सक्सेस्फुल फ्लाइट रही थी जट्रोफा क्रॉप को यूज करके यह बायो फ्यूल डवलप किया गया है किस ने डवलप किया है बायो फ्यूल काउंट्सिल फॉर साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रिल रिसर्च जैने की CSIR ने यहां पर इसको बनाया है इंडियन इंस्ट्यूट पेट्रोलियम का सयोग लेकर के जितने भी डवलप्ड नेशन है इसका प्रयास कर चुके हैं Canada, Australia, US पहला डवलपिंग कंट्री बनाया इंडिया जिसने अब बायो फ्यूल के माध्यम से ऐसा जेट उड़ाया हो सबसे पहले इसकी शुरुवात किस ने करी थी? सबसे पहले ब्रिटेन की एके रिलाइन्स ने फूरे विश में सबसे पहले इसकी शुरुवात करी थी यह जरूर आप लोग ध्यान रखिएगा गौर्वर्मेंट का टार्गेट किया है कि 20% जो है हम लोग ब्लेंडिंग करेंगे इथनावल की पेट्रोल में 2030 तक भारत का पहला एरक्राफ्ट कैडियर जो है आईनेस विक्रमाधित्ति इसमें मरीन हाइड्रोलिक सिस्टम से आँ पर लगवाय जाएंगे तो आप ये ध्यान रखें इसमें और रशिया के रॉस्टेक स्टेट कॉर्परेशन के द्वारा इसमें ये लगवाय जाएंगे इंडियन ओशिन कॉंफरेंस आई ओसी 2018 का ये तीसरा संस्क्रण था ये हनोई में शुरू हुआ है वियतनाम में थीम रही थी बिल्डिंग रिजनल आर्किटेक्चर पर्सनल लौ अमिड्मेंट बिल 2018 में प्रपोस किया गया है कि लेपरोसी को ग्राउंड जो है डिसलिविशन आफ मैरिज का आपसे ना माना जाए यानि कि डिवोर्स लेपरोसी के अधार पर नहीं मिल सकते है अगर आपका पार्टनर को लेपरोसी हो गई है तो उसके अधार पर डिवोर्स नहीं मांगा जा सकेगा Ministry of Corporate Affairs ने कमीटी बनाई है इंजीती श्री निवास उसके हेड रहेंगे और यह अपने final report देगी Penal Provisions Companies Act 2013 में सत्या ऐस्ट्रिफार्थी जो की बन गए है Assistant Secretary General and Head of New York Office at United Nations Environment Program UNEP के New York Office के Head बन गए है सत्या ऐस्ट्रिफार्थी इनका appointment काफी important है रविंदर कुमार सिंगल महराष्टर के IPS officer ने अभी Iron Man Triathlon को यहाँ पर complete किया successfully और यह काफी एक exhausting event होता है Iron Man का title लिया जाता है इसमें जो कि 15 और 13 मिनट में ने complete किया है और stipulated time इसमें रखा जाता है 17 आर का इसमें बहुत सारे event आपको करने पड़ते हैं Iron Man का title लेने के लिए मतलब 3.8 km की swimming करने पड़ती है 180 km की cycling करने पड़ती है 42.2 km की running करने पड़ती है यह जो की एक full marathon होता है यह सब चीजें आपको within 17 आर करनी होती है और ऐसा करने वाले को मिलता है Iron Man का title तो Iron Man का title अचीव किया है 17 आर से भी पहले हमारे officer रविंदर कुमार सिंगल ने salute to him इंदरा नुई पेप्सिको की पूर्व chairperson और CEO इनको select किया गया था Asia Society Game Changer of the Year के अवार्ड के लिए अब पेप्सिको की chairperson से step down कर चुके इंदरा नुई ध्यान रखेंगे इसको रहमन लगवाटा इनकी जगह पर आए है जापान की women's national team ने 9 एडिशन जीत लिया है 2018 FIFA under 20 women's world cup का जो की इन्होंने Spain की team को राकर की जीता था France में ये हुआ था एडिशन Government of India ने यहाँ पर 6 chief ministers के साथ मिल करके लखवाड multi-purpose project का समझोता किया है ये 6 states कौन से हैं ये जानना बहुत important है उत्राखंड, इमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजिस्थान, हरियाना और डेली ठीक है लखवाड में बनेगा, लखवाड कहां पर उत्राखंड में इसका storage capacity इतना है और साथी साथ इसमें hydropower भी generate की जाएगा hydropower का सरवाधिक हिस्सा किसको भी लेगा ये आप हमको comments भी लिख करके बताइए hydropower जो भी generate होगा उसके सबसे ज़्यादा हिस्सा किस राजि को भी लेगा cabinet committee of economic affairs ने approval दे दिया है camera scheme को जिसका नाम है O-Smart यानि की ocean services, technology, observations, resource, modeling and science ministry of earth sciences इसका implementation करने वाली है overall cost इतनी रहने वाली है 16 sub projects इस umbrella project के अंतर कर चलेंगे और इसमें economic benefit मिलने वाला है user communities को coastal और Asian sectors जो समन्द रखते हैं जैसे fisheries, offshore industries, general मचवारे भी हैं उन सब ही को support इसमें दिया जाएगा Google ने अपने India के event में project नौलेखा की शुरुआत की है जिससे vernacular news publishers अपने content को online ला सकते हैं बिना किसी cost के और अपने content को monetize भी कर सकते हैं और अपने जितना भी content है उसको PDF form में ला सकते हैं टेक्स्ट PDF के form में बहुत आसानी से और बहुत accurately North Korea host करेगी 2021 एशियन youth and junior weightlifting championship को और इसकी capital पहुंग चांग में होगा उलका महाजन और इनको मिलेगा प्रफुल बिद्वाई memorial award 2018 के लिए इस award का नाम awardee का नाम ध्यान रख सकते हैं आप awards and honors के में Government of India ने 21 सदस्यों की committee बनाई है जो की Prime Minister Narendra Modi को advice करेंगे matters related to science, technology, renovation इसको PM strike बोला जा रहा है इस committee को इसको head करेंगे K. Vijay Raghun इमरसन मंगागवा अभी बने थे new president जिमबाबवे के यह आप याद रखेंगे भारत सरकार ने World Bank के साथ 220 billion का loan agreement sign किया है और 80 billion dollar का guarantee agreement sign किया है India Energy Efficiency Scale अब program के लिए इस program को implement किया जाएगा Energy Efficiency Services Limited जो की आपके उजाला यूजना को भी implement कर रही है इस program के माध्यम से हम लोग greenhouse gas emissions को 170 million 10 CO2 को यहाँ पर कम कर सकते हैं और 10 gigawatt तक energy capacity जो है उसको बचा सकते हैं इस उजाला program के माध्यम से SARC Agricultural Cooperative Business Forum यह start हुआ था काटमांडू नेपाल में अगस्त 29 को हुआ था यह याद रखेंगे आप लोग UN Food and Agriculture Organization और Asian Farmers Association का यह joint venture था G20 Digital Economy की Ministerial Summit कहां पर हुए थी SALTA अर्जेंटीना में थीम रही थी Building Consciousness on Fair and Sustainable Development इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंट किया था रविशंकर प्रसाद ने रविशंकर प्रसाद गये थे Union Minister of Electronics and IT इसमें देख रहे हैं Law and Justice Ministry को भी देख रहे हैं इंडिया की तरफ से यह शामिल हुए थे इस मीटिंग में रोची घंशायां को प्वाइंट किया गया था High Commissioner यहां पर United Kingdom के लिए UK के लिए चौदों एडिशन यहां पर शुरूगवा था Maritime Exercise Kakadu का Kakadu डार्विन जगहे पर हुई थी Australia में 19 अगस्त को Royal Australian Air Force और Indian Navy इसमें करती है Exercise आप याद रखिएगा इसमें Royal Australian Navy और Royal Australian Air Force ने पार्टिस्पेट किया था भारत की तरफ से Naval Ship आईनस सह्यादरी ने इसमें पार्टिस्पेट किया था तो यह Navy के exercise है इंडिया और Australia यहाँ पर करते हैं Kakadu के नाम से तो यह आप इसमें आद रखेंगे Australia Hind के नाम से भी exercise करते हैं वो आर्मी के exercise है Australia के साथ जो हम लोग करते हैं World Bank राजस्तान को 500 million की loan facility प्रवाइट करेगा जिससे वो अपने राज में electricity distribution को augment कर सके और 24 into 7 prior for all प्रोग्राम को अचीव कर सकें यान की 24 into 7 पूरी समय बिजली मिल सके राजस्तान को क्रश्न कुटीद यहाँ पर set up किया गया है कहाँ पर मतुरा में Ministry of Women and Child Development WCD का यह प्रोग्राम है स्वाधार ग्रह स्कीम के तहत इसमें पूरा फंड किया है मतुरा में इसका inauguration किया था 31 अगस 2018 को यह बेसिकली एक old age home है 1000 विडोस यहाँ पर निवास कर सकती है उनको यहाँ पर facilities अवेलबल हैं जिससे वो अपने बाकी का बचाववा जीवन अच्छी तरीके से गुजार सके हैं जर्मनी ने एक soft loan sanction कर दिया 120 मिलियन का 120 मिलियन यूरो का इंडिया को National Clean Ganga Mission के लिए इससे सीवेज वाटर ट्रीटमेंट इंफरास्रेक्टर को और उत्राखंड में इंप्रूफ किया जा सके इसके लाबा जर्मन डेवलप्मेंट एजनसी यहाँ पर प्रिपेर कर रही है गंगा बॉक्स यह एक गंगा बॉक्स माधिम से टार्गेट करेंगे स्कूल गोइंग चिल्डेन को और उन्हें बताएंगे रिवर की इंपॉर्टेंस के बारे में तो यह एक awareness प्रोजेक्ट भी रहेगा डेनूब बॉक्स की तरज पर एक गंगा बॉक्स यहाँ पर लाई जाएगी जैसे राइन रिवर में यह cleaning प्रोजेक्ट इनिशेट किया गया था वैसे ही गंगा में भी इसी तरह का प्रोजेक्ट चलाए जाएगा मद्रप्रदेश की सरकार ने एक interactive program शुरू किया था मील बंचे के नाम से ठीक है यह government school पर शुरू किया गया था और यह अपनी तरह का multi-dimensional development program था जिससे skill improve की जा सके children की उनको पढ़ने का मतलब रूची generate की जा सके और कुल बिलाके थोड़ी co-curricular activities को promote किये जा सके यानि main syllabus के लावा कुछ चीज़ें यहाँ पर की गई थी ministry of HRD ने एक नई ranking system की शुरुवात की थी इसको अटल ranking of institution of innovative achievements ARI यह कहा जाएगा higher educational institutes को rank दी जाएगी यहाँ पर innovation को promote करने के लिए जो ज़्यादा innovation को अपने आप प्रमोट करेगा उसको पहली rank भी लेगी इससाफ से है यह focus करेंगे कि ज़्यादा ज्यादा यहाँ पर इंस्टूट्स जो एजुकेशन वाले थोड़ा सा innovation पर भी focus करें entrepreneurship ideas को promote करें फोर्थ एडिशन बिम्स्टेक summit जो है यह शिलंका में प्रस्तावित है यह भी आप याद रख सकते हैं बढ़ते हैं आगे इंडियन railways ते memorandum of understanding sign किया था गेल इंडिया लिंटेट के साथ इससे की नैचुरल गैस का इस्तमाल किया जा सके railway workshops में welding वगयरा करने के लिए और ना कि conventional gases का ज्यादा pollution करती है बगयरा बगयरा नीतिययोग ने move hack का शुबारम किया था move hack के बारे में बात कर चुके हैं यह दो दिन की summit थी अब तक कर सबसे बढ़ा यह आपका hackathon बताया जा रहा है पूरे इंडिया का पूरे wish का बताया जा रहा है यह और कुल बिला करके यहां जो है contemplations हुए थे मध्रप्रदेश में elephants के लिए कान्हा नैशनल पार्क में एक week long picnic और नाइस की गई थी है तो यह आप याद रखेंगे इसमें विश्व के पहले thermal battery संहित्र का शुबारम किया गया था आंध्रप्रदेश में भारत energy storage technology private limited यानि की best इसको शुरू कर रही है और commercial operations अभी शुरुवात होंगे माई 2019 से अभी खाली शुबारम हुआ इसका Pacific India Year 2018 के नाम से multinational communication interpropeldi यहां पर program हुआ था इसको इंटर-ropeldi जो भी कहते हैं यह program यहां पर हुआ था काटमांडू नेपाल में 6 अगस्त हुए यहां पर इसका यही purpose था कि जितने भी military forces हैं Asia Pacific region के उनके देशों में military के पास common communication operating procedures को adopt किया जाए उनके बारे में जानकारी रखी जाए Indian women की chess team ने यहां पर gold जीता था Blitz event में Asian National Chess Cup 2018 में जो कि इरान में हुआ था इसमें चार event करीब होते हैं Blitz वाले में यहां पर India की women chess team ने gold जीता सरकार ने चार member का एक group of minister बनाया है जिसके head रहेंगे श्री श्रुष प्रभू और यह प्रस्ताव रखेंगे mega free trade agreement के बारे में regional comprehensive economic partnership के बारे में इस पर इस पर इन सारे issues को देखने के लिए यह समीती बनाई गई है international buddhist conclave का आयोजन यहां पर हुआ था नई दिल्ली में बुद्ध path the living heritage इसका theme रहा था नई दिल्ली में इसका आयोजन हुआ था आगस्त में इसमें 29 country के ministerial level के delegations ने विजिट किया था और इनको बुद्ध से सम्मदित जो भी हमारे चीजें हैं भारत में उनसे परिचित करवा आ जाना था इसमें जैसे नई दिल्ली अजन्ता के केवस राजगीर नालंदा बोध गया बिहार सारनाथ उत्तर प्रदेश में जो है इन इस conclave अलग है ने दिल्ली में हुई इंडिया में International Buddhist Conference कहां पर हुई लुंबिनी निपाल में इस conference के end में 10-point लुंबिनी declaration को अडॉप्ट किया गया था इसमें 36 गड़ की सरकार ने अपने Capital City नयर आयपूर को अटल नगर के रूप में नाम देने की बात कही थी यहां पर अटल जी के नाम पर यह काफ़ important question आपको बन सकता है exam में तो यह आप याद रखेंगे इसमें इसके लगा पर कुछ इंस्टूट से जैसे 36 गड़ में बिलासपूर युनिवरस्टी का भी नाम बदल करके अब अटल बिहारी बात पेजी के नाम पर रखा दिया जाएगा Indian Women National Football Team ने यहाँ पर 2nd edition South Asia Football Federation Cup का जीत लिया है अंडर 19 Women's Championship में और बंगलदेश को यहाँ पर आया था फाइनल में यह फाइनल कहाँ पर हुआ था भूटान के थिम्पू में हुआ था यहाँ पर थोड़ी सी लिस्ट आप लोग देख लीजेगा बंगलदेश को रहा है और फाइनल में किसको रहा है बंगलदेश को रहा है 281 and Beyond यह किसकी आटोबाइग्राफी होने वाली है यह आटोबाइग्राफी रहेगी VVS लक्षमन की पूर्व इंडियन आर्मी चीफ जनरल दलबीर सिंग सुहाग को अवार्ड किया गया है यूएस के लीजन आफ मेरिट डिग्री अफ कमांडर से पेंटागन वाशिंग्टन डीसी में यह अवार्ड पहले भारत में से जनरल राजेंद्र सिंग जी जाडेजा को मिला था अमरें सो चियालिस में तूसरे समिर्टरी आफीसर बने है जिनको यह अवार्ड मिला है इनकी सर्विसेज के लिए मिला है 2014-2018 तक के इनकी जो सर्विसेज थी इंडिया में उसके लिए इनको मिला है Chief of Army Staff हमारे रहे थे इस बीच तो ये अब और important है आप धान रखेंगे इसको US का Leason of Merit Degree of Commander का वोर्ड इनको मिला है पांडिनी Language Laboratory का उद्गाटन किया गया है शुसमा सुराज के द्वारा 11 वर्ड हिंदी Conference में महात्मा गांधी इंस्ट्यूट Port Louis, Mauritius में ये पांडिनी लैप जो है Indian Languages को Mauritius के लोगों को सिखाने में हल्प करेगी Former UN Secretary General और घाना के डिप्लोमेट कोफी अनन कर नहीं रण हो गया था आप ध्यान रखेंगे इनको कोफी नाम जो है ये पहले Black African बने थे UN Secretary General के पर यूग तो होने वाले Food Safety and Standard Authority of India FSSI ने तीन मेंबर की कमीटी गठन किया है जिसके हैड रहेंगे B. Sassikaran जो मैंने आयोग का वीडियो बनाया था उसमें ये चीज गलत होगे थी मैंने निखिल टंडन को बता दिया था निखिल टंडन नहीं है Head B. Sassikaran है ठीकर ध्यान रखी गए इसको Labeling और Display Regulations को Draft करने के लिए जो समीती बनाई गई है FSSI के द्वारा उसके Head रहेंगे B. Sassikaran ना कि निखिल टंडन Union Ministry ने HRD ने यहाँ पर 5 मिंबर की कमीटी गठन किया है J.E. Advanced Examination में Changes को Recommend करने के लिए इसके Head कौन रहेंगे इसके IIT मदरास के डिरेक्टर B. Sassikaran राम मूर्ती समीती को Head करेंगे काफी important Amnesty International India ने Our Safety Our Right नाम से एक Awareness Campaign शुरू की थी Children में और इसको अलबन ने अभी इंडिया के पहले ये बन गए थे Junior Cycling World Cup Medal में जीतने वाले बाहरत के पहले साइकलिस्ट बन गए थी जोनोंने World Cup Cycling में Medal जीता था ठीक है समझ गया है कि कहां से आते हैं ये अंडमान निकोबार के हैं के श्री निमास यहां पर नए चेरपरसन बने है Marine Products Export Development Authority यानि की MPDA के और आप इनका पाइंटमेंट ध्यान रखेंगा MPDA के चेरपरसन बने है के श्री के श्री निमास 11 में World Hindi Conference की थीम क्या रही थी जो की Port Louis में स्टार्ट हुआ था इसके थीम रही थी Hindi, World and Indian Culture Ministry of External Affairs Government of India ने मिलकर ये Government of Mauritius के साथ ये event और्गनाईजिस किया था BSNL ने VOIP-based service शुरू की है BSNL Wings के नाम पे इसमें बिना SIM card के आप VOIP कॉल कर सकते हैं आप के माध्यम से तो ये आप याद रखिएगा इसमें एक UK-based online market research firm ने जिसका नाम है UGO इसने State Bank of India का भारत का सबसे patriotic brand बताया है Mario Abdo Benitoz जो है इन्होंने शपत ली थी परागवे के President के रूप में Global Livability Index रिलीज किया था इसने Economist Intelligence Unit ने यहाँ पर 140 पूरे विश्व की cities की ranking इन्होंने prepare की थी पहला स्थान ने दिया है Austria की capital Vienna को भारत की दरफ से दो cities सामिल की गई है Delhi और Mumbai 112 rank मिली है डिली को और 170 भी rank मिली है यहाँ पर Mumbai को 140 cities की list में से लगतार 56 सालों से Melbourne यहाँ पर बन रहा था ठीसे number 1 अब की बार Melbourne आगे number 2 पे और Vienna की capital आउस्ट्रिया की capital Vienna को यहाँ पर number 1 बनाय गया था इस list में Damascus को यहाँ पर सबसे कम रहने योग city को rank किया गया था Damascus किया है Syria capital है तो आफकोर्स यह livable नहीं हो सकती है निहाल सरीन जो की केरल से आते हैं 33 में grand master बन गये थे इंडिया के और बार में सबसे यंग grand master बन गये थे पूरे चस के इतिहास में तो इनका achievement important है ध्यान रख सकते है अक्षे कुमार को brand ambassador बनाया था सरकार ने सडक सुरक्षा जीवन रक्षा campaign के लिए और तीन short film इनोंने release की थी आर बाल की ने इनको direct किया था 33-33 second की ए फिल्म थी काफी interactive फिल्म थी पिआई भी मिन का वीडियो पड़ा भुआ है आप चाहें तो देख सकते हैं डी बाला बेंकटाई श्वर्मा को यहाँ पर राजदूत बनाया था इंडिया की तरफ से रशिया में रमेश पवार को इंटरिम बेसिस पर हेड़ कोच बना दिया था इंडिया विमेंस नेशनल क्रिकेट टीम का 39 बर 2018 तक के लिए ठीक है मतलब इंटरिम कोच यह बनाए गए थे बहतरवें इंडिपेंडेंस डे के उसर पर तेलंगाना के सीएम के चंदर शेकर राओ उने अपने राज में तीन स्कीम शुरू की थी फ्री लाइफ इंशोनेंस फार्मर के लिए रायतू बीमा, कांती वेलगू आईस केर सर्विस के लिए और एक एकनॉमिक सपोर्ट प्रोग्राम शुरू की था बैकवार्ट क्लासेस के लिए रायतू बीमा के तहट हरे किसान को बीमा कवर कितने कभी लेगा पांच लाग रुपए तक का एकनॉमिक सपोर्ट स्कीम के लिए तेलंगाना में रहने वाले लोगों को अपना इंट्रिप्रेशिप करने के लिए 50,000 रुपए तक का benefit बिलेगा small business शुरू करने के लिए और कांती वेलिगू स्कीम जो की आई केर की है इसके तहट तेलंगाना में free eye care के कुछ यहाँ पर camps लगवाय जाने थे बस यह आप याद रखेंगे free eye surgeries, free eye schemes और medicine services आशीश कुमार भुटानी को यहाँ पर CEO बना दिया गया था प्रधान मंत्री फसल भीमा योजना का मई 2020 तक के लिए यह काफी important appointment है आपको इसको द्यान रखना चाहिए प्रसार भारती ने YouTube के साथ यहाँ पर collaboration किया था जिससे 22 में हमारे सुरतन्रता दिवस्तमारों का लाइव प्रसारड किया जा सके संथाली पहली ऐसी हमारी tribal language बन गई है जिसका Wikipedia का अपना addition अवेलिबल होगा native script में यह काफी important चीज़ है 2018 में एक स्वक्षता survey कराया था Indian Railways ने third party से quality council of India से करवाया था और यहाँ पर A1 strategy और A strategy में यहाँ पर को rank भी दी गई थी कौन से सबसे साफ है तो A1 strategy में किसको मिला था जोधपूर को सबसे cleanest railway station का मतलब rank और मारवाड को मिला था A strategy में तो यही दोनों बस आपको ध्यान रखने हैं बल रामदाश जी टंडन का निधन हो गया था यहाँ पर अब यह 36 गड़ की गवर्णर कौन है आप लोग comments भी लिख करके बताईए इनकी जगह पर interim गवर्णर कौन बनाई गई है हमने आपको indication में दे दिया जटीज गड़ की interim गवर्णर कौन बनाई गई है इससे में बताईए चाइना ने अपने काफी high-end वेव राइडर हाइपर सोनिक एरट्राफ्ट जिंग कॉंग सेकेंड का सफल परिक्षनर किया था ठीक है यह काफी high-end अंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम से लेस है और अभी तक ऐसा हेलिकॉप्टर जब ऐसा डिफेंस सिस्टम खाली यूएस के पास था चाइना पहला एशियन कंट्री बन गया इस तरह का हेलिकॉप्टर खरीदने वाला जस्टिस मंजुला चेलूर बन गई है निव चेयर परसन एपलेट ट्रिबूनल ऑफ एलेक्टरिटी की जो की मिनिस्ट्री और पावर के इंतरगत काम करता है बस यह आप याद रखेंगे इसमें वर्ल्ड एलिफेंट ये हम लोग अब्जर्ब करते हैं 12 अगस्त को और फेस्टिवल गज महोत सो स्टार्ट किया गया था दिल्ली में इस इवेंट को और्पनाईज करवाया था Wildlife Trust of India और Ministry of Environment, Forest and Climate Change ने WTI की ब्रैंड अबज़ दर है दिया मिर्जा आप ध्यान रख लेना नेपाल इंडिया लेट्रेजल फेस्टिवल कहां पर शुरू हुआ था बीर गंज नेपाल में माइशल बॉकलेट बने थे और Air Force ने कौन सा मिशन शुरू किया था Operation करूणा Main fact यही है और भी जादा आपको नहीं ध्यान रखना है Food Safety and Standards Authority of India FSI ने एक और initiative लाँच किया था RUCO यानि की Repurpose Used Cooking Oil इसका मतलब था कि हम Used Cooking Oil को यूज कर सकते हैं एक बायो डीजल बनाने के लिए International Youth Day भी बनाया जाता है Elephant Day के साथ 12 अगस्त को और थीम रही थी Safe Spaces for Youth Axis Bank भारत का पहला बैंक बन गया था जिसने Iris Scan Authentification फीचर लगवाय था अपने आधार-based transactions में अपने Micro ATMs में यानि की Iris तो आख में आपकी जो Iris होती है उसको scan करके Biometric Authentification हो सकेगा और उससी transaction हो सकेगा Annie Zaydi को जो के Indian author है इनको 2018 का Hindu Playwright Award मिला था 2018 के लिए इनके Play Untitled 1 के लिए Hindu Price देता है आपको बता है Literature में Hindu ये Novel को भी देता है और Play को भी देता है तो Play में मिला Annie Zaydi को उनके ड्रामा या फिर कह सकते हैं Play Untitled के लिए UNESCO ने कंचन जंगा Biosphere Reserve को World Network of Biosphere Reserves में शामिल किया था अपने 30 सेशन Man and Biosphere International Coordinating Council के में जो की Palambong Indonesia में कंड़क्ट हुई थी कंचन जंगा Biosphere Reserves हमारा 11 Biosphere Reserves था जिसको World Network of Biosphere Reserves में शामिल किया गया NDA के कंड़िडेट हरिवन शनारायन सिंग यहाँ पर डेपूटेच चेरपरसन बने थी राजसभा के इंसे रेलेटेट कोश्चन ACF के पेपर में भी आया था तो आप याद रखेंगे इसमें अभी गोयल जो इंडियन स्टूडेंट है यह इंटरनाशनल जोग्रफी B World Championship 2018 में इन्होंने बर्लिन में यह चैंपेंशिप जीत लिया है मैरी क्यूरी को वोट किया गया था Most Influential Women in History BBC के History magazine पोल के दोरा जस्टिस गीता मित्तल ने सबद ली है चीफ जस्टिस जम्मू और कश्मीर हाई कोट के लिए मेरे वीडियो में गलत हो गया था पहले ये MCQ वाले वीडियो में तो जिल्लोगों ने correction बताया था उनको धन्यवाद और आप लोग इसको देख लीजिएगा ये मैंने आपको बता दी है अथ से साथ उत्राखंड की बनी थी उत्राखंड की नेवड़ी थी ये बनी थी जम्मू और कश्मीर की चीफ जस्टिस हाई कोट में वर्ल्ड बायो डीजल डे हम लोग कब बनाते हैं मनाते हैं 10 अगस्त को राम सेवक शर्मा या फिर कह सकते हैं आरे शर्मा बन गया थे चेर परसन टेली कॉम्मूनिकेशन रेगुलरिटी अथार्टी अफ इंडिया यानि की ट्राई के जूलियन गोस्वामी ने अपने रिटाइर्मेंट को अनौन्स कर दिया गया था अनौने अपने ट्राइर्मेंट अनौन्स कर दिया था T20 वर्ल्ड कप रिकेट से इरान ने अपना पहला स्टेट ऑफ आर्ट डोमेस्टिक फाइटर जेट लाउंच किया था काउसर का और डिफेंस तो तेहरान में उनौने इसको दिखाया था तो दियान रखेंगे इनका पहला डोमेस्टिक फाइटर जेट है काउसर रवीना टेंट बन गई थी ब्रैंड अमेजडर संजय गांधी नेशनल पार्क की महरास्ट गवर्मेंट ने इनको अपॉइंट किया था ध्यान रखेंगे प्रोफिसर अप्पा राओ पोडिल को यहां पर चुना गया था प्रेस्टीजियस जेसी बोस फेलोशिप 2018 के लिए डेपार्टमेंट ऑफ साइन्स एंट एंग लॉजी जो देती है फेलोशिप इसके लिए इनको चुना गया था अप्पा राओ पोडाइल जो की वाइस चैंसलर है उनिवर्सिटी ऑफ हैदरबाद के 2018 का इंडियन बैंकिंग कॉंक्लेव का अवजनुवा था निदिल्ली में CEPR यानि की सेंटर फॉर एकनॉमिक पॉलिसी रिसर्च और थिंक टैंक नीती आयोग ने मिलकर करके इसको करवाय था 9 मेंबर 5G Steering Committee ने अपनी रिपोर्ट सौब दी थी Making India 5G Ready के नाम से इस 5G Steering Committee के हैट रहे थे Stanford University के प्राफिसर A.J. पॉल राज इसका गटन किया गय था 2017 में इन्होंने अपनी रिपोर्ट सब्बिट कर दी है इस रिपोर्ट के नुसार 5G को हम लोग शुरू कर सकते हैं अपनी इंडिया में 2020 से Ministry of Health and Family Welfare ने ऑक्सिटोसिन पर बैन लगा दिया था और इसको जुलाई 2018 से लागू करने की बात कई थी यहाँ पर इसकी सेल के लिए मोनोपॉली दे दी गई थी करनाट का Antibiotics and Pharmaceutical Research को यानि कि अगर रेली में किसी इंसिटूट को चाहे हॉस्पिटल हो चाहे प्राइबेट हॉस्पिटल हो अगर उनको उक्सिटोसिन की सही बात जरूरत तो तो उसकी आपूर्ती करेगा करनाट का Antibiotic Pharmaceutical Research यानि कि KAPL ऑक्सिटोसिन को नेरूल के तहत शेडूल ए से शेडूल H1 ड्रग में डाल दी जाएगा यानि कि रिटेलर इसको नहीं बेच सकते हैं जब तक उनके पास शेडूल H1 ड्रग को बेचने का सेपरेट लाइसेंस ना हो National Green Tribunal यानि की NGT ने एक तीन मेंबर की कमीटी गठन किया था Mining Company Vedanta Limited की याचिका पर विजार करने के लिए Tamil Nadu की सरकार के ओर्डर के खिलाफ कि उनका जो स्टरलाइट कॉपर प्लांट है उसको तूट खोडी से हटाये जाए अफिट रही तो इसके हेड कॉन बने थे पंजाब और हरियाना हाई कोर्ट के चीफ डिस्टिस S.J. वजीवदार बने थे इनका नाम जरूर धिहन रखिएगा No Spin नाम से किताब रिलीस की गई थी ये Australian Poor Spinner Shane Warren की किताब है आर्मी गेम्स 2018 कंड़क्ट की जा रहे थे आर्मेनिया और इरान के द्वारा भारती टीम ने मतलब भारत के आर्मी टीम में भार लिया था दो मेजर इवेंट में टैंक बायतलाउन इवेंट में और Albino Ranges Moscow Region और Elbrus Ring Competition में International Advertising Association of India ने Marketer of the Year घोशित किया था Amul Brand को ठीक है Amul काफी popular brand है इसको International Advertising Association of India ने Marketer of the Year का वार दिया था इंडिया का पहला Phone Tourism Guide और Mobile Application जारी किया गया था Go What's That इसको जारी किया था धरमेंदर प्रधान ने तो यह आप इसमें याद रखेंगे इसमें QR code को stand करके जो heritage site पर लगे रहते हैं उसके history के बारे में और technical details जो है डाउनलोड की जा सकती थी अलग-अलग languages में बर फिर से बता दे हिस्टोरिकल places में QR code लगा रहेगा उसको जो tourist है वो scan कर सकते हैं go watch that app में और उसके बारे में जानकारी प्राप कर सकते हैं अपनी native language में नेपाल इंडिया think tank summit यह हुई थी काटमांडू में 31 जुलाई को प्रेजिडेंट इसमें नेपाल की हैं बृद्या देवी भंडारी अपने second term को continue कर रही है वाइस प्रेजिडेंट इननंद किशोरपुन और प्राइम मिनिस्टर ने खाड़ को प्रसात शर्मा ओली चीफ जस्टिस अभिनाय बने है सप्टेंबर में ओम प्रकाश मिश्रा गोपाल कृष्ण गांधी जो की वैस पंगाल के गौर्णर रह चुके हैं इसमें न्यूटन को अवाड दिया गया था बेस्ट फिल्म का विलिज रॉक स्टार को स्पेशल मेंशन मिला था बेस्ट अक्ट्रिस का अवाड बिला था भानिता दास को विलिज रॉक स्टार फिल्म से Special Jury Award बिला था Village Rockstar की डिरेक्टर रीमा दास को 34 गड़ की सरकार ने लॉंच करा था Mobile Application Mobile Tihar संचार क्रांती योजना के तहत इसमें कुल भी लाकर के Smartphone डिस्ट्रिब्यूट किया जाने थे लोगों को Mobile Tihar scheme के अंतरगत संचार क्रांती योजना के अंतरगत इसके लिए 50 लाग beneficiaries को identify किया जाना था और और भी जादा Mobile Tower यहाँ पर लगवाए जाने थे इसको 37 गड़ के CM रमन सिंग ने कंगना रनोट के साथ मिल करके शुरू किया था तेलंगाना के सरकार जल्द ही अपने राज में भी हब establish करेगी बायो टेक एंड बायो फार्मा सेक्टर चिनाउम वैली हैजराबाद में राजस्तान पहला राज बन गया था नैसनल बायो फ्यूल पॉलिसी को implement करने वाला यह गाफी important चीज है इतना ही पूसर जाएगा आपके exam में आक्षय बेंकईया जो किए कि इंडियन ऑस्टेलियन Mathematician है इनको 2018 फील्ड मेडल अवर्ड दिया गया था उन चार साइन्टिस्ट में से एक थे जिनको यह अवर्ड दिया गया है और यह जो फील्ड मेडल ने चार साल में एक बार दिया जाता है ये मैट्स का नोबल प्राइज मना जाता है ओडिशा ने अपना नेशन वाइड कैमपेंड लाँच किया है हर्ट बीट फॉर हौकी यानि कि हौकी वल्ड कप जो मैंस वाला होने वाला है 2018 में उसको प्रमोट करने के लिए हौकी वल्ड कप कलिंग स्टेडियम भूबनेश्वर में होगा नॉमबर 28 से लेकर के दिसमबर 16 तक इसका मैस्कोर्ट कौन बनाया गया है इसका मैस्कोर्ट बनाया गया है ओलिव रिडले कच्वा जिसका नाम रखा गया है उनाइटेड नेशन्स की इसमें यही देखा जाता है काउन सी कंट्री प्रयास कर रही है अपने यहाँ पर जादा जादा ऐसे इको सिस्टम को डवलब करने के लिए जिसमें ऑनलाइन पेमेंट्स को डिजिल पेमेंट्स को प्रमोट किया जा सके करनाटक की गवर्मेंट्स ने शुरू किया था रूरेल क्लीनिनेस और सेंटेशन का रिक्रम स्वक्ष में हुझाएते करनाटक स्टेट को अभी पांच लाग ट्वालेट्स और बनवाने की जरुरत है 2 अक्टूबर से पहले 2019 में अपने स्टेट को ODF कोशित करवाने के लिए तो इन सब कारेक्रमों को बूस्ट करने के लिए स्वक्ष भारत मिशन, रूरल और अर्बन दोनों को प्रमोट करने के लिए ये कुल बिला करके ये शुरू किया गया है रंजीर स्रिवास्तो एक रांची बेजड सॉफ्ट्वर डवलपर है जिन्होंने वर्ल्ड के पहले हिंदी स्पीकिंग हिमनाइट रोबो को डवलप किया है और लिप सिंकिंग ये रोबोट है इसका नाम इन्होंने रश्मी रखा है इसको आप पहले हिमनाइट सोशल रोबोट सोफिया से कंपेर कर सकते हैं तो ये भोधपुरी हिंदी मराथी बोल सकता है एंगलीज के साथ साथ और काफी अच्छा AI-based हिमनाइट रोबोट है जो कि रश्मी नाम से इन्होंने डवलप किया है रंजीरी श्रिवास्तो ने देख दें सोफिया से कंप्रीट कर पाता है या फिर नहीं मैत्री दोजार अठारा से उद्डब्यास किया था इंडियन आर्मी ने रोयल थाई आर्मी ने ये कुल मिला करके हम थाइलैंड के साथ उद्डब्यास करते हैं स sequence 3 के नाम से मितर शक्ति के नाम से हम लोग करते हैं के साथ मैथ के नाम से करते हैं थाइलेंड तेलंगाना की गौश्रमेंट ने टक महिंद्रा के साथ हाइदरबाद को एक ब् does the district में स्ट्याभ लिगशकरोट करने के लिए अभी 300 बनाई गई हैं इनको Linux operating system में चलाए जा सकेगा इनको Intel की facility Oregon में develop किया गया Intel की साहता लेकर के project शक्ती के तहत